The intelligent investor, लेखक Benjamin Graham, Hindi audio book dot com. परिचय। यदि आप हवा में महल बना रहे हैं तो इसे करते रहें। यह वह काम है जिसे करना चाहिए। अब उन महलों की नींव बनानी शुरू कर दें। हेनरी डेविड थोरो, वाल्डन। ध्यान दें कि ग्राहम ने शुरुआत में ही यह घोषणा की है कि यह पुस्तक आपको यह नहीं बताएगी कि आप बाज़ार पर कैसे काबू पाएँगे। कोई भी सच्ची किताब यह नहीं कर सकती। इसके बजाय यह पुस्तक आपको तीन शक्तिशाली सबक सिखाएगी। पहला, आप अपरिवर्तनीय नुकसान की बाधाओं को कैसे कम कर सकते हैं। दूसरा, आप टिकाऊ लाभ प्राप्त करने की संभावनाओं को अधिकतम कैसे कर सकते हैं। और तीसरा, आप स्वयं को हराने वाले व्यवहार को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं, जो अधिकांश निवेशकों को उनकी पूरी क्षमता तक पहुँचने से उन्हें रोकता है। 1990 के उत्तरार्ध के उछाल के वर्षों में, जब टेक्नोलॉजी शेयरों का मूल्य हर दिन दुगना हो रहा था, तब यह सोचना या कहना बेतुका लगता था कि आप अपने सभी पैसे खो सकते हैं। लेकिन 2002 के अंत तक डॉट कॉम और दूरसंचार शेयरों में से कई ने अपने मूल्य का पिचानवे प्रतिशत या उससे अधिक खो दिया था। एक बार जब आप अपने पैसे का पिचानवे प्रतिशत खो देते हैं तो आपको शुरू करने के लिए 1900 प्रतिशत लाभ प्राप्त करना होगा। यह जोखिम लेना मूर्खतापूर्ण है कि इससे बाहर निकलना लगभग असंभव है। यही कारण है कि ग्राहम लगातार छेड़छाड़ से बचने के महत्व पर ज़ोर देते हैं, केवल अध्याय 6, 14 और 20 को छोड़कर, लेकिन वो भी चेतावनी के साथ। लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने सावधान हैं, आपके निवेश की कीमत समय के साथ घटती रहती है। हालाँकि कोई भी उस जोखिम को खत्म नहीं कर सकता। ग्राहम आपको बताएँगे कि इसका प्रबंधन और अपने डर को नियंत्रण में कैसे करें। क्या आप एक intelligent investor हैं? अब एक महत्वपूर्ण सवाल का जवाब दें। ग्राहम के intelligent investor का क्या अर्थ है? इस पुस्तक के पहले संस्करण में ग्राहम इस शब्द को परिभाषित करते हैं और वे यह स्पष्ट करते हैं कि इस तरह की बुद्धि के साथ आईक्यू व एसएटी स्कोर का कुछ लेना देना नहीं है। इसका मतलब केवल प्रशिक्षु, अनुशासित और सीखने के लिए उत्सुक होना चाहिए। आपको अपनी भावनाओं का उपयोग करने और अपने लिए सोचने में भी सक्षम होना चाहिए। ग्राहम इस तरह की इंटेलिजेंस बताते हैं कि मस्तिष्क की तुलना में चरित्र अधिक विशेष है। इस बात के सबूत उपलब्ध हैं कि उच्च आईक्यू और उच्च शिक्षा बुद्धिमान निवेशक बनने के लिए पर्याप्त नहीं है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में long term capital management LP गणितज्ञों, कंप्यूटर वैज्ञानिकों और दो नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्रियों की बटालियन द्वारा संचालित एक हेज फंड कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही हफ्तों में दो बिलियन डॉलर से ज़्यादा की राशि खत्म कर दी गई।
जो कि इस भारी भरकम शर्त पर था कि बॉन्ड मार्केट सामान्य पर लौटेगी। लेकिन बॉन्ड मार्केट अधिक से अधिक असामान्य होती गई और एलटीसीएम ने इतना पैसा उधार लिया कि इसके पतन ने वैश्विक वित्तीय प्रणाली को बहुत छोटा बना दिया। और 1720 के वसंत में सर आइजैक न्यूटन ने साउथ सी कंपनी, जो कि इंग्लैंड में सबसे हॉट स्टॉक थी, के शेयरों का स्वामित्व हासिल किया। जब उन्हें लगा कि बाज़ार हाथ से बाहर निकल रहा था, तब महान भौतिकी विज्ञानी ने कहा कि वे तारों की गति की गणना तो कर सकते हैं, लेकिन लोगों के पागलपन की नहीं। न्यूटन ने अपने साउथ सी के 100 प्रतिशत शेयरों को 7000 बॉन्ड में बेच दिया। लेकिन कुछ महीने बाद बाज़ार में एक ज़बरदस्त उछाल आया। तब न्यूटन फिर से बहुत अधिक कीमत पर बाज़ार में वापस कूद पड़े और बीस हज़ार पौंड, यानी आज के हिसाब से तीन मिलियन डॉलर से अधिक पैसा खो दिया। और इसका परिणाम यह हुआ कि उन्होंने अपने पूरे जीवन में किसी को भी अपने सामने साउथ सी शब्द बोलने से मना कर दिया। सर आइजैक न्यूटन सबसे बुद्धिमान लोगों में से एक थे, लेकिन ग्राहम के शब्दों में न्यूटन एक बुद्धिमान निवेशक से कोसों दूर थे। भीड़ के गरजने से अपने फैसले को ओवरड्राइव करके दुनिया का सबसे बड़ा वैज्ञानिक मूर्खों की तरह काम करता रहा। संक्षेप में, यदि आप अभी तक निवेश करने में विफल रहे हैं तो ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि आप बेवकूफ़ हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि सर आइजैक न्यूटन की तरह आपने भावनात्मक अनुशासन विकसित नहीं किया है, जो सफल निवेश की आवश्यकता है। अध्याय आठ में ग्राहम वर्णन करते हैं कि अपनी भावनाओं का उपयोग करके और इंटेलिजेंस से बाज़ार के स्तर पर उतरने से इनकार कर अपनी बुद्धि को कैसे बढ़ाया जाए। वहाँ आप अपनी सीख को मास्टर कर सकते हैं कि एक बुद्धिमान निवेशक होने के नाते दिमाग की तुलना में चरित्र का विषय अधिक है। आपदा का इतिहास। आइए अब पिछले कुछ सालों के कुछ प्रमुख वित्तीय विकासों को देखते हैं। पहला, ग्रेट डिप्रेशन के बाद सबसे खराब बाज़ार दुर्घटना अमेरिकी शेयरों के साथ मार्च 2000 और अक्टूबर 2002 के बीच हुई, जिससे उनके शेयर मूल्य का 50.2 प्रतिशत यानी 7.4 ट्रिलियन डॉलर खत्म हो गया। दूसरा 1990 के दशक की सबसे हॉट कंपनियों की शेयर कीमतों में बहुत गिरावट आई, जिसमें एओएल, सिस्को, डेजीएस, यूनिसेफ, ल्यूसेंट और क्वालकॉम प्लस सैकड़ों इंटरनेट शेयरों का विनाश भी शामिल है। तीसरा, एनरोन, टाइको और जेराक्स समेत अमेरिका के कुछ सबसे बड़े और सबसे सम्मानित निगमों में भारी वित्तीय धोखाधड़ी के आरोप लगे। चौथा, कांसेको, ग्लोबल क्रॉसिंग और वर्ल्ड काम के रूप में चमक वाली कंपनियाँ दिवालिया हो चुकी थी। पांचवां, आरोप है कि लेखांकन फर्मों ने पुस्तकों को घुमाया और यहाँ तक कि रिकॉर्ड नष्ट कर दिए, ताकि उनके ग्राहकों को निवेश करने वाले लोगों को गुमराह करने में मदद मिल सके।
छठा, प्रमुख कंपनियों के शीर्ष अधिकारियों ने आरोप लगाया कि अपने निजी लाभ के लिए सैकड़ों लाख डॉलर डंप कर दिए गए। सातवां, वॉल स्ट्रीट पर सुरक्षा विश्लेषकों ने सार्वजनिक रूप से स्टॉक की प्रशंसा की, लेकिन निजी तौर पर स्वीकार किया कि वे सब कचरे थे। आठवां, एक शेयर बाज़ार जो कि खतरनाक गिरावट के बाद भी ऐतिहासिक उपायों से अधिक प्रचलित लगता है, जो कई विशेषज्ञों को सुझाव देता है कि शेयरों में अभी गिरावट और आएगी। नौवां, ब्याज दरों में निरंतर गिरावट ने निवेशकों को स्टॉक के लिए कोई आकर्षक विकल्प नहीं छोड़ा। दसवां, मध्य पूर्व के वैश्विक आतंकवाद और युद्ध के अप्रत्याशित खतरे के साथ एक निवेश वातावरण खत्म हो चुका था। ग्राहम के सिद्धांतों को सीखकर इससे अधिकतर नुकसान से बचा जा सकता था। जैसा कि ग्राहम ने कहा, वॉल स्ट्रीट पर कहीं और बड़ी उपलब्धियों के लिए उत्साह ज़रूरी हो सकता है, लेकिन यह लगभग हमेशा आपदा की ओर जाता है। इंटरनेट शेयरों व बड़े विकास शेयरों पर और पूरे स्टॉक के रूप में कई लोगों ने सर आइजैक न्यूटन की तरह बेवकूफ़ाना गलतियाँ की। उन्होंने अन्य निवेशकों के निर्णय से खुद को निर्धारित होने दिया। उन्होंने ग्राहम की चेतावनी को नजरअंदाज कर दिया कि खरीदार पूछना भूल गए के बाद वास्तव में डरावना नुकसान हमेशा होता है। सबसे अधिक दर्दनाक रूप से जब वे इससे सबसे ज़्यादा चाहते थे, तब उन्होंने अपने आत्मनियंत्रण को खो दिया। इन लोगों ने ग्राहम के दावे को साबित कर दिया कि निवेशक की मुख्य समस्या और यहाँ तक कि उसका सबसे बुरा दुश्मन वह खुद होने की सबसे ज़्यादा संभावना है। यह सुनिश्चित था कि वह नहीं था। उन लोगों में से कई लोग विशेष रूप से प्रौद्योगिकी और इंटरनेट शेयरों पर यह बताते हुए हाईटेक प्रचार कर रहे थे कि ये उद्योग आने वाले सालों तक एक दूसरे को आगे बढ़ाते रहेंगे, लेकिन हमेशा के लिए ऐसा नहीं हुआ। 1990 के मध्य में वर्ष के पहले पाँच महीनों में 117.3 प्रतिशत की वापसी के बाद SMARC internet and portfolio manager Alexander Cheng ने भविष्यवाणी की कि अगले तीन से पाँच वर्षों में उनका फंड सालाना 50 प्रतिशत और वार्षिक औसत 35 प्रतिशत अगले 20 वर्षों तक रिटर्न देगा। 1999 में अपने एमेरिंडो टेक्नोलॉजी फंड के अविश्वसनीय 248.9 प्रतिशत की बढ़ोतरी के बाद पोर्टफोलियो मैनेजर अल्बर्टो व्हीलर ने कहा कि इंटरनेट एक सतत पैसा बनाने वाली मशीन है। यदि आप इस क्षेत्र से बाहर हैं तो आप कम प्रदर्शन कर रहे हैं। आप घोड़े और छोटी गाड़ी में हैं और मैं पोर्श में हूँ। आपको दस गुना विकास के अवसर पसंद नहीं है तो फिर किसी और के साथ चले जाओ।
फरवरी 2000 में hedge fund manager James J Cramer ने घोषणा की कि इंटरनेट से संबंधित कंपनियाँ नई दुनिया के विजेता हैं। क्रैमर ने ग्राहम पर भी एक टिप्पणी की कि आपको वेब के सामने मौजूद सभी मैट्रिक्स और सूत्रों व ग्रंथों को फेंकना होगा। अगर हम किसी भी ग्राहम और डोड से सीखते हैं तो हमारे पास प्रबंधन के तहत कोई पैसा नहीं होगा। इन सभी तथाकथित विशेषज्ञों ने ग्राहम के चेतावनी के शांत शब्दों को नजरअंदाज कर दिया। व्यवसाय में विकास के लिए स्पष्ट संभावनाएँ निवेशकों के लिए स्पष्ट मुनाफे में रूपांतरित नहीं करती है। हालाँकि यह देखना आसान लगता है कि कौन सा उद्योग सबसे तेज़ी से बढ़ेगा। दूरदर्शिता में कोई वास्तविक मूल्य नहीं है, अगर अन्य निवेशक पहले से ही एक ही चीज़ की उम्मीद कर रहे हैं। कम से कम तब तक किसी को दावा करने का प्रयास करने में कोई दिक्कत नहीं है कि तकनीक अभी भी दुनिया का सबसे बड़ा विकास उद्योग होगा। लेकिन सुनिश्चित करें कि आपको यह याद है, वे लोग जो अब दावा करते हैं कि अगली निश्चित चीज़ स्वास्थ्य देखभाल या ऊर्जा या अचल संपत्ति या सोना होगी, उच्च तकनीक के हाइपरेटर की तुलना में अंत में सही होने की संभावना नहीं है। सिल्वर लाइनिंग। यदि 1990 के दशक में स्टॉक के लिए कोई कीमत बहुत ज़्यादा नहीं लगती तो 2003 में हम उस बिंदु तक पहुँच गए हैं जिस पर कोई कीमत कम नहीं लगती है। पेंडुलम घूम गया है, क्योंकि ग्राहम जानते थे कि यह हमेशा अजीब उत्साह और अन्यायपूर्ण निराशा से होता है। 2002 में निवेशकों ने स्टॉक म्यूचुअल फंड में 27 बिलियन डॉलर की कमाई की और सिक्योरिटीज इंडस्ट्रीज़ एसोसिएशन द्वारा किए गए एक सर्वेक्षण में पाया गया कि 10 निवेशकों में से एक ने कम से कम 25 प्रतिशत शेयरों का घाटा खाया है। वही लोग जो 1990 के दशक के अंत में स्टॉक खरीदने के इच्छुक थे, जब उनकी कीमतें बढ़ रही थी और इसलिए महँगे बेचे गए स्टॉक बन गए क्योंकि वे कीमत से नीचे उतरे और परिभाषा के अनुसार सस्ते हो गए। जैसा कि ग्राहम अध्याय आठ में इतनी शानदार तरीके से बताते हैं कि बुद्धिमान निवेशक को पता चलता है कि कौन सा शेयर अधिक जोखिम भरा है और कौन सा कम जोखिम भरा। बुद्धिमान निवेशक बुल बाज़ार से डरता है, क्योंकि इसका स्टॉक खरीदने के लिए अधिक महँगा होता है और इसके विपरीत आपको बेयर बाज़ार का स्वागत करना चाहिए, क्योंकि इससे शेयरों को बिक्री के लिए वापस रखा जाता है। तो दिल थाम लें, बुल बाज़ार की मौत बुरी खबर नहीं है। हर कोई यह मानता है कि यह होना चाहिए। स्टॉक की कीमतों में गिरावट के कारण अब संपत्ति का निर्माण करने के लिए एक काफ़ी सुरक्षित और स्वच्छ समय है। आगे बढ़ें और सुनते रहें। ग्राहम आपको बताएँगे कि इसे कैसे करें। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।
The intelligent investor, अध्याय एक। निवेश बनाम अटकलें। intelligent investor द्वारा परिणाम की उम्मीद। क्या आप जानते हैं कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर हमेशा क्लोजिंग बेल बजते ही बिना किसी खास वजह के दलाल खुशी के मारे झूमने लगते हैं? क्योंकि जब भी आप व्यापार करते हैं, तब वे पैसा बनाते हैं, चाहे आपने ट्रेडिंग की हो या नहीं। आप निवेश के बजाय अटकलों के द्वारा अपनी वेल्थ को कम करते हैं, बल्कि अपने हालातों से किसी और को बढ़ाते हैं। ग्राहम की निवेश की परिभाषा स्पष्ट है। निवेश पूरी तरह से विश्लेषण, प्रिंसिपल और एक पर्याप्त रिटर्न की सुरक्षा का वादा करता है। ध्यान दें कि ग्राहम के अनुसार निवेश में तीनों तत्व समान रूप से होते हैं। पहला, आपको अच्छी तरह से कंपनी का विश्लेषण करना चाहिए और इसमें अंतर्निहित आपके व्यवसाय की ध्वनि को भी महसूस करना चाहिए। इससे पहले कि आप अपने शेयर खरीदते हैं। दूसरा, आपको समझदारी पूर्वक अपनी गंभीर नुकसानों से रक्षा करनी चाहिए। तीसरा, आपको पर्याप्त नहीं बल्कि असाधारण प्रदर्शन करना चाहिए। एक निवेशक अपने कारोबार के मूल्य के आधार पर शेयर मूल्य की गणना करता है। एक शेयर को इस आधार पर चुनना कि उसमें दूसरे लोग अधिक भुगतान कर रहे हैं, एक तरह से जुआ है। एक सट्टेबाज के लिए स्टॉक कोट्स लगातार ऑक्सीजन धारा की तरह है, इसे काटते ही वह मर जाता है। एक निवेशक के लिए ग्राहम के कई कोटेशन के मूल्य बहुत कम है। ग्राहम आग्रह करते हैं कि आप केवल तभी शेयर में निवेश करें जब आप आरामदेह स्थिति में हो कि निवेश करने के बाद आपको रोज़ाना अपने शेयर की दैनिक कीमत जानने की आवश्यकता महसूस न हो। यदि आप भाग्यशाली हैं तो कैसिनो, जुआ या घोड़ों पर सट्टेबाजी की तरह बाज़ार की अटकलें आपको रोमांचक या पुरस्कृत कर सकती है, लेकिन पैसा बनाने का यह सबसे बुरा काल्पनिक तरीका है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वॉल स्ट्रीट, लास वेगास या घुड़दौड़ की तरह यह हमेशा इस तरह है कि इसमें विश्वास करने वाले सबसे पहले अपने आप से ही हारे होते हैं। दूसरी ओर निवेश कैसिनो का एक अनूठा प्रकार है जिसमें आप अंत में खोते नहीं हैं। तो नियम यह है कि जब तक आप अपने निवेश के साथ बाज़ार में रुकेंगे, यह आपके पक्ष में गुणात्मक फर्क डालता है। जो लोग खुद के लिए पैसा बनाने के लिए निवेश करते हैं और हर बार वॉल स्ट्रीट के भड़कीले प्रचार के कारण खरीदते और बेचते रहते हैं, वो लोग अपने दलालों के लिए पैसे बनाते हैं।
हाई स्पीड। ग्राहम चेताते हैं कि भ्रामक अटकलों की वजह से निवेश हमेशा एक गलती होती है। 1990 के दशक में भ्रम ने सामूहिक विनाश का नेतृत्व किया था। ऐसा लगता था जैसे हर किसी का धैर्य खत्म हो गया और अमेरिका अटकलों का राष्ट्र बन गया। ट्रेडर्स एक शेयर से दूसरे शेयर की खरीद फरोख्त इस तरह से कर रहे थे जैसे अगस्त के महीने में घास के मैदान के चारों ओर टिड्डी दल मंडरा रहा हो। लोगों ने यह विश्वास करना शुरू कर दिया कि यह एक निवेश तकनीक का परीक्षण था कि यह काम कर रहा है। अगर उन्होंने किसी भी अवधि के दौरान बाज़ार से लाभ उठाया था, चाहे उनकी रणनीति कितनी ही खतरनाक हो, लोगों ने दावा किया कि वे सही थे। लेकिन बुद्धिमान निवेशक की अस्थायी रूप से सही होने में कोई दिलचस्पी नहीं है। अपने दीर्घकालीन वित्तीय लक्ष्यों तक पहुँचने के लिए आपकी तकनीक को स्थायी और भरोसेमंद होना ही चाहिए। 1990 के दशक के कारोबार की तकनीकें, जो डे ट्रेडिंग, डाइवर्सिफिकेशन को अनदेखा करना, हॉट म्यूचुअल फंडों में जाना, स्टॉक पिकिंग सिस्टम के बाद काम करती है, लेकिन उन्हें लंबे समय तक प्रचलित होने का मौका नहीं मिला, क्योंकि वे ग्राहम के निवेश के सभी तीन मानदंडों को पूरा करने में नाकाम रहे। यह देखने के लिए कि क्यों अस्थायी रूप से प्राप्त उच्च रिटर्न कुछ साबित नहीं करते हैं। कल्पना करें कि दो स्थान आपस में एक दूसरे से 130 मील की दूरी पर हैं। अगर मैं पैंसठ मील प्रति घंटे की गति से चलता हूँ तो मैं उस दूरी को दो घंटों में पूरा कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं 130 मील प्रति घंटे की रफ्तार से ड्राइव करता हूँ तो मैं वहाँ एक घंटे में पहुँच जाता हूँ। लेकिन अगर मैं इस कोशिश में जीवित रहता हूँ तो मैं सही हूँ। क्या आपको यह कोशिश करने का लुत्फ उठाना चाहिए? क्योंकि आप मुझे यह कहते हुए सुनते हैं कि यह काम करता है। बाज़ार को जीतने के लिए बहुत सी चमकदार चीज़ें एक जैसी होती है। जब तक आप इसे होल्ड कर सकते हैं, तब तक आपकी किस्मत काम करती रहती है। 1973 में जब ग्राहम ने आखिरी बार intelligent investor को संशोधित किया तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की वार्षिक कारोबार दर 20 प्रतिशत थी, जिसका अर्थ है कि ठेठ शेयर धारक ने इसे बेचने से पहले पाँच साल तक स्टॉक को होल्ड पर रखा था। 2002 तक कारोबार दर में 105 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई, जिसकी केवल 11.4 महीने की होल्डिंग अवधि थी। 1973 में औसत म्यूचुअल फंड लगभग तीन वर्षों तक स्टॉक पर आयोजित हुआ। 2002 तक शेयर स्वामित्व की अवधि केवल 10.9 महीने तक घट गई थी। ऐसा लगता है कि म्यूचुअल फंड प्रबंधक अपने शेयरों का अध्ययन कर रहे थे ताकि वे सीख सकें कि उन्हें सबसे पहले नहीं खरीदा जाना चाहिए था। फिर उन्हें तुरंत डंप कर दिया गया और सभी पर काम करना शुरू कर दिया गया।
यहाँ तक कि सबसे सम्मानित मनी प्रबंधन फर्मों को भी परेशानी हुई। उन्नीस की शुरुआत में फिडेलिटी मैगलन, जो तब दुनिया का सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड था, जिसके प्रबंधक जेफरी विनिक की प्रौद्योगिकी शेयरों में बयालीस प्रतिशत संपत्तियाँ थी। विनिक ने घोषणा की कि उनके ज़्यादातर शेयर धारकों ने उन लक्ष्यों के लिए फंड में निवेश किया है जो वर्षों दूर है। मुझे लगता है कि उनके उद्देश्य मेरे जैसे ही है और वे मानते हैं, जैसा कि मैं करता हूँ, कि दीर्घकालीन दृष्टिकोण सबसे अच्छा है। लेकिन उन उच्च विचारधारा वाले शब्दों को लिखने के छह महीने बाद विनिक ने लगभग सभी तकनीकी शेयरों को बेच दिया और उन आठ उन्मादी सप्ताहों में लगभग 19 बिलियन डॉलर के मूल्य के शेयर बेचे। और 1999 तक फिडेलिटी के डिस्काउंट ब्रोकरेज डिवीज़न अपने ग्राहकों को किसी भी समय पोम हैंड हेल्ड कंप्यूटर का उपयोग करके कहीं भी व्यापार करने के लिए मौका दे रहा था, जो पूरी तरह से फर्म के नए नारे के साथ पूरी तरह से संबद्ध था। हर क्षण मायने रखता है। Financial video game. Wall Street ने तत्काल पैसे कमाने के लिए ऑनलाइन ट्रेडिंग सिस्टम बनाया। मॉर्गन स्टैनली की फर्म की ऑनलाइन शाखा डिस्कवर ब्रोकरेज ने एक टीवी एड चलाया, जिसमें एक स्क्रूफी टाव ट्रक ड्राइवर एक समृद्ध दिखने वाले कार्यकारी को चुनता है। उसके डैशबोर्ड पर चिपकाए गए एक उष्णकटिबंधीय समुद्र तट की तस्वीर को देखते हुए कार्यकारी पूछता है, अवकाश, छुट्टियाँ? चालक ने जवाब दिया, यह मेरा घर है। ठीक है, सूट पहने हुए आदमी कहता है, यह एक द्वीप की तरह दिखता है। ड्राइवर जवाब देता है, तकनीकी रूप से यह एक देश है। प्रचार आगे बढ़ गया। ऑनलाइन व्यापार कहता है कि इसके लिए न तो काम की और न ही किसी विचार की आवश्यकता है। ऑनलाइन ब्रोकर अमेरीट्रेड के एक टीवी विज्ञापन ने दो गृहिणियों को जॉगिंग से वापस आते हुए दिखाया। एक अपने कंप्यूटर पर लॉग ऑन करती है, माउस को कई बार क्लिक करती है और उत्साहित होकर कहती है, मुझे लगता है कि मैंने अभी लगभग 1700 डॉलर कमाए हैं। वाटर हाउस ब्रोकरेज फर्म के टीवी विज्ञापन में किसी ने बास्केटबॉल कोच फिल जैक्सन से पूछा, आप इसके बारे में कुछ जानते हैं? उनका जवाब था, मैं इसे अभी बनाने जा रहा हूँ। वे किसी भी तरह दूसरी टीम के बारे में कुछ भी नहीं जानते, लेकिन कह रहे थे, मैं अभी खेलने के लिए तैयार हूँ। 1999 तक कम से कम 6 मिलियन लोग ऑनलाइन व्यापार कर रहे थे और उनमें से दसवां हिस्सा तीव्र गति से स्टॉक खरीदने और बेचने के लिए इंटरनेट का उपयोग करके डे ट्रेडिंग कर रहा था। क्यूबेंस, न्यूयॉर्क में 25 वर्षीय पूर्व वेटर शोबिज डीवा बारबरा स्ट्रीसेंट से निकोलस बीरबास के सभी लोग लाइव कोयलों के स्टॉक भर रहे थे। इससे पहले बीरबास ने निंदा की। मैं लंबी अवधि के लिए निवेश कर रहा था और मुझे पता चला कि यह स्मार्ट नहीं था।
अब बीरबास ने दिन में दस बार शेयरों का कारोबार किया और एक साल में दस लाख डॉलर कमाने की उम्मीद की। मैं अपने लाभ या हानि कॉलम में लाल देखने के लिए खड़ा नहीं हो सकता। स्ट्रीसेंड ने फॉर्चून के साथ एक साक्षात्कार में कहा, मैं बैलस बेल हूँ, इसलिए मैं लाल पर प्रतिक्रिया करता हूँ। अगर मैं लाल देखता हूँ तो मैं अपने स्टॉक बेचता हूँ। नाई की दुकानों, रसोई, कैफ़े, टैक्सी कैब्स और ट्रक स्टॉप, वित्तीय वेबसाइटों और वित्तीय टीवी शेयरों के बारे में निरंतर डेटा डालने से शेयर बाज़ार को नॉन स्टॉप राष्ट्रीय वीडियो गेम में बदल दिया गया। जनता पहले से कहीं ज़्यादा बाजारों के बारे में अधिक जानकार महसूस कर रही थी। दुर्भाग्यवश, जब लोग डेटा में डूब रहे थे, तब ज्ञान कहीं नहीं था। उन कंपनियों के स्टॉक पूरी तरह से खत्म हो गए, जिन्होंने उन्हें जारी किया था। शुद्ध अबास्ट्रशन बस एक टीवी या कंप्यूटर स्क्रीन पर चलने वाले ब्लिप मात्र रह गए थे। 20 दिसंबर 1999 को जूनो ऑनलाइन सर्विस ने एक ट्रेल ब्लेजिंग बिज़नेस प्लान का शुभारंभ किया, जिससे उन्हें संभवतः कुछ नुकसान होना निश्चित था। जूनो ने घोषणा की कि अब से यह अपनी सभी खुदरा सेवाओं को ईमेल के द्वारा निशुल्क प्रदान करेगा, वह इंटरनेट एक्सेस के लिए कोई शुल्क नहीं लेगा। विज्ञापन पर और अगले वर्ष विज्ञापन पर लाखों डॉलर खर्च करेगा। कॉरपोरेट हरकिकी की इस घोषणा पर जूनो का शेयर दो दिन में 16.375 डॉलर से बढ़कर छियासठ डॉलर हो गया। व्यवसाय को सीखना क्यों फ़ायदेमंद था या यह क्यों आवश्यक था कि कंपनी द्वारा उत्पादित सामान या सेवाएँ कैसी थी या उसका प्रबंधन कैसा था या कंपनी का नाम क्या था? आपको स्टॉक के बारे में जानने की ज़रूरत थी। उनके प्रतीकों का आकर्षक कोड था C B L T I N K T P C L N T G L O V R S N W B V N इस तरह आप उन्हें तेज़ी से खरीद सकते हैं, बिना दो सेकंड की देरी किए। उन्नीस सौ अट्ठानवे के उत्तरार्ध में एक छोटी, दुर्लभ व्यापार रखरखाव वाली कंपनी, टेमको सर्विसेज़ का स्टॉक रिकॉर्ड हाई वॉल्यूम पर कुछ मिनटों में लगभग तीन गुना हो गया, क्योंकि वित्तीय डिस्प्लेसिया के एक विचित्र रूप में हज़ारों व्यापारियों ने टिकर मास्टर के लिए अपने टिकर प्रतीक टीएमसीओ को भूलने के बाद टेमको खरीदा। इस इंटरनेट स्टॉक ने पहली बार सार्वजनिक रूप से व्यापार शुरू किया। ओस्कर वाइल्ड ने मज़ाक किया कि एक सनकी सब कीमत जानता है और कुछ भी नहीं। इस परिभाषा के तहत शेयर बाज़ार हमेशा क्रोधित होता है, क्योंकि 1990 के उत्तरार्ध में इसने ऑस्कर को चौंका दिया।
एक शेयर की कीमत पर ब्लेड राय कंपनी शेयर को दोगुना कर सकती है, भले ही इसका मूल्य पूरी तरह से अप्रत्याशित हो गया हो। उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंत में सीआईबीसी ओपनहाइमर के एक विश्लेषक हेनरी ब्लोटेड ने चेतावनी दी कि सभी इंटरनेट शेयरों के साथ एक मूल्यांकन की तुलना में स्पष्ट रूप से विज्ञान से अधिक कला है। फिर भविष्य में विकास की संभावना का हवाला देते हुए उन्होंने अपना मूल्य लक्ष्य अमेजन डॉट कॉम पर 150 से 400 तक बताया। उस दिन अमेजन ने 19 प्रतिशत की बढ़ोतरी की और ब्लैक जेट के विरोध के बावजूद उनका मूल्य लगभग एक साल का पूर्वानुमान था, जो सिर्फ़ तीन हफ्तों में 400 से आगे बढ़ गया था। एक साल बाद पेन वेबर के विश्लेषक वाल्टर पाइसिक ने भविष्यवाणी की कि क्वालकॉम स्टॉक अगले 12 महीनों में 1000 डॉलर प्रति शेयर पर पहुँच जाएगा। उस साल स्टॉक में पहले से ही 1842 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई और उस दिन 31 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, जो कि छह सौ उनसठ डॉलर प्रति शेयर पर पहुँच गया। फार्मूले से नाकामयाबी तक। लेकिन व्यापार जैसे कि इतनी तेज़ी पर है, यह अटकलों का एकमात्र रूप नहीं है। पिछले एक दशक में एक के बाद एक सट्टा सूत्र को बढ़ावा दिया गया, लोकप्रिय किया गया और फिर एक तरफ़ फेंक दिया गया। उन सभी ने यह जल्दी है, यह आसान है, बिना दर्द वाले लक्षण विकसित किए और उन सभी ने निवेश और अनुमान लगाने के बीच ग्राहम के नियमों में से एक का उल्लंघन किया। यहाँ कुछ ट्रेंडी सूत्र है जो औंधे मुँह गिर गए थे। नकदी कैलेंडर, जनवरी प्रभाव। साल के अंत में बड़े लाभ पैदा करने के लिए छोटे शहरों की प्रवृत्ति। 1980 के दशक में प्रकाशित विद्वानों के लेखों और लोकप्रिय पुस्तकों में व्यापक रूप से प्रचलित थी। इन अध्ययनों से पता चलता है कि यदि आपने दिसंबर के दूसरे छमाही में छोटे शहरों में स्टॉक किया और उन्हें जनवरी तक रखा तो आप पाँच से दस प्रतिशत तक रिटर्न पाएँगे, जिसने कई विशेषज्ञों को चकित कर दिया। आखिरकार अगर यह आसान था, निश्चित रूप से हर कोई इसके बारे में सुनता था। बहुत से लोग ऐसा करेंगे और उनके अवसर दूर हो जाएँगे। जनवरी झटके का क्या हुआ? सबसे पहले कई निवेशक अपने कर बिलों को कम कर सकते हैं, जो नुकसान में लोग के लिए साल के अंत में अपने क्रमिष्ट शेयर बेचते हैं। दूसरा, पेशेवर मनी मैनेजर अधिक सतर्क हो जाते हैं, क्योंकि वर्ष नज़दीक आ जाता है, जो उनके प्रदर्शन को सुरक्षित रखने की मांग करता है। इससे उन्हें गिरने वाले स्टॉक खरीदने के लिए अनिच्छुक बनाता है। और यदि एक अंडर फॉर्मिंग स्टॉक भी छोटा और अस्पष्ट है तो एक मनी मैनेजर होल्डिंग की सालाना सूची में इसे दिखाने के लिए भी उत्सुक होगा।
ये सभी कारक छोटे स्टॉक को क्षणिक सौदेबाजी में बदल देते हैं। जब कर संचालित बिक्री जनवरी में समाप्त हो जाती है तो वे आमतौर पर मज़बूत और तेज़ी से लाभ पैदा करते हुए वापस बेचते हैं। जनवरी का प्रभाव ज़्यादा नहीं चला है और यह कमज़ोर हो गया है। रोचेस्टर विश्वविद्यालय के वित्त प्रोफेसर विलियम स्वार्ट के मुताबिक, यदि आपने दिसंबर के आखिर में छोटे शेयर खरीदे थे और उन्हें जनवरी के शुरू में बेच दिया था तो 1980 से उन्नीस तक 4.4 अंक से 8.5 प्रतिशत अंक तक आपने बाज़ार से लाभ लिया होगा और 1990 से 2000 तक 5.8 अंक तक। जैसा कि जनवरी के प्रभाव के बारे में अधिक लोगों ने सीखा, ज़्यादा व्यापारियों ने दिसंबर में छोटे शेयर खरीदे, जिससे उन्होंने सौदा कम किया और इस प्रकार उनके रिटर्न कम हो गए। इसके अलावा जनवरी प्रभाव सबसे छोटे शेयरों में सबसे बड़ा है। लेकिन ब्रेलेक्सेस ग्रुप के अग्रणी प्राधिकरण प्लेक्सस ग्रुप के मुताबिक ऐसे छोटे स्टॉक खरीदने और बेचने की कुल लागत आपके निवेश का आठ प्रतिशत तक बढ़ा सकती है। अफसोस की बात है कि आपके ब्रोकर का भुगतान करने के समय जनवरी प्रभाव पर आपके लाभ बह जाते हैं। बस वही करें जो काम करता है। उन्नीस सौ छियानवे में जेम्स ओशागनेस नामक एक अस्पष्ट मनी मैनेजर ने what works on Wall Street नामक पुस्तक प्रकाशित की। इसमें उन्होंने तर्क दिया कि निवेशक बाज़ार से काफ़ी बेहतर प्राप्त कर सकते हैं। और शांगनेस ने एक शानदार दावा किया, उन्नीस सौ चौपन से उन्नीस सौ चौरानवे तक आप दस हज़ार डॉलर से अस्सी लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ चार डॉलर तक कमा सकते हैं। बाज़ार से दस गुना से अधिक, यानी 18.2 प्रतिशत औसत वार्षिक रिटर्न से। उच्चतम एक साल के रिटर्न के साथ 50 शेयरों की बकेट खरीदकर कमाई के पाँच सीधे साल और अपने कॉरपोरेट राजस्व में डेढ़ गुना से भी कम कीमतें साझा करें, जैसे कि वे वॉल स्ट्रीट के एडिशन थे। ओ शानेसनेस ने यूएस पेटेंट प्राप्त किया उनकी स्वचालित रणनीतियों के लिए संख्या पाँच, नौ सौ अठहत्तर, सात सौ अठहत्तर और अपने निष्कर्षों के आधार पर चार म्यूचुअल फंडों का एक समूह लॉन्च किया। 1990 के उत्तरार्ध तक उन फंडों ने जनता से एक मिलियन डॉलर से अधिक ले लिए थे और शेयरधारकों को उनके वार्षिक पत्र में ओशान सैनी ने कहा, हमेशा की तरह मुझे आशा है कि हम साथ मिलकर अपने दीर्घकालीन लक्ष्यों तक पहुँच सकते हैं। लेकिन वॉल स्ट्रीट पर क्या काम करता है? ओसेंसी ने इसे प्रचारित करने के ठीक बाद काम करना बंद कर दिया। उनके दो फंड इतनी बुरी तरह से डूब गए कि वे 2000 के आरंभ में बंद हो गए।
जून 2000 में वे अपने नए लंबे समय के लक्ष्यों के करीब चले गए और उस धन को नए प्रबंधकों के हाथों में अपने ग्राहकों को समय परीक्षण निवेश रणनीतियों के बाद खुद को बचाने के लिए छोड़ दिया। द शिशिर फोर का पालन करें। 1990 के दशक के मध्य में मोटली फूल वेबसाइट और कई किताबों ने द फुलिश फोर नामक तकनीक को डेलाइट्स और हाईलाइट किया। मोटली फूल के मुताबिक आपके बाज़ार औसत पिछले 25 वर्षों में आपके निवेश की योजना बनाने पर सालाना केवल 15 मिनट खर्च करके अपने म्यूचुअल फंड को क्रैश कर सकता है। सबसे अच्छा इस तकनीक में न्यूनतम जोखिम था। आपको बस इतना करना था। पहला, सबसे कम स्टॉक कीमतों और उच्चतम लाभांश उपज के साथ डाउ जोन्स औद्योगिक औसत में पाँच शेयर लें। दूसरा, सबसे कम कीमत वाले को छोड़ दें। तीसरा, शेयर में अपने पैसे का 40 प्रतिशत दूसरे सबसे कम कीमत वाले में रखें। चौथा, शेष तीन शेयरों में से प्रत्येक में 20 प्रतिशत रखो। पांचवा, एक साल बाद डाउ जोन्स को वैसे ही शॉर्ट करें और चरण एक से चार के अनुसार पोर्टफोलियो को रीसेट करें। छठा, अमीर बनने तक इसे दोहराते रहें। 25 साल की अवधि में मोटली फुल ने दावा किया कि इस तकनीक ने सालाना उल्लेखनीय 10.1 प्रतिशत अंक से बढ़ोतरी हासिल की है। उन्होंने बताया कि द फुलिश फोर में आपके बीस हज़ार का निवेश अगले दो दशकों में सत्रह लाख इक्यानवे हज़ार का हो जाएगा। आइए मान लें कि यह रणनीति ग्राहम की निवेश की परिभाषाओं को पूरा कर सकती है। पहला, किस तरह का गहन विश्लेषण स्टॉक को एकल सबसे आकर्षक मूल्य और लाभांश के साथ छोड़ने का औचित्य साबित कर सकता है, लेकिन उन चार गुणों के साथ। दूसरा, आपके पैसे का 40 प्रतिशत केवल एक स्टॉक में रखें, यह न्यूनतम जोखिम में डाल सकता है। और तीसरा, प्रिंसिपल की सुरक्षा प्रदान करने के लिए केवल चार शेयरों का पोर्टफोलियो कितना विविधतापूर्ण हो सकता है। संक्षेप में, कभी भी सबसे अधिक कोकमामी स्टॉक पिकिंग फॉर्मूलों में से एक था। लोगों ने ओ सैंगनेस के साथ गलती की। यदि आप बड़ी मात्रा में डेटा को काफ़ी देर तक देखते हैं तो पैटर्न की एक बड़ी संख्या उभर कर सामने आएगी। अकेले याच्छादित भाग्य से कंपनियाँ जो औसत स्टॉक रिटर्न का उत्पादन करती है, उनमें बहुत सारी चीज़ें आम होंगी, लेकिन जब तक उन कारकों से शेयरों का प्रदर्शन नहीं हो जाता है, तब तक भविष्य में रिटर्न की भविष्यवाणी करने के लिए उनका उपयोग नहीं किया जा सकता। निश्चित रूप से बाज़ार को कुचलने की बजाय मूर्खों ने हज़ारों लोगों को कुचला, जो यह विश्वास बेवकूफ़ी स्तर तक मानते थे कि निवेश का यह एक रूप था। अकेले 2000 में चार मूर्ख share Caterpillar, Eastman Kodak, SBC और जनरल मोटर्स 14 प्रतिशत की गिरावट आई, जबकि डो में केवल 4.7 प्रतिशत की कमी आई।
जैसा कि इन उदाहरणों से पता चलता है, केवल एक चीज़ है जो वॉल स्ट्रीट पर बेयर बाज़ार को कभी भी डराती नहीं है, डोपी विचार। इन तथापित निवेश दृष्टिकोणों में से प्रत्येक ग्राहम के कानून का शिकार हो गया। उच्च स्टॉक प्रदर्शन अर्जित करने के लिए सभी यांत्रिक सूत्र एक प्रकार की आत्मविनाशकारी प्रक्रिया जैसे कम रिटर्न के कानून के समान है। रिटर्न कम होने के दो कारण है। अगर सूत्र केवल याच्छादित सांख्यिकी फ्लुक्स पर आधारित था, केवल समय से पता चलता है कि पहली जगह में कोई समझ नहीं आया। दूसरी तरफ़, अगर सूत्र वास्तव में अतीत में काम करता था, जनवरी प्रभाव की तरह तो इसे प्रचारित करके बाज़ार पंडित हमेशा खराब हो जाते हैं और आमतौर पर भविष्य में ऐसा करने की क्षमता को खत्म कर देते हैं। यह ग्राहम की चेतावनी को मज़बूत करता है कि आपको अटकलों से बचना चाहिए, जैसे कि अनुभवी जुआरी अपनी कैसीनो की यात्राओं में करते हैं। पहला, आपको कभी यह सोचने के लिए खुद को भ्रमित नहीं करना चाहिए कि आप अनुमान से निवेश कर रहे हैं। दूसरा, जब आप इसे गंभीरता से लेना शुरू करते हैं तो अटकलें मौतिक रूप से खतरनाक हो सकती है। और तीसरा, आपको उस राशि पर सख्त सीमाएँ डालनी चाहिए जो आप दांव पर लगाने के इच्छुक हैं। जैसा कि समझदार जुआरी करते हैं, कैसीनो में 100 डॉलर से भी कम लेकर जाएँ और अपने बाकी के पैसे को अपने होटल के कमरे में सुरक्षित रूप से बंद कर दें। बुद्धिमान निवेशक अपने कुल पोर्टफोलियो का एक छोटा सा हिस्सा पागल धन खाते के रूप में रखते हैं। हम में से अधिकांश के लिए हमारी कुल संपत्ति का 10 प्रतिशत सट्टा जोखिम पर अधिकतम स्वीकार्य राशि है। अपने निवेश खातों में जो कुछ भी है, उसके साथ अपने सट्टा खाते में धन को कभी भी न जोड़ें। कभी भी अपनी सट्टा सोच को अपनी निवेश गतिविधियों में फैलने की अनुमति न दें और अपने पागल धन खाते में 10 प्रतिशत से अधिक संपत्तियों को कभी भी न डालें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या होता है। बेहतर या बदतर के लिए जुआव्रति मानव प्रकृति का हिस्सा है, इसलिए अधिकांश लोगों के लिए इसे दबाने की कोशिश करना व्यर्थ है। लेकिन आपको इसे सीमित और संयोजित करना होगा। यह सुनिश्चित करने का एकमात्र सबसे अच्छा तरीका है कि आप कभी भी निवेश के साथ भ्रमित अटकलों में खुद को मूर्ख नहीं बनाएँगे। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, लेखक Benjamin graham, भाग दो, अध्याय दो, इन्वेस्टर और इन्फ्लेशन। अमेरिकी मज़बूत हो रहे हैं। 20 साल पहले 10 डॉलर में खरीदे गए किराने का सामान उठाने के लिए दो लोगों को लगना पड़ता था, लेकिन आजकल केवल 10 डॉलर में इतना ही सामान आता है कि एक पाँच वर्षीय बच्चा भी उसे उठा सकता है। हेनी यंगमैन। मुद्रास्फीति की दर, इसकी कौन परवाह करता है?
उन्नीस सौ सतानवे से 2002 के बीच वस्तुओं और सेवाओं की लागत में औसत वृद्धि 2.2 प्रतिशत से कम थी और अर्थशास्त्रियों का मानना है कि यहाँ तक कि लॉकडाउन दर भी अधिक हो सकती है। उदाहरण के लिए, कंप्यूटर और घरेलू इलेक्ट्रॉनिक्स की कीमतें कम हो गई, वह इन वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ गई, जिसका अर्थ है कि उपभोक्ताओं को उनके पैसे का बेहतर मूल्य मिल रहा है। हाल के वर्षों में संयुक्त राज्य अमेरिका में मुद्रास्फीति की वास्तविक दर सालाना लगभग एक प्रतिशत चल रही है। इसको पंडितों ने घोषणा की कि मुद्रास्फीति मृत प्राय हो गई है। पैसे का भ्रम। मुद्रास्फीति के महत्व को नजरअंदाज करने का एक अन्य कारण है, जिसे मनोवैज्ञानिक पैसे का भ्रम कहते हैं। यदि आपको एक वर्ष में दो प्रतिशत की वृद्धि होती है और मुद्रास्फीति चार प्रतिशत पर चल रही है, तब आप लगभग दो प्रतिशत पे कट पाते हैं। उस समय आप निश्चित रूप से बेहतर महसूस करेंगे जब मुद्रास्फीति शून्य होने पर एक वर्ष के दौरान ज़ीरो प्रतिशत वेतन कटौती होती है। फिर भी आपके वेतन में दोनों बदलाव आपको वस्तुतः समान स्थिति में छोड़ देते हैं, जब तक नाम मात्र या पूर्ण परिवर्तन सकारात्मक होता है। हम इसे एक अच्छी चीज़ के रूप में देखते हैं, भले ही मुद्रास्फीति के बाद परिणाम नकारात्मक हों। और आपके वेतन में कोई भी बदलाव पूरी तरह से अर्थव्यवस्था में कीमतों के सामान्यीकृत परिवर्तन की तुलना में अधिक ज्वलंत और विशिष्ट हैं। इसी तरह निवेशकों को 1980 में बैंक प्रमाण पत्र पर 11 प्रतिशत कमाने से प्रसन्नता हुई और वे उस समय बहुत निराश हुए जब 2003 में दो प्रतिशत कमाई कर रहे थे। भले ही वे मुद्रास्फीति के बाद पैसे न बचा पाए हों। हमारे द्वारा अर्जित मामूली दर बैंक के विज्ञापनों में दिखती है और इसकी खिड़की से पोस्ट की जाती है, जहाँ हमें बड़े अंक अच्छा महसूस करवाते हैं, लेकिन मुद्रास्फीति उन बड़े अंकों को गुप्त रूप से खाती रहती है। विज्ञापन के बजाय मुद्रास्फीति हमारी संपत्ति ले जाती है। यही कारण है कि मुद्रास्फीति को नजरअंदाज करना इतना आसान नहीं है। आपके निवेश की सफलता को मापने के लिए इतना महत्वपूर्ण यह है कि आप क्या करते हैं, न कि आप मुद्रास्फीति के बाद कितना बचाते हैं। मूल रूप से बुद्धिमान निवेशक को हमेशा अप्रत्याशित और कम अनुमानित होने के खिलाफ सावधान रहना चाहिए। यह विश्वास करने के तीन अच्छे कारण हैं कि मुद्रास्फीति अभी निष्प्राण नहीं हुई है।
पहला, 1973 से उन्नीस सौ बयासी के समय में संयुक्त राज्य अमेरिका इतिहास में मुद्रास्फीति के सबसे दर्दनाक विस्फोटों में से एक में से गुजरा है। इसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा मापा गया है कि इस अवधि के दौरान कीमतें दुगनी से अधिक हो गई, जो लगभग 9 प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही है। अकेले उन्नीस में मुद्रास्फीति 13.3 प्रतिशत पर बढ़ी, जिसको अर्थव्यवस्था के पैरालाइज के रूप में जाना जाता है, जिसने कईयों को यह पूछने के लिए प्रेरित किया कि अमेरिका वैश्विक बाज़ार में प्रतिस्पर्धा कर भी सकता है या नहीं। 1973 की शुरुआत में 100 डॉलर की कीमत वाले सामान और सेवाओं की कीमत उन्नीस सौ बयासी के अंत तक 230 डॉलर हो गई थी, जो डॉलर के मूल्य को 45 सेंट से कम कर देती है। जो भी इसका प्रयोग करता है, वह धन के इस विनाश पर उपहास करेगा। जो समझदार नहीं है, वह जोखिम के खिलाफ सुरक्षा में असफल हो सकता है और इसे दोहरा सकता है। दूसरा 1960 से दुनिया के बाज़ार उन्मुख देशों में उनहत्तर प्रतिशत ने कम से कम एक वर्ष में 25 प्रतिशत या उससे अधिक मुद्रास्फीति की वार्षिक दर का सामना किया है। औसतन उन मुद्रास्फीति अवधि ने निवेशक की क्रय शक्ति का तिरपन प्रतिशत नष्ट कर दिया। हम उम्मीद करते हैं कि अमेरिका इस तरह की आपदा से मुक्त है, लेकिन हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि यह यहाँ कभी नहीं हो सकता है। तीसरा, बढ़ती कीमतों में अंकल सैम ने मुद्रास्फीति से सस्ता डॉलर के साथ अपने कर्ज का भुगतान करने की अनुमति दी। मुद्रास्फीति को पूरी तरह से खत्म करना उस किसी भी सरकार के आर्थिक स्वहित के खिलाफ है जो नियमित रूप से धन उधार लेती है। आधा बचाव। बुद्धिमान निवेशक मुद्रास्फीति के खिलाफ सुरक्षा के लिए क्या कर सकता है? मानक जवाब, स्टॉक खरीदना है। लेकिन सामान्य उत्तरों के रूप में अक्सर यह पूरी तरह से सच नहीं है। जब उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें गिर गई, स्टॉक रिटर्न भयानक थे। बाज़ार के मूल्य के 43 प्रतिशत तक खोने के साथ साथ मुद्रास्फीति 6 प्रतिशत हो गई और स्टॉक भी डूब गया। स्टॉक मार्केट ने 14 वर्षों में से आठ में पैसा खो दिया, जिसमें मुद्रास्फीति 6 प्रतिशत से अधिक हो गई। उन 14 वर्षों के लिए औसत रिटर्न 2.6 प्रतिशत था। हालाँकि हल्की मुद्रास्फीति कंपनियाँ ग्राहकों को अपनी कच्ची सामग्री की बढ़ी हुई लागत को पारित करने की अनुमति देती है, लेकिन उच्च मुद्रास्फीति के कारण ग्राहकों को अपनी खरीद और अर्थव्यवस्था में निराशाजनक गतिविधि को कम करने के लिए मजबूर किया जाता है।
ऐतिहासिक सबूत स्पष्ट हैं। 1926 में सटीक स्टॉक मार्केट डेटा के आगमन के बाद चौसठ पाँच वर्ष की अवधि रही है। उन चौसठ पाँच वर्ष की अवधि में से पचास में शेयर मुद्रास्फीति से आगे निकल गए। यह प्रभावशाली है, लेकिन अपूर्ण है। इसका मतलब है कि शेयर मुद्रास्फीति के साथ समय के एक पाँचवें हिस्से में बने रहने में नाकाम रहे। रेस्क्यू के लिए दो सटीक शब्द। सौभाग्य से आप शेयरों से बाहर शाखाओं द्वारा मुद्रास्फीति के खिलाफ अपने बचाव को मज़बूत कर सकते हैं। क्योंकि ग्राहम ने आखिरी बार लिखा था, दो मुद्रास्फीति सेनानी निवेशकों के लिए व्यापक रूप से उपलब्ध हो गए हैं। आर ई I T S और T I P S. R E I T S, real estate investment trust या आर ई I T, जिसका उच्चारण है रिट्स। ये वे कंपनियाँ हैं जो कमर्शियल और आवासीय संपत्तियों से किराया कमाती है और उन्हें एकत्रित करती है। दस real estate mutual fund bundle में आर ई I T मुद्रास्फीति का मुकाबला करने का एक अच्छा काम करते हैं। सबसे अच्छा विकल्प Vanguard R E I T index fund है। अन्य अपेक्षाकृत कम लागत वाले विकल्पों में Cohen and Steers realty share, Columbia real estate equity fund और Fidelity real estate investment fund शामिल हैं, जबकि आर ई I T fund की एक सटीक मुद्रास्फीति लड़ाकू होने की संभावना नहीं है। इसके अपने समग्र रिटर्न में बाधा डाले बिना क्रय शक्ति के क्षरण के खिलाफ रक्षा के लिए लंबे समय तक इसे आपको कुछ देना चाहिए। T I P S treasury inflation protected securities या T I P S US सरकार के बॉन्ड हैं, जिन्हें पहली बार उन्नीस सौ सत्तानवे में जारी किया गया था, जो मुद्रास्फीति बढ़ने पर स्वचालित रूप से मूल्य में बढ़ जाती है। चूँकि संयुक्त राज्य अमेरिका का पूर्ण विश्वास और क्रेडिट उनके पीछे खड़ा है, इसलिए सभी ट्रेजरी बॉन्ड डिफ़ॉल्ट या ब्याज के गैर भुगतान के जोखिम से सुरक्षित है। लेकिन टीआईपीएस यह भी गारंटी देता है कि आपके निवेश का मूल्य मुद्रास्फीति से खत्म नहीं होगा। एक आसान पैकेज में आप वित्तीय नुकसान और क्रय शक्ति के नुकसान के खिलाफ खुद को बीमित करते हैं। जब मुद्रास्फीति के गर्म होने के कारण आपके टीआईपीएस बॉन्ड का मूल्य बढ़ता है, आंतरिक राजस्व सेवा मानती है कि कर योग्य आय के रूप में मूल्य में वृद्धि, भले ही यह पूरी तरह से एक पेपर लाभ है, जब तक कि आप अपने नए उच्च मूल्य पर बॉन्ड नहीं बेचते।
बुद्धिमान निवेशक, वित्तीय विश्लेषक, मार्क्स वेबर के बुद्धिमान शब्दों को याद रखें। एक सवाल यह है कि नौकरशाह से कभी न पूछें, क्यों? इस बेहद उत्तेजित कर जटिलता के कारण टीआईपीएस एक आईआरए जैसा कर स्थगित सेवानिवृत्त खाते के लिए सबसे उपयुक्त है। 401 के जहाँ वे आपकी कर योग्य आय को जैक नहीं करेंगे। आप सीधे यूएस सरकार से टीआईपीएस खरीद सकते हैं या कम लागत वाले म्यूचुअल फंड जैसे वेनगार्ड मुद्रास्फीति संरक्षित प्रतिभूतियाँ या फिडेलिटी मुद्रास्फीति संरक्षित बॉन्ड फंड या तो सीधे या किसी फंड के माध्यम से टीआईपीएस अनुपात के लिए आदर्श विकल्प है। आपकी सेवानिवृत्ति निधि का आप अन्यथा नगद में रहेंगे। उन्हें व्यापार न करें। टीआईपीएस कम रन में अस्थिर हो सकता है, लेकिन वे स्थायी, आजीवन होल्डिंग के रूप में सर्वश्रेष्ठ काम करते हैं। ज़्यादातर निवेशकों के लिए आपकी सेवानिवृत्ति संपत्तियों में से कम से कम 10 प्रतिशत टीआईपीएस को आवंटित करना आपके पैसे का एक हिस्सा पूरी तरह से सुरक्षित रखने और मुद्रास्फीति के लंबे, अदृश्य पंजे की पहुँच से परे एक बुद्धिमान तरीका है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय चार। स्टॉक मार्केट का इतिहास, उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉक मूल्यों का स्तर। Hindi audio book dot com. अगर आपको पता नहीं है कि आप कहाँ जा रहे हैं तो आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि आप वहाँ नहीं जा सकते हैं। योगी बेरा। इस अध्याय में ग्राहम बताते हैं कि भविष्यवाणियाँ कैसे काम करती हैं। वे दो साल बाद के बाज़ार के हाल अपनी दूरदर्शिता से देखते हैं कि उन्नीस सौ के विनाशकारी समय में भी बाज़ार से कैसे लाभ लिया जा सकता है, वह उसे कैसे प्रदर्शित किया जाता है, जिसमें अमेरिकी शेयरों ने अपना सैंतीस प्रतिशत मूल्य खो दिया था, जिसका असर भविष्य में दो दशकों से भी अधिक समय तक दिखता था। इसी समय बाज़ार उन गुरुओं और सर्वश्रेष्ठ किताबें बेचने वालों के तर्क को सुनता है, जो कभी भी अपने जीवन काल में इस क्षितिज पर नहीं पहुँचे थे।
ग्राहम के तर्क का मूल यह है कि बुद्धिमान निवेशक को अतीत के आधार पर भविष्य का पूर्वानुमान कभी नहीं करना चाहिए। दुर्भाग्यवश, यह वास्तव में एक गलती रही कि 1990 के दशक में एक के बाद एक बुलिश किताबों की एक धारा ने, जैसे Wharton finance professor Jeremy Siegel की stock for the long run उन्नीस सौ चौरानवे के बाद, जेम्स ग्लासेन और केविन हेसेट के डाउ छत्तीस हज़ार, डेविड एलियास के डो चालीस हज़ार और चार्ल कैडलेक के डाउ एक लाख, क्रेसेडो 1999 आदि सभी प्रकाशित हुई। पूर्वानुमानियों ने तर्क दिया कि 1802 के बाद से मुद्रास्फीति के बाद शेयरों ने वार्षिक औसत में सात प्रतिशत तेज़ी बना ली थी। इसलिए उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि निवेशकों को भविष्य में और ज़्यादा तेज़ी की उम्मीद करनी चाहिए। कुछ शेयर ऐसे भी थे जो कम से कम 30 वर्षों की किसी भी अवधि में हमेशा आगे रहे थे, इसलिए स्टॉक में बॉन्ड या यहाँ तक कि बैंक नकद से कम जोखिम था। और यदि आप लंबे समय तक शेयरों का स्वामित्व रखकर सभी जोखिमों को खत्म कर सकते थे तो आप उनके लिए कितना भुगतान करते? 1999 और 2000 के आरंभ में बेलोनी हर जगह था। 7 दिसंबर 1999 को फ़र्स्ट हैंड म्यूचुअल फंड के portfolio manager Kevin Landis CNN के मनी लाइन प्रसारण पर दिखाई दिए। यह पूछे जाने पर कि वायरलेस दूरसंचार स्टॉक कितना लाभ देगा। कमाई के अनंत गुणकों पर उनके पास एक तैयार उत्तर था। यह एक मानिया नहीं है, पूरी तरह से विकास। विकास के पूर्ण मूल्यों को देखो, यह बड़ा है। 18 जनवरी 2000 को केमर फंड्स के मुख्य निवेश रणनीतिकार रॉबर्ट फ्रोलिच ने वॉल स्ट्रीट जर्नल में यह घोषित किया, यह एक नई विश्व व्यवस्था है। हम देखते हैं कि लोग सही कंपनियों को त्याग देते हैं क्योंकि उनके शेयर की कीमत बहुत अधिक होती है। यह निवेशक द्वारा की जाने वाली सबसे बड़ी गलती है। 10 अप्रैल 2000 को बिज़नेस वीक पर जेफरी एम एप्पलगेट फिर लेहमन ब्रदर्स के मुख्य निवेश रणनीतिकार ने अशिष्टता से पूछा, क्या शेयर बाज़ार दो साल पहले से आज खतरे में है, क्योंकि कीमतें अधिक है? जवाब ना है। लेकिन जवाब हाँ है, यह हमेशा रहा है, यह हमेशा रहेगा। और जब ग्राहम ने पूछा, क्या इस तरह की अशक्तता निर्दोष हो सकती है? वह जानते थे कि उस प्रश्न का कोई शाश्वत उत्तर नहीं हो सकता है। एक क्रोधित यूनानी भगवान की तरह शेयर बाज़ार ने उन सभी को कुचल दिया जो इस बात पर विश्वास करते थे कि 1990 के उत्तरार्ध के उच्च रिटर्न किसी प्रकार का दिव्य वरदान था। देखें कि लैंडिस, फ्रोइलिक और एप्पल गेट द्वारा किए गए पूर्वानुमानों का क्या हुआ।
2000 से 2002 तक लैंडिस के पालतू वायरलेस शेयरों का सबसे स्थिर नोकिया सतासठ प्रतिशत गिर गया, जबकि सबसे खराब विन स्टार कम्युनिकेशन निन्यानवे पॉइंट नौ प्रतिशत गिर गया। फ्रोइज के पसंदीदा शेयर सिस्को सिस्टम्स और मोटोरोला 2002 के अंत तक 70 प्रतिशत से अधिक गिर गए। निवेशकों को अकेले सिस्को पर 400 बिलियन डॉलर से अधिक का नुकसान हुआ, जो कि हांगकांग, इजराइल, कुवैत और सिंगापुर के संयुक्त आर्थिक उत्पादन से अधिक था। अप्रैल 2000 में जब एप्पल गेट ने उदारवादी सवाल पूछा तो डॉक्टर जोन्स इंडस्ट्रीज़ ग्यारह पर नासडैक कंपोजिट इंडेक्स 4446 पर था। 2002 के अंत तक डाउ तिरासी के स्तर के आसपास घूम रहा था, जबकि नासडाक लगभग सबसे निचले स्तर 1300 पर अपने सभी लाभों को खत्म करके औंधे मुँह गिर गया था। निष्कर्ष यह रहा कि जो जितनी स्पीड से ऊँचा गया, वह उतनी ही स्पीड से नीचे गिरा। इस प्रकार के शेयर के लिए स्थायी प्रतिरक्षा के रूप में ग्राहम बुद्धिमान निवेशक से कुछ सरल, संदिग्ध सवाल पूछने का आग्रह करते हैं। शेयरों का भविष्य रिटर्न हमेशा अपने पिछले रिटर्न के समान क्यों होना चाहिए? जब प्रत्येक निवेशक का मानना है कि लंबे समय तक पैसे कमाने के लिए स्टॉक की गारंटी है तो क्या बाज़ार में भारी गिरावट नहीं होगी? जब एक बार ऐसा होता है तो भविष्य में कैसे संभवतः उच्च रिटर्न प्राप्त हो सकते हैं? ग्राहम के जवाब हमेशा से तर्क और सामान्य ज्ञान में निहित है। किसी भी निवेश का मूल्य हमेशा इसके लिए भुगतान की जाने वाली कीमत का एक कार्य होना चाहिए। 1990 के दशक के अंत तक मुद्रास्फीति दूर हो गई थी। कारपोरेट लाभ तेज़ी से बढ़ रहे थे और अधिकांश दुनिया शांति में थी। लेकिन इसका मतलब यह नहीं था, न ही इसका मतलब यह हो सकता था कि शेयर किसी भी कीमत पर खरीदने लायक थे, चूँकि कंपनियाँ कमाई कर रही थी जो सीमित है। निवेशकों को स्टॉक के लिए भुगतान करने के इच्छुक होने की कीमत भी सीमित होनी चाहिए। इस बारे में सोचें, माइकल जॉर्डन अपने पूरे समय का सबसे बड़ा बास्केटबॉल खिलाड़ी हो सकता है और उसने प्रशंसकों को शिकागो स्टेडियम में एक विशाल इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह खींच लिया। शिकागो बुल्स को लकड़ी के तल के चारों ओर एक बड़ी चमड़े की गेंद उछालने के लिए जॉर्डन को सालाना 34 मिलियन डॉलर का भुगतान करने का सौदा मिला। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि बुल को प्रति सत्र 340 मिलियन या 3.4 बिलियन या 34 बिलियन का भुगतान करना उचित होगा।
ऑप्टिमिज्म की सीमाएँ। बाज़ार की हालिया रिपोर्ट पर ध्यान केंद्रित करते हुए ग्राहम चेतावनी देते हैं कि यह काफ़ी अजीब और खतरनाक निष्कर्ष है कि भविष्य में आम शेयरों के लिए समान रूप से आश्चर्यजनक परिणाम की उम्मीद की जा सकती है। उन्नीस से 1999 तक बाज़ार में 20 प्रतिशत वृद्धि हुई, जो अमेरिकी इतिहास के स्टॉक खरीदारों में अभूतपूर्व आशावादिता बन गई। उन्नीस सौ अट्ठानवे के मध्य में पेन वेबर ब्रोकरेज फर्म के गैलुप संगठन द्वारा सर्वेक्षण किए गए निवेशकों ने उम्मीद की थी कि आने वाले वर्ष में उनके पोर्टफोलियो औसतन 13 प्रतिशत की कमाई करेंगे। 2000 की शुरुआत तक उनकी औसत अपेक्षित वापसी 18 प्रतिशत से अधिक हो गई थी। परिष्कृत पेशेवर भविष्य के रिटर्न की अपनी धारणाओं के रूप में बस उत्साही थे। उदाहरण के लिए 2001 में एसबीसी कम्युनिकेशन ने अपनी पेंशन योजना पर 8.5 प्रतिशत से 9.5 प्रतिशत तक अनुमानित वापसी की। 2002 तक मानक 500 स्टॉक इंडेक्स में कंपनियों की पेंशन योजनाओं पर वापसी की औसत अनुमानित दर 9.2 प्रतिशत की गई थी। एक बिना सोचे समझे त्वरित उत्साह के बाद का भयानक सच। 2001 और 2002 में पाया गया कि शेयरों पर एक साल के रिटर्न की औसत उम्मीद सात प्रतिशत तक गिर गई है। हालाँकि निवेशक अब 2000 की कीमतों में लगभग 50 प्रतिशत कम कीमत पर स्टॉक खरीद सकते थे। वॉल स्ट्रीट के अनुमानों के मुताबिक उन पेंशन योजनाओं पर रिटर्न के बारे में उन धारणाओं को एम एंड पी 500 में कंपनियों को 2002 और 2004 के बीच 32 अरब डॉलर का न्यूनतम खर्च होगा। हालाँकि निवेशकों को पता है कि वे कम पर खरीदना और उच्च पर बेचना चाहते हैं। प्रैक्टिस में वे अक्सर इसे पीछे की ओर ले जाते हैं। इस अध्याय में ग्राहम की चेतावनी सरल है। विपरीत के सिद्धांत के अनुसार अधिक उत्साही निवेशक जो लंबे समय तक शेयर बाज़ार में बने रहते हैं, उनके बारे में निश्चित है कि वे कम समय में गलत साबित हो सकते हैं। 24 मार्च 2000 को अमेरिकी शेयर बाज़ार का कुल मूल्य 14.75 ट्रिलियन डॉलर तक पहुँच गया। 9 अक्टूबर 2002 तक केवल 30 महीने बाद कुल अमेरिकी शेयर बाज़ार 7.34 ट्रिलियन डॉलर यानी 50.2 प्रतिशत कम हो गया था, जो कि 7.41 ट्रिलियन डॉलर का नुकसान था। इसी बीच कई बाज़ार पंडित सालाना यहाँ तक कि आने वाले दशकों तक फ्लैट या यहाँ तक कि नकारात्मक बाज़ार रिटर्न की भविष्यवाणी करते हैं। इस बिंदु पर ग्राहम एक साधारण सवाल पूछते हैं, इस बात पर विचार करते हुए कि विशेषज्ञ आखिरकार गलत साबित हो चुके थे, तब क्यों बुद्धिमान निवेशक फिर भी इन पर विश्वास करते थे?
आगे क्या होगा? शोर को ट्यून करें और भविष्य के रिटर्न के बारे में सोचें। इससे पहले ग्राहम के तरीके पर गौर करें। उनके अनुसार शेयर बाज़ार का प्रदर्शन तीन कारकों पर निर्भर करता है। पहला, वास्तविक विकास, कंपनियों की कमाई और लाभांश की बढ़ोतरी। दूसरा, मुद्रास्फीति वृद्धि, अर्थव्यवस्था में कीमतों की सामान्य बढ़ोतरी। तीसरा, सट्टा वृद्धि या गिरावट, निवेश के लिए जनता की भूख में कोई कमी या वृद्धि। लंबे समय तक प्रति शेयर कारपोरेट कमाई में वार्षिक वृद्धि औसत 1.5 प्रतिशत से 2 प्रतिशत औसत है। 2003 की शुरुआत से मुद्रास्फीति सालाना लगभग 2.4 प्रतिशत तक चल रही थी। स्टॉक पर लाभांश 1.9 प्रतिशत था। इसका मतलब है कि आप उचित रूप से स्टॉक की अनुमानित रिटर्न 6 प्रतिशत की उम्मीद कर सकते थे। यदि निवेश करने वाले लोगों को फिर से लालच मिलता है और स्टॉक को वापस भेजता है तो वह सट्टा बुखार अस्थायी रूप से उच्च रिटर्न चलाएगा। यदि इसके बजाय निवेशक 1930 और 1970 के दशक के अनुसार डर से भरे हुए हैं, क्योंकि स्टॉक पर रिटर्न अस्थायी रूप से कम हो जाएगा। येल विश्वविद्यालय के कॉमर्स प्रोफेसर रॉबर्ट शिलर का मानना है कि ग्राहम ने उनके मूल्यांकन दृष्टिकोण को प्रेरित किया। शिलर पिछले दस वर्षों में औसत कॉरपोरेट मुनाफे के मुकाबले मानक 500 शेयर सूचकांक की वर्तमान कीमत की तुलना करते हैं। ऐतिहासिक रिकॉर्ड स्कैन करके शिलर ने दिखाया है कि जब उनका अनुपात 20 से ऊपर चला जाता है तो बाज़ार आमतौर पर खराब रिटर्न देता है। जब यह 10 से नीचे गिरता है तो स्टॉक आमतौर पर लाभ उत्पन्न करते हैं। 2003 के आरंभ में शिलर के गणित से शेयरों की कीमत पिछले दशक की औसत मुद्रास्फीति समायोजित कमाई के लगभग 22.8 गुना थी, अभी भी खतरे के क्षेत्र में, लेकिन दिसंबर 1999 में 44.2 गुना कमाई के उनके डिमेंटेड स्तर से नीचे थी। इसलिए 2003 के शुरुआती दिनों के मूल्यांकन के स्तर से शेयर बाज़ार ने कभी कभी आने वाले 10 वर्षों में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है कभी कभी खराब और शेष समय के साथ उलझन भरी स्थिति में भी रहा है। मुझे लगता है कि ग्राहम सबसे कम और उच्चतम रिटर्न और परियोजना के बीच अंतर को विभाजित करेंगे कि अगले दशक में शेयर सालाना लगभग 6 प्रतिशत कमाएँगे या मुद्रास्फीति के बाद 4 प्रतिशत कमाएँगे। 1990 के दशक की तुलना में 6 प्रतिशत कुछ भी नहीं है, लेकिन यह लाभों की तुलना में बेहतर है, जिससे बॉन्ड का उत्पादन होने की संभावना है और अधिकांश निवेशकों के लिए एक विविध पोर्टफोलियो के हिस्से के रूप में पर्याप्त कारण है।
लेकिन ग्राहम का दृष्टिकोण दूसरा है। भावी स्टॉक रिटर्न की भविष्यवाणी करते समय आप केवल एक चीज़ पर भरोसा कर सकते हैं कि आप शायद गलत हो जाएँगे। एकमात्र निर्विवाद सत्य जो अतीत हमें सिखाता है, वह यह है कि भविष्य हमेशा हमें आश्चर्यचकित करेगा और वित्तीय इतिहास के उस कानून के लिए अनुशासनिक यह है कि बाज़ार सबसे अधिक लोगों को क्रूरता से आश्चर्यचकित करेगा, जो सबसे निश्चिंत है कि भविष्य के बारे में उनके विचार सही हैं। ग्राहम के अनुसार शक्तियों के बारे में विनम्र रहना आपको भविष्य के एक दृष्टिकोण पर बहुत अधिक जोखिम से बचाएगा, जो गलत साबित हो सकता है। भविष्य का ईव तो गलत साबित हो सकता है तो हर तरह से आपको अपनी अपेक्षाओं को कम करना चाहिए, लेकिन ध्यान रखें कि अपनी भावनाओं को निराश न होने दें। बुद्धिमान निवेशक के लिए आशा हमेशा शाश्वत स्प्रिंग होते हैं। वित्तीय बाज़ार में भविष्य में जितना बुरा दिखता है, वह उतना ही बेहतर होता है। एक बार एक सनकी ने ब्रिटिश उपन्यासकार और निबंधकार जी के चेस्टरटन को बताया, धन्य है वह जो कुछ भी उम्मीद नहीं करता है, क्योंकि वह निराश नहीं होगा। चेस्टरटन का पुनर्विचार, धन्य वह है जो कुछ भी उम्मीद नहीं करता, क्योंकि वह सब कुछ का आनंद लेगा। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय चार, सामान्य पोर्टफोलियो नीति, रक्षात्मक निवेशक, Hindi audio book dot com. आपका पोर्टफोलियो कितना आक्रामक होना चाहिए? ग्राहम कहते हैं, आप किस प्रकार के निवेश पर कम निर्भर करते हैं और आप किस तरह के निवेशक हैं? यहाँ पर बुद्धिमान निवेशक बनने के दो तरीके हैं। पहला, लगातार शोध, चयन और निगरानी करके स्टॉक, बॉन्ड या म्यूचुअल फंड का मिश्रण बनाकर निवेश करके। दूसरा, या एक स्थायी पोर्टफोलियो बनाकर जो ऑटो पायलट पर चलता हो और उसे और प्रयास की आवश्यकता नहीं होती है। ग्राहम का पहला दृष्टिकोण सक्रिय या उद्यमी है। यह बहुत समय और ऊर्जा लेता है। निष्क्रिय या रक्षात्मक रणनीति थोड़ा समय या प्रयास लेती है, लेकिन इसमें बाज़ार के हिलने से लगभग स्थिर रहने की आवश्यकता होती है। निवेश विचारक के रूप में चार्ल्स एलिस ने कहा है कि उद्यमी दृष्टिकोण फिजिकली है, जबकि रक्षात्मक दृष्टिकोण मांग भावनात्मक है।
यदि आपके पास अतिरिक्त समय है तो एक अत्यधिक प्रतिस्पर्धी खेल प्रशंसक की तरह सोचें कि आपको विरोधी टीम ने एक जटिल बौद्धिक चुनौती दी है। अब आपका दिमाग एक्टिव होकर समाधान के लिए सोचना शुरू करता है। यदि आप इससे भागते हैं, सादगी चाहते हैं और पैसे के बारे में सोचना पसंद नहीं करते हैं तो यह आपका निष्क्रिय दृष्टिकोण है। कुछ लोग दोनों विधियों को संयोजित करने में सबसे सहज महसूस करेंगे। वे एक ऐसा पोर्टफोलियो बनाएँगे जो मुख्य रूप से सक्रिय और आंशिक रूप से निष्क्रिय होता है, या इसके विपरीत। दोनों दृष्टिकोण समान बुद्धिमानी है। इससे आप या तो सफल हो सकते हैं या नहीं। लेकिन अगर आप सही चुनने के लिए पर्याप्त रूप से पर्याप्त जानते हैं तो अपने निवेश के जीवन काल के दौरान इसके साथ रहें और अपनी लागत और भावनाओं को नियंत्रण में रखें। सक्रिय और निष्क्रिय निवेशकों के बीच ग्राहम वित्तीय जोखिमों की याद दिलाने वालों में से एक है कि वित्तीय जोखिम न केवल उस स्थान पर है जहाँ हम में से अधिकांश इसकी तलाश करते हैं, यानी अर्थव्यवस्था में या हमारे निवेश में, बल्कि खुद के भीतर भी है। एक रक्षात्मक निवेशक कैसे शुरू करता है? वह पहला और सबसे बुनियादी निर्णय यह करता है कि शेयरों में कितना रखा जाए और बॉन्ड और कैश में कितना रखा जाए। स्टॉक और बॉन्ड के बीच अपनी संपत्ति को निवेश करने के तरीके के बारे में ग्राहम की चर्चा में सबसे असामान्य बात यह है कि उन्होंने कभी भी उम्र शब्द का उल्लेख नहीं किया है। यह परंपरागत ज्ञान के खिलाफ दृढ़ता से उनकी सलाह बताता है कि जिसमें यह माना जाता है कि आपको निवेश में कितना जोखिम लेना चाहिए। यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप कितने साल के हैं। एक थंब रूल है कि सौ में से आपकी उम्र घटाने से बाकी बची संख्या के बराबर प्रतिशत में स्टॉक व बाकी बचे प्रतिशत में अपनी संपत्ति का निवेश बॉन्ड आदि में करना चाहिए। यानी एक 28 वर्षीय व्यक्ति अपने पैसे का बहत्तर प्रतिशत स्टॉक में रखेगा, इक्यासी वर्षीय व्यक्ति केवल एक से नौ प्रतिशत स्टॉक में रखेगा। बाकी सब की तरह 1990 से 1999 के उत्तरार्ध तक ये धारणाएँ आम थी। 1999 में एक लोकप्रिय पुस्तक ने तर्क दिया कि यदि आप 30 वर्ष से कम उम्र के हैं तो आपको अपने पैसे का पिचानवे प्रतिशत स्टॉक में निवेश करना चाहिए, भले ही आपके पास जोखिम के लिए कुछ भी न हो। जब तक आप इस सलाह के समर्थकों को अपने आईक्यू से सौ घटाने की इजाज़त नहीं देते हैं तो आपको यह बताने में सक्षम होना चाहिए कि यहाँ कुछ गड़बड़ है। आपकी आयु को यह निर्धारण क्यों करना चाहिए कि आप कितना जोखिम ले सकते हैं? एक नवासी वर्षीय व्यक्ति तीन मिलियन डॉलर के साथ पर्याप्त पेंशन और अपने पोते पोतों के लिए उसके ज़्यादातर पैसे को बॉन्ड में निवेश करने की सलाह देना क्या मूर्खता नहीं होगी? उसके पास पहले से ही बहुत सी आय है और उसके पोते जो अंततः उसके शेयरों के वारिस होंगे, जिनके लिए दशकों पहले ही निवेश किया जा रहा है।
दूसरी तरफ़, एक 25 वर्षीय नवयुवक जो अपनी शादी और घर के भुगतान के लिए बचत कर रहा है, वह अपने सारे पैसे स्टॉक में डाल देगा। यदि शेयर बाज़ार एक बड़ा गोता लगा लेता है तो उसके पास उसके खर्चे वाले हिस्से को कवर करने के लिए कोई आय ही नहीं बचेगी। इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने युवा हैं, आपको अपने पैसे की आवश्यकता शायद 40 सालों तक न पड़े और चेतावनी के बिना अचानक अब से 40 मिनट बाद भी पड़ सकती है। आप अपना काम खो सकते हैं, तलाक ले सकते हैं, अक्षम हो सकते हैं या किसी भी तरह का जोखिम आ सकता है। अप्रत्याशित जोखिम कभी भी किसी के जीवन में भी आ सकता है। इसलिए हर किसी को कुछ नगद संपत्ति जोखिमहीन जगहों पर रखनी चाहिए, जिसे जब चाहें एक मिनट में कैश किया जा सकता हो। आखिरकार कई लोग ठीक से निवेश करना बंद कर देते हैं, क्योंकि शेयर बाज़ार नीचे चला जाता है। मनोवैज्ञानिकों ने बताया है कि हम में से अधिकांश भविष्यवाणी करते हुए आज कम काम करते हैं कि हम भविष्य में गतिशील रूप से चार्ज किए जाने वाले कार्यक्रम के बारे में कैसा महसूस करेंगे। जब स्टॉक 1980 और 1990 के दशक में 15 प्रतिशत या 20 प्रतिशत सालाना बढ़ रहा था, तब यह कल्पना करना आसान था कि आप और आपके स्टॉक आपके जीवन के साथ साथ चलेंगे। लेकिन जब आप प्रत्येक डॉलर को देखते हैं तो आप एक डाइम पर उतरने का निवेश करते हैं। तब बॉन्ड और नकदी की सुरक्षा की उलझन में विरोध करना मुश्किल होता है। अपने शेयरों को खरीदने और रखने के बजाय बहुत से लोग उन्हें ऊँचे भाव में खरीदते हैं और कम भाव में बेचते हैं और अपने हाथों से अपने सिर को पकड़ लेते हैं। चूँकि इतने कम निवेशकों के पास गिरते बाज़ार में शेयरों को पकड़ने की हिम्मत है, ग्राहम ज़ोर देकर कहते हैं कि हर किसी को बॉन्ड में कम से कम 25 प्रतिशत निवेश करना चाहिए। वे तर्क देते हैं कि वह कुशन आपको शेयरों के बदले में अपने बाकी पैसे को शेयरों में रखने का साहस देगा। बेहतर जोखिम पाने के लिए आप कितना जोखिम ले सकते हैं? अपने जीवन की मौलिक परिस्थितियों के बारे में सोचें कि वे कब किक करेंगे, वे कब बदल सकते हैं और नकदी के लिए आपकी आवश्यकता को कैसे प्रभावित कर सकते हैं, जैसे कुछ कारण यहाँ बताई जा रहे हैं। पहला, आप कुंवारे हैं या शादीशुदा, आपके पति या पत्नी क्या करते हैं? दूसरा, क्या आपके बच्चे हैं? ट्यूशन बिल कब तक आने लगेंगे? तीसरा, क्या आपके पैसे का किसी को वारिस बनाएँगे? या क्या आप अपनी या अपने माता पिता की उम्र बढ़ने के लिए आर्थिक रूप से जिम्मेदार होंगे? चौथा, आपके करियर को कौन से कारक प्रभावित कर सकते हैं? पांचवा, यदि आप स्वरोजगार से कमाते हैं तो आपके जैसे व्यवसाय कितने समय तक चलेंगे? छठा, क्या आपको अपने निवेश से नकदी आय की ज़रूरत है? सातवां, आपके वेतन और आपकी व्यय की ज़रूरतों को देखते हुए आप अपने निवेश में कितना पैसा खो सकते हैं?
यदि इन कारकों पर विचार करने के बाद आपको लगता है कि आप शेयरों के अधिक स्वामित्व में निहित उच्च जोखिम ले सकते हैं तो आप ग्राहम के न्यूनतम बॉन्ड या नगद में 25 प्रतिशत के आसपास हैं। यदि नहीं तो अपने अधिकतम शेयरों को खत्म कर दें, क्योंकि ग्राहम के अधिकतम निवेश यानी पिचहत्तर प्रतिशत बॉन्ड या नकदी में बढ़ते हैं। एक बार जब आप लक्ष्य प्रतिशत निर्धारित करते हैं तो उन्हें केवल अपनी विशेष जीवन परिस्थितियों में ही बदलें। तब अधिक शेयर न खरीदें जब शेयर बाज़ार चढ़ रहा हो, और उन्हें तब न बेचें जब शेयर बाज़ार नीचे चला गया हो। ग्राहम के दृष्टिकोण का मूल अनुशासन के साथ अनुमान लगाने का है। सौभाग्य से आपके 401 के के माध्यम से अपने पोर्टफोलियो को स्थायी ऑटो पायलट पर रखना आसान है। आइए मान लें कि आप काफ़ी हाई लेवल जोखिम के साथ सहज हैं। मान लें कि आपका स्टॉक में 70 प्रतिशत संपत्तियाँ हैं और बॉन्ड में 30 प्रतिशत। यदि शेयर बाज़ार 25 प्रतिशत बढ़ता है, लेकिन बॉन्ड स्थिर रहते हैं तो अब आपके पास स्टॉक में पिचहत्तर प्रतिशत से कम और बॉन्ड में केवल 25 प्रतिशत ही होगा। अपनी 401 के की वेबसाइट पर जाएँ या इसके टोल फ्री नंबर पर कॉल करें और अपने 70-30 लक्ष्य पर वापस स्विच के लिए आप अपने पर्याप्त स्टॉक फंड बेचते हैं। कुंजी एक अनुमानित रुग्ण शेड्यूल पर दोबारा बेचना है। इतनी बार नहीं कि आप अपने आप को पागल कर दें और इतनी मुश्किल में नहीं कि आपके लक्ष्य विचलित हो जाएँ। मेरा सुझाव है कि आप नए साल और चौथे जुलाई जैसे आसान याद रखने वाली तारीखों पर हर छह महीने कम और अधिक नहीं पुनर्विक्रय करते हैं। इस समयावधि के दौरान सेल की सुंदरता यह है कि यह आपको अपने निवेश निर्णयों को एक सरल, उद्देश्यपूर्ण मानक पर निर्धारित करने के लिए मजबूर करता है। क्या अब मेरे पास इस योजना के मुकाबले इस संपत्ति के अधिक लाभ हैं? ब्याज दरें कहाँ जा रही है? इसकी अनुमानित अनुमान के बारे में बताएँ। चाहे आपको लगता है कि डो डूबने वाला है, टी रो प्राइस समेत कुछ म्यूचुअल फंड कंपनियाँ जल्द ही ऐसी सेवा पेश कर सकती है जो आपके प्रीसेट लक्ष्यों को स्वचालित रूप से आपके 401 के पोर्टफोलियो को पुनः संतुलित कर देगी। इसलिए आपको कभी भी सक्रिय निर्णय लेने की आवश्यकता नहीं होगी। 100 प्रतिशत स्टॉक में क्यों नहीं? ग्राहम आपको सलाह देते हैं कि स्टॉक में आपकी कुल संपत्ति का पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक निवेश नहीं करना है। लेकिन क्या आपके सारे पैसे शेयर बाज़ार में हर किसी के लिए उपलब्ध है? निवेशकों की एक छोटी संख्या के लिए 100 प्रतिशत स्टॉक पोर्टफोलियो समझ में आ सकता है, यदि आप इनमें से एक हैं। पहला, यदि आपने कम से कम एक वर्ष के लिए अपने परिवार के लिए पर्याप्त पैसा सुरक्षित रख दिया है।
दूसरा, आप आने वाले कम से कम 20 वर्षों तक लगातार निवेश कर रहे हैं। तीसरा, साल 2000 में शुरू होने वाले बेयर बाज़ार से आप बच गए हों। चौथा, साल 2000 में शुरू होने वाले बेयर बाज़ार के दौरान शेयर नहीं बेचे हों। पांचवा, साल 2000 में शुरू होने वाले बाज़ार के दौरान आपने अधिक शेयर खरीदे हों। छठा, इस पुस्तक के अध्याय आठ को पढ़ा हो और अपने स्वयं के निवेश व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए एक औपचारिक योजना लागू की हो। जब तक आप इन सभी परीक्षणों को ईमानदारी से पारित नहीं कर लेते हैं, तब तक आपको अपने सभी पैसे स्टॉक ऑप्शन में नहीं डालने हैं। आखिरी बेयर बाज़ार में घबरा जाने वाले किसी भी व्यक्ति को अगले शेयर मार्केट संकट में घबराहट होगी, जब उसके पास कोई भी नगद या बॉन्ड नहीं होगा। ग्राहम के दिनों में बॉन्ड निवेशकों को दो बुनियादी विकल्पों का सामना करना पड़ा, कर योग्य या कर मुक्त, अल्पकालीन या दीर्घकालीन, जो आज एक तिहाई है, बॉन्ड या बॉन्ड फंड। कर योग्य या कर मुक्त, जब तक कि आप सबसे कम टैक्स ब्रैकेट में न हो, आपको अपने सेवानिवृत्ति खातों के बाहर केवल कर मुक्त बॉन्ड खरीदना चाहिए। अन्यथा आपकी बॉन्ड आय का बहुत अधिक आईआरएस के हाथों में खत्म हो जाएगा। कर योग्य बॉन्ड रखने का एकमात्र स्थान आपके 401 के या किसी अन्य पेंशन खाते के अंदर है, जहाँ आप अपनी आमदनी पर कोई मौजूदा कर नहीं देते हैं और जहाँ बॉन्ड की कोई जगह नहीं है, क्योंकि उनके कर लाभ बर्बाद हो जाते हैं। अल्पकालीन या दीर्घकालीन बॉन्ड और ब्याज दरें एक नज़र के विपरीत सिरों पर है। यदि ब्याज दरें बढ़ती है तो बॉन्ड की कीमतें गिरती है। हालाँकि एक अल्पकालीन बंधन दीर्घकालीन बंधन से बहुत कम होता है। दूसरी तरफ़, यदि ब्याज दरें गिरती है तो बॉन्ड की कीमतें बढ़ती है और दीर्घकालीन बॉन्ड छोटे से बेहतर प्रदर्शन करेगा। आप पाँच से दस वर्षों के परिपक्व मध्यवर्ती अवधि के बॉन्ड को खरीदकर अंतर को विभाजित कर सकते हैं। अधिकांश निवेशकों के लिए इंटरमीडिएटरी बॉन्ड सबसे आसान विकल्प होते हैं, क्योंकि वे आपको अनुमान लगाने के खेल से बाहर निकालने में सक्षम होते हैं कि ब्याज दरें क्या करेंगी। बॉन्ड या बॉन्ड फंड, चूँकि बॉन्ड आमतौर पर दस हज़ार डॉलर के प्लॉट में बेचे जाते हैं और आपको कम से कम दस बॉन्ड की आवश्यकता होती है ताकि जोखिम में विचलन हो सके कि उनमें से कोई भी बस्ट हो सकता है। व्यक्तिगत बॉन्ड खरीदने से कोई मतलब नहीं होता, जब तक कि आपके पास निवेश करने के लिए कम से कम एक लाख डॉलर न हो। बॉन्ड फंड मासिक आय की सुविधा के साथ सस्ते और आसान विविधता प्रदान करते हैं, जिसे आप कमीशन के भुगतान के बिना मौजूदा दरों पर सीधे फंड में फिर से निवेश कर सकते हैं। अधिकांश निवेशकों के लिए बॉन्ड फंड व्यक्तिगत फंड को हराते हैं। वेंगार्ड, फिडेलिटी, स्वाब और टी रो प्राइस जैसे प्रमुख कंपनियाँ कम लागत पर बॉन्ड फंड का विस्तृत मेन्यू प्रदान करती है। आप अपनी नकदी से अधिक आय कैसे ले सकते हैं? बुद्धिमान निवेशक को जमा या मनी मार्केट खातों के बैंक प्रमाण पत्रों से बाहर जाने पर विचार करना चाहिए, जिन्होंने हाल ही में कम रिटर्न दिया है। इन नकद विकल्पों में से कुछ है।
ट्रेजरी सिक्योरिटीज यूएस सरकार के दायित्वों के रूप में ट्रेजरी सिक्योरिटीज वस्तुतः कोई क्रेडिट जोखिम नहीं लेते, क्योंकि अपने कर्ज पर चूक करने के बजाय अंकल सैम सिर्फ़ करों को जैक कर सकता है या आपकी इच्छा पर अधिक पैसा प्रिंट कर सकता है। ट्रेजरी बिल चार, तेरह या छब्बीस सप्ताह में परिपक्व हो जाते हैं। उनकी बहुत छोटी परिपक्वता की वजह से टी बिल मुश्किल में डूब जाते हैं। जब बढ़ती ब्याज दरें अन्य आय निवेश की कीमतों को कम करती है, लंबी अवधि के ट्रेजरी ऋण हालाँकि ब्याज दरें बढ़ने पर गंभीर रूप से पीड़ित हो जाते हैं। ट्रेजरी सिक्योरिटीज पर ब्याज आय आमतौर पर राज्य आयकर से मुक्त होती है और सार्वजनिक हाथों में 3.7 ट्रिलियन डॉलर के साथ ट्रेजरी ऋण के लिए बाज़ार बहुत अधिक है। इसलिए यदि आपको परिपक्वता से पहले अपने पैसे की ज़रूरत है तो आप आसानी से एक खरीदार को इसे बेच सकते हैं। सेविंग बॉन्ड्स ट्रेजरी के विपरीत विपणन योग्य नहीं है। आप उन्हें किसी अन्य निवेशक को नहीं बेच सकते और यदि आप उन्हें पाँच साल से कम समय में रिडीम करते हैं तो आप तीन महीने के ब्याज को खत्म कर देंगे। इस प्रकार वे भविष्य में व्यय की ज़रूरत को पूरा करने के लिए मुख्य रूप से सेट अलोन मनी के रूप में उपयुक्त है। एक धार्मिक समारोह के लिए उपहार जो वर्षों दूर है या हार्वर्ड में अपने नवजात शिशु को लगाने के लिए बचत शुरू करें। वे 25 डॉलर जितने कम मूल्य में आते हैं, जिससे उन्हें पोते के लिए उपहार के रूप में आदर्श माना जाता है। निवेशकों के लिए जो आश्वस्त रूप से आने वाले सालों तक कुछ नकद छोड़ सकते हैं, मुद्रास्फीति संरक्षित आई बॉन्ड ने हाल ही में लगभग चार प्रतिशत की आकर्षक ब्याज दर पेश की है। मॉर्टगेज सिक्योरिटीज, यानी बंधक प्रतिभूतियाँ, संयुक्त राज्य अमेरिका के आसपास हज़ारों प्रतिभूतियों से मिलकर इन बॉन्ड्स को फेडरल नेशनल मॉर्टगेज एसोसिएशन या सरकारी नेशनल मॉर्टगेज एसोसिएशन जैसी एजेंसियों द्वारा जारी किया जाता है। हालाँकि उन्हें यूएस ट्रेजरी द्वारा समर्थित नहीं किया जाता है, इसलिए वे अपने अधिक जोखिम को दर्शाने के लिए उच्च लाभांश पर बेचते हैं। मॉर्टगेज सिक्योरिटीज आमतौर पर जब ब्याज दरें गिरती है, तब कम प्रदर्शन करते हैं। अच्छा mortgage securities fund Vanguard, Fidelity और पिमको के पास उपलब्ध है, लेकिन यदि कोई ब्रोकर कभी आपको सीएमओ बेचने की कोशिश करता है तो उसे बताएँ कि आपकी प्रोटोलाइजिस्ट के साथ अपॉइंटमेंट हो चुकी है। एन्युटी यानी वार्षिकियाँ, ये बीमा जैसे निवेश आपको मौजूदा करों को रोकने और रिटायर होने के बाद पेंशन को बनाए रखने में सक्षम बनाता है और सावधि सालाना रिटर्न की एक सेट दर प्रदान करते हैं। ये एक उतार चढ़ाव वाली परिवर्तनीय वापसी प्रदान करते हैं, लेकिन रक्षात्मक निवेशक को वास्तव में यहाँ क्या बचाव करने की ज़रूरत है। ज़्यादातर मामलों में एन्युटीज के स्वामित्व के कुल खर्च, जिसमें समर्पण मूल्य शामिल है, जो आपके शुरुआती निकासी पर लागू हो जाते हैं और इसके फ़ायदे खत्म हो जाएँगे। कुछ अच्छी एन्युटी खरीदी जाती है, बेची नहीं जाती। यह एक एन्युटी विक्रेता के लिए कमीशन पैदा करती है तो संभावना है कि यह खरीदार के लिए कम परिणाम देगा।
केवल उन लोगों पर विचार करें जिन्हें आप सीधे रॉक बॉटम के साथ प्रदाताओं से खरीद सकते हैं, जैसे Ameritas T I A A C R E F और बेंगार्ड जैसी लागतें। प्रेफर्ड स्टॉक, पसंदीदा शेयर सबसे खराब दोनों दुनिया के निवेश हैं। ये बॉन्ड से कम सुरक्षित हैं, क्योंकि अगर बैंक दिवालिया हो जाता है तो उनके पास कंपनी की संपत्ति पर केवल एक माध्यमिक दावा होता है और वे आम शेयरों की तुलना में कम लाभ क्षमता प्रदान करते हैं, क्योंकि कंपनियाँ आमतौर पर ब्याज दरों में गिरावट या उनकी क्रेडिट रेटिंग में सुधार करते समय अपने पसंदीदा शेयरों को कॉल या मजबूती से वापस खरीदते हैं। अपने अधिकांश बॉन्ड पर ब्याज भुगतान के विपरीत एक जारी करने वाली कंपनी अपने कॉरपोरेट कर बिल से पसंदीदा लाभांश भुगतान घटा नहीं सकती है। अपने आप से पूछें, यदि यह कंपनी मेरे निवेश के लायक होने के लिए पर्याप्त स्वस्थ है तो यह बॉन्ड जारी करने और टैक्स ब्रेक प्राप्त करने के बजाय अपने पसंदीदा स्टॉक पर वैसा लाभांश क्यों दे रही है? संभावित उत्तर यह है कि कंपनी स्वस्थ नहीं है, इसके बॉन्ड के लिए बाज़ार खराब हो गया है और आपको अपने पसंदीदा शेयरों से संपर्क करना चाहिए क्योंकि आप एक अपरिपक्व मृत मछली से संपर्क करेंगे। सामान्य शेयर 2003 के आरंभ में याहू स्टॉक स्कैनर की एक यात्रा से पता चला कि मानक के 500 सूचकांक में 115 शेयरों में लाभांश तीन प्रतिशत या उससे अधिक था। कोई बुद्धिमान निवेशक कभी भी अपनी लाभांश आय के लिए स्टॉक खरीद लेगा। कंपनी और उसका कारोबार ठोस होना चाहिए और इसकी स्टॉक कीमत उचित होनी चाहिए। लेकिन 2000 में शुरू होने वाले बेयर बाज़ार के लिए धन्यवाद, कुछ प्रमुख शेयर अब ट्रेजरी बॉन्ड से बाहर हैं। तो यहाँ तक कि सबसे रक्षात्मक निवेशक को यह भी पता होना चाहिए कि चुनिंदा रूप से ऑल बॉन्ड या ज़्यादातर बॉन्ड पोर्टफोलियो में स्टॉक जोड़ने से इसकी आय बढ़ सकती है और इसकी संभावित वापसी बढ़ सकती है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय पाँच, रक्षात्मक निवेशक और आम stock, Hindi audio book dot com. अच्छा आक्रमण ही सबसे अच्छा बचाव है। पिछले कुछ सालों के शेयर बाज़ार के रक्तपात के बाद किसी भी रक्षात्मक निवेशक ने स्टॉक में पैसा क्यों लगाया? सबसे पहले ग्राहम के आग्रह को याद रखें कि आपके पोर्टफोलियो में समय और ऊर्जा लगाने की आपकी इच्छा के मुकाबले जोखिम के प्रति आपको कितना रक्षात्मक होना चाहिए। और यदि आप निवेश के सही तरीके को अपनाते हैं तो स्टॉक में निवेश करना आपके पैसे को बॉन्ड और नकदी में पार्किंग करना जितना आसान है। साल 2000 में शुरू होने वाले बेयर बाज़ार में यदि आप जला महसूस करते हैं और यदि बदले में यह भावना आपको दृढ़ता से जकड़े हुए है कि कभी एक भी स्टॉक न खरीदें, एक पुरानी नीति कहती है, दूध से जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है।
क्योंकि साल 2000 व 2002 की दुर्घटना इतनी भयानक थी कि कई निवेशक अब स्टॉक को खतरनाक रूप से जोखिम भरा मानते हैं। लेकिन विरोधाभासी रूप से दुर्घटनाग्रस्त होने के बावजूद बहुतों ने शेयर बाज़ार से अधिक जोखिम उठाया है। यह पहले गर्म दूध था, लेकिन अब यह कमरे के तापमान जितनी छाछ है। तार्किक रूप से देखा गया है कि आज शेयरों के मालिक होने का निर्णय कुछ साल पहले उनके स्वामित्व में कितना पैसा खोया होगा, इसके साथ कुछ लेना देना नहीं है। जब शेयरों को भविष्य में विकास के लिए पर्याप्त रूप से पर्याप्त मूल्य दिया जाता है तो आपको हाल ही में होने वाली हानियों के बावजूद उनका स्वामी होना चाहिए। यह सब सच है। जब बॉन्ड की पैदावार कम होती है, जिससे आयकर उत्पादन पर भविष्य में रिटर्न कम हो जाता है। जैसा कि हमने अध्याय तीन में देखा है, स्टॉक 2003 की शुरुआत में ऐतिहासिक मानकों से केवल हल्के से अधिक मूल्यवान है। इस बीच हाल के दामों पर बॉन्ड ऐसी कम पैदावार प्रदान करते हैं कि एक निवेशक जो उन्हें अपनी सुरक्षा के लिए खरीदता है, वह धूम्रपान करने वालों की तरह सोचते हैं कि वह कम शराब व सिगरेट धूम्रपान करके फेफड़ों के कैंसर के बजाय खुद को बचा सकता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने रक्षात्मक हैं। ग्राहम की कम रखरखाव की भावना में या कम जोखिम की समकालीन भावना में आज के मूल्यों का मतलब है कि आपको कम से कम अपने कुछ शेयरों को स्टॉक में रखना चाहिए। सौभाग्य से एक रक्षात्मक निवेशक के लिए स्टॉक खरीदना कभी भी आसान नहीं रहा है और एक स्थायी ऑटो पायलट पोर्टफोलियो जो पूर्व निर्धारित निवेश में हर महीने काम करने के लिए आपके पैसे का थोड़ा सा हिस्सा रखता है, स्टॉक पिकिंग में आपके जीवन का एक बड़ा हिस्सा गंवाने से आपको बचा सकता है। क्या आप जानते हैं कि आपको क्या खरीदना चाहिए? सबसे पहले रक्षात्मक निवेशक को हमेशा बचाव करना चाहिए। यह विश्वास कि आप बिना होमवर्क किए स्टॉक ले सकते हैं। 1980 के दशक और 1990 के दशक के आरंभ में सबसे लोकप्रिय निवेश नारों में से एक था, जो आप जानते हैं, उसे खरीदें। पीटर लिंच 1977 से 1990 तक फिडेलिटी मैगेलन को म्यूचुअल फंड द्वारा संकलित सर्वोत्तम ट्रैक रिकॉर्ड में ले जाने वाले सबसे ज़्यादा करिश्माई प्रचारक थे। इस सुविचार का लिंच ने तर्क दिया कि शौकिया निवेशकों का एक फ़ायदा है कि पेशेवर निवेशक इसका उपयोग कैसे भूल सकते हैं। जैसा कि लिंच ने कहा, कारों या कैमरों को खरीदने के दौरान आप समझते हैं कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है, क्या बिकता है और क्या नहीं। और सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा यह है कि वॉल स्ट्रीट इसे जानता है, इससे पहले आप इसे जानते हैं। लिंच का विचार है, यदि आप उन कंपनियों या उद्योगों में निवेश करके अपने किनारे का उपयोग करते हैं तो आप विशेषज्ञों से बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। यह पूरी तरह से असंभव नहीं है और हज़ारों निवेशकों ने वर्षों से इसका लाभ उठाया है।
लेकिन लिंच का नियम केवल तभी काम करता है जब आप इसके अनुशासनिक का पालन करते हैं। वादा करने वाली कंपनी ढूंढना केवल पहला कदम है। अगला कदम शोध करना अपने क्रेडिट के लिए लिंच ने ज़ोर देकर कहा कि किसी को भी किसी कंपनी में कभी निवेश नहीं करना चाहिए। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसके उत्पाद कितने अच्छे हैं, क्योंकि इसके वित्तीय विवरणों का अध्ययन किए बिना इसके व्यावसायिक मूल्य का अनुमान नहीं लगाया जा सकता। दुर्भाग्यवश, अधिकांश शेयर खरीदारों ने इस हिस्से को नज़रअंदाज कर दिया है। डे ट्रेडर बारबरा लोगों के सामने हमेशा लिंच की शिक्षाओं की बुराई करती थी। 1999 में उन्होंने कहा, हम हर दिन स्टारबक्स जाते हैं, इसलिए मैं स्टारबक्स स्टॉक खरीदती हूँ। लेकिन लड़की भूल गई कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप उन लंबी पतली लेंटियों से कितना प्यार करते हैं। फिर भी आपको काफ़ी से भी ज़्यादा स्टारबक्स के वित्तीय विवरणों का विश्लेषण करना होगा और स्टॉक सुनिश्चित करना होगा कि कहीं यह ओवर प्राइज्ड तो नहीं है। अनगिनत स्टॉक खरीदारों ने अमेजन डॉट कॉम के शेयरों को खरीद कर एक ही गलती की, क्योंकि वे वेबसाइट से प्यार करते थे या ई ट्रेड स्टॉक खरीदते थे, क्योंकि यह उनका ऑनलाइन ब्रोकर था। विशेषज्ञों ने इस विचार को भी विश्वास दिया। 1999 के अंत में सीएनएन टेलीविज़न पर दिए गए अपने एक साक्षात्कार में फ़र्स्ट हैंड फंड के पोर्टफोलियो मैनेजर केविन लैंडिस को स्पष्ट रूप से पूछा गया था, आप इसे कैसे करते हैं? मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता, केविन? ठीक है, आप इसे कर सकते हैं, लैंडिस ने चिल्लाया। आपको केवल उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करना है जो आप जानते हैं और एक उद्योग के करीब रहें और उन लोगों से बात करें जो हर दिन इसमें काम करते हैं। लिंच के शासन का सबसे दर्दनाक विनाश कारपोरेट सेवानिवृत्ति योजनाओं में हुआ। यदि आपको आप जो जानते हैं उसे खरीदना चाहते हैं तो संभवतः आपकी कंपनी के स्टॉक की तुलना में आपके 401 के के लिए बेहतर निवेश क्या हो सकता है। आखिरकार आप वहाँ काम करते हैं, क्या आप कभी बाहरी व्यक्ति की तुलना में कंपनी के बारे में अधिक नहीं जानते? अफसोस की बात है, एनरॉन, ग्लोबल क्रॉसिंग और वर्ल्डकॉम के कर्मचारी, जिनमें से कई ने अपनी सभी सेवानिवृत्ति संपत्तियों को अपनी कंपनी के स्टॉक में रखा है, केवल इतना ही पता चला है कि अंदरूनी लोगों को अक्सर ज्ञान का भ्रम होता है, न कि वास्तविक चीज़ों का। कार्नेगी मेलान विश्वविद्यालय के बारूक फिश होप के नेतृत्व में मनोवैज्ञानिकों ने डिस्टर्बिंग फैक्ट्स पेश किए हैं। किसी विषय से अधिक परिचित होने से लोग इस बात को नज़रअंदाज कर देते हैं कि वे वास्तव में इसके बारे में कितना जानते हैं। यही कारण है कि आप जो जानते हैं उसमें निवेश करना खतरनाक हो सकता है। यानी आप जितना अधिक जानते हैं, उतनी ही कम संभावना है कि आप स्टॉक की जाँच नहीं करेंगे। अति संवेदनशीलता के इस हानिकारक रूप को होम बायस कहा जाता है, यानी जिससे आप पहले से परिचित हैं, उससे चिपकने की आदत। जैसे एक, व्यक्तिगत निवेशकों के पास अन्य सभी फ़ोन कंपनियों की तुलना में अपनी स्थानीय फ़ोन कंपनी के तीन गुना अधिक शेयर हैं।
दो, ज़्यादातर म्यूचुअल फंड उन शेयरों का मालिक है जिनके मुख्यालय औसत अमेरिकी कंपनी की तुलना में फंड के मुख्य कार्यालय के 115 मील के करीब है। तीन 401 के निवेशक अपनी खुद की कंपनी के स्टॉक में सेवानिवृत्ति संपत्तियों का 25 प्रतिशत और 30 प्रतिशत के बीच रखते हैं। संक्षेप में फेमिलियरिटी नस्ल पैदा करती है। जैसे टीवी समाचार हमेशा कहते हैं, वह इतना अच्छा लड़का था। यह कोई उसका पड़ोसी, सबसे अच्छा दोस्त या अपराधी का अभिभावक नहीं है, जो एक चौंकाने वाली आवाज़ में यह कहता है। इसका कारण यह है कि जब भी हम किसी के पास या किसी चीज़ के बहुत करीब होते हैं तो हम उन पर सवाल पूछने के बजाय हमारी मान्यताओं को स्वीकार करते हैं। एक स्टॉक जितना अधिक परिचित होगा, उतना ही अधिक रक्षात्मक निवेशक को आलसी बना देगा, जो सोचता है कि कोई होमवर्क करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा मत होने दो। क्या आप अपना खुद का रोल कर सकते हैं? सौभाग्य से, एक रक्षात्मक निवेशक के लिए, जो स्टॉक पोर्टफोलियो को इकट्ठा करने के लिए आवश्यक होमवर्क करने का इच्छुक है, वह स्वर्ण युग है। वित्तीय इतिहास में पहले कभी भी शेयरों का मालिकाना हक पाना इतना सस्ता और सुविधाजनक नहीं था। इसे स्वयं करें। अगर आपके पास स्टॉक खरीदने के लिए बहुत कम नकद है तो भी आप ऑनलाइन ब्रोकरेज के माध्यम से स्टॉक खरीद सकते हैं। ऑनलाइन स्टॉक वेबसाइटें उपलब्ध कराए गए हज़ारों शेयरों की प्रत्येक पीरियडिक खरीद पर केवल नाममात्र ही चार्ज करती है। आप हर हफ़्ते या हर महीने निवेश कर सकते हैं, अपने लाभांश को फिर से निवेश कर सकते हैं और यहाँ तक कि अपने बैंक खाते से इलेक्ट्रॉनिक निकासी या अपने पेचेक से सीधे खाते से स्टॉक में अपने पैसे को ट्रिकल कर सकते हैं, जबकि शेयर बिल्डर्स आपको खरीदने या बेचने के लिए याद दिलाने के लिए अधिक शुल्क लेते हैं। पारंपरिक दलालों या म्यूचुअल फंडों के विपरीत, जो आपको 2000 या 3000 डॉलर से कम खाता तक नहीं खोलते, वहीं इन ऑनलाइन फर्मों के पास ज़ीरो बैलेंस पर आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं और वे उन निवेशकों के लिए तैयार है जो ऑटो पायलट पर फ्लडलिंग पोर्टफोलियो डालना चाहते हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए कि चार डॉलर का लेन देन शुल्क पचास डॉलर के मासिक निवेश से आठ प्रतिशत काट लेता है। लेकिन यदि आप यह पैसा निवेश में परमानेंट छोड़ सकते हैं तो यह सूक्ष्म निवेश वेबसाइटें विविधतापूर्ण पोर्टफोलियो बनाने के लिए एकमात्र गेम हो सकती है। आप जारी करने वाली कंपनियों से सीधे व्यक्तिगत स्टॉक भी खरीद सकते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में US securities and exchange commission ने हैंडकफ को ढीला कर दिया था, जो लंबे समय से सीधी बिक्री पर लगा था। सैकड़ों कंपनियों ने इंटरनेट आधारित कार्यक्रमों का निर्माण करके जवाब दिया कि निवेशक ब्रोकर के बिना शेयर खरीद सकता है। कंपनीज़ अक्सर विभिन्न प्रकार के शुल्क लेती है, जो प्रति वर्ष 25 डॉलर से अधिक हो सकते हैं। फिर भी ऑनलाइन शेयर खरीद आमतौर पर स्टॉक ब्रोकर से सस्ते होते हैं।
हालाँकि यह चेतावनी दी जाती है कि आपके अंत के वर्षों के लिए छोटी छोटी राशि में शेयरों को खरीदने से बड़े टैक्स के सिरदर्द से छुटकारा मिल सकता है। यदि आप अपनी खरीद के स्थायी और व्यापक रूप से विस्तृत रिकॉर्ड रखने के लिए तैयार नहीं हैं तो पहले स्थान पर खरीदारी न करें और केवल एक स्टॉक में निवेश न करें या यहाँ तक कि कुछ अलग अलग स्टॉक भी। जब तक आप अपने दांव को फैलाने के इच्छुक नहीं हो, तब तक आपको बिल्कुल भी शर्त नहीं लगानी चाहिए। ग्राहम के दिशा निर्देश अनुसार निवेशकों के लिए 10 से 30 शेयरों के बीच एक अच्छा प्रारंभिक बिंदु बनी हुई है, जो अपने खुद के शेयर चुनना चाहते हैं, लेकिन आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप एक उद्योग के ही मास्टर नहीं हैं। यदि आप इस तरह के एक ऑनलाइन ऑटो पायलट पोर्टफोलियो को स्थापित करने के बाद अपने निवेश पर साल में दो बार या कुल मिलाकर महीने में एक या दो घंटे से अधिक खर्च नहीं करते हैं तो कुल मिलाकर आपके कुछ निवेश गलत हो सकते हैं। इंटरनेट को आसान और इसे मिनट दर मिनट नए महसूस करने से यह आपको एक सट्टेबाज बना देता है। एक रक्षात्मक निवेशक इसमें बना रहता है और जीतता है। कुछ सहायता लें। एक रक्षात्मक निवेशक, डिस्काउंट ब्रोकर, वित्तीय योजनाकार या एक पूर्ण सेवा स्टॉक ब्रोकर के माध्यम से स्टॉक खरीद सकता है। डिस्काउंट ब्रोकरेज पर आपको स्टॉक पिकिंग का अधिकांश काम स्वयं करना होगा। ग्राहम के दिशा निर्देश आपको कोर पोर्टफोलियो बनाने में मदद करेंगे, जो न्यूनतम रख रखाव और स्थिर वापसी को स्थायी करता है। दूसरी तरफ़, यदि आप समय नहीं दे सकते हैं या खुद के लिए ब्याज नहीं कमा सकते हैं तो किसी को स्टॉक या म्यूचुअल फंड खरीदने के लिए नियुक्त करने में शर्म महसूस न करें। लेकिन आपके लिए एक ज़िम्मेदारी भी है कि आप इसे कभी भी डेलीगेट न करें। यह केवल आप और आप ही कर सकते हैं कि क्या आपका सलाहकार भरोसेमंद है और आपके सभी शुल्क और आपसे सभी शुल्क उचित रूप से लेता है। इसे बढ़ाएँ। म्यूचुअल फंड एक रक्षात्मक निवेशक के लिए अपने स्वयं के संपूर्ण पोर्टफोलियो पर निगरानी के बिना स्टॉक स्वामित्व का सबसे अच्छा तरीका है। अपने पोर्टफोलियो के स्टॉक को नियमित रूप से संभालने के लिए कम लागत पर आप एक पेशेवर चुनकर विविधता और सुविधा पा सकते हैं। अपने बेहतरीन रूप में इंडेक्स पोर्टफोलियो व म्यूचुअल फंडों को वस्तुतः ज़्यादा निगरानी या रख रखाव की आवश्यकता नहीं होती है। इंडेक्स फंड एक प्रकार का रिप वान विकल्प निवेश है, जो वाशिंगटन इरविन के आलसी किसान की तरह किसी भी तरह की पीड़ा या आश्चर्य का कारण बनने की संभावना नहीं है। जैसे जैसे वित्तीय बाज़ार भारी होते हैं और दिन ब दिन नीचे आने लगते हैं और डूब जाते हैं, तब रक्षात्मक निवेशक इस संकट पर नियंत्रण पा सकता है। आपका रेफ्यूजल तब एक्टिव हो जाता है। आपके भविष्य की भविष्यवाणी करने की किसी भी क्षमता का त्याग आपका सबसे शक्तिशाली हथियार बन सकता है। हर निवेश निर्णय ऑटो पायलट पर डालकर आप सभी आत्मभ्रम को छोड़ देते हैं, जिसे आप जानते हैं कि स्टॉक कहाँ जा रहे हैं, और आप इससे परेशान होने के बजाय बाज़ार की शक्ति का प्रयोग करने लगते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि यह कितनी विचित्र रूप से उछल कूद करता है।
जैसा कि ग्राहम ने कहा है, औसत डॉलर लागत आपको नियमित अंतराल पर निवेश में निश्चित राशि लगाने में सक्षम बनाता है। हर हफ़्ते, महीने या कैलेंडर तिमाही आप खरीद सकते हैं, अधिक खरीदते हैं, चाहे आप बाज़ार में ऊपर, नीचे या किनारे पर हों। कोई भी प्रमुख म्यूचुअल फंड कंपनी या ब्रोकरेज फर्म स्वचालित रूप से आपके लिए इलेक्ट्रॉनिक रूप से पैसे सुरक्षित रूप से स्थानांतरित कर सकती है, इसलिए आपको कभी भी चेक लिखना या भुगतान के सचेत पोंग को महसूस नहीं करना पड़ेगा। यह दिमाग और दृष्टि से बाहर है। औसत डॉलर लागत का आदर्श तरीका इंडेक्स फंड के पोर्टफोलियो में है, जो हर स्टॉक या बॉन्ड के लायक है। इस तरह आप न केवल अनुमान लगाने वाले गेम का त्याग करते हैं कि बाज़ार कहाँ जा रहा है, बल्कि यह भी कि बाज़ार के कौन से क्षेत्र और उनके भीतर कौन से विशिष्ट स्टॉक या बॉन्ड सर्वश्रेष्ठ होंगे। मान लीजिए कि आप एक महीने में 500 डॉलर इन्वेस्ट करते हैं, कुल तीन इंडेक्स फंडों में 300 डॉलर अमेरिकी शेयर बाज़ार 100 डॉलर विदेशी शेयर और 100 डॉलर यूएस बॉन्ड में लगाते हैं। आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आप लगभग हर निवेश के मालिक हैं। हर महीने हर घड़ी आप अधिक खरीदते हैं। यदि बाज़ार गिर गया हो तो आपकी प्रीसेट राशि आगे बढ़ जाती है। इससे पहले महीने से ज़्यादा शेयर मिलते हैं। यदि बाज़ार बढ़ गया है तो आपका पैसा आपके लिए कम शेयर खरीदता है। अपने पोर्टफोलियो को स्थायी ऑटो पायलट पर डालकर आप बाज़ार में अपने होने वाले नुकसान को दूर करते हैं। जब ऐसा लगता है कि बाज़ार दुर्घटनाग्रस्त होने वाला है तो आपको अधिक खरीदारी करने से बचाता है। प्रमुख वित्तीय शोध फर्म इबाटसन एसोसिएशन के अनुसार, यदि आपने सितंबर उन्नीस सौ उनतीस की शुरुआत में 500 स्टॉक इंडेक्स में 12000 डॉलर का निवेश किया था तो 10 साल बाद आप केवल 7223 डॉलर ही बचा पाए। लेकिन अगर आपने 100 डॉलर के साथ शुरुआत की होती और हर महीने 100 डॉलर का निवेश किया होता तो अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस तक आपका पैसा पंद्रह डॉलर हो गया होता। यह ग्रेट डिप्रेशन और हर समय के सबसे खराब बाज़ार के रूप में भी अनुशासित खरीद की शक्ति है। एक बार जब आप इंडेक्स फंड के साथ एक स्थायी ऑटो पायलट पोर्टफोलियो बना लेते हैं तो आप एक रक्षात्मक निवेशक की सबसे शक्तिशाली प्रतिक्रिया के साथ हर बाज़ार प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम होंगे। अगर कोई पूछता है कि क्या बॉन्ड स्टॉक से बेहतर प्रदर्शन करेंगे तो बस जवाब दें, मुझे नहीं पता और मुझे परवाह नहीं है। आखिरकार आप स्वचालित रूप से दोनों खरीद रहे हैं। क्या हेल्थ केयर स्टॉक उच्च तकनीक वाले स्टॉक से बीमार दिखेंगे? मुझे पता नहीं, मुझे परवाह नहीं। आप दोनों के स्थायी मालिक हैं। अगला, माइक्रोसॉफ्ट क्या है? मुझे नहीं पता और मुझे परवाह नहीं है। जैसे ही यह आपके पास पर्याप्त होगा, यह आपके इंडेक्स फंड में दिखेगा और आप लॉन्ग ड्राइव पर जा सकते हैं। जब वे कहते हैं कि विदेशी शेयरों ने अगले साल अमेरिकी शेयरों को हराया, मुझे नहीं पता और मुझे परवाह नहीं, तो आप उस लाभ को पकड़ लेंगे। यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो आपको कम कीमतों पर और अधिक खरीदने को मिलेगा।
एक स्थायी ऑटो पायलट पोर्टफोलियो आपको इस भावना से मुक्त करता है कि आपको वित्तीय बाजारों के बारे में क्या करना है और किसी भ्रम की बजाय यह कहना कि मुझे नहीं पता और मुझे परवाह नहीं है, आपको सक्षम बनाता है। भविष्य के बारे में आप कितना कम जान सकते हैं, इस बारे में ज्ञान आपकी अज्ञानता की स्वीकृति के साथ एक रक्षात्मक निवेशक का सबसे शक्तिशाली हथियार है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय छः, उद्यमी निवेशक के लिए पोर्टफोलियो नीति, नकारात्मक दृष्टिकोण, Hindi audio book dot com. आक्रामक और रक्षात्मक निवेशक के लिए जो आप करते हैं, उतना ही महत्वपूर्ण है जितना आप जो नहीं करते हैं। इस अध्याय में ग्राहम आकर्षक निवेशकों के लिए अपने डोंट्स सूचीबद्ध करते हैं। Junkyard dogs, high return bond जिन्हें ग्राहम सेकंड ग्रेड या लोअर ग्रेड कहते हैं और आज इसे जंक बॉन्ड कहा जाता है। अपने दिनों में यह डिफ़ॉल्ट निवेश के जोखिम को दूर करने के लिए एक व्यक्तिगत निवेशक के लिए बहुत महँगा और बोझिल था। आज हालाँकि 130 से अधिक म्यूचुअल फंड जंक बॉन्ड में विशेषज्ञ है। ये फंड कोर्ट लोड द्वारा जंक खरीदते हैं। वे दर्जनों अलग अलग बॉन्ड्स रखते हैं। यह विविधता की कठिनाई के बारे में ग्राहम की शिकायतों को कम करता है। 1978 के बाद से जंक बॉन्ड बाज़ार का 4.4 प्रतिशत वार्षिक औसत डिफ़ॉल्ट के रूप में चला गया है, लेकिन उन चूक के बाद भी जंक बॉन्ड ने 10 वर्ष के वार्षिक ट्रेजरी बॉन्ड के लिए 8.6 प्रतिशत बनाम 10 प्रतिशत की वार्षिक वापसी की है। दुर्भाग्यवश, अधिकांश जंक बॉन्ड फंड उच्च शुल्क देते हैं और अपने निवेश की मूल राशि को संरक्षित करने का खराब काम करते हैं। यदि आप सेवानिवृत्त हो जाते हैं तो एक जंक फंड उपयुक्त हो सकता है, जो आपकी पेंशन के पूरक के लिए अतिरिक्त मासिक आय की तलाश कर रहे हैं और मूल्य में अस्थायी टम्बल सहन करते हैं। यदि आप किसी बैंक या अन्य वित्तीय कंपनी में काम करते हैं तो ब्याज दरों में तेज वृद्धि आपके राइज को सीमित कर सकती है या यहाँ तक कि आपकी नौकरी की सुरक्षा को भी खतरे में डाल सकती है। इसलिए एक जंक फंड जो ब्याज दरों में वृद्धि के दौरान अन्य बॉन्ड फंडों से बेहतर प्रदर्शन करता है, के रूप में समझ में आता है। आपके 401 के में एक प्रतिद्वंदी है, एक जंक बॉन्ड फंड। हालाँकि बुद्धिमान निवेशक के लिए यह केवल एक मामूली विकल्प दायित्व नहीं है। ग्राहम ने जंक बॉन्ड की तुलना में विदेशी बॉन्ड को बेहतर शर्त नहीं माना। आज हालाँकि विदेशी बॉन्ड के एक किस्म में निवेशकों के लिए कुछ अपील हो सकती है, जो बहुत सारे जोखिम का सामना कर सकते हैं।
लगभग एक दर्जन mutual fund Brazil, Mexico, Nigeria, रूस और वेनेजुएला जैसे उभरते बाज़ार देशों में जारी बॉन्ड में विशेषज्ञ हैं। कोई साझेदार निवेशक इस तरह मसालेदार होल्डिंग में कुल बॉन्ड पोर्टफोलियो का 10 प्रतिशत से अधिक नहीं रखेगा। लेकिन उभरते बाज़ार बॉन्ड फंड शायद ही कभी अमेरिकी शेयर बाज़ार के साथ समन्वय से चल पाते हैं। इसलिए वे दुर्लभ निवेशों में से एक है, जिनके डाउन होने के कारण भी गिरने की संभावना नहीं है। इससे आपको अपने पोर्टफोलियो में आराम का एक छोटा कोना मिल सकता है जब आपको इसकी आवश्यकता हो। जैसा कि हम पहले ही अध्याय एक में देख चुके हैं, एक समय में कुछ घंटों के लिए व्यापार होल्डिंग स्टॉक दिन वित्तीय आत्महत्या करने के लिए कभी भी सबसे अच्छे हथियारों में से एक है। आपके कुछ व्यापार पैसे कमा सकते हैं और आपके ज़्यादातर व्यापार पैसे खो देंगे, लेकिन आपका ब्रोकर हमेशा पैसे कमाएगा। और स्टॉक खरीदने या बेचने की आपकी उत्सुकता आपके रिटर्न को कम कर सकती है। कोई भी जो स्टॉक खरीदने के लिए बेताब है, वह किसी भी विक्रेता जिससे भाग लेने के इच्छुक होने से पहले हाल ही के शेयर मूल्य से 10 सेंट अधिक बोली लगा सकता है। बाज़ार प्रभाव नामक अतिरिक्त लागत आपके ब्रोकरेज स्टेटमेंट पर कभी दिखाई नहीं देती है, लेकिन यह वास्तविक है। यदि आप स्टॉक के 1000 शेयर खरीदने के लिए उत्सुक हैं और आप इसकी कीमत केवल पाँच सेंट तक बढ़ाते हैं तो आपने एक अदृश्य लेकिन बहुत वास्तविक 50 डॉलर खर्च किया है। फ्लिप पक्ष पर जब घबराए हुए निवेशक एक स्टॉक बेचने के लिए बेकरार है और वे इसे हालिया कीमत से कम के लिए डंप करते हैं तो बाज़ार प्रभाव फिर से घर पर आ जाता है। व्यापार की लागत आपके रिटर्न को सैंड पेपर के इतने सारे स्वाइप की तरह बनाती है। एक गर्म छोटे स्टॉक को खरीदना या बेचना दो प्रतिशत से चार प्रतिशत हो सकता है। यदि आप एक स्टॉक में एक हज़ार डॉलर डालते हैं तो भी शुरू होने से पहले आपकी ट्रेडिंग लागत लगभग चालीस डॉलर खा सकती है। स्टॉक बेचें और आप व्यापार खर्च में चार प्रतिशत से अधिक हो सकते हैं। ओह हाँ, एक और बात, जब आप निवेश के बजाय व्यापार करते हैं तो आप सामान्य आय में लंबी अवधि के लाभ को बदल लेते हैं। इसमें सब कुछ जोड़ें। एक स्टॉक व्यापारी को स्टॉक खरीदने और बेचने में कम से कम 10 प्रतिशत हासिल करने की आवश्यकता है। अकेले भाग्य से कोई भी ऐसा कर सकता है। इसे अक्सर जुनूनी अध्याय को न्याय संगत बनाने के लिए पर्याप्त रूप से पर्याप्त होता है। साथ ही साथ नाइट मिस्ट तनाव उत्पन्न होता है। क्या यह संभव है? हज़ारों लोगों ने कोशिश की है और सबूत स्पष्ट है। जितना अधिक आप व्यापार करेंगे, आप उतना ही कम रखें। कैलिफ़ोर्निया विश्वविद्यालय के वित्त प्रोफेसर ब्रेंट बावर और टेंडेंट ओडेन ने एक प्रमुख छूट ब्रोकरेज फर्म के छियासठ हज़ार से अधिक ग्राहकों के व्यापारिक रिकॉर्ड की जाँच की।
उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक इन ग्राहकों ने 1.9 मिलियन से अधिक का व्यापार किया। अध्ययन में लोगों ने प्रति वर्ष कम से कम आधा प्रतिशत अंक औसत से कम प्रदर्शन किया, लेकिन व्यापार लागत के बाद सबसे सक्रिय इन व्यापारियों ने प्रति माह अपने स्टॉक होल्डिंग में से 20 प्रतिशत से अधिक स्थानांतरित किया। बाज़ार को हर साल 6.4 प्रतिशत अंक से रौंदने के बाद, हालाँकि अधिकांश निवेशक जिन्होंने औसत माहौल में केवल कुल होल्डिंग का 0.2 प्रतिशत कम से कम कारोबार किया है। बाज़ार की कीमतों के बाद भी एक वहिष्कर द्वारा बाज़ार को बेहतर प्रदर्शन करने में कामयाब रहे। अपने दलालों को आईआरएस को अपने लाभ का एक बड़ा हिस्सा देने के बजाय उन्होंने लगभग सब कुछ अपने पास रखा। सबक स्पष्ट है, कुछ न करें, वहाँ खड़े हो जाएँ। यह हर किसी के लिए यह स्वीकार करने का समय है कि दीर्घकालीन निवेशक शब्द अनावश्यक है। एक दीर्घकालीन निवेशक ही एकमात्र प्रकार का निवेशक होता है। कोई भी जो एक समय में कुछ महीनों से अधिक समय तक स्टॉक नहीं रख सकता है, वह एक विजेता के रूप में नहीं, बल्कि पीड़ित के रूप में खत्म हो जाता है। 1990 के दशक में निवेश करने वाले लोगों के दिमाग को जब्त करने वाले समृद्ध त्वरित विषाक्त पदार्थों में से एक सबसे घातक विचार यह था कि आप आईपीओ खरीदकर धन का निर्माण कर सकते हैं। एक आईपीओ एक प्रारंभिक सार्वजनिक पेशकश है या जनता के लिए कंपनी के शेयर की पहली बिक्री है। पहली बार ब्लूश में आईपीओ में निवेश करना एक अच्छा विचार लगता है। आखिरकार यदि आपने 13 मार्च 1986 को सार्वजनिक होने पर माइक्रोसॉफ्ट के 100 शेयर खरीदे थे तो 2003 के आरंभ तक आपके 2100 डॉलर निवेश पर सात लाख बीस हज़ार डॉलर हो गए थे। और वित्त प्रोफेसर जे रीटर और विलियम श्वार्ट ने दिखाया है कि यदि आपने जनवरी 1960 में प्रत्येक आईपीओ में कुल 1000 डॉलर इन्वेस्ट किया था तो उस महीने के अंत में बेची गई कीमत पर फिर आईपीओ के प्रत्येक लगातार महीने की कमाई में फिर से निवेश किया गया था। तो आपका पोर्टफोलियो 2001 के बाद तक 533 डिकियन डॉलर हो गया होता, जिसका मतलब है कि अगर आप इस संख्या को कागज़ पर लिखें तो 533 के पीछे 33 ज़ीरो लगानी पड़ेगी। दुर्भाग्यवश, माइक्रोसॉफ्ट की तरह हर आईपीओ के लिए जो एक बड़ा विजेता बन जाता है, वहाँ हज़ारों हारे हुए हैं। मनोवैज्ञानिक डेनियल कन्नरमैन और आमोस टर्की ने बताया है कि जब मनुष्य किसी घटना की संभावना या आवृत्ति का अनुमान लगाते हैं तो हम इस निर्णय को इस बात पर आधारित नहीं करते हैं कि घटना वास्तव में कितनी बार हुई है, लेकिन पिछले उदाहरण कितने ज्वलंत है। हम सभी अगली माइक्रोसॉफ्ट खरीदना चाहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हम पहले माइक्रोसॉफ्ट को खरीदने से चूक गए थे, लेकिन हम आसानी से इस तथ्य को नज़रअंदाज करते हैं कि अधिकांश अन्य आईपीओ भयानक निवेश थे। यदि आप कभी भी आईपीओ बाज़ार के दुर्लभ विजेताओं में से एक नहीं, बल्कि एक व्यवहारिक असंभवता को याद रखते हैं तो आप 533 डिकियन डॉलर लाभ अर्जित कर सकते हैं।
अंत में आईपीओ पर अधिकतर उच्च रिटर्न एक विशेष निजी क्लब के सदस्यों द्वारा कब्जा कर लिया जाता है। बड़े निवेश बैंक और फंड हाउस जो स्टॉक को सार्वजनिक व्यापार शुरू करने से पहले प्रारंभिक कीमत पर शेयर प्राप्त करते हैं। शेयरों में सबसे बड़ा रनअप अक्सर इतना छोटा होता है कि कई बड़े निवेशकों को भी शेयर नहीं मिल सकते, जो बस वहाँ जाने के लिए पर्याप्त नहीं है। यदि लगभग हर निवेशक की तरह आप आईपीओ तक पहुँच प्राप्त कर सकते हैं, केवल उनके शेयरों ने विशेष प्रारंभिक मूल्य से ऊपर रॉकेट की तरह प्रदर्शन किया है तो आपके परिणाम ज़बरदस्त होंगे। 1980 से 2001 तक यदि आपने अपनी पहली सार्वजनिक बंद कीमत पर औसत आईपीओ खरीदा था और तीन वर्षों तक अपने पास रखा था तो आप सालाना 23 प्रतिशत से अधिक अंक बाज़ार से कम प्रदर्शित करेंगे। शायद कोई स्टॉक वीए लिनक्स से बेहतर आईपीओ से समृद्ध होने के सपने को व्यक्त नहीं करता है। अगला एमएसएफटी लाइनक्स के एक प्रारंभिक मालिक होने का आनंद लिया। अभी खरीदें और अब से पाँच साल में रिटायर। 9 दिसंबर 1999 को स्टॉक को 30 डॉलर की शुरुआती सार्वजनिक पेशकश कीमत पर रखा गया था। लेकिन शेयरों की मांग इतनी क्रूर थी कि जब सुबह नास्डाक खोला गया तो वीए लिनक्स के शुरुआती मालिकों में से किसी ने भी शेयर को तब तक नहीं जाने दिया जब तक कीमत दो सौ निन्यानवे डॉलर तक नहीं पहुँच गई। शेयर 320 डॉलर पर पहुँच गया और दो डॉलर पर बंद हुआ, जो एक दिन में छह प्रतिशत का लाभ था, लेकिन वह लाभ केवल कुछ हद तक संस्थागत व्यापारियों द्वारा अर्जित किया गया था। व्यक्तिगत निवेशक लगभग पूरी तरह से जमे हुए थे। अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि आईपीओ खरीदना एक बुरा विचार है, क्योंकि यह झूठे तौर पर ग्राहम के सबसे मौलिक नियमों में से एक का उल्लंघन करता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने अन्य लोग स्टॉक खरीदना चाहते हैं। आपको केवल तभी खरीदना चाहिए जब स्टॉक एक वांछनीय व्यवसाय का मालिक बनने का एक सस्ता तरीका हो। पहले दिन की चोटी पर निवेशक वीए लाइनेक्स के शेयरों का कुल 12.7 बिलियन डॉलर पर मूल्यांकन कर रहे थे। कंपनी का कारोबार क्या लायक था? पाँच साल से भी कम उम्र के वीए लिनक्स ने अपने सॉफ्टवेयर और सेवाओं के 44 मिलियन अमेरिकी डॉलर की संचयी कुल शेयर बेचे थे, लेकिन इस प्रक्रिया में 25 मिलियन डॉलर खो दिए गए थे। हालिया वित्तीय तिमाही में वीए लाइनेक्स ने बिक्री में 15 मिलियन डॉलर कमाए थे, लेकिन उन पर 10 मिलियन डॉलर खो दिए गए थे। तब यह कारोबार हर डॉलर में लगभग 70 सेंट खो रहा था। वीए लाइनेक्स का संचित घाटा 30 मिलियन डॉलर था। यदि वीए लाइनेक्स एक निजी कंपनी है जो उस व्यक्ति के स्वामित्व में है जो अगले दरवाजे पर रहता है तो वह पैकेट बाढ़ पर झुक गया और पूछा कि आप अपने संघर्ष से छोटे व्यवसाय को अपने हाथों से लेने के लिए कितना भुगतान करेंगे? तो क्या आप जवाब देंगे, ओह 12.7 बिलियन डॉलर, मुझे इसमें कोई अचंभा नहीं लगता।
या फिर आप विनम्रतापूर्वक मुस्कुराते हैं, अपने बारबेक्यू ग्रिल पर वापस आते हैं और आश्चर्य करते हैं कि पृथ्वी पर आपका पड़ोसी धूम्रपान कर रहा था। विशेष रूप से अपने फैसले पर निर्भर करते हुए हम में से कोई भी मृतक को लगभग तेरह मिलियन डॉलर का भुगतान करने के लिए सहमत नहीं होगा। लेकिन जब हम निजी तौर पर सार्वजनिक रूप से सार्वजनिक होते हैं तो मूल्यांकन अचानक लोकप्रिय प्रतियोगिता बन जाता है। तो स्टॉक की कीमत उस व्यापार के मूल्य से अधिक महत्वपूर्ण लगती है, जो इसका प्रतिनिधित्व करती है। जब तक कोई अन्य स्टॉक के लिए आपके द्वारा किए गए भुगतान से अधिक भुगतान करेगा तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि व्यवसाय क्या लायक है। व्यापार के पहले दिन एक राकेट की तरह ऊपर जाने के बाद वीए लिनक्स एक मक्खन वाली ईंट की तरह नीचे आया। 9 दिसंबर 2002 तक स्टॉक के दो डॉलर के तीन दिन बाद वीए लिनक्स प्रति शेयर 1.90 डॉलर पर बंद हुआ। साक्ष्य के आधार पर निष्पक्ष वज़न बुद्धिमान निवेशक को यह निष्कर्ष निकालना चाहिए कि आईपीओ केवल प्रारंभिक सार्वजनिक पेशकश के लिए खड़ा नहीं है। अधिक सटीक रूप से यह भी निम्न के लिए शॉर्टेड है। यह शायद अधिक मूल्यवान है, केवल कल्पनात्मक लाभ, अंदरूनी निजी अवसर या बेवकूफ़, निरर्थक और अपमानजनक। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय सात। उद्यमी के लिए पोर्टफोलियो नीति निवेशक, सकारात्मक पक्ष। Hindi audio book dot com. एक महान भाग्य बनाने के लिए बहुत सावधानी की आवश्यकता होती है। जब आप इसे प्राप्त कर लेते हैं तो इसे बनाए रखने के लिए दस गुना अधिक बुद्धि की आवश्यकता होती है। नाथन मेयर रोथस्चाइल्ड। टाइमिंग कुछ भी नहीं है। एक आदर्श दुनिया में बुद्धिमान निवेशक तभी स्टॉक खरीदेगा जब वे सस्ते होंगे और जब वे ओवरराइड हो जाएँगे तो उन्हें बेच देंगे। फिर बॉन्ड और नकदी के बंकर को छेड़ने का प्रयास करेंगे जब तक कि स्टॉक फिर से खरीदने लायक सस्ते न हो जाएँ। 1966 से 2001 के अंत तक एक अध्ययन में दावा किया गया था कि स्टॉक में एक डॉलर के निवेश को लगातार लगाए रखने से इसका मूल्य 11.78 डॉलर हो गया था। लेकिन यदि आपने प्रत्येक वर्ष के पाँच सबसे बुरे दिनों से पहले अपने स्टॉक से इसे बाहर निकाल लिया तो आपके मूल एक डॉलर का मूल्य नौ डॉलर हो गया होता। सबसे जादुई विचार बाजारों की तरह यह हाथ की सफ़ाई पर निर्धारित है। वास्तव में आप कैसे बुरे दिन आने से पहले पता लगा सकते हैं कि कौन से दिन सबसे बुरे दिन होंगे? 7 जनवरी 1973 को न्यूयॉर्क टाइम्स ने देश के टॉप वित्तीय पूर्वानुमानकर्ताओं में से एक के साथ एक इंटरव्यू दिखाया, जिसने निवेशकों से बिना किसी हिचकिचाहट के शेयर खरीदने का आग्रह किया। यह बहुत ही दुर्लभ बात है कि आप इस घोषणा को सुनने के बाद भी अयोग्य हो सकते हैं। फोरकास्टर का नाम एलन ग्रीनस्पैन था और यह बहुत दुर्लभ है कि उन्होंने हर उसको अयोग्य ठहराया जो इस पल का लाभ न उठा सके, वो चाहे फेडरल रिज़र्व के अध्यक्ष भी क्यों न हो।
ग्रेट शेयर बाज़ार के डिप्रेशन के बाद 1973 और उन्नीस सौ चौहत्तर आर्थिक विकास के लिए सबसे खराब साल थे। क्या पेशेवर एलन ग्रीनस्पैन की तुलना में किसी भी समय बाज़ार को बेहतर बना सकते हैं? तीन दिसंबर 2001 को R M Leary and company की मार्केट टाइमिंग फर्म के अध्यक्ष केट लैरी ली ने कहा, मुझे नहीं लगता कि अधिकांश गिरावट के बाद नुकसान होने का कोई कारण है। उन्होंने कहा 2003 की पहली तिमाही के लिए स्टॉक बढ़िया लग रहा था, जिसकी भविष्यवाणी करते हुए अगले तीन महीनों में शेयरों के औसत 0.28 रिटर्न अर्जित किया, जिसने नकदी से डेढ़ परसेंट अंडर फॉर्म किया। इस विचार में लेरी अकेली नहीं है। ड्यूक विश्वविद्यालय के दो वित्त प्रोफेसरों के एक अध्ययन में पाया गया कि यदि आपने सभी बाज़ार टाइमिंग न्यूज़लेटर्स के सर्वश्रेष्ठ 10 प्रतिशत की सिफारिशों का पालन किया होता तो आपने उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस तक 12.6 वार्षिक रिटर्न अर्जित की होती। लेकिन अगर आपने उन्हें अनदेखा किया और अपने पैसे को स्टॉक इंडेक्स फंड में रखा होता तो आपको 16.4 प्रतिशत की आय होती। जैसा कि डेनिश दार्शनिक सोरेन किर्केगार्ड ने उल्लेख किया है, जीवन को बीते समय से ही समझा जा सकता है, लेकिन इसे भविष्य में जीना चाहिए। पीछे मुड़कर देखें, आप हमेशा वही देख सकते हैं जब आपने अपने शेयरों को खरीदना और बेचना चाहिए था। लेकिन आप इसे देखकर सोच में न पड़ जाएँ, जब आप वास्तविक समय में इसे देख रहे हों, बस केवल इसमें अंदर जाना है और तुरंत बाहर निकलना है। वित्तीय बाजारों में हमेशा के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी की बाधा रही है, लेकिन दूरदर्शिता कानूनी रूप से अंधी होती है, इसलिए अधिकांश निवेशकों के लिए बाज़ार का समय जानना व्यवहारिक और भावनात्मक रूप से असंभव होता है। क्या चल रहा है? जो स्टॉक अंतरिक्ष यान की तरह गति पकड़ते हैं, वे जैसे ही पृथ्वी के समताप मंडल से आगे बढ़ते हैं तो ग्रोथ स्टॉक अक्सर गुरुत्वाकर्षण को चीर कर आगे बढ़ जाते हैं। आइए 1990 के सबसे हॉट ग्रोथ शेयरों में से तीन के ट्रांजेक्टरीज पर नज़र डालते हैं, जो है जनरल इलेक्ट्रिक, होम डिपो और सन माइक्रोसिस्टम। उन्नीस से 1999 तक प्रत्येक वर्ष में प्रत्येक बड़ा और अधिक लाभदायक साबित हुआ। सन का राजस्व दुगना हो गया और होम डिपो का दुगने से अधिक हो गया। वैल्यू लाइन के अनुसार जीई का राजस्व उनतीस प्रतिशत बढ़ा था, जिसकी कमाई पैंसठ प्रतिशत बढ़ी। होम डिपो और सन की प्रति शेयर आय लगभग तीन गुनी हो गई थी। लेकिन कुछ ऐसा हो रहा था जिसने ग्राहम को एक बार भी हैरान नहीं किया। जितनी तेज़ी से ये कंपनियाँ बढ़ी, उनके शेयर उतने ही महँगे होते गए। और जब स्टॉक कंपनियों की तुलना में तेज़ी से बढ़ता है तो निवेशक हमेशा मुसीबत में होते हैं। जैसा कि ग्राहम बताते हैं कि एक महान कंपनी तब एक महान निवेश नहीं होती है जब आप स्टॉक के लिए बहुत अधिक भुगतान करते हैं।
जितना अधिक स्टॉक बढ़ता है, उतना ही ऊपर जाने की संभावना है। लेकिन उस सहज विश्वास को वित्तीय भौतिकी के एक मौलिक कानून द्वारा स्पष्ट रूप से विरोधाभासी माना जाता है। जितना बड़ा वे प्राप्त करते हैं, उतनी ही धीमी गति से बढ़ते हैं। एक बिलियन डॉलर कंपनी अपनी बिक्री को काफ़ी आसानी से दुगुना कर सकती है, लेकिन 50 बिलियन डॉलर की कंपनी बनाने के लिए 50 बिलियन डॉलर व्यवसाय की कंपनी कहाँ से ला सकती है? ग्रोथ स्टॉक तब खरीदने लायक होते हैं जब उनकी कीमतें उचित होती है, लेकिन जब उनका कीमत रेशो अनुपात 25 से 30 प्रतिशत अधिक हो जाता है, तब वे बदसूरत हो जाती है। जैसे पत्रकार कैरोल लूमिस ने पाया कि 1960 से 1999 तक फॉर्चून 500 की सूची में सबसे बड़ी 150 कंपनियों में से केवल आठ ही दो दशकों से सालाना औसतन कमाई कम से कम 15 प्रतिशत अर्जित करने में सफल रही। पाँच दशकों के आंकड़ों को देखते हुए Sanford C Bernstein and company की शोध फर्म ने दिखाया कि बड़ी अमेरिकी कंपनियों के केवल 10 प्रतिशत ने कम से कम लगातार पाँच सालों तक अपनी कमाई में 20 प्रतिशत की वृद्धि की, जो 10 सालों के लिए केवल 3 प्रतिशत कंपनियों ने 20 प्रतिशत की वृद्धि की हुई थी। और खास बात यह है कि एक भी कंपनी ने इसे लगातार 15 साल तक ऐसा नहीं किया। उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे तक के हज़ारों अमेरिकी शेयरों के एक अकादमिक अध्ययन में पाया गया कि 10 वर्ष की अवधि में शुद्ध कमाई में औसतन 9.7 प्रतिशत सालाना वृद्धि हुई, लेकिन सबसे बड़ी 20 प्रतिशत कंपनियों के लिए कमाई केवल 9.3 प्रतिशत की वार्षिक औसत से बढ़ी। यहाँ तक कि कई कॉरपोरेट नेता इन बाधाओं को समझने में विफल रहते हैं। हालाँकि बुद्धिमान निवेशक बड़े विकास शेयरों में दिलचस्पी लेते हैं, जब वे अपनी सबसे लोकप्रिय परिस्थिति में नहीं होते हैं, लेकिन जब कुछ गलत हो जाता है तो जैसे जुलाई 2002 में जॉनसन एंड जॉनसन ने घोषणा की कि संघीय नियामक अपने एक दवा कारखाने में झूठे रिकॉर्ड्स और आरोपों की जाँच कर रहे थे और एक ही दिन में स्टॉक में 16 प्रतिशत की गिरावट आ गई। पिछले 12 महीनों की कमाई 24 गुना से घटकर जॉनसन एंड जॉनसन की हिस्सेदारी महज 20 गुना रह गई। उस निचले स्तर पर जॉनसन एंड जॉनसन एक बार फिर से एक ग्रोथ स्टॉक बन सकता था, जिसके विकास के लिए यह एक उदाहरण है, जिसे ग्राहम अपेक्षाकृत अलोकप्रिय बड़ी कंपनी कहते हैं। अच्छी कीमत में बढ़िया कंपनी खरीदें। क्या आपको सभी अंडे एक टोकरी में रखने चाहिए? एंड्रयू कार्नेगी ने एक सदी पहले कहा था कि अपने सभी अंडों को एक टोकरी में रखें और फिर उस टोकरी को देखते रहें। जीवन की महान सफलताएँ एकाग्रता से बनती है, जैसा कि ग्राहम बताते हैं। आम शहरों से वास्तव में बड़े भाग्य उन लोगों द्वारा बनाए गए हैं जिन्होंने अपना सारा पैसा एक निवेश में लगाया था, जिसे वे बहुत अच्छी तरह से जानते थे। अमेरिका के लगभग सभी सबसे अमीर लोग एक एकल उद्योग या एक एकल कंपनी में केंद्रित निवेश में अपनी संपत्ति का पता लगाते हैं। उन्नीस सौ बयासी से अब तक उदाहरण के तौर पर देखें तो फोर्ब्स 400 सबसे अमीर अमेरिकियों की सूची में से लगभग सभी ने अब तक अनडाइवर्सिफाइड फॉर्चून से ही डोमिनेट किया है।
हालाँकि लगभग कोई छोटी किस्मत इस तरह से नहीं बनाई गई है और न ही इस तरह से कोई बड़े भाग्य लिखे गए हैं। कार्नेगी ने जो उल्लेख करने के लिए जिसे छोड़ दिया है, वह यह है कि एकाग्रता जीवन की अधिकांश महान असफलताओं को भी बनाती है। फोर्ब्स की रिच लिस्ट पर फिर से नज़र डालें। उन्नीस में वापस फोर्ब्स 400 के सदस्यों का औसत मूल्य 230 बिलियन डॉलर था। 2002 के फोर्ब्स 400 पर इसे बनाने के लिए औसत उन्नीस के सदस्य को अपने धन पर केवल 4.5 औसत वार्षिक रिटर्न अर्जित करने की आवश्यकता थी। इस अवधि के दौरान जब बैंक खातों की तुलना में कहीं अधिक कमाई हुई और शेयर बाज़ार ने 13.2 प्रतिशत का वार्षिक औसत प्राप्त किया। क्या आप जानते हैं कि उन्नीस से फोर्ब्स 400 में से कितने भाग्यशाली अमीर 20 साल बाद सूची में बने रहे? कुल सदस्यों में से केवल चौंसठ। और 2002 की सूची में अभी भी 16 प्रतिशत हैं जो अपने सभी अंडे एक टोकरी में रखे हुए हैं, जो उन्हें पहली बार सूची में मिल गए थे, जैसे तेल, गैस या कंप्यूटर जैसे उद्योगों में, जो हार्डवेयर या बुनियादी निर्माण या अन्य सभी मूल सदस्य इनसे दूर हो गए। जब कठिन समय हिट होता है तो इन लोगों में से कोई भी लगभग सभी बड़े लाभों के बावजूद जो बहुत सारा धन ला सकते हैं, उन्हें ठीक से तैयार किए गए थे। वे केवल खड़े होकर क्रंच कर सकते थे और लगातार बदलती अर्थव्यवस्था के कारण क्रंच पर खड़े रह सकते हैं। The bargain बिन। आप सोच सकते हैं कि हमारी अंतहीन नेटवर्थ की दुनिया में यह उन शेयरों की एक सूची बनाने और खरीदने के लिए है जो ग्राहम के मानदंडों को पूरा करते हैं। हालाँकि इंटरनेट से एक मदद मिल सकती है, फिर भी आपको बहुत से काम हाथ से करने होंगे। आज के इकोनॉमिक्स टाइम की एक प्रति लें, मनी एंड इन्वेस्टिंग सेक्शन पर जाएँ और शेयरों की वो सूची देखें जो पिछले साल से इस साल निचले स्तर पर थे। उन्हें देखने के लिए बीएसई, एनएसई और नास्डेक स्कोर कार्ड पर भी एक नज़र डालें। यह देखें कि क्या कोई शेयर नेटवर्किंग कैपिटल मूल्य से कम पर बिक रहे हैं। एडगार डेटाबेस से पहले हालिया त्रैमासिक या वार्षिक रिपोर्ट डाउनलोड करें। कंपनी की मौजूदा परिसंपत्तियों से किसी भी पसंदीदा स्टॉक या दीर्घकालीन ऋण सहित अपनी कुल देनदारियों को घटाएँ। हाई टेक्नोलॉजी और टेलीकम्युनिकेशन जैसे क्षेत्रों से अधिकांश स्टॉक हाल ही में काफ़ी संख्या में लिस्टेड हुए हैं। उदाहरण के लिए 31 अक्टूबर 2002 तक कॉन्वर्स टेक्नोलॉजी के पास वर्तमान संपत्ति में 2.4 बिलियन डॉलर और कुल देनदारियों में 1 बिलियन डॉलर थे, जिससे यह शुद्ध कार्य पूंजी 1.4 बिलियन डॉलर था। स्टॉक के 190 बिलियन से कम शेयरों के साथ और 8 डॉलर प्रति शेयर के तहत एक शेयर की कीमत के साथ कॉन्वर्स का कुल बाज़ार पूंजीकरण 1.4 बिलियन डॉलर से कम था। कॉन्वर्स के नकदी और इन्वेंट्री के मूल्य से अधिक स्टॉक की कीमत के साथ कंपनी का चल रहा व्यापार अनिवार्य रूप से कुछ भी नहीं बेच रहा था। जैसा कि ग्राहम को पता था, आप कभी भी कॉन्वर्स जैसे स्टॉक पर पैसा खो सकते हैं।
यही कारण है कि आपको उन्हें केवल तभी खरीदना चाहिए जब आपको वे एक समय में, एक के मूल्य में एक दर्जन मिल सकते हैं और आप उन्हें धैर्यपूर्वक पकड़कर रख सकते हैं। लेकिन बहुत ही कम मौकों पर जब मिस्टर मार्केट कई सच्चे सौदेबाजों को पैदा करता है तो आप पैसा बनाने के लिए निश्चिंत हो सकते हैं। आपकी विदेश नीति क्या है? विदेशी शेयरों में निवेश करना बुद्धिमान निवेशक के लिए अनिवार्य नहीं है, लेकिन यह निश्चित रूप से उचित है। क्यों? आइए थोड़ा विचार करके देखें। यह उन्नीस सौ नवासी का अंत है और आप जापानी हैं। यहाँ तथ्य ये हैं। पहला, पिछले दस वर्षों में जापान के शेयर बाज़ार ने संयुक्त राज्य अमेरिका में 17.5 प्रतिशत वार्षिक लाभ के साथ 21.2 प्रतिशत की वार्षिक औसत प्राप्त की है। दूसरा, जापानी कंपनियाँ संयुक्त राज्य अमेरिका में कंकर बीच गोल्फ कोर्स से रॉकफेलर सेंटर तक सब कुछ खरीद रही हैं। इसी बीच DBL financial corporation of America और टेक्सको जैसी अमेरिकी फर्में दिवालिया हो रही है। तीसरा, अमेरिकी हाई टेक्निक उद्योग डूब रहा है, जापान फल फूल रहा है। उन्नीस सौ नवासी में उगते सूरज की भूमि में आप केवल यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि सुशी वेंडिंग मशीनों के बाद से जापान के बाहर निवेश करना सबसे कठिन विचार है। स्वाभाविक रूप से आप अपना सारा पैसा जापानी शेयरों में डालते हैं। परिणाम यह होता है कि आप अगले दशक में अपने पैसे का लगभग दो तिहाई हिस्सा खो देते हैं। ग्राहम कहते हैं कि सीख यह है कि ऐसा नहीं है कि आपको कभी जापान जैसे विदेशी बाजारों में निवेश नहीं करना चाहिए, बल्कि जापान को अपना सारा पैसा घर पर नहीं रखना चाहिए और न ही आपको भी इसे घर पर रखना चाहिए। यदि आप संयुक्त राज्य अमेरिका में रहते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका में काम करते हैं, जहाँ अमेरिकी डॉलर में भुगतान किया जाता है तो आप पहले से ही अमेरिकी अर्थव्यवस्था पर एक बहुस्तरीय दांव लगा रहे हैं। विवेकपूर्ण रूप से आपको अपना निवेश पोर्टफोलियो कहीं और लगाना चाहिए, सिर्फ़ इसलिए कि कोई भी, कहीं भी और कभी भी यह नहीं जानता कि भविष्य में मार्केट बेहतर कहाँ रहने वाली है, घर पर या विदेश में। अपने स्टॉक मनी का एक तिहाई हिस्सा उन म्यूचुअल फंड में लगाएँ जो विदेशी स्टॉक रखते हैं। ये जोखिम के खिलाफ सुरक्षा में हमारी मदद करते हैं। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय आठ। इन्वेस्टर और market fluctuations, Hindi audio book dot com. जो लोग लोकप्रिय होना चाहते हैं, उनकी खुशी दूसरों पर निर्भर करती है। खुशी की चाहत रखने वालों की खुशी उनके नियंत्रण से बाहर के मूड के साथ होती है, लेकिन बुद्धिमानों की खुशी अपने स्वयं के स्वतंत्र कृत्यों से बढ़ती है। मार्कस अरेलियस।
डॉक्टर जैकेल और मिस्टर मार्केट। ज़्यादातर समय बाज़ार ज़्यादातर शेयरों के मूल्य निर्धारण में सटीक होता है। लाखों खरीदार और विक्रेता सही कीमत पर कंपनियों के मूल्य निर्धारण में औसत अच्छा काम करते हैं, लेकिन कभी कभी कीमत सही नहीं होती, इसलिए निर्णय गलत हो जाते हैं। ऐसे समय में ग्राहम कहते हैं कि मिस्टर मार्केट की छवि को समझने की ज़रूरत होती है, जिसमें शायद सबसे शानदार मेटाफोर जो यह समझाने के लिए बनाया गया है कि स्टॉक कैसे गलत हो सकते हैं। मैनिक डिप्रेसिव मिस्टर मार्केट हमेशा स्टॉक के मूल्यांकन के हिसाब से या उस तरह कीमत नहीं देता है, जिस तरह एक निजी खरीदार एक व्यवसाय को महत्व देता है। इसके बजाय जब स्टॉक बढ़ रहा होता है तो वह खुशी से अपने उद्देश्य मूल्य यानी ऑब्जेक्टिव वैल्यू से अधिक भुगतान करता है और जब स्टॉक नीचे गिर रहा होता है तो वह उन्हें उनके वास्तविक मूल्य यानी ट्रू वर्थ से कम के लिए डंप करने के लिए बेताब रहता है। क्या मिस्टर मार्केट अभी भी आसपास है? क्या वह अभी भी द्विध्रुवीय है? तुम शर्त लगा लो, वह है। 17 मार्च 2000 को इंकटमी कॉरपोरेशन के शेयर ने 231.625 डॉलर का नया हाई लेवल छुआ। चूँकि वे पहली बार जून उन्नीस सौ अट्ठानवे में बाज़ार में आए थे, इसलिए इंटरनेट सर्च सॉफ्टवेयर कंपनी के शेयरों में लगभग 1900 प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। दिसंबर 1999 के बाद के कुछ हफ्तों में स्टॉक लगभग तीन गुना हो गया था। इंकटमी में ऐसा क्या चल रहा था जो कारोबार को इतना मूल्यवान बना रहा था? उत्तर लगभग स्पष्ट था, अभूतपूर्व रूप से तेज विकास। दिसंबर 1999 में समाप्त होने वाली तिमाही में इंकटमी ने उत्पादों और सेवाओं की 36 मिलियन डॉलर की बिक्री की। इसने पूरे वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे की समाप्ति तक इससे अधिक बिक्री की। यदि इंकटमी पिछले 12 महीनों की विकास दर को केवल पाँच और वर्षों तक बनाए रख सकता तो इसका रेवेन्यू प्रति माह 36 मिलियन डॉलर एक तिमाही से 5 बिलियन डॉलर तक विस्फोटक होता। इस दृष्टि से इस तरह की वृद्धि से शेयर तेज़ी से ऊपर चला गया, जितना दूर उसे जाना निश्चित था। लेकिन इंकटमी के स्टॉक के साथ अपने इस प्रेम संबंध में मिस्टर मार्केट अपने व्यवसाय के बारे में कुछ अनदेखी कर रहा था। कंपनी बहुत सारा पैसा गंवा रही थी। इसने हालिया तिमाही में 6 मिलियन डॉलर गंवाए। उससे पहले 12 महीनों में 24 मिलियन डॉलर और उससे पहले वाले वर्ष में 24 मिलियन डॉलर का नुकसान उठाया था। अपने पूरे कॉरपोरेट जीवन काल में इंकटमी ने कभी भी अपने मुनाफे से पैसा नहीं कमाया था। फिर भी 1 मार्च 2000 को मिस्टर मार्केट ने कुल 25 बिलियन डॉलर के एक छोटे व्यवसाय को महत्व दिया। और फिर मिस्टर मार्केट अचानक बुरे सपने की चपेट में आ गया। 30 सितंबर 2002 को दो सौ इकतीस छः दो पाँच डॉलर प्रति शेयर की ऊँची छलांग के ठीक ढाई साल बाद इंकटमी का शेयर 25 सेंट पर बंद हुआ। कुल बाज़ार मूल्य 25 बिलियन डॉलर से गिरकर 40 मिलियन डॉलर से भी कम हो गया था। क्या इंकटमी का कारोबार खत्म हो गया था? हरगिज नहीं। पिछले 12 महीनों में कंपनी ने 113 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू अर्जित किया था। तो क्या बदल गया था? केवल मिस्टर मार्केट का मिजाज। 2000 की शुरुआत में निवेशक इंटरनेट पर इतने अनियंत्रित थे कि उन्होंने कंपनी के रेवेन्यू के 250 गुना इंकटमी के शेयरों की कीमत लगाई। अब हालाँकि वे इसके रेवेन्यू का केवल 0.35 गुना भुगतान करेंगे। मिस्टर मार्केट ने डॉक्टर जेकेल से मिस्टर हाइक तक की यात्रा की थी और हर उस शेयर को बुरी तरह से रोन दिया था जिसने उसे मूर्ख बनाया था। लेकिन मिस्टर मार्केट उनके इस गुस्से में जायज़ नहीं था, जितना कि वह पहले उन्मादीपन में था। 23 दिसंबर 2002 को याहू इंक ने घोषणा की कि वह इंकटमी को एक पॉइंट पैंसठ डॉलर प्रति शेयर में खरीदेगा। 30 सितंबर को इंकटमी के स्टॉक मूल्य का लगभग सात गुना हो गया था। इतिहास शायद यह दिखाएगा कि याहू ने मोल भाव किया था। जब मिस्टर मार्केट स्टॉक को इतना सस्ता कर देता है तो यह कोई आश्चर्य नहीं है कि पूरी कंपनियाँ उसके तहत सही खरीद लेती हैं। अपने लिए सोचें, क्या आप स्वेच्छा से एक सर्टिफिकेट धारी को सप्ताह में कम से कम पाँच बार यह बताने के लिए अनुमति देंगे कि आपको ठीक उसी तरह महसूस करना चाहिए जिस तरह से वह महसूस करता है? क्या आप कभी इस बात के लिए सहमत होंगे कि वह सिर्फ़ इसलिए व्यर्थ है कि वह गलत है या फिर इसलिए क्योंकि वह सोचता है कि आपको भी गलत होना चाहिए? बिल्कुल नहीं। आप अपने अनुभवों और अपने विश्वासों के आधार पर अपने स्वयं के भावनात्मक जीवन को नियंत्रित करने के अपने अधिकार पर ज़ोर देते हैं। लेकिन जब उनके वित्तीय जीवन की बात आती है तो लाखों लोग मिस्टर मार्केट को बताते हैं कि उन्हें कैसे महसूस करना है और क्या करना है। इस तथ्य के बावजूद कि समय समय पर वह एक फ्रूट केक से अधिक पोषक तत्व प्राप्त कर सकते हैं। 1999 में जब मिस्टर मार्केट प्रसन्नता से चिल्ला रहा था कि अमेरिकी कर्मचारियों ने अपने 401 के सेवानिवृत्ति योजनाओं में औसतन 8.6 प्रतिशत तनख्वाह का निर्देशन किया, साल 2002 के बाद मिस्टर मार्केट ने तीन साल के स्टॉक को कचरे के थैलों में रखकर खर्च किया, तब औसत योगदान दर लगभग एक चौथाई घटकर सिर्फ़ सात प्रतिशत रह गई। जितना सस्ता स्टॉक मिला, उतने ही उत्सुक लोग उन्हें खरीदने के लिए तैयार हुए, क्योंकि वे अपने लिए सोचने के बजाय मिस्टर मार्केट की नकल कर रहे थे। बुद्धिमान निवेशक को पूरी तरह से मिस्टर मार्केट की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। इसके बजाय आपको उसके साथ व्यापार करना चाहिए, लेकिन केवल इस हद तक कि यह आपके हितों की सेवा करता रहे। मिस्टर मार्केट का काम आपको कीमतें प्रदान करना है। आपका काम यह तय करना है कि आपके लाभ या हानि को देखते हुए उचित खरीद बेच करना।
आपको उसके साथ केवल इसलिए व्यापार नहीं करना है क्योंकि वह लगातार आपसे मांग करता रहता है। मिस्टर मार्केट को अपना मालिक होने से इनकार करके आप उसे अपने नौकर में बदल देते हैं। आखिरकार जब वह मूल्यों को नष्ट करता हुआ प्रतीत होता है, तब भी वह उन्हें कहीं और पैदा कर रहा होता है। 1999 में विलशेयर 5000 इंडेक्स अमेरिकी स्टॉक प्रदर्शन का सबसे बड़ा माप था। टेक्नोलॉजी और टेलीकम्युनिकेशन शेयरों द्वारा संचालित 23.8 प्रतिशत, लेकिन विलशेयर इंडेक्स में सात शेयरों में से तीन शेयर औसत बढ़ने के बावजूद मूल्य में गिरावट आई, जबकि उन उच्च तकनीक और दूरसंचार शेयरों को एक रेस कार के हुड की तुलना में एक अगस्त की दोपहर में गर्म किया गया था। हज़ारों पुरानी अर्थव्यवस्था के शेयर कीचड़ में जमे हुए थे, सस्ता और सस्ता हो रहा था। सीएमजीआई का स्टॉक इंक्यूबेटर या इंटर्न स्टार्टअप फर्मों के लिए होल्डिंग कंपनी 1999 में आश्चर्यजनक रूप से नौ प्रतिशत हो गया। इसी बीच बर्कशायर हैथवे होल्डिंग कंपनी, जिसके माध्यम से ग्राहम के सबसे बड़े शिष्य वारेन बफेट, जो कोका कोला जिलेट और वाशिंगटन पोस्ट कंपनी जैसे पुराने अर्थव्यवस्था के दिग्गजों के मालिक हैं, जो 24.9 प्रतिशत तक गिर गए। लेकिन तब जैसा कि यह अक्सर होता है, बाज़ार में अचानक मूड स्विंग हुआ और 2002 के माध्यम से 1999 के सबसे खराब शेयर साल 2000 के सितारे बन गए। उन दो होल्डिंग कंपनियों के रूप में सीएमजीआई ने साल 2000 में छियानवे प्रतिशत, दो में 70.9 प्रतिशत और अभी भी 2000 में उनतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत अधिक, जिसने निन्यानवे पॉइंट तीन प्रतिशत का संचय मूल्य खो दिया। बर्कशायर हैथवे ने 2000 में छब्बीस पॉइंट छह प्रतिशत और 2001 में 6.5 प्रतिशत की वृद्धि की, फिर 2002 में मामूली 3.8 का नुकसान हुआ और 30 प्रतिशत का संचयी लाभ हुआ। क्या आप अपने खेल से आगे बढ़ सकते हैं? ग्राहम की सबसे शक्तिशाली अंतर्दृष्टि में से एक यह है कि जो निवेशक अपने आप को अपनी होल्डिंग में बाज़ार की गिरावट से चिंतित होने की अनुमति देते हैं, वह अपने बुनियादी लाभ को मूल नुकसान में बदल रहा है। मूल लाभ यानी बेसिक एडवांटेज। इन शब्दों से ग्राहम का अर्थ है कि बुद्धिमान व्यक्तिगत निवेशक को यह चुनने की पूरी स्वतंत्रता है कि वह मिस्टर मार्केट का पालन करे या नहीं। आपके पास खुद के लिए सोचने में सक्षम होने की लग्जरी है। हालाँकि विशिष्ट मनी मैनेजर के पास मिस्टर मार्केट के हर कदम की नकल करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है जो हाई खरीदता है और कम बेच रहा है, जो अपने अनिश्चित चरणों में लगभग नासमझ है। यहाँ कुछ हैंडपिक म्यूचुअल फंड मैनेजर और अन्य पेशेवर निवेशक हैं जो इस प्रकार हैं। एक, मैनेजमेंट के तहत अरबों डॉलर के साथ उन्हें सबसे बड़े शेयरों की ओर बढ़ना चाहिए। केवल वे ही मल्टी डॉलर की मात्रा में खरीद सकते हैं जिन्हें अपने पोर्टफोलियो को भरने की ज़रूरत है। इस प्रकार कई फंड्स कुछ ही ओवर प्राइज्ड दिग्गजों के मालिक हैं।
दो, बाज़ार में तेज़ी के साथ निवेशक फंड में और पैसा डालते हैं। मैनेजरों ने उस नई नकदी का उपयोग उन शेयरों को खरीदने के लिए किया है जो पहले से ही उनके पास है, जो कीमतों को और भी अधिक खतरनाक ऊंचाइयों पर ले जाते हैं। तीन, यदि फंड मैनेजर बाज़ार में गिरावट आने पर अपने पैसे वापस मांगते हैं तो मैनेजरों को उन्हें नकद निकालने के लिए स्टॉक बेचने की आवश्यकता हो सकती है। जिस तरह फंड्स को एक बढ़ते हुए बाज़ार में इन्फ्लेटेड प्राइस पर स्टॉक खरीदने के लिए मजबूर किया जाता है, वैसे ही वे मजबूर विक्रेता बन जाते हैं, क्योंकि स्टॉक फिर से सस्ते हो जाते हैं। चार, कई पोर्टफोलियो मैनेजरों को बाज़ार की धड़कन के लिए बोनस मिलता है, इसलिए वे एस एंड पी पाँच इंडेक्स जैसे बेंचमार्क के खिलाफ अपने रिटर्न को जानबूझकर मापते हैं। यदि कोई कंपनी एक इंडेक्स में जुड़ जाती है तो सैकड़ों फंड्स उसे अनिवार्य रूप से खरीदते हैं। पाँच, फंड मैनेजरों को जल्दी से स्पेशलाइजेशन की उम्मीद होती है। जिस तरह दवा में सामान्य चिकित्सक ने बाल रोग विशेषज्ञ और जियाट्रिक ऑटोलिंगरोलॉजिस्ट को रास्ता दिया है। फंड मैनेजर्स को अपने छोटे ग्रोथ स्टॉक या केवल मिड साइज़ वैल्यू स्टॉक या कुछ और नहीं तो लार्ज ब्लेंड स्टॉक खरीदने चाहिए। यदि कोई कंपनी बहुत ज़्यादा खरीदती है या बहुत छोटी कंपनी खरीदती है या बहुत सस्ते या बहुत थोड़े खरीदती है तो फंड को इसे बेचना पड़ता है, भले ही मैनेजर स्टॉक से प्यार करता हो। इसका कोई कारण नहीं है कि आप पेशेवरों के साथ भी ऐसा नहीं कर सकते। आप क्या नहीं कर सकते? अपने खेल में पेशेवरों को हरा सकते हैं। पेशेवर अपना खेल भी नहीं जीत सकते हैं। आप इसे क्यों खेलना चाहते हैं? यदि आप उनके नियमों का पालन करते हैं तो आप हार जाएँगे, क्योंकि आप मिस्टर मार्केट के एक दास के रूप में, पेशेवरों के रूप में समाप्त हो जाएँगे। इसके बजाय पहचानें कि समझदारी से निवेश करना नियंत्रणीय को नियंत्रित करने के बारे में है। आप यह नियंत्रित नहीं कर सकते हैं कि आपके द्वारा खरीदे गए शेयर या फंड आज, अगले हफ़्ते, इस महीने या इस साल बाज़ार में बेहतर प्रदर्शन करेंगे या नहीं। अल्पावधि में आपके रिटर्न हमेशा मिस्टर मार्केट और उनके स्वामियों के लिए बंधक होंगे, लेकिन आप इन्हें नियंत्रित कर सकते हैं। एक, आपकी ब्रोकरेज लागत कभी कभी धैर्यपूर्वक और सस्ती ट्रेडिंग करके आप इसे कम कर सकते हैं। दो, आपकी ओनरशिप कॉस्ट अत्यधिक वार्षिक खर्चों के साथ म्यूचुअल फंड्स खरीदने से इनकार करके। तीन, अपनी उम्मीदों में यथार्थवाद का उपयोग करके अपने रिटर्न का अनुमान लगाने के लिए ज़्यादा कल्पना नहीं करके। चार, आपका जोखिम, आपकी कुल संपत्ति का कुछ हिस्सा शेयर बाज़ार में डालकर डाइवर्सिफाई करके और रीबैलेंसिंग करके। पाँच, आपके टैक्स बिल्स कम से कम एक वर्ष के लिए और जब भी संभव हो कम से कम पाँच साल के लिए अपने पूंजी लाभदेयता को कम करने के लिए शेयरों को होल्ड करके। छह, और सबसे बढ़कर आपके अपने व्यवहार से।
यदि आप फाइनेंशियल टीवी देखते हैं या अधिकांश मार्केट एडिटोरियल को पढ़ते हैं तो आप सोचते होंगे कि निवेश किसी प्रकार का खेल, युद्ध या शत्रुतापूर्ण जंगल में जीवित रहने जैसा संघर्ष है, लेकिन अपने खेल में दूसरों की पिटाई के बारे में सोचना निवेश नहीं है। यह अपने खेल में खुद को नियंत्रित करने के बारे में है। बुद्धिमान निवेशक के लिए चुनौती उन शेयरों को ढूंढना नहीं है जो सबसे ऊपर या सबसे नीचे जाएँगे, बल्कि अपने आप को अपने सबसे बड़े दुश्मन होने से रोकने के लिए केवल इसलिए हाई खरीद से कि मिस्टर मार्केट कहते हैं, खरीदो। वह केवल इसलिए कम बिकना क्योंकि मिस्टर मार्केट कहते हैं कि बेचो। यदि आप इन्वेस्टमेंट होरिजन लंबे समय से कर रहे हैं तो कम से कम 25 या 30 साल तक केवल एक समझदार दृष्टिकोण रखें, हर महीने स्वचालित रूप से खरीदें और जब भी आप कुछ पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं, करें। इस आजीवन होल्डिंग के लिए सबसे अच्छा विकल्प कुल स्टॉक मार्केट इंडेक्स फंड है। इसे केवल नकदी की ज़बरदस्त ज़रूरत होने पर ही बेचें। एक बुद्धिमान निवेशक होने के लिए आपको अपनी वित्तीय सफलता का आंकलन करने से भी इनकार करना चाहिए कि किसी एक समूह ने इसे कैसे किया है। यदि आप ड्यूक, डल्लास या डेनवर में कोई व्यक्ति हैं जिसने एस एंड पी 500 में बहुत कमाया है तो आप एक पैसा भी खराब नहीं है, क्योंकि किसी ने भी इतना नहीं जाना है कि वह मार्केट को धराशायी कर देगा। मैंने एक बार फ्लोरिडा के सबसे धनी सेवानिवृत्त समुदायों में से एक, बोका रेटन में सेवानिवृत्त लोगों के एक समूह का साक्षात्कार लिया। मैंने इन लोगों से पूछा, जो ज़्यादातर अपने सत्तर के दशक में थे, अगर उन्होंने अपने निवेशक जीवन काल में बाज़ार को हराया था तो वे बताएँ। कुछ ने कहा हाँ, कुछ ने कहा नहीं, लेकिन सभी निश्चित नहीं थे। फिर एक आदमी ने कहा, कौन परवाह करता है? मुझे पता है कि मेरे निवेश ने बोका को समाप्त करने के लिए पर्याप्त कमाई की है। क्या इससे ज़्यादा सही जवाब हो सकता है? आखिरकार निवेश का पूरा बिंदु औसत से अधिक पैसा कमाना नहीं है, बल्कि अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त धन अर्जित करना है। आपके निवेश की सफलता को मापने का सबसे अच्छा तरीका यह नहीं है कि क्या आप बाज़ार को हरा रहे हैं, बल्कि यह भी कि क्या आप एक वित्तीय योजना और व्यवहार में अनुशासन रखते हैं, जो आपको उस जगह पर ले जाने की संभावना पैदा करता है जहाँ आप जाना चाहते हैं। अंत में किसी और से पहले फिनिशिंग लाइन को पार करने के लिए क्या मायने नहीं रखता है, लेकिन यह सुनिश्चित करें कि आप इसे पार करते हैं। फिर निवेशकों को मिस्टर मार्केट इतना मोहक क्यों लगता है? यह पता चला है कि हमारे दिमाग को मुश्किल में डालने में हमें मुश्किल होती है। इंसान पैटर्न चाहने वाले होते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने दिखाया है कि यदि आप एक रैंडम सीक्वेंस वाले लोगों को प्रस्तुत करते हैं और उन्हें बताएँ कि यह अप्रत्याशित है, वे फिर भी यह अनुमान लगाने की कोशिश करने पर ज़ोर देंगे कि आगे क्या हो रहा है।
इसी तरह हम जानते हैं कि पासे का अगला रोल सात होगा। एक बेसबॉल खिलाड़ी बेस हिट करने वाला है। वह पावर बॉल लॉटरी में अगली जीत संख्या निश्चित रूप से चार, सत्ताईस, नौ, सोलह या बयालीस होगी और यह हार्ट लिटिल स्टॉक अगला माइक्रोसॉफ्ट ही होगा। न्यूरोसाइंस में नए शोध के आधार पर पता चला है कि हमारे दिमाग को उन रुझानों का अनुभव करने के लिए डिज़ाइन किया गया है जहाँ वे मौजूद नहीं है। यह एक घटना के बाद एक पंक्ति में सिर्फ़ दो या तीन बार होता है। मानव मस्तिष्क के क्षेत्रों को पूर्वकाल सिंगुलेट और नाभिक एक्यूबमस कहा जाता है। स्वचालित रूप से यह फिर से हो जाएगा। यदि यह इसे दोहराता है तो डोपामाइन नामक एक प्राकृतिक रसायन जारी किया जाता है, जो आपके मस्तिष्क को एक नरम उत्साह के साथ बढ़ा देता है। इस प्रकार यदि कोई स्टॉक लगातार कई बार ऊपर जाता है तो आप उम्मीद करते हैं कि यह जारी रहेगा और स्टॉक बढ़ने पर आपका मस्तिष्क रसायन बदलता है, जिससे आपको नेचुरल हाई मिलता है। आप प्रभावी रूप से अपनी भविष्यवाणियों के आदि हो जाते हैं। लेकिन जब स्टॉक गिरता है तो वित्तीय हानि आपके एमिगडाल को भड़काती है। मस्तिष्क का वह हिस्सा जो भय और चिंता पर प्रक्रिया करता है, इस समय आप अपने दिल की धड़कन को बढ़ने से रोक नहीं सकते हैं। अगर आग का अलार्म बंद हो जाता है, तब वैसे भी आप आग की लपटों से बच नहीं सकते हैं। तब स्टॉक की कीमतें गिरने पर आप भयभीत महसूस न करने में अपनी मदद नहीं कर सकते हैं। वास्तव में मनोवैज्ञानिक डेनियल कहमैन और एमोस टावस्की ने बताया है कि वित्तीय नुकसान का दर्द एक समान लाभ की खुशी के मुकाबले दोगुने से अधिक तीव्र होता है। एक शेयर पर एक हज़ार डॉलर बनाना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एक हज़ार डॉलर का नुकसान एक भावनात्मक दीवार को दो बार से अधिक शक्तिशाली बनाता है। पैसा खोना इतना दर्दनाक है कि बहुत से लोग किसी और नुकसान की आशंका से घबरा जाते हैं और कम कीमत पर बेच देते हैं या अधिक खरीदने से इनकार कर देते हैं। यह स्पष्ट करने में मदद करता है कि हम बाज़ार में गिरावट के कच्चे परिणाम को ठीक क्यों करते हैं और नुकसान को अनुपात में रखना भूल जाते हैं। इसलिए अगर एक टीवी रिपोर्टर का कहना है, बाज़ार डूब रहा है, डाउ सौ अंक नीचे है, ज़्यादातर लोग सहज रूप से काँप उठते हैं। लेकिन डाउ के 8000 के हालिया स्तर पर यह सिर्फ़ 1.2 प्रतिशत की गिरावट है। अब सोचें कि आज के दिन का तापमान इक्यासी डिग्री होता है तो यह कितना हास्यास्पद लगेगा कि टीवी की तड़क भड़क ने कहा, तापमान गिर रहा है, यह इक्यासी डिग्री से गिरकर 80 डिग्री हो गया है, वह भी 1.2 प्रतिशत की गिरावट है। जब आप बाज़ार की कीमतों को प्रतिशत के संदर्भ में देखना भूल जाते हैं तो मामूली कंपन से घबराना आसान हो जाता है। 1990 के दशक के उत्तरार्ध में कई लोगों को यह महसूस हुआ कि वे अंधेरे में थे, जब तक कि वे दिन में कई बार अपने शेयरों की कीमतों की जाँच नहीं कर लेते थे। लेकिन जैसा कि ग्राहम कहते हैं, यदि उनके शेयरों में कोई बाज़ार भाव नहीं था तो उनके लिए विशिष्ट निवेशक बनना बेहतर होगा, क्योंकि तब उन्हें मानसिक पीड़ा से बख्शा जाएगा।
जो अन्य व्यक्तियों की जजमेंट की गलतियों के कारण होता है। एक बजकर चौबीस मिनट पर आपके स्टॉक पोर्टफोलियो का मूल्य एक बजकर सैंतीस मिनट पर फिर से यह सब जांचने के लिए आप मजबूर महसूस करते हैं तो अपने आप से ये प्रश्न पूछें। एक, क्या मैंने एक बजकर चौबीस मिनट पर अपने घर के बाज़ार मूल्य की जाँच के लिए एक रियल एस्टेट एजेंट को बुलाया था? क्या मुझे एक बजकर सैंतीस मिनट पर उसे दोबारा बुलाना चाहिए? दो, अगर यह मेरे पास होता तो क्या कीमत बदल जाती? अगर ऐसा होता तो क्या मैं अपना घर बेचने के लिए दौड़ पड़ता? तीन, मेरे घर का बाज़ार मूल्य मिनट दर मिनट की जाँच करके या यह जानकर भी क्या मैं समय के साथ इसके मूल्य को बढ़ने से रोक सकता हूँ? इन प्रश्नों का एकमात्र संभावित उत्तर निश्चित रूप से नहीं है और आपको अपने पोर्टफोलियो को 10, 20 या 30 वर्ष के लिए निवेश होरिजन की तरह देखना चाहिए। मिस्टर मार्केट के दैनिक डिप्सी डूडल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। किसी भी मामले में आने वाले वर्षों के लिए निवेश करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए स्टॉक की कीमतें गिरना अच्छी खबर है। यह बुरा नहीं है, क्योंकि वे आपको कम पैसे में अधिक खरीदने में सक्षम बनाते हैं। लंबे और आगे के स्टॉक में गिरावट आती ही है और जितना अधिक आप खरीदते रहते हैं और अंत तक आप स्थिर रहते हैं तो उतने ही अधिक पैसे आप अंत में बनाएँगे। एक बेयर बाज़ार से डरने की बजाय आपको इसे गले लगाना चाहिए। बुद्धिमान निवेशक को स्टॉक या म्यूचुअल फंड के मालिक होने के बावजूद पूरी तरह से आरामदायक होना चाहिए। भले ही शेयर बाज़ार ने अपने दस वर्षों के लिए दैनिक कीमतों की आपूर्ति बंद कर दी हो। न्यूरोसाइंटिस्ट एंटोनियो डेमासियो बताते हैं, यदि आपको एहसास है कि आप अपने नियंत्रण में नहीं है तो हाई खरीदने और कम बेचने के लिए अपनी जैविक प्रवृत्ति को स्वीकार करके आप डॉलर की औसत लागत आवश्यकता को स्वीकार कर सकते हैं। अपने बहुत से पोर्टफोलियो को स्थायी ऑटो पायलट पर रखकर आप भविष्यवाणी की लत से लड़ सकते हैं, अपने दीर्घकालीन वित्तीय लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं और मिस्टर मार्केट के मिजाज को समझ सकते हैं। यद्यपि ग्राहम सिखाते हैं कि आपको तब खरीदना चाहिए जब मिस्टर मार्केट चिल्ला रहा हो, बेचते रहें। यह बुद्धिमान निवेशक को समझाने के लिए एक उदाहरण है। एक बेर बाज़ार में बेचना समझ में आता है जब अगर आप पर टैक्स की मार पड़ती है। अमेरिकी आंतरिक राजस्व संहिता आपको साधारण आय में तीन हज़ार डॉलर तक की छूट देने के लिए आपको अपने वास्तविक नुकसान का उपयोग करने की अनुमति देते हैं। मान लीजिए कि आपने जनवरी 2000 में कोका कोला स्टॉक के 200 शेयर 60 डॉलर प्रति शेयर के हिसाब से कुल 12000 डॉलर का निवेश करते हैं। वर्ष 2002 के अंत तक स्टॉक 44 डॉलर प्रति शेयर या आपके लोट के लिए 8,800 डॉलर से नीचे था। तब आपका अनुमानित नुकसान 3200 डॉलर हुआ।
आप ऐसा कर सकते थे जो ज़्यादातर लोग करते हैं, या तो अपने नुकसान के बारे में सचेत रहें, या इसे गलीचे के नीचे झाड़ू देने जैसा महसूस करें और दिखावा करें कि यह कभी हुआ ही नहीं। या आप इस पर नियंत्रण कर सकते थे। 2002 समाप्त होने से पहले आप अपने सभी कोक शेयर बेच सकते थे। 3200 डॉलर के नुकसान में ताला लगा सकते थे। आईआरएस नियमों का पालन करने के लिए 31 दिनों के इंतज़ार के बाद आप कोक के 200 शेयरों को फिर से खरीद लेंगे। परिणामतः आप 2002 में अपनी कर योग्य आय को 3000 डॉलर से कम करने में सक्षम होते और आप 2003 में अपनी आय को ऑफसेट करने के लिए शेष 200 डॉलर के नुकसान का उपयोग कर सकते थे और इससे बेहतर आप अभी भी एक कंपनी के मालिक होंगे जिसका भविष्य आप पर विश्वास करता है। लेकिन अब जितना आपने पहली बार भुगतान किया है, उससे लगभग एक तिहाई कम आपके पास होगा। अंकल सैम आपके नुकसान की भरपाई के साथ नुकसान में बेचने और ताला लगाने का मतलब बता सकते हैं। अगर अंकल सैम तुलना करके मिस्टर मार्केट को तार्किक बनाना चाहते हैं तो हम किससे शिकायत करें? ग्राहम आपको एक इन्वेस्टर बनने के लिए एक इन्वेस्टमेंट ओनर्स कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए कहते हैं, जो इस प्रकार है। मैं अपना नाम इसके द्वारा बताता हूँ कि मैं एक निवेशक हूँ, जो भविष्य में कई वर्षों तक धन संचय करना चाहता हूँ। मुझे पता है कि कई बार ऐसा होगा जब मुझे स्टॉक या बॉन्ड में निवेश करने के लिए लुभाया जाएगा, क्योंकि उनका मूल्य ऊपर जा रहा है। और दूसरी बार जब मैं अपने निवेश को बेचने के लिए जाऊँगा तो ये मुझे लुभाएँगे, क्योंकि वे नीचे चले गए हैं। मैं इसके द्वारा अपने अजनबियों को मेरे लिए वित्तीय निर्णय लेने देने से मना करता हूँ। मैं आगे कभी निवेश नहीं करने के लिए प्रतिबद्धता जताता हूँ, क्योंकि शेयर बाज़ार ऊपर चला गया है और कभी बिकने वाला नहीं है, क्योंकि यह नीचे चला गया है। इसके बजाय मैं प्रत्येक म्यूचुअल फंड और विविध पोर्टफोलियो में एक स्वचालित निवेश योजना या रुपए लागत औसत कार्यक्रम के माध्यम से प्रति माह खालिस्तान रुपए का निवेश करूँगा। जब भी मैं नकदी को निवेश करने की स्थिति में होऊँगा, मैं अतिरिक्त मात्रा में निवेश करूँगा। मैं इसके द्वारा घोषणा करता हूँ कि मैं इसमें से प्रत्येक निवेश को कम से कम निम्नलिखित तिथि, जो इस संपर्क की तारीख के बाद न्यूनतम दस वर्ष का होना चाहिए, के माध्यम से होल्ड करूँगा। यहाँ तिथि लिखें। इस अनुबंध की शर्तों के तहत अनुमति दिए गए एकमात्र अपवाद हैं नकदी की अचानक आवश्यकता, जैसे कि स्वास्थ्य देखभाल की आपात स्थिति या मेरी नौकरी का नुकसान या एक योजनाबद्ध व्यय, जैसे आवास डाउन पेमेंट या या ट्यूशन बिल। मैं केवल शर्तों का पालन करने के लिए अपना इरादा बताते हुए इस अनुबंध के नीचे हस्ताक्षर करता हूँ। लेकिन जब भी मैं अपने किसी भी निवेश को बेचने के लिए ललचाया जाता हूँ तो मुझे इस दस्तावेज़ को फिर से पढ़ना होगा। यह अनुबंध केवल तभी मान्य होता है जब कम से कम एक गवाह द्वारा हस्ताक्षरित किया जाता है और उसे एक सुरक्षित स्थान पर रखा जाना चाहिए जो भविष्य के संदर्भ में आसानी से उपलब्ध हो। हस्ताक्षर, दिनांक और एक गवाह के सिग्नेचर।
अब आप इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करके एक ऐसे स्थान पर रख लें जहाँ से आपको आसानी से उपलब्ध हो सके। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय नौ, निवेश फंड में निवेश, Hindi audio book dot com. एक अध्यापक ने स्कूली छात्र बिली बॉब से पूछा, यदि आपके पास बारह भेड़ें हैं और एक बाढ़ से बाहर कूद जाती है तो आपके पास कितनी भेड़ें बचेंगी? बिली बॉब जवाब देता है, एक भी नहीं। शिक्षक ने कहा, ठीक है, लेकिन क्या आपको यकीन है कि घटाने के सवाल का यह उत्तर सही है? बिली बॉब ने जवाब दिया, शायद नहीं, लेकिन मुझे यकीन है कि मेरी भेड़ों को पक्का पता है। एक पुराना टेक्सास मज़ाक। लगभग आदर्श। विशुद्ध रूप से म्यूचुअल फंड, जिसका निर्माण अमेरिका में हुआ था, को 1924 में एल्यूमिनियम के एक पूर्व सेल्समैन और एडवर्ड जी लेसलर नाम के पेन द्वारा स्थापित किया गया था। म्यूचुअल फंड काफ़ी सस्ते, बहुत सुविधाजनक, आमतौर पर विविध, पेशेवर रूप से मैनेज्ड और संघीय प्रतिभूति कानून के कुछ सबसे कठिन प्रावधानों के तहत टाइटली रेगुलेटेड होते हैं। इनके माध्यम से लगभग किसी के लिए निवेश को आसान और सस्ता बनाकर इसके द्वारा लगभग चौवन मिलियन अमेरिकी परिवारों के धन को निवेश की मुख्य धारा में ला दिया है। यह शायद वित्तीय लोकतंत्र में अब तक की सबसे बड़ी उन्नति साबित हुआ है। लेकिन म्यूचुअल फंड सही नहीं है और वे लगभग सही हैं। ये दोनों वाक्य काफ़ी अंतर पैदा करते हैं। इन्हीं खामियों की वजह से अधिकांश फंड बाज़ार को कमज़ोर कर देते हैं। ये अपने निवेशकों से आगे निकल जाते हैं और उनके लिए सिरदर्द पैदा करते हैं। वह प्रदर्शन में अनियमित उतार चढ़ावों को झेलते हैं। बुद्धिमान निवेशक को बड़ी सावधानी के साथ अपनी धनराशि के लिए फंड्स का चयन करना चाहिए ताकि मोटी गड़बड़ी का सामना न करना पड़े। ज़्यादातर निवेशक इस धारणा के साथ एक फंड खरीदते हैं जो तेज़ी से ऊपर जा रहा है और यह ऊपर जाना जारी रहेगा। मनोवैज्ञानिकों ने हमें बताया है कि मनुष्यों में यह विश्वास करने की एक जन्मजात प्रवृत्ति होती है कि लंबे समय तक परिणामों की एक छोटी श्रृंखला से भी भविष्यवाणी की जा सकती है। हम अपने स्वयं के अनुभव से जानते हैं कि कुछ प्लम्बर दूसरों की तुलना में बेहतर है, कुछ बेसबॉल खिलाड़ियों के घरेलू पिच पर ज़्यादा रन हिट करने की संभावना है, हमारे पसंदीदा रेस्तरा लगातार बेहतर भोजन परोसते हैं और स्मार्ट बच्चों को लगातार अच्छे ग्रेड मिलते हैं। हमारे चारों ओर कौशल, दिमाग और कड़ी मेहनत को बहुत मान्यता दी जाती है। उन्हें पुरस्कृत किया जाता है और लगातार दोहराया जाता है। इसलिए यदि कोई फंड बाज़ार से बेहतर प्रदर्शन करता है तो हमारा अंतर्ज्ञान हमसे यह उम्मीद करता है कि वह भी बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद कर सकता है। दुर्भाग्य से वित्तीय बाजारों में कौशल की तुलना में भाग्य अधिक महत्वपूर्ण है। यदि कोई मैनेजर ठीक समय पर बाज़ार के सही कोने में होता है तो वह शानदार दिखाई देता है, लेकिन अक्सर जो अभी अभी काफ़ी हॉट स्टॉक था, वह अचानक ठंडा हो जाता है तो प्रबंधक का आईक्यू 50 अंकों तक सिकुड़ जाता है।
यह हमें उस समय की याद दिलाता है जब बाज़ार का सबसे हॉट तकनीकी सेक्टर 1999 में अचानक बिना पूर्व चेतावनी के तरल नाइट्रोजन की तरह ठंडा हो गया और यह एक उस निवेशक के लिए स्मरणीय तथ्य है जो इसे करता रहता है कि पिछले प्रदर्शन के आधार पर फंड खरीदना एक मूर्खतापूर्ण काम है। वित्तीय विद्वान कम से कम डेढ़ सदी से म्यूचुअल फंड के प्रदर्शन का अध्ययन कर रहे हैं और वे इसके कई बिंदुओं पर लगभग एकमत नहीं है, जैसे नंबर एक, औसत फंड स्टॉक का सही तरह से चयन नहीं करते हैं ताकि शोध और उनकी ट्रेडिंग की लागतों को दूर किया जा सके। दूसरा, फंड का खर्च जितना अधिक होगा, उतना ही कम रिटर्न देगा। तीसरा, जितना अधिक बार एक फंड अपने शेयरों को ट्रेड करता है, उतना ही कम कमाई देता है। चौथा, अत्यधिक अस्थिर फंड जो औसत से अधिक उछलते और गिरते हैं, उनके अस्थायी रहने की संभावना है। पांचवा, पिछले हाई रिटर्न वाले फंड के लंबे समय तक विजेता बने रहने की संभावना नहीं है। अतीत में अपने रिटर्न के आधार पर भविष्य के शीर्ष प्रदर्शन वाले फंडों के चयन की आपकी संभावनाएँ उतनी ही अधिक है जितनी कि बिगफुट और अबोनिबेल स्नोमैन दोनों अपनी अगली कॉकटेल पार्टी में गुलाबी बैले चप्पल में दिखाई देंगे। दूसरे शब्दों में, आपके मौके शून्य नहीं है, लेकिन वे इसके बहुत करीब हैं। लेकिन एक अच्छी खबर यह भी है कि सबसे पहले यह समझना कि एक अच्छा फंड ढूंढना इतना कठिन क्यों है, यह आपको अधिक बुद्धिमान निवेशक बनने में मदद करेगा। दूसरा, जबकि पिछला प्रदर्शन भविष्य के रिटर्न का खराब पूर्वानुमान होता है, ऐसे अन्य कारक हैं जिनका उपयोग आप एक अच्छा फंड खोजने की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। अंत में, एक फंड तब उत्कृष्ट मूल्य की पेशकश कर सकता है जब आप अपनी होल्डिंग में विविधता लाने के लिए एक किफायती तरीका अपनाकर अन्य सभी चीज़ों से छुटकारा पाकर स्टॉक को चुनते हैं। अधिक विजेता फंड विजेता क्यों नहीं होते हैं? एक फंड जितना बेहतर प्रदर्शन करता है, उसके निवेशक उतनी ही बाधाओं का सामना करते हैं। माइग्रेटिंग मैनेजर, जब स्टॉक पिकर को लगता है कि यहाँ कुछ पेंच है तो हर कोई उससे कहता है कि यदि आपने ग्लाम बिकर स्टाफ के कौशल को भुनाने के लिए Trans America Premier Equity Fund खरीदा, जिसने उन्नीस सौ सतानवे में सैंतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत लाभ प्राप्त किया तो आप जल्दी ही भाग्य से बाहर हो जाएँगे। टीसीडब्ल्यू ने उन्नीस सौ अट्ठानवे के मध्य में अपने TCW Galileo Select Equity Fund चलाने के लिए उसे अपना लिया और अगले चार वर्षों में तीन में ट्रांस अमेरिका फंड बाज़ार में पिछड़ गया। यदि आपने एरिन सुलिवान के हाई रिटर्न को भुनाने के लिए 2000 की शुरुआत में फिडेलिटी एग्रेसिव ग्रोथ फंड खरीदा, जिसने उन्नीस सौ सतानवे के बाद से अपने शेयर धारकों के पैसे को लगभग तीन गुना कर दिया तो ठीक है, उसने 2000 में अपना हेज फंड शुरू करना छोड़ दिया, वह उसका पूर्व फंड खत्म हो गया, वो भी अगले तीन वर्षों में, इनके मूल्य के तीन चौथाई से अधिक पर।
एलिफेंटियासिस एसेट, जब कोई फंड उच्च रिटर्न अर्जित करता है तो निवेशक नोटिस करते हैं, अक्सर कुछ ही हफ्तों में सैकड़ों मिलियन डॉलर उसमें डालते हैं। फंड मैनेजर उन कुछ विकल्पों को छोड़ देते हैं जो खराब हैं। वे उस पैसे को किसी दिन के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। अगर स्टॉक जारी रहता है, तब नकदी पर कम रिटर्न फंड के परिणामों को समेट देगा। वह अपने द्वारा पहले से ही खरीदे गए शेयरों में नए पैसे डाल सकता है, जो शायद तब ऊपर गए हैं जब उसने पहली बार उन्हें खरीदा था। और अगर वह लाखों डॉलर अधिक और इन्वेस्ट करता है तो वह खतरनाक रूप से ओवर वैल्यूड हो जाएगा। या वह नए स्टॉक खरीद सकता है जो पहले से ही खुद के लिए पर्याप्त नहीं है, लेकिन उसे उन्हें नीचे से अनुसंधान करना होगा और उन पर अधिक से अधिक कंपनियों पर नज़र रखना होगा, जिनका कि उनका उपयोग करने के लिए उपयोग किया जाता है। अंत में, जब 100 मिलियन डॉलर का निम्बल फंड अपनी संपत्ति का दो प्रतिशत यानी दो मिलियन डॉलर मिनो कॉरपोरेशन में डालता है, जो कुल 500 मिलियन डॉलर के बाज़ार मूल्य वाला स्टॉक है तो यह मिनो के एक प्रतिशत से आधे से भी कम है। लेकिन अगर हॉट प्रदर्शन निम्बल फंड को 10 मिलियन डॉलर तक ले जाता है तो उसकी दो प्रतिशत संपत्ति का निवेश कुल 200 मिलियन डॉलर होगा, मिनोवा के पूरे मूल्य का लगभग आधा। यह स्वामित्व का एक स्तर है, जो संघीय कानून के तहत भी स्वीकार्य नहीं है। अगर निम्बल के पोर्टफोलियो मैनेजर अभी भी छोटे शेयरों का मालिकाना हक चाहते हैं तो उन्हें अपने पैसे को बहुत अधिक कंपनियों में फैलाना होगा और तब शायद उनका ध्यान बहुत जगह फैल जाएगा। अधिक फैंसी फुटवर्क। कुछ कंपनियाँ अपने फंडों को इंक्यूबेटिंग करने में माहिर होती हैं। उन्हें सार्वजनिक रूप से बेचने से पहले निजी तौर पर टेस्ट करना होता है। प्रायोजक इन इंक्यूबेट किए गए निधियों को जोखिम भरी रणनीतियों के लिए गिनी पिग के रूप में उपयोग कर सकते हैं, जो कि छोटी रकम के साथ सबसे अच्छा काम करते हैं, जैसे कि वास्तव में छोटे स्टॉक खरीदना या प्रारंभिक पब्लिक ऑफरिंग का त्वरित व्यापार। अगर इसकी रणनीति सफल होती है तो फंड अपने निजी रिटर्न को सार्वजनिक करके निवेशकों को लुभा सकता है। अन्य मामलों में फंड मैनेजर वाइब्स प्रबंधन फ़ीस देता है, जो नेट रिटर्न बढ़ाता है। बाद में यह उच्च रिटर्न के बाद ग्राहकों को काफ़ी आकर्षित करता है। लगभग अपवाद के बिना इंक्यूबेटेड और शुल्क माफ़ी वाले फंडों के रिटर्न ने मध्यस्थता को फीका कर दिया है, क्योंकि बाहरी निवेशकों ने उनमें लाखों डॉलर डाले हैं। खर्च बढ़ रहा है। यह अक्सर छोटे निवेशकों की तुलना में बहुत बड़े ब्लॉकों में कम खरीदारों व विक्रेताओं के साथ स्टॉक का व्यापार करने के लिए अधिक खर्च करता है। यह संपत्ति में 100 मिलियन डॉलर के साथ एक फंड ट्रेडिंग लागतों में प्रति वर्ष एक प्रतिशत का भुगतान कर सकता है। लेकिन अगर उच्च प्रतिलाभ वाले फंड को 10 बिलियन डॉलर तक और भेजते हैं तो इसके ट्रेडों में उन परिसंपत्तियों का कम से कम दो प्रतिशत तक आसानी से खाया जा सकता है।
ठेठ फंड एक बार में इसे केवल 11 महीने के लिए अपने स्टॉक पर रखता है, इसलिए ट्रेडिंग लागत एक संक्षारक एसिड की तरह रिटर्न पर खर्च हो जाती है। इस बीच फंड चलाने की अन्य लागतें शायद ही कभी घटती है। यह कभी कभी संपत्ति बढ़ने पर भी नहीं घटती है। 1.5 प्रतिशत के औसत ऑपरेटिंग खर्च और लगभग 2 प्रतिशत की ट्रेडिंग लागत के साथ विशिष्ट फंड को लागत के बाद इसे मैच करने के लिए लागतों से पहले बाज़ार को प्रति वर्ष 3.5 प्रतिशत अंकों से रौंदना पड़ता है। भेड़ों का व्यवहार। अंत में एक बार जब कोई फंड सफल हो जाता है तो उसके प्रबंधक डरपोक और नकल करने वाले हो जाते हैं। जैसे जैसे कोई फंड बढ़ता है, उसकी फ़ीस और अधिक आकर्षक होती जाती है। प्रबंधकों ने अपने शुरुआती उच्च रिटर्न को उत्पन्न करने के लिए जो जोखिम उठाए, वे अब निवेशकों को दूर कर सकते हैं और उन सभी से मोटी फ़ीस आय को खतरे में डाल सकते हैं, जो सबसे बड़ी धनराशि समान और ओवरफेड भेड़ के झुंड से मिलती जुलती है, जो सभी सुस्त गति से आगे बढ़ रहे हैं, सभी एक ही समय में आबा कह रहे हैं। लगभग हर विकास निधि सिस्को, जीई, माइक्रोसॉफ्ट, फाइजर और वालमार्ट के मालिक हैं, जो लगभग समान अनुपात में है। यह व्यवहार इतना प्रचलित है कि वित्त विद्वान इसे केवल हेरिंग कहते हैं। लेकिन अपनी स्वयं की शुल्क आय की रक्षा करके फंड मैनेजर अपने बाहरी निवेशकों के लिए बेहतर रिटर्न देने की क्षमता से समझौता करते हैं। उनकी मोटी लागत और बुरे व्यवहार के कारण वे अधिकांश फंड अपने पास रखने में विफल रहते हैं, क्योंकि आश्चर्य नहीं कि अपरिष्कृत मछली के रूप में उच्च रिटर्न लगभग खराब हो रहे हैं। समय बीतने के साथ और अधिक उनके अत्यधिक खर्चों का पूल अधिकांश धन को पीछे छोड़ देता है। तब बुद्धिमान निवेशक को क्या करना चाहिए? सबसे पहले यह पहचाने कि एक इंडेक्स फंड जो बाज़ार में सभी शेयरों का मालिक है, जिसने हर समय सर्वश्रेष्ठ और सबसे खराब का अनुमान लगाए बिना लंबे समय में सबसे अधिक फंड्स को पीछे छोड़ा है, जिसका रॉक बॉटम ओवरहेड सालाना 0.2 प्रतिशत ऑपरेटिंग खर्च और ईयरली ट्रेडिंग कॉस्ट सिर्फ़ 0.1 प्रतिशत है, जो इंडेक्स फंड को एक अचूक लाभ देती है। यदि स्टॉक कुछ लाभ उत्पन्न करता है तो कहा जाता है कि अगले 20 वर्षों में 7 प्रतिशत वार्षिक रिटर्न देगा। वेंगार्ड कुल स्टॉक मार्केट की तरह कम लागत वाले इंडेक्स फंड ने भी 6.7 तक की वापसी दी है, लेकिन औसत स्टॉक फंड ऑपरेटिंग कॉस्ट 1.5 प्रतिशत और ट्रेडिंग लागत में लगभग 2 प्रतिशत के साथ सालाना 3.5 प्रतिशत लाभ हासिल करने में भाग्यशाली रहा है।
इंडेक्स फंड में केवल एक महत्वपूर्ण दोष है, वे उबाऊ हैं। आप कभी भी बारबेक्यू पर नहीं जा पाएँगे और तब इस बारे में डींग मारने से भी वंचित रह जाएँगे कि आप देश के शीर्ष प्रदर्शन वाले फंड के मालिक जैसे हैं। आप कभी भी यह दावा नहीं कर पाएँगे कि आप बाज़ार को रौंदते हैं, क्योंकि इस इंडेक्स फंड का काम बाज़ार के रिटर्न से मेल खाना है। बस इससे अधिक कुछ नहीं। आपके इंडेक्स फंड मैनेजर की पासे को रोल करने की या अनुमान लगाने की संभावना नहीं होती है कि अगला महान उद्योग टेलीपोर्टेशन या स्क्रैच एंड स्निफ वेबसाइट या टेलीपैथिक वेट लॉस क्लिनिक होगा। यह फंड हमेशा हर स्टॉक का मालिक होगा, न कि अगली नई चीज़ पर केवल एक मैनेजर का सबसे अच्छा अनुभव। लेकिन जैसे जैसे साल बीतते जाएँगे, इंडेक्सिंग का लागत लाभ लगातार बढ़ता जाएगा। 20 साल या उससे अधिक के लिए एक इंडेक्स फंड पकड़ो, उसमें हर महीने नए पैसे जोड़ते जाएँ, तब आप सभी पेशेवर और व्यक्तिगत निवेशकों के विशाल बहुमत को बेहतर बनाने के लिए निश्चिंत हो जाते हैं। अपने जीवन में काफ़ी समय बाद ग्राहम ने व्यक्तिगत निवेशकों के लिए सबसे अच्छे विकल्प के रूप में इंडेक्स फंड की प्रशंसा की, जैसा कि वारेन बफेट करते हैं। जब आप अपने सभी हैंडीकैप्स को जोड़ते हैं तो आश्चर्य नहीं होता कि इतने कम फंड्स इंडेक्स को हरा देते हैं, ऐसा कुछ और भी करते हैं, इनमें क्या गुण होते हैं? उनके प्रबंधक सबसे बड़े शेयरधारक हैं। फंड के मैनेजरों के लिए क्या सबसे अच्छा है और निवेशकों के लिए सबसे अच्छा क्या है? जब मैनेजर फंड के शेयरों के सबसे बड़े मालिक में से एक होते हैं तो कुछ फर्मों, जैसे कि लॉन्गलिव पार्टनर्स, अपने कर्मचारियों को अपने स्वयं के फंड से कुछ भी करने से मना करते हैं और डेवेलिस व एफपीए जैसी अन्य फर्मों के प्रबंधकों के पास इतना धन होता है कि वे अपने धन का प्रबंधन करने की संभावना रखते हैं, जैसे कि यह उनका अपना हो। बाधाओं को कम करने के लिए वे फ़ीस बढ़ाएँगे, निधियों को भारी आकार में आने देंगे या एक बुरे कर बिल के साथ आएँगे। इन फंड का प्रॉक्सी स्टेटमेंट और स्टेटमेंट ऑफ़ एडिशनल इंफॉर्मेशन दोनों सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन पर एडगार डेटाबेस के माध्यम से www.sec.gov पर उपलब्ध होता है। ये खुलासा करते हैं कि प्रबंधक फंड के कम से कम एक प्रतिशत शेयरों के मालिक हैं या नहीं। वे सस्ते हैं। फंड व्यवसाय में सबसे आम मिथकों में से यह एक है कि आप जो भी भुगतान करते हैं, वह आपको वापस मिलता है। उच्च रिटर्न के लिए उच्च शुल्क का सबसे अच्छा औचित्य है। इस तर्क के साथ दो समस्याएँ हैं। पहला, यह सच नहीं है। दशकों के अनुसंधान ने यह साबित कर दिया है कि उच्च शुल्क वाले फंड समय के साथ कम रिटर्न कमाते हैं। दूसरे, उच्च रिटर्न अस्थायी होते हैं, जबकि उच्च शुल्क ग्रेनाइट की तरह लगभग स्थायी होते हैं। यदि आप इनके हॉट रिटर्न के लिए फंड खरीदते हैं तो आप अच्छी तरह से मुट्ठी भर ठंडी राख के साथ खत्म हो सकते हैं। लेकिन जब इसके रिटर्न में गिरावट नहीं होगी तो भी फंड के मालिक होने की आपकी लागत लगभग निश्चित है।
उनमें कुछ अलग होने की हिम्मत है। जब पीटर लिंच ने फिडेलिटी मैगलन को भगाया तो उन्होंने जो कुछ भी उन्हें सस्ता लग रहा था, उसे खरीद लिया, भले ही वे अन्य फंड मैनेजरों के स्वामित्व में हो। उन्नीस सौ बयासी में उनका सबसे बड़ा निवेश ट्रेजरी बॉन्ड था। इसके ठीक बाद उन्होंने क्रिसलर पर अपनी शीर्ष पकड़ बना ली। भले ही अधिकांश विशेषज्ञों ने ऑटोमेकर के दिवालिया होने की उम्मीद की थी, फिर भी 1986 में लिंच ने फिडेलिटी मैगलन का लगभग 20 प्रतिशत होंडा, हेव हाइड्रो और वोल्वो जैसे विदेशी शेयरों में डाल दिया। इसलिए इससे पहले कि आप अमेरिकी स्टॉक फंड खरीदते हैं एस एंड पी पाँच इंडेक्स के रोस्टर के खिलाफ इसकी नवीनतम रिपोर्ट में सूचीबद्ध होल्डिंग की तुलना करें। अगर वे ट्विडली और ट्विडलडम की तरह दिखते हैं तो दूसरे फंड्स के लिए खरीदारी करें। उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। सबसे अच्छा फंड अक्सर नए निवेशकों के करीब होता है। यह केवल अपने मौजूदा शेयर धारकों को और अधिक खरीदने की अनुमति देता है। यह नए खरीदारों के उन्माद को रोकता है जो शीर्ष पर बैठना चाहते हैं और परिसंपत्ति एलिफेनियासिस के दर्द से फंड की रक्षा करते हैं। यह इस बात का भी संकेत है कि फंड मैनेजर आपकी खुद की जेब को आपके आगे नहीं रख रहे हैं, लेकिन समापन पहले होना चाहिए। किसी भी फंड के आकार में नहीं होने के बाद कुछ कंपनियों के पास अपने स्वयं के फाटकों को बंद करने का एक अनुकरणीय रिकॉर्ड है, जैसे large leaf, Numeric, Oakmark, T Rowe Price, Vanguard और वाशेच आदि इसके सबसे बेहतरीन उदाहरण हैं। वे विज्ञापन नहीं करते हैं, जैसा कि प्लेटो ने द रिपब्लिक में कहा है कि आदर्श शासक वे हैं जो शासन नहीं करना चाहते हैं। सबसे अच्छे फंड मैनेजर अक्सर ऐसा व्यवहार करते हैं, मानो वे आपके पैसे नहीं चाहते हैं। वे लगातार वित्तीय टेलीविज़न पर दिखाई नहीं देते हैं या अपने नंबर वन रिटर्न के घमंड वाले विज्ञापन नहीं चलाते हैं। 2001 तक लगातार Magellan power growth fund के पास एक भी वेबसाइट नहीं थी, लेकिन अभी भी यह 24 राज्यों में अपने शेयर बेचता है। 1990 में लॉन्च होने के बाद से टेरो फंड ने कभी भी कोई खुदरा विज्ञापन नहीं चलाया। आपको क्या देखना चाहिए? ज़्यादातर फंड खरीदार अतीत को देखते हैं, पहले प्रदर्शन, फिर प्रबंधक की प्रतिष्ठा, फिर फंड के जोखिम और अंत में फंड के खर्चों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। बुद्धिमान निवेशक उन्हीं चीज़ों को देखता है, लेकिन उसका क्रम इससे विपरीत होता है। चूँकि किसी फंड का खर्च उसके भविष्य के जोखिम या वापसी की तुलना में अधिक अनुमानित है, इसलिए आपको उन्हें अपना पहला फ़िल्टर बनाना चाहिए। फंड श्रेणी के अनुसार एनुअल ऑपरेटिंग खर्च के इन स्तरों से अधिक भुगतान करने का कोई अच्छा कारण नहीं है। टैक्सेबल बॉन्ड 0.75 परसेंट, यूएस इक्विटी एक परसेंट, जंक बॉन्ड एक percent, US equity small stock एक परसेंट, फॉरेन स्टॉक एक पॉइंट पचास प्रतिशत।
अगला, जोखिम का मूल्यांकन करें। इसके प्रोस्पेक्टस यानी खरीदार की मार्गदर्शिका में प्रत्येक फंड को एक बार एक ग्राफ को एक कैलेंडर तिमाही में सबसे खराब नुकसान को प्रदर्शित करना चाहिए और यह देखना चाहिए कि यदि आप तीन महीने में कम से कम इतना पैसा खो सकते हैं तो कहीं और जाएँ। यह फंड के मॉर्निंग स्टॉक रेटिंग की जाँच करने के लायक भी है। एक प्रमुख निवेश अनुसंधान फर्म मॉर्निंग स्टार पुरस्कारों के लिए स्टार रेटिंग भी प्रदान करती है, जो इस बात पर आधारित है कि उन्होंने अपना रिटर्न अर्जित करने के लिए कितना जोखिम उठाया। लेकिन पिछले प्रदर्शन की तरह ही ये रेटिंग समय में वापस दिखती है। वे आपको बताते हैं कि कौन से फंड सबसे अच्छे थे और कौन से सबसे अच्छे नहीं होंगे। फाइव स्टार फंड वास्तव में एक स्टार फंड को कमज़ोर करने की आदत है। इसलिए पहले एक कम लागत वाला फंड खोजें, जिसके मैनेजर प्रमुख शेयर धारक हैं, जो अलग होने की हिम्मत करते हैं, जो अपने रिटर्न को प्रचारित नहीं करते हैं और अपनी ब्राइट्स के लिए बहुत बड़ा होने से पहले उनमें बंद करने की इच्छा दिखाई देती है। फिर उसके बाद ही उनके मॉर्निंग स्टार रेटिंग से परामर्श करें। अंत में पिछले प्रदर्शन को देखें, यह याद रखते हुए कि यह भविष्य के प्रतिफल का केवल एक भविष्यवक्ता है। इससे जैसा कि हमने पहले ही देखा है, कल के विजेता अक्सर कल के हारने वाले बन जाते हैं, लेकिन शोधकर्ताओं ने पाया है कि एक चीज़ लगभग निश्चित है, कल के हारने वाले कभी कल के विजेता नहीं बनते। इसलिए पिछले खराब रिटर्न वाले फंड से बचें, खासकर अगर उनके पास औसत से अधिक वार्षिक खर्च है। क्लोज्ड एंड फंड्स की बंद दुनिया। 1990 के दशक के दौरान लोकप्रिय क्लोज स्टॉक फंडों ने धीरे धीरे कमज़ोर होना शुरू किया। आज केवल 30 विविध घरेलू इक्विटी फंड हैं, उनमें से कई तो बहुत छोटे हैं, जो उच्च खर्चों और अजीब रणनीतियों के साथ दिन में केवल कुछ सौ शेयरों का व्यापार करते हैं। लिपर इंक के close end fund expert Donald Cassidy द्वारा किया गया शोध ग्राहम की पिछली टिप्पणियों को पुष्ट करता है। छूट पर विविध closed end stock fund trading न केवल प्रीमियम पर उन ट्रेडिंग को बेहतर बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं, लेकिन संभावना है कि औसत ओपन एंड म्यूचुअल फंड की तुलना में ये बेहतर रिटर्न देते हैं। अफसोस की बात है, हालाँकि विविध क्लोज्ड स्टॉक फंड्स हमेशा एक धूल भरे घटते बाज़ार में छूट पर उपलब्ध नहीं है। लेकिन म्यूनिसिपल बॉन्ड क्षेत्र में विशेष रूप से मज़बूत विकल्पों के साथ सैकड़ों क्लोज एंड बॉन्ड फंड हैं। जब ये फंड छूट पर व्यापार करते हैं तो उनका लाभ बढ़ जाता है और जब तक उनका वार्षिक खर्च ऊपर सूचीबद्ध थ्रेशोल्ड से नीचे है, वे आकर्षक लगते रहते हैं। एक्सचेंज ट्रेडेड इंडेक्स फंड्स की नई नस्ल की खोज के लायक भी हो सकता है। ये कम लागत वाली ईटीएफ कभी कभी एकमात्र साधन प्रदान करती है, जिसके द्वारा एक निवेशक संकीर्ण बाज़ार में प्रवेश कर सकता है।
जैसे बेल्जियम में स्थित कंपनियाँ या अर्धचालक उद्योग में स्टॉक, अन्य सूचकांक ईटीएफ बहुत व्यापक बाज़ार जोखिम प्रदान करते हैं। हालाँकि वे आमतौर पर उन निवेशकों के लिए उपयुक्त नहीं है जो नियमित रूप से पैसा जोड़ना चाहते हैं, क्योंकि अधिकांश ब्रोकर अपने द्वारा किए गए हर नए निवेश पर एक अलग कमीशन चार्ज करेंगे। एक बार आपके पास फंड होने के बाद आप यह कैसे बता सकते हैं कि इसे कब बेचना है? मानक सलाह यह है कि किसी फंड को जांचा जाए। यदि वह बाज़ार में एक, दो या तीन सालों से एक लाइन से अंडर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन इस सलाह का कोई मतलब नहीं है। 1970 से 1999 तक अपने जन्म से सिकोइया फंड ने अपने 29 वर्षों में से 12 वर्षों तक एस एंड पी 500 इंडेक्स में बहुत ही कमज़ोर प्रदर्शन किया, जो कि 41 प्रतिशत से अधिक था। अभी तक उस अवधि में सिकोइया ने 12,500 से अधिक हाइक पाई है, जबकि शेयर सूचकांक 4,900 प्रतिशत बढ़ा है। अधिकांश फंडों का प्रदर्शन केवल इसलिए लड़खड़ाता है क्योंकि उनके द्वारा पसंद किए जाने वाले शेयरों का प्रकार स्थायी रूप से अनुकूल होता है। यदि आपने किसी विशेष तरीके से निवेश करने के लिए एक प्रबंधक को काम पर रखा है तो उसने जो वादा किया था उसे पूरा करने के लिए उसे क्यों न भगाया जाए। जब बेचकर निवेश करने की एक शैली फ़ैशन से बाहर हो जाती है तो आप न केवल एक नुकसान को खत्म करते हैं, बल्कि खुद को सभी लेकिन अपरिहार्य पुनर्प्राप्ति से बाहर कर लेते हैं। एक अध्ययन से पता चला है कि म्यूचुअल फंड निवेशकों ने उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 के दौरान वार्षिक रूप में 4.7 प्रतिशत अंकों के आधार पर अपने स्वयं के फंडों को कम पर खरीदकर उच्च पर बेच दिया। जैसे नंबर एक, रणनीति में एक तेज और अप्रत्याशित परिवर्तन, जैसे कि 1999 में प्रौद्योगिकी शेयरों पर वैल्यू फंड लोडिंग या 2002 में ग्रोथ फंड खरीदने वाली टोन बनाना। दूसरा, खर्चों में वृद्धि, यह सुझाव देते हुए कि मैनेजर अपनी खुद की जेब को अस्तर कर रहे थे। तीसरा, अत्यधिक व्यापार द्वारा उत्पन्न बड़े और लगातार कर बिल। चौथा, अचानक अनिश्चित रिटर्न, जब एक पूर्व रूढ़िवादी फंड एक बड़ा नुकसान उत्पन्न करता है। जैसा कि निवेश सलाहकार चार्ल्स एलिस कहते हैं, यदि आप शादी के लिए तैयार नहीं है तो आपको शादी नहीं करनी चाहिए। फंड का निवेश भी इस विचार से अलग नहीं है। यदि आप आराम से कम से कम तीन वर्षों तक एक फंड को अपने पास रोककर नहीं रख सकते तो आपको इसे सबसे पहले स्थान पर नहीं खरीदना चाहिए। धैर्य फंड इन्वेस्टर का सबसे शक्तिशाली सहयोगी है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।
The intelligent investor, अध्याय दस, इन्वेस्टर और उसके सलाहकार, Hindi audio book dot com. क्या आपको सहायता की आवश्यकता है? 1990 के दशक के उत्तरार्ध में कई निवेशकों ने अकेले चलने की राह को चुना। उन्होंने अपने स्वयं के अनुसंधान करके स्टॉक को एक ऑनलाइन ब्रोकर के माध्यम से चुनकर ट्रेडिंग शुरू की। इन निवेशकों ने वॉल स्ट्रीट के अनुसंधान, सलाह और व्यापार के महँगे बेसिक सिस्टम को दरकिनार कर दिया। दुर्भाग्य से बहुत से लोगों ने अपने do it your self निर्णय के कारण जो स्वतंत्रता पाई थी, उसे बाज़ार की सबसे बड़ी मंदी के समय में ग्रेट डिप्रेशन ने अंत में महसूस करवा दिया कि वे इस do it your self निर्णय के कारण मूर्ख बन गए थे। लेकिन यह ज़रूरी नहीं कि यह सच ही हो। जो लोग एक पारंपरिक स्टॉक ब्रोकर को अपने निवेश का हर निर्णय सौंपते हैं, वे भी तो पैसा खो देते हैं। कई निवेशक एक अच्छे वित्तीय सलाहकार द्वारा अनुभव के आधार पर दिए गए निर्णय और सेकंड ओपिनियन को काफ़ी सहज ले लेते हैं, जबकि कुछ निवेशकों को यह दिखाने के लिए कि किसी बाहरी व्यक्ति की आवश्यकता हो सकती है जो उन्हें बता सके कि अपने वित्तीय लक्ष्यों को पूरा करने के लिए अपने निवेश पर कितनी दर अर्जित करनी है या इसके लिए कितना अतिरिक्त धन बचाने की आवश्यकता है। हो सकता है इन दूसरों को तब फ़ायदा मिलता हो या लाभ हो रहा हो जब आपके निवेश नीचे जा रहे हों। इस तरह आप आत्मनिर्भरता के दर्द को अनुभव करने के बजाय आपको किसी ऐसे व्यक्ति के निवेशों की जाँच करनी चाहिए जो आमतौर पर अपने निवेश से बुरे समय में भी लाभ अर्जित करता हो। वही आपको उस समय प्रोत्साहित कर सकता है। यह कार्य आपको उस समय मनोवैज्ञानिक तौर पर सक्षम बनाता है, जब आपको लगातार निवेश की आवश्यकता होती है और जब अन्य निवेशकों के सफल होने से आपका दिल बैठने लगता है। इस तरह ऐसा कोई कारण नहीं है कि आप अपने स्वयं के पोर्टफोलियो का प्रबंधन नहीं कर सकते हैं। और हाँ, इसे प्रबंधित करने में पेशेवरों की मदद मांगने में कभी भी शर्म महसूस न करें। आपको कैसे पता चलेगा कि आपको किसी की सहायता की ज़रूरत है? इसके लिए आगे कुछ संकेत बताए गए हैं, जैसे नंबर एक, बड़ा नुकसान। यदि आपके पोर्टफोलियो ने साल 2000 की शुरुआत से 2002 के अंत तक अपने मूल्य का 40 प्रतिशत से अधिक खो दिया है तो आपने शेयर बाज़ार के निराशाजनक प्रदर्शन से भी बदतर प्रदर्शन किया। इसमें यह शायद ही मायने रखता है कि क्या आपने इसे आलसी, लापरवाह या सिर्फ़ अशुभ होने के कारण गंवा दिया। इतने बड़े नुकसान के बाद आपका पोर्टफोलियो मदद के लिए रो रहा होगा।
दूसरा, बजट की बुरी हालत। अगर आप हर महीने पूरे साल अपने बजट की न्यूनतम आवश्यकता को पूरा करने के लिए संघर्ष करते रहते हैं और आपको पता ही नहीं कि आपका सब पैसा कहाँ जाता है और आपके लिए नियमित व समय पर बचत करना असंभव हो जाता है, आप समय पर अपने बिलों का भुगतान करने में असफल रहते हैं, तब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपका बजट आपके नियंत्रण से बाहर हो गया है। ऐसे समय में एक सफल सलाहकार आपको एक व्यापक वित्तीय योजना तैयार करके आपकी अपने पैसे पर पकड़ बनाने में मदद कर सकता है, जो इस बात की रूपरेखा तैयार करेगा कि आपको कितना खर्च करना चाहिए, कितना उधार लेना चाहिए, कितना बचाना चाहिए और कितना निवेश करना चाहिए। तीसरा, बेतरतीब यानी उल्टा पुल्टा पोर्टफोलियो। 1990 के दशक के अंत में बहुत से निवेशकों ने सोचा कि उनके पास डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, क्योंकि उनके पास उनतालीस अलग अलग इंटरनेट स्टॉक या सात अलग अलग अमेरिकी ग्रोथ स्टॉक फंड थे। इसे इस तरह देखें कि यदि आपकी सभी होल्डिंग एक साथ ऊपर और नीचे जाती है, तब आपके पास इन्वेस्टिंग हार्मनी का अभाव है, जो सही मायने में डाइवर्सिफिकेशन लाता है। इस परिस्थिति में आपकी केवल एक प्रोफेशनल एसेट एलोकेशन प्लान ही मदद कर सकता है। चौथा, महत्वपूर्ण परिवर्तन। यदि आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और आपको अपनी सेवानिवृत्ति योजना लागू करने की आवश्यकता महसूस हो रही है, या आपके वृद्ध माता पिता के पास उनके खर्च का कोई भी क्रम नहीं है, या आपके बच्चों का कॉलेज भी आपके लिए अनअफोर्डेबल है, इस मामले में एक सलाहकार न केवल आपको मन की शांति प्रदान करता है, बल्कि आपको आपके जीवन की गुणवत्ता में वास्तविक सुधार करने में भी मदद करेगा। और इससे भी आगे एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल यह सुनिश्चित कर सकता है कि आप कर कानूनों और सेवानिवृत्ति नियमों की जटिल जटिलता से कैसे लाभान्वित हो सकते हैं। भरोसा करें, फिर वेरीफाई करें। याद रखें कि वित्तीय जालसाज आपको उन पर भरोसा करने और आपको उनकी जाँच करने वाली बात करने से रोकते हैं। इससे पहले कि आप अपने वित्तीय भविष्य को एक सलाहकार के हवाले करें, आपके लिए यह जानना अनिवार्य है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति को खोजें जो न केवल आपको सहज बनाता हो, बल्कि जिसकी ईमानदारी भी ठेस से परे हो। जैसा कि रोनाल्ड रीगन कहते थे, विश्वास करो और फिर वेरीफाई करो। उन लोगों के बारे में सोचकर शुरू करें जिन्हें आप सबसे अच्छे से जानते हैं और आप जिन पर सबसे अधिक भरोसा करते हैं। फिर पूछें कि क्या वे आपको किसी ऐसे सलाहकार के पास भेज सकते हैं जिस पर उन्हें भरोसा है और जिसे वे महसूस करते हैं कि जो उनकी फ़ीस का अच्छा मूल्य अदा करेगा। आप जिस किसी पर विश्वास करने वाले हैं, उसके बारे में किसी अपने अच्छे जानकार से विश्वास मत प्राप्त करना एक अच्छी शुरुआत है।
एक बार आपके पास सलाहकार और उसकी फर्म का नाम व साथ ही साथ उसकी विशेषता, जैसे कि क्या वह स्टॉक ब्रोकर है, फाइनेंशियल प्लानर है, अकाउंटेंट है या इंश्योरेंस एजेंट है। जब यह बेसिक जानकारी आपके पास आ जाती है तो आप उसके बारे में और ज़्यादा जानने का काम शुरू कर सकते हैं। जैसे गूगल जैसे इंटरनेट सर्च इंजन में सलाहकार और उसका नाम या उसकी फर्म का नाम सर्च करें। यह सब यह देखने के लिए कि गूगल पर उसके बारे में क्या जानकारी उपलब्ध है। जैसे कि ठीक है, कोई शिकायत है, कोई मुकदमा, अनुशासनात्मक कार्रवाई या निलंबन जैसे शब्द आदि। यदि सलाहकार एक स्टॉक ब्रोकर या बीमा एजेंट है तो संबंधित बीमा कंपनी से यह पूछताछ करें कि क्या एडवाइजर के खिलाफ कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई या ग्राहक शिकायत दर्ज की गई है। यदि आप एक अकाउंटेंट पर विचार कर रहे हैं, जो एक वित्तीय सलाहकार के रूप में भी काम करता है तो आपके राज्य का लेखा नियामक आपको बताएगा कि उसका रिकॉर्ड साफ़ है या नहीं। वित्तीय योजनाकारों या उनकी फर्मों को जिस स्थान पर उनकी प्रैक्टिस हो, वहाँ के राज्य के प्रतिभूति और विनियम आयोग या प्रतिभूति नियामकों के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। इसकी जानकारी अपने राज्य प्रतिभूति नियामक की वेबसाइट पर आप देख और डाउनलोड कर सकते हैं। उनके डिस्क्लोजर रिपोर्टिंग पेज पर विशेष ध्यान दें, जहाँ पर सलाहकार को नियामकों द्वारा किसी भी अनुशासनात्मक कार्रवाई का खुलासा करना होता है। अतः आपके अपने वित्तीय योजनाकार के सभी रिकॉर्ड को भली भांति स्टडी करना एक अच्छा विचार है। मैं तुम्हें जान रहा हूँ। एक प्रमुख फाइनेंशियल प्लानिंग न्यूज़लेटर ने हाल ही में दर्जनों सलाहकारों से बात करके उनके रिकॉर्ड्स के आधार पर यह बताया कि आपको अपना फाइनेंशियल प्लानर चुनने के लिए उससे कैसे साक्षात्कार करना चाहिए। एक सलाहकार का इंटरव्यू करने में आपके निम्न लक्ष्य होने चाहिए। पहला, निर्धारित करें कि वह ग्राहकों की मदद करने की परवाह करता है या बस केवल बेचने के लिए ही जाता है। दूसरा, यह स्पष्ट करें कि क्या वह निवेश के मूल सिद्धांतों को समझता है जो कि इस पुस्तक में उल्लेखित है। तीसरा, आंकलन करें कि क्या वह आपकी मदद करने के लिए पर्याप्त रूप से शिक्षित, प्रशिक्षित और अनुभवी है। आगे कुछ प्रश्न बताए गए हैं जो प्रमुख वित्तीय योजनाकारों ने किसी भी संभावित ग्राहक को पूछने की सिफारिश की है। आप इस व्यवसाय में क्यों हैं? आपकी फर्म का मिशन स्टेटमेंट क्या है? अपने अलार्म बंद करने के अलावा आप सुबह उठते ही क्या करते हैं? आपका निवेश दर्शन क्या है? क्या आप स्टॉक या म्यूचुअल फंड का उपयोग करते हैं? क्या आप तकनीकी विश्लेषण का उपयोग करते हैं? क्या आप बाज़ार समय का उपयोग करते हैं? क्या आप पूरी तरह से संपत्ति प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करते हैं? या क्या आप करों, संपत्ति और सेवानिवृत्ति योजना, बजट और ऋण प्रबंधन और बीमा पर भी सलाह देते हैं? आपकी शिक्षा, अनुभव और साख आपको किस प्रकार की वित्तीय सलाह देने के योग्य बनाते हैं? आपके ग्राहकों को आमतौर पर क्या ज़रूरत है? आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मेरी मदद कैसे कर सकते हैं?
आप मेरी प्रगति को कैसे ट्रैक और रिपोर्ट करेंगे? क्या आप एक चेकलिस्ट देते हैं जिसका उपयोग मैं हमारे द्वारा विकसित किसी भी वित्तीय योजना का ऑपरेशन मॉनिटर करने के लिए कर सकता हूँ? आप निवेश कैसे चुनते हैं? क्या निवेश दृष्टिकोण आपको लगता है कि सबसे सफल है? और क्या आप मुझे सबूत दिखा सकते हैं कि आपने अपने ग्राहकों के लिए उस तरह की सफलता हासिल की है? जब कोई निवेश पूरे वर्ष के लिए खराब प्रदर्शन करता है तो आप क्या करते हैं? क्या आप निवेश की सिफारिश करते समय किसी तीसरे पक्ष के मुआवजे के किसी भी रूप को स्वीकार करते हैं? अगर करते हैं तो क्यों करते हैं? और अगर नहीं करते तो क्यों नहीं करते? और किन परिस्थितियों में करते हैं? आप क्या अनुमान लगाते हैं कि मैं आपकी सेवाओं के लिए पहले साल कितनी फ़ीस का भुगतान करूँगा? क्या समय के साथ इस फ़ीस को कम या ज़्यादा करना होगा? आपके पास कितने ग्राहक हैं और आप उनसे कितनी बार बात करते हैं? एक ग्राहक के लिए आपकी आज तक सबसे बड़ी उपलब्धि क्या रही है? आपके पसंदीदा ग्राहक की क्या विशेषताएँ होती है? आपके पास एक ग्राहक के साथ आज तक का सबसे खराब अनुभव क्या रहा और आपने इसे कैसे हल किया? क्या निर्धारित करता है कि कोई ग्राहक आपसे या आपके सहायक कर्मचारियों से बात करता है? ग्राहक कब तक आपके साथ रहते हैं? क्या मैं एक अकाउंट डिटेल की कॉपी देख सकता हूँ? क्या आप खुद को आर्थिक रूप से सफल मानते हैं? आप वित्तीय सफलता को कैसे परिभाषित करते हैं? आपको क्या लगता है कि मेरे निवेश पर कितना औसत वार्षिक रिटर्न संभव है? क्या आप मुझे अपने रिज्यूमे, अपने फॉर्म और कम से कम तीन रेफरेंस दे सकते हैं? क्या कभी आपके खिलाफ कोई औपचारिक शिकायत दर्ज की गई है? आखिरी ग्राहक जिसने आपको निकाल दिया, उसने ऐसा क्यों किया? अपने सबसे खतरनाक दुश्मन से मुकाबला। अंत में ध्यान दें कि महान वित्तीय सलाहकार पेड़ों पर नहीं उगते हैं। अक्सर सर्वश्रेष्ठ सलाहकार के पास पहले से ही उतने ग्राहक होते हैं जितने वे संभाल सकते हैं। और हाँ, एक अच्छे निवेशक की तरह लगने पर ही वे आपका काम करने के लिए तैयार होंगे। इसलिए वे आपसे कुछ कठिन प्रश्न भी पूछेंगे जो इस तरह के हो सकते हैं। जैसे, आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपको वित्तीय सलाहकार की आवश्यकता है? आपके दीर्घकालीन लक्ष्य क्या है? अन्य सलाहकारों से डील करने में आपकी सबसे बड़ी निराशा क्या रही है? क्या आपका कोई बजट है? क्या आप अपने मतलब तक ही सीमित रहते हैं? प्रत्येक वर्ष आप अपनी संपत्ति का कितना प्रतिशत खर्च करते हैं? जब हम अब से एक वर्ष पीछे देखते हैं तो आपको आपकी प्रगति से खुश होने के लिए मुझे क्या करने की आवश्यकता होगी? आप संघर्ष या असहमति को कैसे संभालते हैं? साल 2000 में शुरू हुए बेयर बाज़ार के लिए भावनात्मक रूप से कैसे प्रतिक्रिया करते हैं? आपके सबसे खराब वित्तीय डर क्या है? आपकी सबसे बड़ी वित्तीय उम्मीदें क्या है? आप अपने निवेश पर कितनी वापसी दर को उचित मानते हैं?
जब एक सलाहकार आपसे ऐसे सवाल नहीं पूछता है और आप में पर्याप्त रुचि नहीं दिखाता है, तब आपको सहजता से यह समझने में देर नहीं करनी चाहिए कि उसके लिए आप एक अच्छा फिट नहीं है। इन सबसे ऊपर आपको अपने सलाहकार पर भरोसा करना चाहिए, ताकि आप उसे अपने सबसे बड़े दुश्मन से बचाने के लिए अनुमति दे सकें। टिप्पणीकार निक मरे ने कहा है कि आप एक सलाहकार को पैसे का प्रबंधन करने के लिए नहीं, बल्कि आप अपने आप को प्रबंधित करने के लिए नियुक्त करते हैं। वित्तीय नियोजन विश्लेषक रॉबर्ट वेस कहते हैं, अगर सलाहकार आपके और आपके सबसे खराब आवेग की प्रवृत्ति के बीच रक्षा की एक पंक्ति है तो उसके पास ऐसी प्रणालियाँ होनी चाहिए जो आप दोनों को नियंत्रित करने में मदद करे। उन प्रणालियों में से कुछ ये हैं। पहली, एक व्यापक वित्तीय योजना जो यह बताती है कि आप अपने पैसे को कैसे कमाएँगे, बचाएँगे, खर्च करेंगे, उधार लेंगे और निवेश करेंगे। दूसरी, निवेश करने के लिए आपके मौलिक दृष्टिकोण को दिशा देने वाली विनिवेश नीति वक्तव्य। तीसरी, एसेट एलोकेशन प्लान जो यह बताता है कि विभिन्न निवेश श्रेणियों में आप कितना पैसा रखेंगे। ये सभी ऐसे बिल्डिंग बॉक्स हैं जिस पर अच्छे वित्तीय निर्णय स्थापित किए जाने चाहिए और उन्हें परस्पर आप और आपके सलाहकार द्वारा बजाय एक तरफा लागू किए इन्हें बनाया जाना चाहिए। आपको तब तक एक डॉलर भी निवेश नहीं करना चाहिए या इसका निर्णय नहीं लेना चाहिए जब तक आप संतुष्ट नहीं होते कि यही वह नींव है जिस पर आप अपना निर्माण करना चाहते हैं। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय ग्यारह। इन्वेस्टर के लिए सुरक्षा विश्लेषण, सामान्य दृष्टिकोण, Hindi audio book dot com. प्रश्न, क्या आप कृपया मुझे बताएँगे कि यहाँ से जाने के लिए मुझे कौन सा रास्ता चुनना चाहिए? उत्तर, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं। Lewis Carroll, Alice Adventures in Wonderland. भविष्य का मूल्यांकन। वे कौन से कारक हैं जो निर्धारित करते हैं कि आपको कोई भी स्टॉक खरीदने के लिए कितना तैयार होना चाहिए? जबकि आप देख रहे हैं कि एक कंपनी दस गुना कमाई कर रही है, जबकि उसी समय दूसरी बीस गुना कमाई के लायक होती है। और आप तर्कसंगत रूप से यह कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि आप एक स्पष्ट व उज्जवल भविष्य के लिए अधिक भुगतान नहीं कर रहे हैं, जो बाद में एक बुरा सपना भी साबित हो सकता है? इन सब प्रश्नों को देखते हुए ग्राहम को लगता है कि ये वो पाँच तत्व हैं जो इस परिस्थिति में निर्णायक हैं। ग्राहम ने उन्हें इस प्रकार संक्षेप में प्रस्तुत किया है। नंबर एक, कंपनी की सामान्य दीर्घकालीन संभावनाएँ। नंबर दो, इसके प्रबंधन की गुणवत्ता। नंबर तीन, इसकी वित्तीय ताकत और पूंजी संरचना। नंबर चार, इसका लाभांश रिकॉर्ड। नंबर पाँच, इसकी वर्तमान लाभांश दर। आइए आज के बाज़ार के अनुसार इन कारकों को परखें।
दीर्घकालीन संभावनाएँ। सबसे पहले बुद्धिमान निवेशक को उस कंपनी की कम से कम पाँच साल की वार्षिक रिपोर्ट फार्म 10 के कंपनी की वेबसाइट या एडगार डेटाबेस से डाउनलोड करनी चाहिए। यह रिपोर्ट आपको दो ओवरराइडिंग प्रश्नों के उत्तर देने में आपकी सहायता करती है, जो ये हैं। पहला, यह कंपनी क्या विकसित करती है? दूसरा, मुनाफा कहाँ से आया है या आएगा? अब इन प्रश्नों को हल करने में आने वाली समस्याओं को देखें। कंपनी एक सीरियल अधिग्रहण करता है। एक वर्ष में दो या तीन से अधिक अधिग्रहणों का औसत पोटेंशियल ट्रबल का संकेत है। आखिरकार, अगर कंपनी खुद ही अपने स्वयं के निवेश की तुलना में अन्य व्यवसायों के स्टॉक को खरीदती है तो आपको कंपनी की कहीं और भी जाँच करनी चाहिए और आपको कंपनी के एक अधिग्रहणकर्ता के रूप में कंपनी के ट्रैक रिकॉर्ड की जाँच करनी चाहिए। आपको कारपोरेट अपच की बीमारी को देखने के लिए बाहर भी देखना चाहिए, जैसे कुछ कंपनियाँ हैं जिन्होंने बड़े अधिग्रहण कर लिए थे, लेकिन अब उन्हें कारपोरेट अपच हो रही है, जिसके कारण वे अब अपने पुराने अधिग्रहणों को वापस छोड़ने के लिए विवश हैं, जैसे ल्यूसेंट, मेटल, क्रेकर ओट्स और टाइको इंटरनेशनल उन कंपनियों में से एक है, जिन्हें इस बीमारी से होने वाले नुकसान पर अधिग्रहण से बचना पड़ा है। अन्य पुरानी फर्में राइट ऑफ़ या अकाउंटिंग चार्ज लेती हैं। इससे साबित होता है कि वे अपने पिछले अधिग्रहणों के लिए ओवरपेड हैं। भविष्य में सौदे के लिए यह एक अपशगुन है। कंपनी एक ओपीटी एडिक्ट है। ये कर्ज ले रही है या अन्य लोगों के पैसे के बोट लोड यानी पर्याप्त राशि को बढ़ाने के लिए स्टॉक बेच रही है। वार्षिक रिपोर्ट में इस कैश फ्लो को ओपीएम के इन फैट इन्फ्यूजन को कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी कहा जाता है। आप एक बीमार कंपनी को विकसित होते हुए देख सकते हैं, भले ही उनके अंडरलाइंग बिज़नेस पर्याप्त कैश पैदा नहीं कर रहे हों, जैसा कि ग्लोबल क्रॉसिंग और वर्ल्ड काम ने बहुत पहले यह लोगों को नहीं दिखाया था। कंपनी एक जोनी वन नोट है, जो अपने अधिकांश राजस्व के लिए एक ग्राहक पर निर्भर है। अक्टूबर 1999 में फाइबर ऑप्टिक्स निर्माता साइकेमोर नेटवर्क इंक ने पहली बार जनता को स्टॉक बेचे। प्रोस्पेक्टस से पता चला कि एक ग्राहक विलियम कम्युनिकेशन ने साइकोमेर के टोटल रेवेन्यू, जो कि 11 करोड़ डॉलर था, उसमें पूरे 11 करोड़ डॉलर का निवेश किया था। व्यापारियों ने 15 अरब डॉलर के साइकेमोर के शेयरों की निष्ठा से कीमत लगाई थी। दुर्भाग्य से विलियम्स दो साल बाद ही दिवालिया हो गए। हालाँकि साइकेमोर ने अन्य ग्राहकों को भी बाद में अपने स्टॉक बेचे, लेकिन साल 2000 और 2002 के बीच इसका स्टॉक सतानवे प्रतिशत तक गिर गया।
जब भी आप किसी कंपनी के विकास और लाभ के स्रोतों का अध्ययन करते हैं तो सकारात्मकता के साथ साथ नकारात्मकता पर भी नज़र रखें। ये कुछ अच्छे संकेतों में इस प्रकार हो सकते हैं, जैसे कंपनी के पास व्यापक बड़ी खाई हो या फिर बड़ा प्रतिस्पर्धी लाभ होना चाहिए, वरना कंपनी एक उस महल की तरह जिसके चारों ओर कम चौड़ी खाई होने के कारण उसे आसानी से कब्जे में लिया जा सकता है, उसी तरह ही कुछ कंपनियों को उनकी उस छोटी खाई की वजह से ही आसानी से उनके प्रतिद्वंदियों द्वारा मार डाला जाता है, जबकि वे अन्य लगभग अभेद होती हैं, जिनकी यह खाई काफ़ी चौड़ी होती है। कुछ ऐसी ताकतें होती है जो कंपनी की उस खाई को चौड़ा कर सकती है, जैसे कि एक मज़बूत ब्रांड पहचान, मोनोपोली या नज़दीकी मोनोपोली, इकोनॉमीज ऑफ़ स्केल, सस्ते में बड़ी मात्रा में माल या सेवाओं की आपूर्ति करने की क्षमता, एक यूनिक इंटेंजिबल एसेट या एक रेजिस्टेंस टू सब्सटीट्यूशन यानी प्रतिस्थापना के लिए प्रतिरोध आदि ही वे असली ताकतें हैं जो कंपनी को एक अभेद किले के रूप में अजय बनाती है। कंपनी मैराथन है, जॉगिंग नहीं है। आप आय विवरणों पर वापस जाकर देख सकते हैं कि रेवेन्यू और शुद्ध आय पिछले दस वर्षों में सुचारू रूप से और तेज़ी से बढ़े हैं या नहीं। फाइनेंशियल एनालिस्ट जर्नल के एक हालिया लेख ने पुष्टि की कि अन्य अध्ययनों से पता चला है कि सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली कंपनियाँ ओवरहीट और फ्लेम आउट हो जाती है। यदि कंपनी की कमाई टैक्स के बाद 10 प्रतिशत की दीर्घकालीन दर से बढ़ रही है तो यह टिकाऊ हो सकती है। लेकिन 15 प्रतिशत ग्रोथ हर्डल यह है कि कई कंपनियों ने खुद के लिए निर्धारित भ्रम पाल रखे हैं। इसके अलावा एक उच्च दर रिटर्न या एक दो साल में विकास का अचानक फट पड़ना यह संकेत देता है कि आगे सब कुछ फीका पड़ने की संभावना निश्चित है। ठीक उसी तरह जैसे एक अनुभवहीन मैराथनर जो इस दौड़ को एक सौ मीटर दौड़ की तरह पूरी दौड़ दौड़ने की कोशिश करता है। कंपनी बोती है और फिर काटती है। एक कंपनी को नए व्यवसाय को विकसित करने के लिए इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इसके उत्पाद कितने अच्छे हैं या इसका ब्रांड कितना शक्तिशाली है। इसे कुछ पैसे अपने अनुसंधान और विकास पर खर्च करने ही होते हैं। हालाँकि अनुसंधान और विकास खर्च आज विकास का स्रोत नहीं है, लेकिन ये कल हो सकते हैं। खास तौर पर अगर एक फर्म के पास नए विचारों और उपकरणों के साथ अपने व्यवसायों को फिर से जीवंत करने का एक सिद्ध रिकॉर्ड होना चाहिए। अनुसंधान और विकास का औसत बजट उद्योगों और कंपनियों में भिन्न भिन्न होता है। जैसे साल 2002 में प्रॉक्टर एंड गैम्बल ने आर पर अपने शुद्ध बिक्री का लगभग चार प्रतिशत खर्च किया था, जबकि थ्री एम ने 6.5 प्रतिशत और जॉनसन एंड जॉनसन ने 10.9 परसेंट खर्च किया था। लंबे समय में एक कंपनी जो आर पर कुछ भी खर्च नहीं करती है, वह उसके मुकाबले उतनी ही कमज़ोर है जितना जो उस पर खर्च करती है।
मैनेजमेंट की गुणवत्ता और आचरण। एक कंपनी के एग्जीक्यूटिव को यह बताना चाहिए कि वे इसके विकास के लिए क्या करेंगे और फिर उन्हें वो करना चाहिए जो उन्होंने करने के लिए कहा हो। इसकी पुष्टि के लिए पिछली वार्षिक रिपोर्टों को पढ़ें कि प्रबंधकों ने किस पूर्वानुमान का अनुमान लगाया था और क्या उन्होंने उन्हें पूरा किया या उससे कम किया। प्रबंधकों को अर्थव्यवस्था, अनिश्चितता या कमज़ोर मांग जैसे सभी उद्देश्य वाले अनिश्चित कारणों को दोषी ठहराने के बजाय अपनी विफलताओं को स्वीकार करना चाहिए और उनकी ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए। अब यह भी जांचें कि क्या अध्यक्ष के सालाना पत्र का स्वर वॉल स्ट्रीट पर नवीनतम स्टाइल के साथ लय में है या स्थिर है या उतार चढ़ाव वाला है। ये प्रश्न यह निर्धारित करने में भी आपकी सहायता कर सकते हैं कि क्या कंपनी चलाने वाले लोग कंपनी के मालिक के हित में कार्य करेंगे। क्या वे नंबर एक की तलाश कर रहे हैं? एक फर्म जो अपने सीईओ को एक वर्ष में 100 मिलियन डॉलर का भुगतान करती है, उसके पास इसके बहुत अच्छे कारण होते हैं। अगर इसका कोई ठोस कारण न हो तो इस तरह के अस्पष्ट मोटे पैसे देने का मतलब है कि यह फर्म मैनेजरों के लिए मैनेजरों द्वारा संचालित की जाती है। यदि कोई कंपनी अपने स्टॉक विकल्प को अंदरूनी सूत्रों के लिए रिप्राइज करती है तो इससे भी दूर रहें। इस स्विच रूप में एक कंपनी कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए मौजूदा स्टॉक विकल्प को रद्द कर सकती है और फिर उन्हें लाभप्रद कीमतों पर नए लोगों के साथ बदल सकती है। यदि उनके स्टॉक मूल्य कभी शून्य पर नहीं जाते हैं, वह उनका संभावित लाभ हमेशा अनंत हो तो ये विकल्प कॉरपोरेट परिसंपत्तियों के अच्छे संचालन को कैसे प्रोत्साहित कर सकते हैं? कोई भी स्थापित कंपनी जो विकल्पों को रिप्रेजेंट करती है, जैसा कि दर्जनों उच्च तकनीकी फर्मों के पास होता है, जो कि आपको डाउन कर सकता है। वह कोई भी निवेशक जो एक ऐसी कंपनी में स्टॉक खरीदता है, उसकी हालत आगे बहुत खराब हो सकती है। स्टॉक विकल्पों के बारे में अनिवार्य फुटनोट के लिए वार्षिक रिपोर्ट में देखकर आप देख सकते हैं कि यहाँ ऑप्शन ओवरहैंग कितना बड़ा है। उदाहरण के लिए एओएल टाइम वार्नर ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट में कहा कि उसके पास 31 दिसंबर 2002 तक के सामान्य स्टॉक के 4.5 बिलियन शेयर बकाया है। लेकिन रिपोर्ट में एक फुटनोट से पता चलता है कि कंपनी ने छह मिलियन शेयर विकल्प जारी किए थे। इसलिए एओएल की भविष्य की कमाई को 15 प्रतिशत अधिक शेयरों में विभाजित करना होगा। जब भी आप किसी कंपनी के भविष्य के मूल्य का अनुमान लगाते हैं तो आपको स्टॉक विकल्पों में से नए शेयरों की संभावित बाढ़ की जाँच भी करनी चाहिए। इसके लिए फॉर्म चार S E C dot G O V पर एडगार डेटाबेस में उपलब्ध है, जो दिखाता है कि किसी फर्म के वरिष्ठ अधिकारी और निदेशक शेयर खरीद या बेच रहे हैं या नहीं। किसी एक अंदरूनी सूत्र को बेचने के लिए इसका एक वैध कारण हो सकता है, जैसे विविधीकरण, एक बड़ा घर, एक तलाक निपटान, लेकिन बार बार बड़ी बिक्री एक लाल संकेत देती है। एक प्रबंधक वैध रूप से आपका साथी नहीं हो सकता है, यदि आप जब खरीदारी करते हैं और वह बिक्री करता है। क्या वे प्रबंधक है या प्रमोटर हैं? कार्यकारी अधिकारियों को अपना अधिकांश समय अपनी कंपनी के निजी प्रबंधन में बिताना चाहिए, न कि इसे निवेश करने वाली जनता के लिए बढ़ावा देना चाहिए। अक्सर सभी सीईओ शिकायत करते हैं कि उनके स्टॉक में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि यह कितना ऊँचा जाता है। तब वे ग्राहम के आग्रह को भूल जाते हैं कि प्रबंधकों को स्टॉक की कीमत को बहुत कम या बहुत अधिक होने से रोकने की कोशिश करनी चाहिए। इस बीच सभी मुख्य वित्तीय अधिकारियों को अर्निंग्स गाइडलाइंस या कंपनी के तिमाही मुनाफे का अनुमान लगाना चाहिए, जबकि कुछ फर्म लगातार अस्थायी, तुच्छ या काल्पनिक अवसरों का घमंड करते हुए प्रेस विज्ञप्ति जारी करती रहती है। कुछ कंपनियाँ, जिनमें कोका कोला जिलेट और यूएसए इंटरैक्टिव शामिल हैं, ने वॉल स्ट्रीट की अल्पकालीन सोच के लिए बस ना कहना शुरू कर दिया है। ये कुछ बहादुर संगठन अपने वर्तमान बजट और दीर्घकालीन योजनाओं के बारे में अधिक विस्तार प्रदान कर रहे हैं, जबकि ये अगले नब्बे दिनों के लिए अटकलें लगाने से इनकार करते हैं। अंत में पूछें कि क्या कंपनी के लेखांकन व्यवहार को उसके वित्तीय परिणामों को पारदर्शी बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है या अपारदर्शी है? यदि नॉन रिकरिंग शुल्क रिकरिंग रहता है तो असाधारण आइटम्स इतनी बार क्रैप करते हैं कि वे साधारण लगते हैं। एबिटेडा यानी ब्याज, कर, मूल्यह्रास और परिशोधन से पहले की कमाई जैसे समसामयिक आय, शुद्ध आय को प्राथमिकता देते हैं या प्रो फार्म आय का उपयोग वास्तविक नुकसान को कम करने के लिए किया जाता है। आप एक ऐसी फर्म को देख सकते हैं जिसने अभी तक यह नहीं सीखा है कि अपने शेयर धारकों के दीर्घकालीन हितों को पहले कैसे रखा जाए। वित्तीय ताकत और पूंजी संरचना। एक अच्छे व्यवसाय की सबसे मूल संभावित परिभाषा यह है कि यह खपत की तुलना में अधिक नकदी उत्पन्न करता है। अच्छे प्रबंधक उस नकदी को उत्पादक उपयोग में लाने के तरीके खोजते रहते हैं। लंबे समय में इस परिभाषा को पूरा करने वाली कंपनियाँ मूल्य वृद्धि के लिए लगभग निश्चिंत है और इसमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि शेयर बाज़ार क्या करता है या कहाँ जाता है।
अब कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट में नकदी प्रवाह के विवरण को पढ़ने से शुरू करें। देखें कि पिछले दस वर्षों में परिचालन से नकदी लगातार बढ़ी है या नहीं। अब आप और आगे जा सकते हैं। वारेन बफेट की मालिक की कमाई की अवधारणा या शुद्ध आय के साथ साथ परिशोधन और मूल्यह्रास माइनस नॉर्मल कैपिटल एक्सपेंडिचर को लोकप्रिय बनाया है। डेविस के पोर्टफोलियो मैनेजर क्रिस्टोफर डेविस के रूप में चयनित सलाहकारों का कहना है, यदि आप इस व्यवसाय का 100 प्रतिशत स्वामित्व रखते हैं तो वर्ष के अंत में आपकी जेब में कितना नकद होगा? क्योंकि यह अमोर्टाइजेशन और डेप्रिसिएशन जैसी अकाउंटिंग एंट्रीज को एडजस्ट करता है। कंपनी की नगद शेष राशि को प्रभावित न करें। रिपोर्ट की गई आय की तुलना में मालिक की कमाई एक बेहतर उपाय हो सकती है। मालिक की कमाई की परिभाषा को ठीक करने के लिए आपको रिपोर्ट की गई शुद्ध आय से इसे घटा देना चाहिए, जो है स्टॉक विकल्प देने की कोई भी लागत जो मौजूदा शेयर धारकों से आय को नए मालिकों के हाथों से दूर कर देती है। और कोई भी अनयूजुअल नॉन रिकरिंग या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शुल्क या कंपनी के पेंशन फंड से कोई इनकम। यदि पिछले दस वर्षों में प्रति शेयर मालिक की आय कम से कम छह प्रतिशत या सात प्रतिशत की औसत से बढ़ी है तो कंपनी नकदी का एक स्थिर जनरेटर है और इसके विकास की संभावनाएँ अच्छी हैं। इसके बाद कंपनी की पूंजी संरचना को देखें। कंपनी के पास कितना ऋण, उसके पसंदीदा स्टॉक सहित देखने के लिए बैलेंस शीट को देखें। सामान्य तौर पर दीर्घकालीन ऋण कुल पूंजी का 50 प्रतिशत से कम होना चाहिए। वित्तीय वक्तव्यों के चरणों में यह निर्धारित करें कि क्या दीर्घकालीन ऋण निश्चित दर या वेरिएबल है। फिक्स चार्ज के लिए कमाई का अनुपात दिखाने वाली प्रदर्शनी या विवरण के लिए वार्षिक रिपोर्ट में देखें। Amazon.com की 2002 की वार्षिक रिपोर्ट में यह दर्शाया गया है कि अमेजन की आय अपनी ब्याज लागत को कवर करने के लिए 145 मिलियन डॉलर कम हो गई है। भविष्य में अमेजन को या तो अपने संचालन से बहुत अधिक अर्जित करना होगा या कम दरों पर पैसे उधार लेने का तरीका खोजना होगा। अन्यथा कंपनी अपने शेयर धारकों के पास नहीं, बल्कि अपने बॉन्ड होल्डर्स के स्वामित्व में हो सकती है, जो अमेजन की परिसंपत्तियों पर दावा कर सकते हैं, यदि उनके पास उनके द्वारा भुगतान किए गए ब्याज भुगतानों को हासिल करने का कोई अन्य तरीका नहीं है। लाभांश और स्टॉक पॉलिसी पर कुछ शब्द। पहला, कंपनी इस दबाव में यह बताए कि आप लाभांश का भुगतान नहीं करते हैं तो आप बेहतर हैं। यदि फर्म लगातार अच्छे बाजारों और खराब प्रतिस्पर्धा में आगे निकल गई है तो प्रबंधकों को इसमें स्पष्ट रूप से उपयोग के लिए नकदी डालना चाहिए। यदि हालाँकि व्यापार लड़खड़ा रहा है या स्टॉक अपने प्रतिद्वंदियों को कम आंक रहा है तो प्रबंधक और निदेशक लाभांश का भुगतान करने से इनकार करके नकदी का दुरुपयोग कर रहे हैं।
दूसरा, जो कंपनियाँ बार बार अपने शेयरों को विभाजित करती हैं और उन्हें प्रेस रिलीज़ में बताती रहती हैं, वे अपने निवेशकों से डोल्स की तरह व्यवहार करती है। योगी बेरा की तरह जो चाहते थे कि उनका पिज्जा चार स्लाइस में कट जाए, तब वे कहते हैं, मुझे नहीं लगता कि मैं आठ खा सकता हूँ। शेयर पसंद करने वाले शेयर धारकों को यह बात याद आती है, जब पचास डॉलर पर एक शेयर के दो शेयर सौ डॉलर पर से अधिक शेयर के लायक नहीं है। प्रबंधक जो विभाजन को बढ़ावा देने के लिए निवेश करने वाली जनता की सबसे बुरी प्रवृत्ति का समर्थन करते हैं, लेकिन बुद्धिमान निवेशक इस तरह के जोड़तोड़ करने वालों पर कभी भी पैसा लगाने से पहले दो बार सोचेंगे। तीसरा, कंपनियों को अपने शेयरों को तब खरीदना चाहिए जब वे सस्ते हों या जब वे रिकॉर्ड ऊंचाई पर या उसके निकट हों। दुर्भाग्य से, हाल ही में जो स्टॉक अतिरंजित हों, तब कंपनियों के लिए अपने स्टॉक को उस समय पुनर्खरीद करने के लिए बहुत आम बात हो गई है। किसी कंपनी के लिए यह गलत नहीं है कि उस पैंतरेबाजी का असली उद्देश्य शीर्ष अधिकारियों को शेयर धारक मूल्य बढ़ाने के नाम पर अपने स्वयं के स्टॉक विकल्प बेचकर मल्टी मिलियन डॉलर का भुगतान करने में सक्षम बनाना है। वास्तविक सबूतों की पर्याप्त मात्रा वास्तव में यह बताती है कि प्रबंधक जो शेयर धारकों के मूल्य को बढ़ाने के बारे में बात करते हैं, शायद ही कभी ऐसा करते हैं। वे शायद ही असल में कभी ऐसा करते हैं। निवेश में जैसा कि सामान्य रूप से जीवन में होता है, अंतिम जीत आमतौर पर काम करने वालों को मिलती है, बात करने वालों को नहीं। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय बारह। प्रति शेयर आय के बारे में विचार करने के लिए चीज़ें। Hindi audio book dot com. दोस्तों में पेन से इतनी गहरी दरार पड़ सकती है जितनी कि एक बंदूक से संभव नहीं है। डॉक्टर डीडले। अंकों का खेल। पिछले कुछ वर्षों में कंपनियों और उनके अकाउंटेंटों ने स्टॉक विकल्पों के माध्यम से भारी मात्रा में मुआवजे के लिए किस हद तक विश्वास को धक्का दिया है, यहाँ तक कि ग्राहम को भी इस बात ने चौंका दिया होगा। शीर्ष अधिकारियों ने सोचा कि वे केवल कुछ वर्षों के लिए अपनी कंपनी की कमाई में वृद्धि करके धनवान बन सकते हैं। इसी तरह से सैकड़ों कंपनियों ने विश्वास की भावना का उल्लंघन किया है। उन्होंने केवल पत्रों द्वारा ही नहीं, बल्कि अकाउंटिंग प्रिंसिपल के साथ भी छेड़छाड़ करके अपनी वित्तीय रिपोर्ट्स तक बदल रहे हैं और अपनी इस काली कमाई पर पर्दा डालने के लिए अस्पष्ट आचरण व ऊपरी दिखावे को बदलकर अपने रिजल्ट्स को बढ़ा चढ़ाकर दिखाते रहे हैं, जिसने कमाई के साथ साथ परिणामों की बदसूरती भी उत्पन्न हुई है। आइए इनमें से कुछ अस्वाभाविक प्रथाओं को देखें।
शायद कमाई करने की सनक को शांत करने के लिए आज तक की सबसे बड़ी और व्यापक गड़बड़ी अकाउंट में हेरफेर करके, जिसे प्रो फार्मा कहा जाता है, की गई थी। वॉल स्ट्रीट में एक पुरानी कहावत प्रचलित है कि हर बुरा विचार एक अच्छे विचार के रूप में शुरू होता है और प्रो फार्मा कमाई इससे अलग नहीं है। मूल बिंदु इस प्रवृत्ति से शॉर्ट टर्म डेविएशन के लिए यह माना जाता है कि नॉन रिकरिंग घटनाओं को समायोजन करके कमाई के लॉन्ग टर्म ग्रोथ की एक ट्रूअर तस्वीर प्रदान करना था। उदाहरण के लिए, यदि कोई अन्य फर्म जिसे उसने अभी अधिग्रहित किया था, उसे वह पूरे बारह महीनों के लिए अपना हिस्सा बताकर एक प्रो फार्म प्रेस विज्ञप्ति जारी कर सकती है और उसके माध्यम से यह दिखा सकती है कि उसने पिछले वर्ष में क्या अर्जित किया होगा। जरा प्रो फार्मा के इन उदाहरणों को देखें। 30 सितंबर 1999 को समाप्त तिमाही में इन्फोस्पेस इंक ने अपनी प्रो फार्मा आय अर्जित की, लेकिन उसने पसंदीदा स्टॉक लाभांश में एक मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया था। 31 अक्टूबर 2001 को समाप्त तिमाही में बीईए सिस्टम इंक ने अपनी प्रो फार्मा आय अर्जित की, लेकिन जैसे कि उसने अपने कर्मचारियों द्वारा प्रयोग किए गए स्टॉक विकल्पों पर पेरोल करों में एक सौ तिरानवे मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया था। 31 मार्च 2001 को समाप्त तिमाही में जेडीएस यूनिपेज कॉरपोरेशन ने अपनी प्रो फार्मा आय को इस तरह पेश किया कि पेरोल करों में 4 मिलियन डॉलर का भुगतान नहीं किया और घटिया शेयरों में 7 मिलियन डॉलर का निवेश नहीं किया और इससे संबंधित 2.5 मिलियन डॉलर का विलय और सद्भावना के लिए उस पर चार्ज नहीं लगाया गया हो। इन सभी को उसने अपनी रिपोर्ट में नहीं दिखाया। प्रोफार्मा आय कंपनियों को यह दिखाने में सक्षम बनाती है कि उन्होंने कितना अच्छा काम किया होगा। यदि उन्होंने यह नहीं दिखाया हो जितना कि उन्होंने बुरा काम किया हो। एक बुद्धिमान निवेशक के रूप में केवल एक चीज़ जो आपको प्रो फार्मा आय के साथ करनी चाहिए, वह है उन्हें अनदेखा करना। रिकग्निशन की भूख। साल 2000 में दूरसंचार की दिग्गज company Qwest Communication International Inc मज़बूत दिख रही थी, जबकि इसके शेयर पाँच प्रतिशत से भी कम हो गए, क्योंकि उस वर्ष शेयर बाज़ार में 9 प्रतिशत से अधिक की गिरावट आई थी। लेकिन क्वेस्ट की वित्तीय रिपोर्टों में एक अजीब सा रहस्योद्घाटन हुआ। 1999 के उत्तरार्ध में क्वेस्ट ने अपनी टेलीफोन निर्देशिकाओं से राजस्व को दिखाने का फैसला किया। जैसे ही फ़ोन की किताबें प्रकाशित हुई, भले ही किसी ने कभी भी येलो पेज का विज्ञापन निकाला हो या न निकाला हो, कई व्यवसायी मालिक किस्तों में उन विज्ञापनों के लिए भुगतान कर रहे थे। यह मंत्र था कि उस समय 1999 में लगने वाले लेखा सिद्धांत में परिवर्तन करों के बाद 240 मिलियन डॉलर की शुद्ध आय को हाइक करता था, जो कि उस वर्ष अर्जित किए गए सभी पैसों का पांचवा हिस्सा था।
एक जलमग्न हिमकुंड का मुकुट बनाने वाली बर्फ़ का एक छोटे हिस्से की तरह एग्रेसिव रेवेन्यू रिकॉग्निशन अक्सर खतरों का संकेत है। 2003 की शुरुआत में क्विस्ट ने अपने पिछले वित्तीय वक्तव्यों की समीक्षा करने के बाद घोषणा की कि उसे उपकरण की बिक्री पर समय से पहले लाभ मिला था, जो बाहरी लोगों द्वारा प्रदान की गई सेवाओं की लागत को अनुचित रूप से दर्ज किया गया था। अनुचित रूप से बुक की गई लागतें, जैसे कि वे खर्च के बजाय पूंजीगत संपत्ति थी, वह अन्य अनुचित व्यवहार था, जैसे परिसंपत्तियों का आदान प्रदान, मानो वे एकमुश्त बिक्री कर रहे हों। 2000 और 2001 के लिए क्विस्ट का राजस्व 2.2 बिलियन डॉलर से अधिक हो गया था, जिसमें पहले लेखा सिद्धांत में परिवर्तन से प्राप्त 80 मिलियन डॉलर शामिल थे, जो अब उलट गया था। कैपिटल ऑफेंसेज साल 1990 के दशक के अंत में ग्लोबल क्रॉसिंग लिमिटेड की असीमित महत्वाकांक्षाएँ थी। बरमुंडा आधारित कंपनी एक लाख मील से अधिक के पहले एकीकृत वैश्विक फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क का निर्माण कर रही थी, जो मोटे तौर पर दुनिया के महासागरों के तल में बिछाई गई थी। दुनिया को तारों से जोड़ने के बाद ग्लोबल क्रॉसिंग अन्य संचार कंपनियों को अपने नेटवर्क के केबलों पर अपने डाटा को ले जाने का अधिकार बेचेगी। अकेले उन्नीस सौ अट्ठानवे में ग्लोबल क्रॉसिंग ने अपने ऑप्टिकल वेब के निर्माण के लिए 600 मिलियन डॉलर से अधिक खर्च किए। उस वर्ष निर्माण बजट का लगभग एक तिहाई राजस्व के रूप में खर्च की गई क्षमता की लागत नामक खर्च के रूप में लिया गया था। अगर उस 178 बिलियन डॉलर के खर्च को नहीं दिखाया जाता, जैसा कि ग्लोबल क्रॉसिंग ने छियानवे मिलियन डॉलर के शुद्ध नुकसान की रिपोर्ट की थी तो इसके बिना लगभग बयासी मिलियन डॉलर का लाभ दिखाना पड़ता। अगले वर्ष 1999 की वार्षिक रिपोर्ट में एक दोषपूर्ण फुटनोट लिखा गया कि ग्लोबल क्रॉसिंग ने सेवा अनुबंध की शुरुआत की है। कंपनी अब अपने निर्माण पर खर्च होने वाले राजस्व के लिए खर्च के रूप में अधिकांश निर्माण लागतों का शुल्क नहीं लेगी। इसके बजाय उन निर्माण लागतों का एक बड़ा हिस्सा अब एक ऑपरेटिंग व्यय के रूप में नहीं, बल्कि एक पूंजीगत व्यय के रूप में माना जाएगा, जिससे कंपनी की कुल संपत्ति में वृद्धि होगी, लेकिन इससे वास्तव में उसकी शुद्ध आय में कमी होगी। प्रूफ, जादू की तरह एक लहर में ही ग्लोबल क्रॉसिंग की संपत्ति और उपकरण संपत्ति 575 मिलियन डॉलर बढ़ गई, जबकि इसकी बिक्री की लागत में केवल 350 मिलियन डॉलर की वृद्धि हुई थी। फिर भले ही कंपनी एक शराबी नाविक की तरह पैसा खर्च कर रही थी। कैपिटल एक्सपेंडिचर्स प्रबंधकों के लिए एक अच्छा उपकरण है, जिसका उपयोग वे एक अच्छा, बड़ा और बेहतर व्यवसाय विकसित करने के लिए करते हैं। लेकिन निंदनीय लेखा नियम प्रबंधकों को कैपिटल एसेट्स में सामान्य ऑपरेटिंग खर्च को परिवर्तित करके रिपोर्ट किए गए लाभ को बढ़ाने की अनुमति देते हैं, जैसा कि ग्लोबल क्रॉसिंग मामले से पता चलता है। बुद्धिमान निवेशक को यह समझकर सुनिश्चित करना चाहिए कि क्या और क्यों एक कंपनी कैपिटलाइज करती है।
एक इन्वेंट्री की कहानी। सेमीकंडक्टर चिप्स के कई निर्माताओं की तरह माइक्रोन टेक्नोलॉजी इंक को साल 2000 के बाद बिक्री में गिरावट का सामना करना पड़ा। वास्तव में माइक्रोन को इस मांग में डुबकी से इतनी मुश्किल से मारा गया कि उसे अपने आविष्कारों के मूल्य को लिखना शुरू करना पड़ा, क्योंकि ग्राहकों ने स्पष्ट रूप से कहा था, उन्हें उसके उत्पाद उन कीमतों पर नहीं चाहिए जो माइक्रोन बता रहे थे। मई 2001 को समाप्ति माही में माइक्रोन ने अपने आविष्कारों के रिकॉर्ड किए गए मूल्य को दो सौ इकसठ मिलियन डॉलर से घटा दिया। अधिकांश निवेशकों ने इसकी व्याख्या ऑपरेशन की सामान्य या आवर्ती लागत के रूप में नहीं, बल्कि एक असामान्य घटना के रूप में की। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, देखिए। माइक्रोन ने अगले छह फ़िज़िकल क्वार्टर्स में से प्रत्येक में आगे इन्वेंट्री की बुकिंग की। क्या माइक्रोन की इन्वेंट्री का अवमूल्यन एक अपूर्णीय घटना थी या यह एक पुरानी स्थिति बन गई थी? इस विशेष मामले पर उचित दिमाग अलग अलग सोच सकते हैं, लेकिन एक बात स्पष्ट है, बुद्धिमान निवेशक को हमेशा नॉन रिकरिंग लागतों के लिए सतर्क होना चाहिए, जैसे कि एनर्जाइजर बन्नी। बस चलते रहें। पेंशन के आयाम। साल 2001 में एसबीएस कम्युनिकेशन इंक, जो कि सिंगुलर वायरलेस, पैकटेल और साउथर्न न्यू इंग्लैंड टेलीफोन के हितों का मालिक है, ने शुद्ध आय में 7.2 बिलियन डॉलर की कमाई की, जो कि एक साल में खराब टेलीफोन उद्योग के लिए एक खराब प्रदर्शन था। लेकिन वह लाभ केवल एसबीसी के व्यवसाय से नहीं आया, पूरी तरह से 1.4 बिलियन डॉलर का लाभ कंपनी की कुल आय का 13 प्रतिशत एमबीसी की पेंशन योजना से आया था। चूँकि एमबीसी के पास पेंशन योजना में अधिक पैसा था और क्योंकि यह अनुमान था कि अपने कर्मचारियों के भविष्य को लाभों का भुगतान करना आवश्यक था, जो कंपनी को वर्तमान आय के अंतर का इलाज करने के लिए मिला। उस अधिशेष के लिए एक सरल कारण 2001 में एसबीसी ने पेंशन योजना के निवेशों पर 8.5 प्रतिशत से 9.5 प्रतिशत तक की कमाई की उम्मीद दर बढ़ा दी थी। एसबीसी ने नई उम्मीदों को यह कहते हुए समझाया कि 2001 को समाप्त हुए प्रत्येक तीन वर्षों में निवेश पर हमारा वास्तविक वार्षिक रिटर्न 10 प्रतिशत से अधिक था। दूसरे शब्दों में, हमारे पिछले रिटर्न उच्च रहे हैं, इसलिए मान लें कि हमारा भविष्य का रिटर्न भी उच्च होगा। लेकिन यह न केवल तर्क के सबसे अल्प विकसित परीक्षणों को प्रभावित करता है, जैसे ही यह किया गया, ब्याज दरें तुरंत ही गिरने लगी, जो पेंशन पोर्टफोलियो के बॉन्ड हिस्से पर भविष्य के रिटर्न को निराश कर रही थी।
उसी वर्ष वास्तव में वारेन बफेट के बर्कशायर हैथवे ने अपनी पेंशन परिसंपत्तियों पर वापसी की अपेक्षित दर 8.3 प्रतिशत से घटाकर 6.5 प्रतिशत कर दी थी। क्या एसबीसी यह मानने में यथार्थवादी था कि उसके पेंशन फंड मैनेजर दुनिया के सबसे बड़े निवेशक को पछाड़ सकते हैं? शायद नहीं। 2001 में बर्कशायर हैथवे के पेंशन फंड में 9.8 प्रतिशत की वृद्धि हुई, लेकिन एसबीसी का पेंशन फंड 6.9 प्रतिशत पर ही रह गया। यहाँ बुद्धिमान निवेशक के लिए कुछ त्वरित विचार दिए गए हैं। क्या शुद्ध पेंशन लाभ कंपनी की शुद्ध आय का पाँच प्रतिशत से अधिक है? क्या योजनागत परिसंपत्तियों पर दीर्घकालीन दर उचित है? गुफा निवेशक। कुछ पॉइंट्स आपको एक शेयर खरीदने से बचने में मदद करेंगे जो एक अकाउंटिंग बम हो सकता है। लास्ट पेज से पढ़ना शुरू करें। जब आप किसी कंपनी की वित्तीय रिपोर्टों पर शोध करते हैं तो अंतिम पृष्ठ से पढ़ना शुरू करें और धीरे धीरे सामने की ओर अपना काम करें। जो भी आप ढूंढना चाहते हैं, वहाँ कुछ भी नहीं है, उसे दफन कर दिया जाता है। जो ठीक भी है कि आपको यह पहले क्यों दिखना चाहिए? नोट्स पढ़ें। वार्षिक रिपोर्ट में वित्तीय विवरणों के चरणों को पढ़े बिना कभी कोई स्टॉक न खरीदें। आमतौर पर महत्वपूर्ण लेखांकन नीतियों का सारांश एक प्रमुख नोट बताता है कि कंपनी राजस्व को कैसे पहचानती है, आविष्कार को रिकॉर्ड करती है, किस्त या अनुबंध की बिक्री का इलाज करती है, अपनी विपणन लागतों को खर्च करती है और अपने व्यवसाय के अन्य प्रमुख पहलुओं के लिए जिम्मेदार है। अन्य चरणों में ऋण, स्टॉक विकल्प, ग्राहकों को ऋण, नुकसान के खिलाफ भंडार और अन्य जोखिम कारक के बारे में खुलासे जानने के लिए इसे देखो, जो कमाई का एक बड़ा हिस्सा गंवा सकता है। जिन चीज़ों को आपके एंटीना को सुगम बनाना चाहिए, उनमें पूंजीकृत और स्थगित जैसे तकनीकी शब्द हैं। पुनर्गठन और सादे अंग्रेज़ी शब्दों से संकेत मिलता है कि कंपनी ने अपनी लेखांकन प्रथाओं को बदल दिया है, जैसे शुरू, परिवर्तन और हालाँकि उन शब्दों में से कोई ऐसा मतलब नहीं है कि आपको स्टॉक नहीं खरीदना चाहिए। लेकिन इसका मतलब है कि आपको आगे जाँच करने की ज़रूरत है। कम से कम एक फर्म के वित्तीय वक्तव्यों में उन लोगों के साथ फुटनोट्स की तुलना करना सुनिश्चित करें जो एक करीबी प्रतियोगी हैं, और यह देखने के लिए भी कि आपकी कंपनी के अकाउंटेंट कितने आक्रामक हैं। और पढ़ो, यदि आप एक उद्यमी निवेशक हैं जो अपने पोर्टफोलियो में बहुत समय और ऊर्जा लगाने के लिए तैयार हैं तो आप वित्तीय रिपोर्टिंग के बारे में अधिक जानने के लिए इसे अपने आप पर निर्भर करें। समय और विशिष्ट उदाहरणों से भरी तीन ठोस पुस्तकें हैं जिन्हें आपको पढ़ना चाहिए। मार्टिन फ्रीडसन और फर्नांडो अल्वारेज की वित्तीय विवरण विश्लेषण, चार्ल्स मुलफोर्ड और यूजीन कामिस्की की वित्तीय संख्या खेल और हार्वर्ड सिलिट की वित्तीय एनानिमस है।
धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय तेरह, चार सूचीबद्ध कंपनियों की तुलना, Hindi audio book dot com. E business एक निवेशक के रूप में जैसे कि ग्राहम ने किया, उन्होंने चार शेयरों को चुनकर उनकी 31 दिसंबर 1999 को रिपोर्ट की गई संख्याओं का उपयोग करके उनकी विरोधाभासी रूप से तुलना की। यह एक ऐसा समय होता है जो हमें शेयर बाज़ार में दर्ज मूल्यांकन के सबसे कठोर चरण दृश्यों को देखने में सक्षम बनाता है। इमर्सन इलेक्ट्रिक इंक, जिसका शेयर टिकट नाम ईएमआर है, इसे 1890 में स्थापित किया गया था। यह ग्राहम की मूल चौकड़ी का एकमात्र जीवित सदस्य है। यह बिजली उपकरण, एयर कंडीशनिंग और बिजली की मोटरों सहित उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला बनाता है। ईएमसी कॉरपोरेशन, जिसका टिकट प्रतीक ईएमसी है, यह उन्नीस से पहले स्थापित की गई थी। यह कंपनियों को कंप्यूटर नेटवर्क पर इलेक्ट्रॉनिक जानकारी के भंडारण को स्वचालित करने में सक्षम बनाता है। वाशिंगटन के एक्सपेडिटर इंटरनेशनल इंक, जिसका टिकर सिंबल EXPD है, यह उन्नीस में सिएटल में स्थापित शिपर्स को दुनिया भर में सामानों की आवाजाही को व्यवस्थित करने और उन्हें ट्रक करने में मदद करता है। एक्सोडस कम्युनिकेशन इंक, जिसका टिकर प्रतीक EXDS है, अन्य इंटरनेट सेवाओं के साथ साथ कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए वेबसाइटों को होस्ट और मैनेज करता है। इसने मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहली बार अपने शेयर जनता को बेचे थे। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं करती है। ग्राहम के चार शेयरों में से सबसे महँगा इमर्सन इलेक्ट्रिक, जो हमारे अपडेट ग्रुप में सबसे सस्ता था। हमारी पुरानी अर्थव्यवस्था के उद्योगों में अपने आधार के साथ इमर्सन 1990 के दशक के अंत में एक बोरिंग शेयर लग रहा था। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे और 1999 में इमर्सन के शेयर ने एस एंड पी 500 इंडेक्स को कम्युलेटिव उनचास पॉइंट सात प्रतिशत अंकों से पीछे छोड़ दिया था, जो एक गलत अंडर परफॉर्मेंस था। लेकिन वह तो इमर्सन स्टॉक था। इमर्सन कंपनी के बारे में क्या? 1999 में इमर्सन ने 14.4 बिलियन डॉलर की वस्तुओं और सेवाओं की बिक्री की, जो कि उस वर्ष से लगभग एक मिलियन डॉलर ज़्यादा थी, जिसने इमर्सन को उन्नीस सौ अट्ठानवे की तुलना में 6.9 प्रतिशत अधिक 1.3 बिलियन डॉलर की शुद्ध आय अर्जित हुई। पिछले पाँच वर्षों में प्रति शेयर आय 8.3 प्रतिशत की मज़बूत औसत दर से बढ़ी थी। इमर्सन का लाभांश दुगने से 1.3 प्रति शेयर अधिक था। बुक मूल्य 6.69 डॉलर से 14.27 डॉलर प्रति शेयर हो गया था।
वैल्यू लाइन के अनुसार 1990 के दशक के दौरान इमर्शन का शुद्ध लाभ मार्जिन और एक व्यवसाय के रूप में इसकी दक्षता के प्रमुख उपायों पर क्रमशः 9 प्रतिशत और 18 प्रतिशत के आसपास उच्च स्तर पर रहा। इमर्शन ने लगातार 42 वर्षों तक अपनी कमाई में वृद्धि की थी और 43 सीधे वर्षों में अपने लाभांश को बढ़ाया था। यह अमेरिकी व्यापार में स्थिर विकास का सबसे लंबा समय था। अंत के साल में इमर्शन के शेयर की कीमत कंपनी के प्रति शेयर शुद्ध आय की 17.7 गुना थी। अपने बिजली उपकरणों की तरह इमर्शन कभी भी आकर्षक नहीं था, लेकिन यह विश्वसनीय था और इसने कभी भी ओवरहीटिंग का कोई संकेत नहीं दिया था। क्या ईएमसी पीडीक्यू से आगे था? ईएमसी कॉरपोरेशन 1990 के दशक के सबसे अच्छे प्रदर्शन वाले शेयरों में से एक था। इसकी स्पीड जादुई थी। यदि आपने 1990 की शुरुआत में ईएमसी के शेयरों में 10,000 डॉलर का निवेश किया था तो आपकी पूंजी 1999 में केवल 9 सालों में 8.1 मिलियन डॉलर से अधिक हो गई थी। ईएमसी के शेयरों ने अकेले 1999 में एक प्रतिशत रिटर्न दी थी। उन्नीस सौ बानवे से 1999 तक आठ वर्षों में इमर्शन के शेयरों की तुलना में अधिक वृद्धि हुई। ईएमसी ने कभी लाभांश का भुगतान नहीं किया था। इसके बजाय अपनी कंपनी की निरंतर वृद्धि के लिए धन प्रदान करके अपनी सारी कमाई को बनाए रखा। इसी साल 31 दिसंबर को चौपन पॉइंट छह दो पाँच डॉलर की कीमत पर ईएमसी के शेयर 103 गुना ज़्यादा कारोबार कर रहे थे। यह इमर्सन के स्टॉक के मूल्यांकन स्तर का लगभग छह गुना कमाई पूरे वर्ष के लिए रिपोर्ट करेगी। ईएमसी का व्यापार। साल 1999 में ईएमसी का राजस्व 24 प्रतिशत बढ़कर 6.7 बिलियन डॉलर हो गया था। इसके शेयर की प्रति वर्ष आय इकसठ सेंट से छियानवे सेंट तक बढ़ गई, जो इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि थी। साल 1999 में समाप्त होने वाले पाँच वर्षों में ईएमसी की आय 28.8 प्रतिशत की वार्षिक दर से बढ़ी थी और हर किसी ने ई कॉमर्स के ज्वार की लहर को चालू रहने की उम्मीद के साथ भविष्य भी उज्जवल लग रहा था। 1999 के दौरान ईएमसी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने बार बार भविष्यवाणी की कि राजस्व 2001 में 10 बिलियन डॉलर से उन्नीस सौ अट्ठानवे में 5.4 बिलियन डॉलर तक पहुँच जाएगा, जिसमें 23 प्रतिशत की औसत वार्षिक वृद्धि की आवश्यकता होगी। लेकिन वॉल स्ट्रीट के विश्लेषकों और अधिकांश निवेशकों को यकीन था कि ईएमसी ऐसा कर सकती है। आखिरकार पिछले पाँच वर्षों में ईएमसी ने अपने राजस्व को दोगुने से अधिक और अपनी शुद्ध आय को तीन गुना से बेहतर कर लिया था।
लेकिन उन्नीस से 1999 तक वैल्यू लाइन के अनुसार ईएमसी का शुद्ध लाभ मार्जिन 19 प्रतिशत से घटकर 17.4 प्रतिशत हो गया, जबकि पूंजी पर इसका रिटर्न 26.8 प्रतिशत से घटकर 21 प्रतिशत हो गया। हालाँकि यह अभी भी अत्यधिक लाभदायक था, जबकि ईएमसी पहले से ही विफल रहा था। और अक्टूबर 1999 में ईएमसी ने डेटा जनरल कॉरपोरेशन का अधिग्रहण किया, जिसने उस वर्ष ईएमसी के राजस्व में लगभग 1.1 बिलियन डॉलर और जोड़े। अब डेटा जनरल से लाए गए अतिरिक्त राजस्व को घटाकर हम देख सकते हैं कि उन्नीस सौ अठानवे में ईएमसी के मौजूदा व्यवसायों की मात्रा 5.4 बिलियन डॉलर से बढ़कर 1999 में केवल 5.6 बिलियन डॉलर हो गई, जो केवल 3.6 प्रतिशत की वृद्धि थी। दूसरे शब्दों में ईएमसी की वास्तविक विकास दर लगभग शून्य थी। यहाँ तक कि एक साल में जब Y2 के कंप्यूटर बग के डर ने कई कंपनियों को नई तकनीक पर रिकॉर्ड राशि खर्च करने के लिए प्रेरित किया था। फ्रेट पर एक सिंपल ट्विस्ट। ईएमसी के विपरीत एक्सपेंडिटर्स इंटरनेशनल अभी तक मोल भाव करना नहीं सीख पाया था। हालाँकि 1990 के दशक में कंपनी के शेयरों में 30 प्रतिशत सालाना की वृद्धि हुई थी। लेकिन उस समय इसका बहुत बड़ा लाभ बहुत अंत में आया था, क्योंकि 1999 में यह शेयर 109.1 प्रतिशत की रिटर्न दे रहा था। एक साल पहले एक्सपेंडिटर्स के शेयर केवल 9.5 प्रतिशत बढ़े थे, जिसने एस एंड पी 500 इंडेक्स को 19 प्रतिशत से अधिक अंकों से पीछे कर दिया था। व्यापार के बारे में एक्सपेडिटर वास्तव में तेज़ी से बढ़ रहे थे। उन्नीस के बाद से इसका राजस्व औसत वार्षिक दर 19.8 प्रतिशत तक बढ़ गया था। 1999 के अंत में 1.4 बिलियन डॉलर से अधिक की अवधि में लगभग तीन गुना और इसकी प्रति शेयर आय में 25.8 प्रतिशत सालाना की वृद्धि हुई थी, जबकि लाभांश 27 प्रतिशत वार्षिक फ्लिप में बढ़ गया था। एक्सपेंडिटर्स का कोई दीर्घकालीन ऋण भी नहीं था और इसकी कार्यशील पूंजी उन्नीस के बाद से लगभग दोगुनी हो गई थी। वैल्यू लाइन के अनुसार एक्सपेंडिटर्स का बुक मूल्य प्रति शेयर एक सौ उनतीस प्रतिशत बढ़ गया था और पूंजी पर इसका प्रतिफल एक तिहाई से 21 प्रतिशत बढ़ गया था। किसी भी मानक के द्वारा एक्सपेंडिटर्स एक शानदार व्यवसाय था, लेकिन छोटी माल फॉरवर्डिंग कंपनी, जिसका आधार सिएटल में है और एशिया में इसके कई संचालन है, जो वॉल स्ट्रीट पर सभी अज्ञात थे, इसके केवल 32 प्रतिशत शेयर संस्थागत निवेशकों के स्वामित्व में थे। वास्तव में एक्सपेंडिटर के पास केवल पिचासी सौ शेयर धारक थे, जो 1999 में दोगुना होने के बाद इसके शेयर की कीमत उनतालीस गुना बढ़ गई थी। शुद्ध आय वाले एक्सपोर्टर्स साल भर तक कमाते थे, लेकिन ईएमसी के मूल्यांकन से नीचे।
The promised land. 1999 के अंत तक एक्सोडस कम्युनिकेशन ने अपने शेयर धारकों को सीधे दूध और शहद की भूमि पर ले जाने के लिए कहा था। इसका स्टॉक 1999 में 1005.8 प्रतिशत बढ़ गया। इसे इस तरह समझें कि अगर आपने इसमें चालू वर्ष में एक जनवरी को दस हज़ार डॉलर का निवेश किया था तो 31 दिसंबर को इसका मूल्य एक लाख दस हज़ार डॉलर से अधिक हो गया था। वॉल स्ट्रीट के प्रमुख इंटरनेट स्टॉक विश्लेषक मेरिल लिंच के बेहद प्रभावशाली हेनरी ब्लोटेड सहित भविष्यवाणी कर रहे थे कि आने वाले वर्ष में यह स्टॉक 25 प्रतिशत से 125 प्रतिशत तक बढ़ जाएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि 110 के लाभ पर कब्जा करने वाले ऑनलाइन व्यापारियों की नज़र में यह तथ्य था कि स्टॉक ने 1999 के दौरान इसने शेयरों को तीन बार स्प्लिट किया था। स्टॉक को स्प्लिट करने में एक कंपनी दोगुनी हो जाती है। इस स्प्लिट में एक शेयर के दो शेयर किए जाते हैं, जहाँ इसके शेयरों की संख्या दुगुनी और कीमत आधी हो जाती है। इसलिए एक शेयर धारक के पास उसके शेयरों की संख्या उसी कीमत में दुगुनी हो जाती है। इसके बारे में क्या शानदार है? क्या स्प्लिट शानदार है? कल्पना कीजिए कि आपने मुझे एक पैसा दिया और मैंने फिर आपको दो निकल वापस दिए और पूछा, क्या आप अब अमीर नहीं लग रहे हैं? आप शायद यह निष्कर्ष निकालेंगे कि मैं एक मूर्ख था या कि आपने मेरे साथ व्यापार करके गलती की। और फिर डॉट कॉम स्टॉक पर 1999 के उन्माद में ऑनलाइन व्यापारियों ने ठीक उसी तरह काम किया जैसे दो निकल्स एक से अधिक के मूल्य के होते हों। वास्तव में बस यह एक खबर है कि एक शेयर दो में विभाजित होगा जो तुरंत अपने शेयरों को 20 प्रतिशत या उससे अधिक ड्राइव कर सकता है, क्योंकि ज़्यादा शेयर मिलने से लोग अमीर महसूस करते हैं। जनवरी में 110 के 100 शेयर खरीदने वाले किसी ने उन्हें अप्रैल में स्टॉक के विभाजन के समय 200 में बदल दिया, फिर वे 200 अगस्त में 400 में बदल दिए गए, तब के 400 दिसंबर में 800 हो गए। इन लोगों को यह महसूस करने के लिए रोमांचकारी था कि वे पहले 100 के मालिक थे, अब उन्होंने 700 शेयर और प्राप्त कर लिए थे। लेकिन वास्तव में प्रति शेयर की कीमत में प्रत्येक विभाजन के साथ आधे में कटौती की गई थी। दिसंबर 1999 में एक अलग एक शेयर धारक को ऑनलाइन संदेश बोर्ड की तरफ़ से एक शपथ पत्र दिया गया था, जिसे उन्हें भरना था। उसमें लिखा था, अगर मैं 80 साल की उम्र तक इन शेयरों को धारण करने जा रहा हूँ तो इसके बाद अगले वर्षों में इसके सैकड़ों बार विभाजन होने के बाद मैं सीईओ बनने के करीब हूँ। एक्सोडस का व्यापार।
ग्राहम ने तो इसे एक मैट सूट पहनकर वह एक दस फुट के डंडे के साथ भी नहीं छुआ होगा। 110 का राजस्व उन्नीस सौ अट्ठानवे में बावन मिलियन डॉलर से बढ़कर 1999 में 242.1 मिलियन डॉलर हो गया था। लेकिन 1999 में उनके राजस्व में 130.3 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था, जो कि पिछले साल की तुलना में दोगुना था। कंपनी का कुल ऋण 2.6 बिलियन डॉलर था और वह नकदी के लिए इतना भूखा था कि उसने अकेले दिसंबर के महीने में ही 971 मिलियन डॉलर उधार लिए थे। 110 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार नई उधारी आने वाले वर्ष में अपने ब्याज भुगतान के लिए 50 मिलियन डॉलर से अधिक जोड़ेगी। कंपनी ने एक सौ छप्पन मिलियन डॉलर की नकदी के साथ 1999 की शुरुआत की और नए वित्त पोषण में 1.3 मिलियन डॉलर जुटाने के बाद भी वर्ष का समापन एक बिलियन डॉलर के नगद शेष के साथ किया, जिसका अर्थ है कि उसके व्यवसायों ने 1999 के दौरान 400 मिलियन डॉलर से अधिक की राशि को निगल लिया था। एक कंपनी कैसे ऐसी स्थिति में अपने ऋण का भुगतान कर सकती है? लेकिन निश्चित रूप से ऑनलाइन व्यापारियों को यह बताया गया था कि कंपनी स्वस्थ थी, जिसका स्टॉक तेज़ी से बढ़ रहा था। इस स्टॉक ने लॉन्चपैड 1999 नाम का उपयोग करके व्यापारियों को धोखा दिया था, जो अनंत तक वह उससे आगे और बढ़ना जारी रहेगा। लॉन्चपैड की मूर्खतापूर्ण भरी भविष्यवाणी की अनंत से परे थी, जो कि ग्राहम की क्लासिक चेतावनियों में से एक का सही अनुस्मारक है। आज का निवेशक में ग्राहम हमें बताते हैं कि जो भविष्य की आशंका से इतना चिंतित हो कि वह पहले से ही इसके लिए सुंदर भुगतान कर रहा हो और इसके लिए उसने इतने अध्ययन और देखभाल के साथ जो अनुमान लगाया हो, जो वास्तव में पूरा हो सकता है, लेकिन फिर भी उसे कोई लाभ नहीं हो रहा हो, तब उसे इस हद तक असफल हो जाना चाहिए कि जब वह वास्तव में एक अस्थायी और शायद स्थायी नुकसान का सामना कर सकता हो। इन ईज का अंत। आइए जानते हैं कि 1999 के बाद इन चार शेयरों ने कैसा प्रदर्शन किया। इमरसन इलेक्ट्रिक ने साल 2000 में 40.7 प्रतिशत रिटर्न हासिल किया। हालाँकि 2001 और 2002 दोनों सालों में शेयरों ने पैसे खो दिए। फिर भी वे 1999 के अपने अंतिम मूल्य से 4 प्रतिशत से कम पर साल 2002 को पूरा किया। साल 2000 में ईएमसी भी 21.7 प्रतिशत रिटर्न के साथ बढ़ा, लेकिन 2001 में शेयरों में उन्यासी प्रतिशत और 2002 में एक और चौपन प्रतिशत की गिरावट आई। इसमें उन्हें 1999 के अंत में अपने स्तर से 88 प्रतिशत नीचे तक गिरा दिया।
2001 तक राजस्व में 10 मिलियन डॉलर के पूर्वानुमान का क्या हुआ? ईएमसी ने उस साल सिर्फ़ 7.1 बिलियन डॉलर और 508 मिलियन डॉलर के शुद्ध घाटे के साथ इस साल को समाप्त किया। इस बीच जैसे कि बेयर बाज़ार भी मौजूद नहीं था, एक्सपेंडिटर्स इंटरनेशनल के शेयरों ने साल 2000 में 22.9 प्रतिशत, साल 2001 में 6.5 प्रतिशत और साल 2002 में एक और वार्षिक रिटर्न 15.1 प्रतिशत हासिल किया। उसने वर्ष 1999 के अंत में उनकी कीमत की तुलना में लगभग इक्यावन प्रतिशत अधिक वार्षिक रिटर्न अर्जित की थी। एक्सोडस का स्टॉक साल 2000 में 55 प्रतिशत और 2001 में निन्यानवे पॉइंट आठ प्रतिशत पर लुढ़क गया। 26 सितंबर 2001 को एक्सोडस ने दिवालियेपन संरक्षण के लिए अपना दावा दायर किया। कंपनी की अधिकांश संपत्ति ब्रिटिश दूरसंचार क्षेत्र की केबल एंड वायरलेस द्वारा खरीदी गई थी। अपने शेयर धारकों को वादा की गई दूध और शहद की भूमि पर पहुँचाने के बजाय उसने उन्हें जंगल में निर्वासित कर दिया। 2003 की शुरुआत में 110 के स्टॉक में अंतिम व्यापार एक पैसा प्रति शेयर था। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय चौदह। रक्षात्मक निवेशक के लिए स्टॉक का चयन। वह जो धन कमाने के लिए बहुत सारे कारनामों को अंजाम देता है और उससे कुछ लाभ प्राप्त करता है, फिर बार बार टूटता है और वापिस फिर उसी गरीबी में आ जाता है। वह शायद ही कभी ज़्यादा धन कमा पाएगा। इसलिए उसके लिए अच्छा होगा कि निश्चितता के साथ रोमांच की रक्षा करे, जो उसके नुकसान को रोक सकता है। Sir Francis Bacon. शुरू करें। आपको स्टॉक चयन के बुनियादी तथ्यों को कैसे प्रयोग करना चाहिए? ग्राहम का सुझाव है कि रक्षात्मक निवेशक सबसे सरल रूप से डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज में हर शेयर खरीद सकते हैं। आज का रक्षात्मक निवेशक कुल स्टॉक मार्केट इंडेक्स फंड खरीदकर, जो अनिवार्य रूप से हर स्टॉक को रखने लायक है, उससे और भी बेहतर कर सकता है। एक कम लागत वाला इंडेक्स फंड कम रख रखाव स्टॉक निवेश के लिए बनाया गया सबसे अच्छा उपकरण है। इसमें सुधार करने का कोई भी प्रयास वास्तव में रक्षात्मक निवेशक की तुलना में अधिक काम कर सकता है। ज़्यादातर लोगों के लिए अपने स्वयं के स्टॉक का शोध और चयन करना आवश्यक नहीं है और यह एडवाइसेबल भी नहीं है। हालाँकि कुछ रक्षात्मक निवेशक व्यक्तिगत शेयरों को खरीदने की बौद्धिक चुनौती का आनंद लेते हैं। यदि आप बेयर बाज़ार से बच गए हैं और अभी भी स्टॉक उठाने का आनंद लेते हैं तो ग्राहम तो क्या भगवान भी आपको नहीं बचा सकते हैं।
लेकिन फिर भी उस स्थिति में कुछ स्टॉक मार्केट इंडेक्स फंड को आपका पूरा पोर्टफोलियो बनाने के बजाय इसे अपने पोर्टफोलियो की नींव बनाएँ। एक बार जब आपके पास वह आधार हो जाता है तो आप अपने स्वयं के स्टॉक विकल्पों के साथ या उनके आसपास इसका प्रयोग कर सकते हैं। अपने स्टॉक के पैसे का 90 प्रतिशत एक इंडेक्स फंड में रखें, जिसमें 10 प्रतिशत छोड़कर अपने स्टॉक को चुनने की कोशिश करें। आपके द्वारा उस ठोस कोर के निर्माण के बाद ही आपको और ज़्यादा प्रयोग करने चाहिए। बार बार जाँच करें। स्टॉक चयन के लिए ग्राहम के मापदंडों को संक्षेप में समझें। पर्याप्त आकार। आजकल छोटी कंपनियों को छोड़कर अधिकांश रक्षात्मक निवेशकों को कुल दो बिलियन डॉलर से कम के बाज़ार मूल्य वाले शेयरों से दूर ही रहना चाहिए। साल 2003 की शुरुआत में आपको अपने स्टैंडर्ड एवं पुअर्स के 500 स्टॉक इंडेक्स में से कुल चार कंपनियों को चुनना छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये इस कैटेगरी में फिट नहीं बैठती थी। हालाँकि आज के रक्षात्मक निवेशक ग्राहम के दिनों में उन लोगों के विपरीत छोटे शहरों में विशेषज्ञता वाले म्यूचुअल फंड खरीदकर आसानी से छोटी कंपनियों के मालिक बन सकते थे। फिर से वेंगार्ड स्मॉल कैप इंडेक्स जैसी एक इंडेक्स फंड वाली पसंद है। हालाँकि एरियल, टी रोवे प्राइस, राइस और थर्ड एवेन्यू जैसी फर्मों के पास उचित लागत पर सक्रिय फंड उपलब्ध हैं। मज़बूत वित्तीय स्थिति। बाज़ार रणनीतिकारों के अनुसार 2003 की शुरुआत में मॉर्गन स्टैनली के स्टीव गैलब्रेथ और जेलस एस एंड पी 500 इंडेक्स में लगभग 120 कंपनियों ने ग्राहम के एक के दो स्प्लिट के वर्तमान अनुपात का परीक्षण किया। करंट एसेट के साथ कम से कम दुगुनी करंट लाइबिलिटीज के साथ इन फर्मों के पास वर्किंग कैपिटल का एक बड़ा कुशन था, जो औसतन कठिन समय में वह उसके बाद उन्हें बनाए रखने में मदद करता है। विकास, स्टॉक के बुलबुले के फटने से वॉल स्ट्रीट ने अपने चारों ओर एक लोहे का मज़बूत जाल बना लिया था, लेकिन तभी एक खुशी भी पैदा हुई थी। 1999 और 2000 में उच्च तकनीक, जैव तकनीक और दूरसंचार शेयरों को आक्रामक विकास प्रदान करना चाहिए था, लेकिन वे समाप्त हो गए। उसी समय बदले में उनके अधिकांश निवेशक उन्हें एग्रेसिव श्रिंकेज दे रहे थे, लेकिन 2003 की शुरुआत में पहिया पूर्ण चक्र में आ गया था और उन आक्रामक विकास शेयरों में से कई फाइनेंशियली कंजर्वेटिव बन गए थे, जो वर्किंग कैपिटल से भरपूर, कैश में समृद्ध और अक्सर ऋण मुक्त थे। यहाँ सबक यह नहीं है कि ये स्टॉक एक निश्चित बात थे या कि आपको सब कुछ या इनमें से कुछ भी खरीदना चाहिए। इसके बजाय आपको महसूस करना चाहिए कि एक रक्षात्मक निवेशक हमेशा धैर्यपूर्वक और शांतिपूर्वक रूप से एक बेयर बाज़ार के मलबे के माध्यम से भी समृद्ध हो सकता है। वित्तीय ताकत की ग्राहम की कसौटी अभी भी काम करती है, जो यह है कि यदि आप ऐसे शेयरों की एक डाइवर्सिफाइड बकेट बनाते हैं जिनकी मौजूदा संपत्ति कम से कम उनकी मौजूदा देनदारियों से दुगुनी हो और जिसका दीर्घकालीन ऋण उसकी वर्किंग कैपिटल से अधिक नहीं हो तो आपको कंजर्वेटिवली फाइनेंस्ड कंपनीज़ के समूह के साथ साथ भरपूर शक्ति अर्जित करनी चाहिए। आज के सर्वोत्तम मूल्य अक्सर उन शहरों में पाए जाते हैं जो कभी गर्म थे और उसके बाद ठंडे हो गए। पूरे इतिहास में ऐसे शहरों ने अक्सर उन्हें सुरक्षा का मार्जिन प्रदान किया है, जो एक रक्षात्मक निवेशक मांग करता है। कमाई की स्थिरता। मॉर्गन स्टैनली के अनुसार एस एंड पी 500 इंडेक्स में सभी कंपनियों के छियासी प्रतिशत लोगों को उन्नीस सौ तिरानवे से 2002 के दौरान हर साल सकारात्मक कमाई हुई है। इसलिए ग्राहम का कुछ आम स्टॉक पिछले दस वर्षों में कमाई करते हैं। एक वैध परीक्षण बनी हुई है। दूसरी हार को खत्म करने के लिए यह पर्याप्त कठिन है, लेकिन यह इतना भी सीमित नहीं है कि आप अपने विकल्पों को एक छोटे से नमूने में सीमित कर सकें। Dividend record. Standard and Poor's के अनुसार 2003 की शुरुआत में एस एंड पी 500 में तीन सौ चौवन कंपनियों, यानी कुल का इकहत्तर प्रतिशत ने लाभांश का भुगतान किया। 255 से कम कंपनियों ने एक पंक्ति में कम से कम 20 वर्षों के लिए लाभांश का भुगतान नहीं किया है। और एस एंड पी के अनुसार सूचकांक में सत्तावन कंपनियों ने कम से कम लगातार 25 वर्षों से अपने लाभांश को बढ़ाया है। इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वे ऐसा हमेशा के लिए करेंगे, लेकिन यह संकेत एक सुकून की बात है। आय में वृद्धि। साल 2002 में समाप्त होने वाले 10 वर्षों में एस एंड पी 500 में कितनी कंपनियों ने प्रतिवर्ष कम से कम एक तिहाई जो ग्राहम की आवश्यकता के अनुसार अपनी आय में वृद्धि की? मॉर्गन स्टैनली के अनुसार एस एंड पी 500 में दो कंपनियाँ उस परीक्षण से मिली, लेकिन यहाँ ऐसा लगता है कि ग्राहम ने बहुत कम बाधाएँ खड़ी की, जो एक दशक में 33 प्रतिशत संचयी वृद्धि, तीन प्रतिशत औसत वार्षिक वृद्धि से कम है। कम से कम 50 प्रतिशत की प्रति शेयर आय में संचयी वृद्धि 4 प्रतिशत की औसत वार्षिक वृद्धि थोड़ी कम रूढ़िवादी है। एस एंड पी 500 इंडेक्स में 245 से कम कंपनियों ने 2003 की शुरुआत तक उस मापदंड को पूरा नहीं किया, जिससे रक्षात्मक निवेशक को चुनने के लिए पर्याप्त सूची मिले। मॉडरेट पीई अनुपात। ग्राहम खुद को उन शेयरों तक सीमित करने की सलाह देते हैं, जिनकी मौजूदा कीमत पिछले तीन वर्षों में औसत आय से पंद्रह गुना से अधिक नहीं है। अविश्वसनीय रूप से वॉल स्ट्रीट में प्रचलित प्रथा कि आज अगले वर्ष की कमाई नामक किसी चीज़ के द्वारा अपने वर्तमान मूल्य को विभाजित करके शेयरों को मूल्य देने के लिए है, जो कि कभी कभी फॉरवर्ड पीई अनुपात कहलाता है। लेकिन अज्ञात भविष्य की कमाई द्वारा ज्ञात वर्तमान मूल्य को विभाजित करके मूल्य या आय अनुपात व्युत्क्रम करने के लिए निरर्थक है।
काफ़ी समय पहले मनी मैनेजर डेविड ड्रेमैन ने कहा था कि वॉल स्ट्रीट की सर्वसम्मति की कमाई का उनसठ प्रतिशत एक न्यूनतम मूल्य मार्जिन के निशान को याद करता है, जो या तो कम से कम पंद्रह प्रतिशत द्वारा वास्तविक रिपोर्ट की गई कमाई को कम करना या कम करके आंक कर इसमें अपने पैसे का निवेश करना है। आने वाले वर्ष के लिए इन मायोपिक सुथेयर्स ने जो भविष्यवाणी की है, उसका आधार कानूनी रूप से नेत्रहीन लोगों के लिए एक तीरंदाजी टूर्नामेंट में बुलाई को पकड़ने की बजाय पिछले तीन वर्षों में औसत आय से विभाजित वर्तमान मूल्य के ग्राहम के फार्मूले का उपयोग करके अपने आप एक शेयर की कीमत ओब्लिक आय अनुपात की गणना करें। 2003 की शुरुआत में एस के 500 इंडेक्स में कितने स्टॉक थे जिनकी कीमत 2002 की औसत कमाई के 15 गुना अधिक नहीं थी? मॉर्गन स्टैनली के अनुसार कुल एक कंपनियों ने ग्राहम का परीक्षण पास किया था। Moderate price to book ratio. Graham 1.5 से अधिक नहीं की संपत्ति के मूल्य का अनुपात की सिफारिश करते हैं। हाल के वर्षों में कंपनियों के मूल्य का बढ़ता अनुपात फ्रेंचाइज, ब्रांड नेम, पेटेंट और ट्रेडमार्क जैसी अमूर्त संपत्तियों से आया है। चूँकि इन कारकों को पुस्तक मूल्य की मानक परिभाषा से बाहर रखा गया है, इसलिए आज अधिकांश कंपनियों की कीमत ग्राहम के दिनों की तुलना में उच्च मूल्य से पुस्तक गुणकों पर है। मॉर्गन स्टैनली के अनुसार एस एंड पी 500 में 123 कंपनियों की कीमत डेढ़ गुना बुक वैल्यू से कम है। दो कंपनियों में 2.5 से कम मूल्य की बुक अनुपात है। ग्राहम के उस सुझाव के बारे में जो आपने प्राइस टू बुक रेशो द्वारा पीई अनुपात को गुणा करें और देखें कि परिणामी संख्या 22.5 से कम है या नहीं। मॉर्गन स्टैनली के आंकड़ों के आधार पर एस एंड पी 500 में कम से कम 142 स्टॉक प्रारंभिक परीक्षण के रूप में 2003 के प्रारंभिक दौर से गुजर सकते थे, जिनमें Dona Corps, Electronic Data System, Sun Microsystems और वाशिंगटन म्यूचुअल शामिल थे। इसलिए ग्राहम का मिश्रित गुणक अभी भी यथोचित मूल्य वाले शेयरों की पहचान करने के लिए एक प्राथमिक स्क्रीन के रूप में काम करता है। यथोचित परिश्रम। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप एक निवेशक के रूप में कितने रक्षात्मक हैं। ग्राहम के अर्थ में आप जिस काम को स्टॉक में डालते हैं, उसे कम से कम करने की इच्छा रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे चरण हैं जिन्हें आप छोड़ नहीं सकते हैं। अपना होमवर्क करें। www.sec.gov पर एडगार डेटाबेस के माध्यम से आप एक कंपनी की वार्षिक और त्रैमासिक रिपोर्ट के साथ साथ प्रबंधकों के मुआवजे, स्वामित्व और ब्याज के वापसी संघर्षों का खुलासा करने वाले प्रॉक्सी स्टेटमेंट तक पहुंचकर कम से कम पाँच साल का मूल्य पढ़ें।
पड़ोस की जाँच करें। Quick tech dot morning star dot com finance dot Yahoo dot com और क्विकेन डॉट कॉम जैसी वेबसाइटें आसानी से बता सकती है कि किसी कंपनी के कितने प्रतिशत शेयर संस्थानों के स्वामित्व में है। अगर वह 60 प्रतिशत से अधिक कुछ भी बताता है तो एक शेयर मुश्किल में है। यह शायद अनदेखा और अति प्रसिद्ध है। वे वेबसाइटें आपको यह भी बताएँगी कि स्टॉक के सबसे बड़े मालिक कौन हैं। यदि वे धनवान फर्में हैं जो समान शैली में निवेश करती है तो यह एक अच्छा संकेत है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय पंद्रह। उद्यमी निवेशक के लिए स्टॉक का चयन। Hindi audio book dot com. दुनिया की राय के बाद दुनिया में रहना आसान है। हमारे लिए एकांत में रहना भी आसान है, लेकिन महान व्यक्ति वही है जो भीड़ में एकांत की स्वतंत्रता लिए परिपूर्ण मिठास रखता है। Ralph Waldo Emerson. अभ्यास अभ्यास और केवल अभ्यास। म्यूचुअल फंड्स सीरीज़ के संस्थापक मैक्स हेइन ने कहा था कि यरूशलेम तक जाने के लिए कई सड़कें हैं। इस मास्टर स्टॉक पिकर का मतलब था कि शेयरों का चयन करने का उनका अपना मूल्य केंद्रित तरीका एक सफल निवेशक बनने का एकमात्र रास्ता नहीं है। इस अध्याय में हम कई तकनीकों को देखते हैं जो आज के कुछ धन प्रबंधक स्टॉक चुनने के लिए उपयोग करते हैं। सबसे पहले, हालाँकि यह दोहराने के लायक है कि अधिकांश निवेशकों के लिए व्यक्तिगत स्टॉक का चयन करना अनावश्यक है, यदि यह अनुपयुक्त नहीं है तब। तथ्य यह है कि ज़्यादातर पेशेवर स्टॉक पिकिंग का खराब काम करते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि अधिकांश एमेच्योर बेहतर कर सकते हैं। स्टॉक चुनने की कोशिश करने वाले अधिकांश लोग सीखते हैं कि वे उतने अच्छे नहीं हैं जितना उन्होंने सोचा था। सबसे भाग्यशाली लोगों को यह जल्दी पता चलता है, जबकि कम भाग्यशाली लोगों को इसे सीखने में सालों लग जाते हैं। निवेशकों का एक छोटा प्रतिशत अपने स्वयं के शेयरों को चुनने में उत्कृष्टता प्राप्त कर सकता है, लेकिन बाकी सभी को आदर्श रूप से एक इंडेक्स फंड के माध्यम से मदद लेना बेहतर होगा। ग्राहम ने निवेशकों को पहले अभ्यास करने की सलाह दी है, जैसा कि सबसे महान एथलीट और संगीतकार भी अभ्यास करते हैं और हर वास्तविक प्रदर्शन से पहले पूर्वाभ्यास करते हैं। उन्होंने एक साल ट्रैकिंग और स्टॉक, जो कि असली पैसे के साथ नहीं, बल्कि वर्चुअल रूप से खरीदकर शुरू करने का सुझाव दिया है। आजकल आप money control dot com morning star dot com finance dot Yahoo dot com money dot C N N dot com या मार्केटोक्रेसी डॉट कॉम जैसी वेबसाइटों पर पोर्टफोलियो ट्रैकर का उपयोग कर सकते हैं।
वास्तविक धन के साथ प्रयास करने से पहले अपनी तकनीकों का परीक्षण करके आप किसी वास्तविक नुकसान के बिना गलती कर सकते हैं। लगातार व्यापार से बचने के लिए अनुशासन विकसित कर सकते हैं, अपने दृष्टिकोण की तुलना कर सकते हैं, उन अग्रणी मनी मैनेजरों के अलावा, और जानें कि आपके लिए कौन सी तकनीक बेहतर काम करती है। सबसे अच्छा आपके सभी स्टॉक पिक्स के परिणामों पर नज़र रखने से आप यह भूल जाते हैं कि आपके कुछ कुबड़ पलक झपकते ही इसे रोक देंगे, जो आपको अपने विजेताओं और अपने हारे हुए लोगों से सीखने के लिए मजबूर करेगा। एक साल के बाद अपने परिणामों को मापें कि आपने अपने सभी पैसे एस एंड पी पाँच सौ इंडेक्स फंड में कैसे लगाए होंगे। यदि आपको प्रयोग में मज़ा नहीं आया या आपकी पसंद खराब थी तो कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन व्यक्तिगत शेयरों का चयन करना आपके लिए सही नहीं है। अपने लिए एक इंडेक्स फंड खरीदें व स्टॉक खरीदने पर अपना समय बर्बाद करना बंद कर दें। यदि आपने प्रयोग का आनंद लिया है और पर्याप्त रूप से अच्छे रिटर्न अर्जित किए हैं तो धीरे धीरे शेयरों की एक टोकरी को इकट्ठा करें, लेकिन इसे अपने समग्र पोर्टफोलियो के अधिकतम 10 प्रतिशत तक ही सीमित रखें और बाकी को एक इंडेक्स फंड में रखें तथा याद रखें, आप हमेशा इसे तब रोक सकते हैं जब यह आपकी रुचि का न हो या आपके रिटर्न खराब हो जाते हैं। सही स्थानों की तलाश कैसे करें? आपको संभावित रूप से बेहतर स्टॉक की तलाश कैसे करनी चाहिए? आप अध्याय चौदह में सुझाए गए सांख्यिकी फ़िल्टर के साथ स्क्रीन स्टॉक के लिए finance dot Yahoo dot com और मॉर्निंग स्टार डॉट कॉम जैसी वेबसाइटों का उपयोग कर सकते हैं। अधिकांश लोगों के विपरीत कई सर्वश्रेष्ठ पेशेवर निवेशक तब पहली बार किसी कंपनी में दिलचस्पी लेते हैं जब इसकी शेयर की कीमत नीचे आती है, ऊपर नहीं। Tweedy Browne, global fund value के क्रिस्टोफर ब्राउन, ओकमार्क फंड के William Nygren, FPA capital fund के रॉबर्ट रोड्रिगेज और टेरो फंड के रॉबर्ट टेरो सभी का सुझाव है कि वॉल स्ट्रीट जर्नल में नए बावन सप्ताह के बेचारों की दैनिक सूची देखें। यह आपको उन शेयरों जो अप्रयुक्त या अप्रमाणित है और इस प्रकार यह आपकी धारणा बदलते समय उच्च रिटर्न की संभावनाएँ प्रदान करते हैं। डेविस फंड्स के क्रिस्टोफर डेविस और लेग मेसन वैल्यू ट्रस्ट के विलियम मिलर निवेशित पूंजी या आरओआईसी पर बढ़ते हुए रिटर्न को देखना पसंद करते हैं। यह मापने का एक तरीका है कि कंपनी कितनी कुशलता से, जिसे वारेन बफेट ने मालिक की कमाई कहा है, उत्पन्न करती है। अब तुलना या जिस कीमत पर इसी तरह के व्यवसायों को वर्षों से अधिग्रहित किया गया है की जाँच करके ओकमार्क के नाइजरेन और लॉन्गलिफ पार्टनर के ओमेसन हॉकिंग जैसे प्रबंधकों को एक बेहतर पुश मिलता है, जो किसी कंपनी के डिवीजनों के लायक होता है। एक व्यक्तिगत निवेशक के लिए यह श्रम साध्य और कठिन काम है। कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट में बिज़नेस सेगमेंट फुटनोट को देखकर शुरू करें, जो आमतौर पर औद्योगिक क्षेत्र, राजस्व और प्रत्येक सहायक की कमाई को सूचीबद्ध करता है। फिर उन्हीं उद्योगों में अपनी कंपनियों के उदाहरणों के लिए फैक्टिवा, प्रोक्वेस्ट या लेक्सिस नेक्सिस जैसे समाचार डेटाबेस खोजें जो हाल ही में हासिल किए गए हैं। अपनी पिछली वार्षिक रिपोर्टों का पता लगाने के लिए S E C dot G O V पर एडगार डेटाबेस का उपयोग करके आप उन अधिग्रहित कंपनियों की कमाई के लिए खरीद मूल्य का अनुपात निर्धारित करने में सक्षम हो सकते हैं। फिर आप उस अनुपात को यह अनुमान लगाने के लिए लागू कर सकते हैं कि जिस कंपनी की आप जाँच कर रहे हैं, उसके समान विभाजन के लिए एक कारपोरेट अधिग्रहणकर्ता कितना भुगतान कर सकता है। कंपनी के प्रत्येक डिवीजनों का इस तरह से अलग अलग विश्लेषण करके आप यह देखने में सक्षम हो जाते हैं कि वे मौजूदा स्टॉक मूल्य से अधिक मूल्य के हैं या नहीं। लॉन्गलिफ के हाकिंस को यह पसंद है कि वे 60 सेंट डॉलर कहते हैं या जिस कंपनियों का स्टॉक 60 या उससे कम मूल्य पर कारोबार कर रहा है, जिस पर वह व्यवसायों का मूल्यांकन करता है, यह ग्राहम की सुरक्षा प्रदान करने में मदद करता है। बॉस कौन है? अंत में, अधिकांश अग्रणी पेशेवर निवेशक यह देखना चाहते हैं कि एक कंपनी ऐसे लोगों द्वारा चलाई जाती है जो ओकमार्क के विलियम न्यागेन के शब्दों में मालिकों की तरह सोचते हैं, न कि केवल प्रबंधकों की तरह। दो सरल परीक्षण, क्या कंपनी के वित्तीय विवरण आसानी से समझ में आते हैं या वे आपत्ति से भरे हैं? क्या नॉन रिकरिंग या असाधारण या असामान्य शुल्क है या क्या उन्हें पुनरावृत्ति की एक बुरी आदत है? लॉन्गलीफ के मेसन हाकिंस कॉरपोरेट प्रबंधकों के लिए बताते हैं, जो अच्छे साथी हैं, यह मानते हुए कि वे समस्याओं के बारे में स्पष्ट रूप से संवाद करते हैं। उनके पास वर्तमान और भविष्य के नकदी प्रवाह को आवंटित करने के लिए स्पष्ट योजनाएँ होती है और कंपनी के स्टॉक में खुद के बड़े आकार के दांव होते हैं। लेकिन अगर प्रबंधक व्यवसाय को छोड़ स्टॉक की कीमत के बारे में अधिक बात करते हैं, टोरे फंड के रॉबर्ट टोरे चेतावनी देते हैं, हम रुचि नहीं रखते हैं। डेविस फंड्स के क्रिस्टोफर डेविस उन फर्मों का समर्थन करते हैं जो स्टॉक विकल्पों को जारी करने की सीमा को तीन प्रतिशत तक सीमित करती है। वेनगार्ड प्राइम फंड में हावर्ड शाह यह ट्रैक करते हैं कि कंपनी ने एक साल पहले क्या कहा था और उसका आगे क्या परिणाम हुआ। हम न केवल यह देखना चाहते हैं कि प्रबंधक शेयर धारकों के साथ ईमानदार हैं, बल्कि यह भी कि वे खुद के साथ ईमानदार हैं या नहीं। भले ही आप केवल कुछ शेयरों के मालिक हों, फिर भी आप एक कंपनी के नियमित रूप से निर्धारित सम्मेलन कॉल पर शेड्यूल का पता लगाने के लिए कॉरपोरेट मुख्यालय में निवेशक संबंध विभाग को कॉल करें या कंपनी की वेबसाइट पर जाएँ। एफपीए कैपिटल फंड के रॉबर्ट रॉड्रिगज कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट के पिछले पृष्ठ पर जाते हैं, जहाँ इसके ऑपरेटिंग डिवीजनों के हेड्स सूचीबद्ध हैं। यदि उन नामों में पहले से बहुत अधिक टर्नओवर है, जो कि एक नए सीईओ के वर्तमान कार्यकाल के एक या दो साल में आए हैं, तो शायद यह एक अच्छा संकेत है। वह मृत लकड़ी की सफ़ाई कर रहा है। लेकिन अगर उच्च टर्नओवर तो यह टर्न राउंड शायद उथल पुथल में बदल सकता है।
रास्ते पर अपनी नज़र बनाए रखें। यरूशलेम के लिए इससे भी ज़्यादा सड़कें हैं। कुछ प्रमुख पोर्टफोलियो मैनेजर, जिसे ड्रेमन वैल्यू मैनेजमेंट के डेविड ड्रेमन और थर्ड एवेन्यू फंड्स के मार्टिन विट्समैन, बहुत कम संपत्ति, कमाई या नकदी प्रवाह पर बेचने वाली कंपनियों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। अन्य राइस फंड्स के चार्ल्स राइस और Fidelity low priced stock fund के जोएल टिलास्ट की तरह छोटी कंपनियों के शिकार करते हैं। एक तकनीक जो मददगार हो सकती है, यह देखें कि कौन से प्रमुख व्यावसायिक प्रबंधक आपके द्वारा खरीदे गए शेयरों के मालिक हैं। यदि एक या दो नाम बदलते हैं, यदि एक या दो नाम बदलते रहते हैं तो उन फंड्स कंपनियों की वेबसाइट पर जाएँ और उनकी हाल की रिपोर्ट डाउनलोड करें। यह देखकर कि इन निवेशकों के पास कौन से अन्य शेयर हैं। आप इस बारे में अधिक जान सकते हैं कि उनमें क्या गुण है। प्रबंधकों की टिप्पणी पढ़कर आप यह जान सकते हैं कि कैसे अपने दृष्टिकोण में सुधार करने के लिए कौन से क्षेत्र पर विचार कर सकते हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वे स्टॉक चुनने में किन तकनीकों का उपयोग करते हैं। सफल निवेश करने वाले पेशेवरों में दो चीज़ें समान होती है। पहली, वे अनुशासित और सुसंगत है। जब वे अपरिहार्य होते हैं, तब भी अपना दृष्टिकोण बदलने से वे इनकार करते हैं। दूसरा, वे इस बारे में बहुत सोचते हैं कि वे क्या करते हैं और कैसे करते हैं, लेकिन वे इस बात पर बहुत कम ध्यान देते हैं कि बाज़ार क्या कर रहा है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, convertible issues और warrants, Hindi audio book dot com. बदलाव का जोश। हालाँकि कन्वर्टिबल बॉन्ड्स को बॉन्ड कहा जाता है, लेकिन वे स्टॉक की तरह व्यवहार करते हैं, ऑप्शन की तरह काम करते हैं और अस्पष्टता से बंद हो जाते हैं। यदि आपके पास कन्वर्टिबल बॉन्ड्स हैं तो आपके पास एक ऑप्शन भी है। आप या तो बॉन्ड रख सकते हैं और उस पर ब्याज अर्जित करना जारी रख सकते हैं, या आप इसे पूर्व निर्धारित अनुपात में जारी करने वाली कंपनी के सामान्य स्टॉक के लिए विनिमय कर सकते हैं, क्योंकि एक ऑप्शन अपने मालिक को किसी निश्चित समय पर एक निश्चित अवधि में दूसरी सुरक्षा खरीदने या बेचने का अधिकार देता है। क्योंकि वे स्टॉक में एक्सचेंजेबल हैं, इसलिए ये कंपेरेटेबल बॉन्ड्स की तुलना में कम ब्याज दर प्रदान करते हैं। दूसरी ओर, अगर किसी कंपनी के शेयर की कीमत बढ़ जाती है तो उस स्टॉक में एक कन्वर्टिबल बॉन्ड एक कन्वेंशनल बॉन्ड की तुलना में बेहतर प्रदर्शन करेगा।
उन्नीस सौ सत्तावन से 2002 के दौरान इवडसन एसोसिएशन के अनुसार कन्वर्टिबल बॉन्ड्स ने स्टॉक की तुलना में स्थिर कीमतों और उथले घाटे के साथ कुल रिटर्न से 8.3 प्रतिशत की कम वार्षिक औसत रिटर्न अर्जित की। शेयरों की तुलना में अधिक आय कम जोखिम नहीं है। यह आश्चर्य है कि वॉल स्ट्रीट के लोगों ने अक्सर कन्वर्टिबल्स को दोनों दुनिया के सर्वश्रेष्ठ निवेश के रूप में वर्णित किया है, लेकिन बुद्धिमान निवेशक जल्दी ही महसूस कर लेते हैं कि कन्वर्टिबल अधिकांश अन्य बॉन्डों की तुलना में कम आय और अधिक जोखिम प्रदान करते हैं। इसलिए वे एक ही तर्क से और समान न्याय के साथ दोनों दुनिया के सबसे बुरे निवेश कहे जाते हैं। आप किस पक्ष में आते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप उनका उपयोग कैसे करते हैं। सच में कन्वर्टिबल्स बॉन्ड की तुलना में स्टॉक की तरह अधिक कार्य करते हैं। कन्वर्टिबल्स पर रिटर्न लगभग तिरासी प्रतिशत एस एंड पी पाँच सौ स्टॉक इंडेक्स से संबंधित है, जो ट्रेजरी बॉन्ड के प्रदर्शन से केवल 30 प्रतिशत संबंधित है। इस प्रकार बॉन्ड्स को तब कन्वर्ट किया जाता है जब अधिकांश बॉन्ड अपनी स्थिति बदलते हैं। बॉन्ड में अपनी अधिकांश या सभी संपत्तियों के साथ रूढ़िवादी निवेशक के लिए कन्वर्ट्स डाइवर्सिफाइड बंडल को जोड़ने से स्टॉक में सीधे निवेश करने का डरावना कदम उठाए बिना स्टॉक जैसे रिटर्न की तलाश का एक समझदार तरीका है। आप कन्वर्टिबल बॉन्ड्स को स्टॉक फॉर चिकन कह सकते हैं। जैसा कि एडवेंट कैपिटल मैनेजमेंट के convertible expert F Barry Nelson बताते हैं, ग्राहम के दिनों से लेकर अब तक यह लगभग 200 बिलियन डॉलर का बाज़ार हो चुका है। अधिकांश कन्वर्टिबल्स अब सात से दस साल तक की सीमा के मध्यम अवधि के हैं, लगभग आधे निवेश ग्रेड हैं और कई इश्यूज़ पर अब कुछ कॉल प्रोटेक्शन होता है। इन सभी कारकों ने उन्हें जो वे करते थे, उससे कम जोखिम भरा बना दिया है। जब तक आप इस क्षेत्र में अकेले एक लाख डॉलर निवेश करने में सक्षम नहीं होते हैं, तब तक छोटे कन्वर्टिबल बॉन्ड्स का व्यापार करना और डाइवर्सिफिकेशन अव्यवहारिक है। सौभाग्य से आज के बुद्धिमान निवेशक के पास low cost convertible bonds fund खरीदने का सुविधाजनक उपहार है। फिडेलिटी और वेंगार्ड्स एक प्रतिशत वार्षिक खर्च पर म्यूचुअल फंड की पेशकश करते हैं, जबकि कई क्लोज्ड एंड फंड्स भी उचित कीमत पर उपलब्ध है। वॉल स्ट्रीट पर क्यूटनेस और कॉम्प्लेक्सिटी हाथों हाथ चली जाती है, जब इसमें कोई कन्वर्टिबल पर अपवाद न हो। इसके लिए निवेशकों के लिए नई किस्मों में L Y O N S E L K S E Y E S P E R C S M I P S C H I P S और Y E E L D S जैसे संक्षिप्त उपनामों के साथ सिक्योरिटीज़ की एक बड़ी श्रृंखला उपलब्ध है। ये जटिल सिक्योरिटीज़ आपके संभावित नुकसान के लिए एक सुरक्षित फ्लोर बनाती है, ताकि आपका नुकसान ज़्यादा न हो सके।
लेकिन साथ ही साथ ये आपके संभावित मुनाफे को भी रोकती है और जो अक्सर आपको एक निश्चित तारीख पर आम स्टॉक में बदलने के लिए मजबूर करती है। अधिकांश निवेशों की तरह आप इसमें से भी एक सील्ड को न खरीद कर नुकसान के सामने खुद को डाल सकते हैं, लेकिन समझदारी इसी में है कि आप अपने पोर्टफोलियो को पूरी विविधता के साथ निवेश करें। इसमें कुछ नकदी में, कुछ बॉन्ड में और कुछ अमेरिकी और विदेशी शेयरों में, ताकि आपका पोर्टफोलियो किसी भी संकट से निकलकर आगे बढ़ सके और आपके सपने को पूरा करने में आपका साथ दे। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय सत्रह। चार अत्यंत शिक्षाप्रद मामले, Hindi audio book dot com. बुद्धि के देवता वोडेन विनाश के राजा के पास गए और उनसे हाथ जोड़कर यह जानने की मांग की कि अराजकता पर कैसे नियंत्रण हो सकता है। विनाश ने कहा, मुझे अपनी बाईं आँख दे दें, तब मैं आपको इसका जवाब बताऊँगा। बिना किसी हिचकिचाहट के बुद्धि के देवता वोडेन ने अपनी बाईं आँख निकालकर उन्हें दे दी और कहा, अब मुझे बताइए। विनाश के राजा ने कहा कि जो रहस्य है, उसे आप दोनों आँखों से देख सकते हैं। जॉन गार्डनर। और अधिक परिवर्तन। पहला, एक ओवरप्राइज्ड विशालकाय। दूसरा, एक साम्राज्य निर्माण समूह। तीसरा, एक विलय जिसमें एक छोटी फर्म ने एक बड़ा काम संभाला। चौथा, मूल रूप से बेकार कंपनी में शेयरों की प्रारंभिक सार्वजनिक पेशकश। पिछले कुछ वर्षों में ग्राहम के कुछ उच्च नए मामलों को एक नया विश्वकोश प्रदान किया गया है। यहाँ इसका एक नमूना है। ल्यूसेंट पारदर्शी नहीं है। साल 2000 के मध्य में ल्यूसेंट टेक्नोलॉजीज़ इंक के पास किसी अन्य अमेरिकी स्टॉक की तुलना में अधिक निवेशक थे, जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन एक बिलियन डॉलर के साथ यह अमेरिका में बारहवीं सबसे मूल्यवान कंपनी थी। क्या यह विशाल मूल्यांकन उचित था? 30 जून 2000 को समाप्त वित्तीय तिमाही में ल्यूसेंट की वित्तीय रिपोर्ट की कुछ मूल बातों पर नज़र डालते हैं। ल्यूसेंट की रिपोर्ट के एक निकट रीडिंग में एक अनुत्तरित टेलीफोन स्विच बोर्ड की तरह खतरे की घंटी बजती है, जो इस प्रकार है। ल्यूसेंट ने 4.8 बिलियन डॉलर में एक ऑप्टिकल उपकरण आपूर्तिकर्ता क्रोमेटिक्स नेटवर्क्स को खरीदा था, जिसकी 4.2 बिलियन डॉलर गुडविल या बुक मूल्य से ऊपर की लागत थी। क्रोमेटिक्स में 150 कर्मचारी थे, लेकिन इसका कोई ग्राहक नहीं था और साथ में इसका राजस्व भी शून्य था, इसलिए गुडविल शब्द अपर्याप्त लगता है। शायद होप चेस्ट शब्द अधिक सटीक है। यदि क्रोमेटिक के एम्ब्रोयन प्रोडक्ट्स ने काम नहीं किया तो ल्यूसेंट को गुडविल को उल्टना होगा और भविष्य की कमाई के लिए इसे चार्ज करना होगा।
दूसरी, एक फुटनोट ने खुलासा किया कि ल्यूसेंट ने अपने उत्पादों के खरीदारों को 1.5 बिलियन डॉलर का उधार दिया था। अपने ग्राहकों को कहीं और उधार लिए पैसे की गारंटी में ल्यूसेंट भी 350 मिलियन डॉलर के लिए हुक पर था। इन ग्राहक लोन की कुल संख्या एक वर्ष में दोगुनी हो गई थी। यह हमें बताता है कि ल्यूसेंट के उत्पादों को खरीदने के लिए खरीदार नकदी से बाहर चले गए थे। क्या होगा अगर वे अपने ऋण का भुगतान करने के लिए नकदी से बाहर भाग गए? अंत में ल्यूसेंट ने नए सॉफ्टवेयर को कैपिटल एसेट के रूप में विकसित करने की लागत का इलाज किया, बल्कि एक एसेट के बजाय यह एक रूटीन बिज़नेस एक्सपेंस नहीं था जो कमाई से आना चाहिए। निष्कर्ष, अगस्त 2001 में ल्यूसेंट ने क्रोमेटिक्स डिवीज़न को बंद कर दिया, क्योंकि इसके उत्पादों ने केवल दो ग्राहकों को ही आकर्षित किया। वित्तीय वर्ष 2001 में ल्यूसेंट को 16.2 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। वित्तीय वर्ष 2002 में इसने 11.9 अरब डॉलर का और नुकसान किया। उन नुकसानों में खराब ऋण और ग्राहक वित्त पोषण के लिए प्रावधान में 3.5 बिलियन डॉलर गुडविल से संबंधित हानि, गुडविल से संबंधित हानि में 4.1 बिलियन और कैपिटल सॉफ्टवेयर से संबंधित तीन सौ बासठ मिलियन डॉलर। ल्यूसेंट का स्टॉक 30 जून 2000 को इक्यावन पॉइंट ज़ीरो छः दो डॉलर पर व 2002 में 1.26 डॉलर, जो दो ढाई साल में बाज़ार मूल्य में लगभग 190 बिलियन डॉलर के नुकसान पर बंद हुआ। अधिग्रहण के जादूगर। टाइको इंटरनेशनल लिमिटेड का वर्णन करने के लिए हम केवल विंस्टन चर्चिल को पैराफेयर कर सकते हैं और कह सकते हैं कि इतना सारा तो इतने कम लोगों ने कभी नहीं बेचा। उन्नीस सौ सतानवे से 2001 तक इस बरमुडा आधारित समूह ने टाइको स्टॉक के शेयरों में सबसे अधिक सैंतीस बिलियन डॉलर से अधिक का खर्च किया। इमेल्डा मार्कोस के अनुसार यह इसके लिए जूते खरीदने जितना ही आसान बन गया था। अकेले वित्तीय वर्ष 2000 में अपनी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार टाइको ने लगभग 200 कंपनियों का अधिग्रहण किया, जिसकी हर दूसरे दिन एक से अधिक की औसत थी। परिणाम, टाइको में तेज़ी से वृद्धि हुई, जिसका राजस्व पाँच सालों में 7.6 बिलियन डॉलर से 34 बिलियन डॉलर हो गया और ऑपरेटिंग इनकम चार सौ छिहत्तर मिलियन डॉलर के नुकसान के साथ 6.2 बिलियन का लाभ हुआ। कोई आश्चर्य नहीं कि कंपनी का 2001 के अंत में कुल स्टॉक मार्केट वैल्यू 114 बिलियन डॉलर था, लेकिन टाइको के वित्तीय विवरण कम से कम इसके विकास के रूप में थे। लगभग हर साल उन्होंने अधिग्रहण संबंधी शुल्कों में सैकड़ों मिलियन डॉलर दिखाए। ये खर्च तीन मुख्य श्रेणियों में चले गए। पहला, विलय या पुनर्गठन या अन्य नगण्य लागत। दूसरा, लंबे समय तक संपत्ति की हानि के लिए शुल्क। और तीसरा, खरीद प्रक्रिया अनुसंधान और विकास में राइट ऑफ़। संक्षिप्त में इन्होंने पहले तो मूर्खों की तरह प्रभार का उल्लेख किया, दूसरा चिल्ला के रूप में और तीसरा वॉपी परेड के रूप में। आइए जानते हैं कि ये समय के साथ कैसे दिखे।
जैसा कि आप देख सकते हैं, मारन शुल्क, जो कि गैर अनुमानित माना जाता है, पाँच वर्षों में से चार में दिखाया गया, जो कुल मिलाकर 2.5 बिलियन डॉलर था। चिल्ला ने कालानुक्रमिक रूप से वृद्धि करके 700 मिलियन डॉलर से अधिक की राशि प्राप्त की। वुपी प्रेड से एक और आधा बिलियन डॉलर आया। अब बुद्धिमान निवेशक पूछेगा, यदि टाइको की वृद्धि दर अधिग्रहण की रणनीति इतनी साफ़ सुथरी थी तो यह कैसे हुआ कि एक साल में औसतन साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर खर्च करने पड़े? पहला, अगर जैसा कि स्पष्ट है, टाइको चीज़ों को बनाने का व्यवसाय नहीं करता था, बल्कि अन्य कंपनियों को खरीदने का व्यवसाय करता था जो चीज़ें बनाती है तो इसके मोरन पर नॉन क्रीकिंग का आरोप क्यों लगाया गया? क्या वे व्यवसाय करने की कि टाइको की सामान्य लागतों का हिस्सा नहीं थे? दूसरा, और हर साल की कमाई को जोड़ते हुए पिछले अधिग्रहणों के लिए लेखांकन शुल्क के साथ कौन बता सकता है कि अगले साल क्या होगा? वास्तव में एक निवेशक यह भी नहीं बता सकता कि टाइको की पिछली कमाई क्या थी। 1999 में अमेरिकी प्रतिभूति और विनिमय आयोग द्वारा एक लेखा समीक्षा के बाद टाइको ने उन्नीस सौ अट्ठानवे के खर्चों में दो सौ सत्तावन मिलियन डॉलर को मोरन शुल्कों से जोड़ दिया, जिसका अर्थ है कि उन गैर बकाया लागतों की वास्तव में उस वर्ष भी पुनरावृत्ति हुई थी। उसी समय कंपनी ने अपने मूल रूप से 1999 के कामों को फिर से शुरू कर दिया, जिससे मोरन नौ सौ उनतीस मिलियन डॉलर तक गिर गया, जबकि चिला 507 मिलियन डॉलर तक पहुँच गया था। टाइको स्पष्ट रूप से आकार में बढ़ रहा था, लेकिन क्या यह अधिक लाभदायक था? यह बात कोई बाहरी व्यक्ति सुरक्षित रूप से नहीं बता सकता था। निष्कर्ष, वित्तीय वर्ष 2002 में टाइको को 9.4 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। स्टॉक, जो वर्ष 2001 के अंत में अट्ठावन डॉलर पर बंद हुआ था 2002 में 17.08 डॉलर पर लुढ़क गया, जो 12 महीनों में इकहत्तर प्रतिशत की स्पष्ट हानि थी। स्वावलंबी नाबालिग। 10 जनवरी 2000 को अमेरिका ऑनलाइन इंक और टाइम वार्नर इंक ने घोषणा की कि वे शुरू में एक सौ छप्पन बिलियन डॉलर के मूल्य वाले सौदे में विलय करेंगे। 31 दिसंबर 1999 तक एओएल के पास संपत्ति में 10.3 बिलियन डॉलर थे और पिछले 12 महीनों में इसका राजस्व 5.7 बिलियन डॉलर था। दूसरी ओर, टाइम वार्नर के पास संपत्ति इक्यावन बिलियन डॉलर और राजस्व 27.3 बिलियन डॉलर था। टाइम वार्नर एक को छोड़कर किसी भी माप से एक बहुत बड़ी कंपनी थी, जो था अपने स्टॉक का मूल्यांकन, क्योंकि अमेरिका ऑनलाइन ने इंटरनेट उद्योग में निवेश करके निवेशकों को चौंका दिया था, लेकिन इसके शेयर ने अपनी कमाई में एक गुना की बढ़ोतरी दर्ज की है। टाइम वार्नर के स्टॉक, केबल टीवी, फ़िल्में, संगीत और पत्रिकाओं का लगभग 50 गुना कमाई के साथ बेचा गया।
सौदे की घोषणा करते हुए दोनों कंपनियों ने इसे सामानों का रणनीतिक विलय कहा। टाइम वार्नर के अध्यक्ष गेराल्ड एम लेविन ने घोषणा की कि एओएल टाइम वार्नर से जुड़े सभी के लिए अवसर असीम है। सभी के लिए, उन्होंने कहा, जो इसके शेयर धारक हैं, उनके लिए भी। उन्वादीपूर्ण तरीके से उनके स्टॉक को अंततः इंटरनेट डार्लिंग का कैच मिल सकता था। इसके लिए टाइम वार्नर के शेयर धारकों ने इस सौदे को भारी मंजूरी दी थी, लेकिन उन्होंने कुछ बातों की अनदेखी की है, जो ये है, पहली, यह बराबरी का विलय अमेरिका ऑनलाइन के शेयर धारकों को संयुक्त कंपनी का 55 प्रतिशत देने के लिए डिज़ाइन किया गया था, भले ही टाइम वार्नर पाँच साल बड़ा था। दूसरा, तीन साल में दूसरी बार अमेरिकी प्रतिभूति और विनिमय आयोग जाँच कर रहा था कि क्या अमेरिका ऑनलाइन विपणन लागतों के लिए अनुचित रूप से जिम्मेदार है। तीसरा, अमेरिका ऑनलाइन की कुल संपत्ति का लगभग आधा, यानी 4.9 बिलियन डॉलर का उपलब्ध सेल फॉर इक्विटी इक्विटी प्रतिभूतियों से बना था। यदि सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाले टेक्नोलॉजी शेयरों की कीमतें गिर गई तो इससे कंपनी के परिसंपत्ति आधार का बहुत अधिक नुकसान हो सकता है। निष्कर्ष 11 जनवरी 2001 को दोनों कंपनियों ने अपने विलय को अंतिम रूप दिया। एओएल टाइम वार्नर इंक ने 2001 में 4.9 बिलियन डॉलर खो दिए और एक निगम द्वारा दर्ज किए गए अब तक के सबसे घिनौने नुकसान में शामिल 2002 में एक और अट्ठानवे बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। अधिकांश नुकसान अमेरिका ऑनलाइन के मूल्य को लिखने से हुआ। 2002 के अंत तक जिन शेयर धारकों के लिए लेविन ने असीमित अवसरों की भविष्यवाणी की थी, उनके पास अपने शेयरों के मूल्य में लगभग 80 प्रतिशत नुकसान दिखाने के अलावा कुछ नहीं था। क्या आप किंडन गार्डन में निवेश कर सकते हैं? 20 मई 1999 को ई टॉयज इंक ने अपने स्टॉक का 8 प्रतिशत हिस्सा जनता को बेच दिया। वॉल स्ट्रीट के सबसे प्रतिष्ठित निवेश बैंकों में से चार, Goldman Sachs and company, Blackstone Robertson Stephens, Donaldson Lufkin और जेनरेट और मेरिल लिंच एंड कंपनी, जो 20 डॉलर पर तिरासी लाख बीस हज़ार डॉलर के शेयरों से, जो 20 डॉलर पर तिरासी लाख बीस हज़ार डॉलर के शेयरों से कम है। कारोबार के पहले दिन में छिहत्तर पॉइंट पाँच छः दो पाँच डॉलर पर दो सौ बयासी पॉइंट आठ प्रतिशत की बढ़त के साथ स्टॉक तेज़ी से बढ़ा। उस कीमत पर ई टॉयज का बाज़ार मूल्य 7.8 बिलियन डॉलर था। उस कीमत के लिए खरीदारों को किस तरह का व्यवसाय मिला? पिछले वर्ष में ई टॉयज की बिक्री में बयालीस सौ इकसठ प्रतिशत की वृद्धि हुई और इसने अकेले पिछली तिमाही में पिचहत्तर हज़ार ग्राहक नए जोड़े। लेकिन अपने 20 महीनों के कारोबार में ई टाइस ने कुल 30.6 मिलियन डॉलर की बिक्री की थी, जिस पर उसने 30.8 मिलियन डॉलर का शुद्ध घाटा दिखाया था, जिसका अर्थ था हर डॉलर के खिलौने को बेचने के लिए दो डॉलर खर्च कर रहा था।
आईपीओ प्रोस्पेक्टस ने भी यह खुलासा किया कि ई टॉयस एक और online operation, baby centre Inc, जो प्राप्त करने के लिए ऑफ़र की कुछ आय का उपयोग करेगा, जिसने पिछले वर्ष की तुलना में 4.8 मिलियन डॉलर में 4.5 मिलियन का नुकसान उठाया था। और ई टायस अपने प्रबंधन के लिए भविष्य में जारी करने के लिए सामान्य स्टॉक में 40.6 मिलियन शेयर 40.6 मिलियन शेयर आरक्षित करेंगे। इसलिए अगर ई टाइस ने अभी पैसा कमाया है तो उसकी शुद्ध आय को 102 मिलियन शेयरों के बीच नहीं, बल्कि 143 मिलियन के बीच विभाजित करना होगा, जो भविष्य की कमाई को प्रति एक तिहाई से कम करके करना होगा। टाइस आर के साथ ई टाइस की तुलना चौंकाने वाला है। पूर्ववर्ती तीन महीनों में टॉयस आय ने शुद्ध आय में 27 मिलियन डॉलर कमाए थे और एक पूरे वर्ष में ई टाइस की तुलना में 70 गुना अधिक माल बेचा था। और फिर भी शेयर बाज़ार टॉयज are की तुलना में लगभग दो बिलियन डॉलर अधिक है। निष्कर्ष, 7 मार्च 2001 को सार्वजनिक कंपनी के रूप में अपने संक्षिप्त जीवन में तीन सौ अट्ठानवे मिलियन डॉलर से अधिक का शुद्ध घाटा उठाने के बाद दिवालियापन सुरक्षा के लिए ई टाइस ने मामला दर्ज किया। स्टॉक, जो अक्टूबर 1999 में छियासी डॉलर प्रति शेयर के स्तर पर था, आखिरी बार एक पैसे के लिए कारोबार किया गया था। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय 18 कंपनियों के आठ जोड़ों की तुलना। जो चीज़ है, वह वही है जो होगी, और जो किया जाता है, वह वह है जो किया जाएगा। और सूर्य के नीचे कोई नई चीज़ नहीं है। क्या कोई ऐसी चीज़ है जिसके बारे में यह कहा जा सकता है कि देखें, यह नया है। यह तो पहले से ही पुराने समय का है जो हमारे सामने है। धर्म ग्रंथ बता दें कि ग्राहम ने क्लासिक राइटअप तकनीक का उपयोग करते हुए आठ जोड़ी कंपनियों का क्लासिक राइटअप किया है, जिसे करने के लिए उन्होंने कोलंबिया बिज़नेस स्कूल और New York institute of finance में अपने व्याख्यान में बीड़ा उठाया था। ध्यान रखें कि ये सारांश निर्दिष्ट समय पर ही इन शेयरों का वर्णन करते हैं। सस्ते स्टॉक बाद में अत्यधिक महँगे हो सकते थे और महँगे स्टॉक सस्ते हो सकते थे। अपने जीवन के किसी बिंदु पर लगभग हर शेयर एक सौदा है। एक और समय पर यह महँगा होगा। यद्यपि अच्छी और बुरी दोनों प्रकार की कंपनियाँ हैं, लेकिन अच्छे स्टॉक जैसी कोई चीज़ नहीं है। केवल अच्छे स्टॉक की कीमतें हैं जो आते हैं और जाते हैं।
Pair one, Cisco and Sysco. 27 मार्च 2000 को सिस्को सिस्टम इंक दुनिया का सबसे मूल्यवान निगम बन गया था, क्योंकि इसके शेयर ने कुल मूल्य में 548 बिलियन डॉलर की कमाई की। सिस्को जो उपकरण बनाता है, जो इंटरनेट पर डेटा को निर्देशित करता है, जिसने पहले पहल अपने शेयरों को 10 साल पहले जनता को बेचा था। यदि आपने प्रारंभिक पेशकश में सिस्को का स्टॉक खरीदा था और उसे रखा था तो आपको एक पागल व्यक्ति द्वारा बनाई गई टंकण त्रुटि से लाभ होगा। एक लाख तीन हज़ार छह सौ सतानवे प्रतिशत या दो सौ सत्रह प्रतिशत औसत वार्षिक रिटर्न। अपने पिछले चार राजकोषीय तिमाहियों में सिस्को ने राजस्व में 14.9 बिलियन डॉलर और कमाई में 2.5 बिलियन डॉलर का उत्पादन किया था। यह स्टॉक 219 गुना सिस्को की शुद्ध आय पर कारोबार कर रहा था, जो कि एक बड़ी कंपनी के लिए सबसे अधिक मूल्य आय अनुपात में से एक था। तब सिस्को कॉरपोरेशन, जो संस्थागत रसोइयों में भोजन की आपूर्ति करती थी, जो इस कारोबार को 30 वर्षों से सार्वजनिक रूप से करती आ रही थी। अपनी पिछली चार तिमाहियों में सिस्को ने 17.7 बिलियन डॉलर राजस्व की सेवा की। सिस्को की तुलना में लगभग 20 प्रतिशत अधिक, लेकिन शुद्ध आय में केवल चार सौ सत्तावन मिलियन डॉलर, जो 11.7 बिलियन डॉलर के बाज़ार मूल्य के साथ सिस्को के शेयरों ने 26 गुना आय पर कारोबार किया, जो कि बाज़ार के औसत पीई अनुपात से 31 अंक नीचे था। एक ठेठ निवेशक के साथ शब्द संघ का खेल शायद इस तरह से चला होगा। प्रश्न, जब मैं सिस्को सिस्टम कहता हूँ तो आपके दिमाग में कौन सी चीज़ें आती है? उत्तर, इंटरनेट, भविष्य का उद्योग, महान स्टॉक, गर्म स्टॉक आदि। इससे पहले कि यह और अधिक बढ़ जाए, क्या मैं कुछ खरीद सकता हूँ? प्रश्न, और सिस्को कॉरपोरेशन के बारे में? उत्तर, विवरण ट्रकों, sloppy joes, shepherd pie, school lunch, अस्पताल का खाना आदि। ओह, धन्यवाद, मैं अब भूखा नहीं हूँ। यह अच्छी तरह से स्थापित है कि लोग अक्सर बड़े पैमाने पर भावनात्मक इमेजरी के आधार पर शेयरों को एक मानसिक मूल्य प्रदान करते हैं, जो कि कंपनियाँ पैदा करती है, लेकिन बुद्धिमान निवेशक हमेशा गहराई से देखता है। यहाँ सिस्को और सेस्को के वित्तीय वक्तव्यों में संदेहजनक बात नज़र आई है। पहली, राजस्व और आय में सिस्को की अधिकांश वृद्धि अधिग्रहणों से हुई। अकेले सितंबर के बाद से सिस्को ने 11 अन्य कंपनियों को खरीदने के लिए 10.2 बिलियन डॉलर का भुगतान किया था। इतनी जल्दी एक साथ इतनी सारी कंपनियों को कैसे मनाया जा सकता है? इसके अलावा पिछले छह महीनों में सिस्को की आय का लगभग एक तिहाई अपने व्यवसायों से नहीं आया था, बल्कि इसके अधिकारियों और कर्मचारियों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले स्टॉक विकल्पों पर कर कम होने से सिस्को ने 5.8 बिलियन डॉलर का निवेश प्राप्त किया था।
फिर 6 बिलियन डॉलर और अधिक खरीदा। क्या यह इंटरनेट कंपनी थी या म्यूचुअल फंड? क्या होगा अगर उन निवेशों ने ऊपर जाना बंद कर दिया? दूसरा, सिस्को ने भी इसी अवधि में कई कंपनियों का अधिग्रहण किया था, लेकिन केवल 130 मिलियन डॉलर का भुगतान किया। सिस्को के इनसाइडर्स के लिए स्टॉक ऑप्शन कुल मिलाकर केवल 1.5 प्रतिशत शेयर बकाया है, बजाय सिस्को में 6.9 प्रतिशत के। यदि अंदरूनी सूत्रों ने अपने विकल्पों को भुनाया तो सिस्को की प्रति शेयर आय सिस्को की तुलना में बहुत कम होगी और सिस्को ने अपने त्रैमासिक लाभांश को 9 सेंट से एक शेयर पर 10 तक बढ़ा दिया था। सिस्को ने कोई लाभांश नहीं दिया। अंत में, जैसा कि वार्टन के वित्त प्रोफेसर जेरेमी सिएगल ने कहा, सिस्को जैसी कोई भी कंपनी कभी भी इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ पाई कि साठ डॉलर से ऊपर की कीमत आय अनुपात को औचित्य देने में सक्षम हो, जो अकेले 200 से अधिक पीई अनुपात दे। एक बार एक कंपनी जब विशाल बन जाती है तो इसका विकास धीमा होना चाहिए। एक कंपनी एक विशालकाय हो सकती है या यह एक विशाल पीई अनुपात के लायक हो सकती है, लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकते। जल्द ही सिस्को के रथ के पहियों को बंद कर दिया गया। सबसे पहले 2001 में उन अधिग्रहणों में से कुछ को पुनर्गठन करने के लिए 1.2 बिलियन डॉलर का शुल्क आया। अगले दो वर्षों में उन निवेश पर 1.3 प्रतिशत का नुकसान हुआ। 2000 से 2002 तक सिस्को के शेयर ने अपने मूल्य का तीन चौथाई हिस्सा खो दिया। इस बीच सिस्को ने मुनाफे को कम कर दिया और इसी अवधि में स्टॉक में छप्पन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। पेयर दो, याहू और यम। 30 नवंबर 1999 को शुरू होने के बाद से याहू इंक का स्टॉक 212.75 डॉलर पर बंद हुआ, जो पिछले साल इसी समय उन्यासी प्रतिशत पर था। 7 दिसंबर तक स्टॉक में पाँच ट्रेडिंग दिनों में 348 डॉलर या तिरसठ प्रतिशत का लाभ प्राप्त हुआ था। याहू साल के अंत तक 31 दिसंबर को 432.687 डॉलर पर बंद हुआ। एक ही महीने में स्टॉक दोगुने से अधिक हो गया था। याहू का कुल बाज़ार मूल्य जो 114 अरब डॉलर तक पहुँचा, वह लगभग अट्ठावन बिलियन डॉलर अधिक था। पिछली चार तिमाहियों में याहू ने राजस्व में 433 मिलियन डॉलर और शुद्ध आय में 34.9 मिलियन डॉलर की रैंकिंग की थी। इसलिए याहू का स्टॉक अब दो गुना राजस्व और तीन गुना कमाई पर था।
याहू इतना क्यों कमा रहा था? 30 नवंबर को बाज़ार बंद होने के बाद स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने घोषणा की कि यह याहू को जोड़ेगा। अपने एस एंड पी 500 इंडेक्स के साथ 7 दिसंबर तक इंडेक्स फंड और अन्य बड़े निवेशकों के लिए एक अनिवार्य होल्डिंग और मांग में अचानक वृद्धि से स्टॉक को अधिक से अधिक अस्थायी रूप से चलाने के लिए सुनिश्चित किया गया था। कम से कम अस्थायी रूप से याहू के 90 प्रतिशत शेयर के साथ कर्मचारियों, उद्यम पूंजी फर्मों और अन्य प्रतिबंधित धारकों के हाथों में स्टॉक बंद हो गया है। इसके शेयरों का कुछ ही हिस्सा व्यापार कर सकता है, इसलिए हज़ारों लोगों ने स्टॉक केवल इसलिए खरीदा क्योंकि वे जानते थे कि अन्य लोगों को इसे खरीदना होगा, जहाँ पर वस्तु की कोई कीमत नहीं है। इस बीच यम पेप्सिको का एक पूर्व विभाजन, जिसमें हज़ारों Kentucky fried chicken, Pizza Hut और टैको बेल भोजनालयों का संचालन होता है, पिछले चार तिमाहियों से राजस्व में आठ बिलियन डॉलर का उत्पादन किया था, जिस पर इसने 633 बिलियन डॉलर कमाए। यह याहू के आकार से 17 गुना से अधिक है। फिर भी वर्ष 1999 के अंत में यम का शेयर बाज़ार मूल्य केवल 5.9 बिलियन डॉलर था, या याहू के उन्नीसवें हिस्से का कैपिटलाइजेशन था। उस कीमत पर यम का शेयर केवल नौ गुना अधिक आय और यह तिहत्तर प्रतिशत लाभ पर इसके राजस्व को बेच रहा था। जैसा कि ग्राहम का कहना था, कम समय में बाज़ार एक वोटिंग मशीन है, लेकिन लंबे समय में यह एक वज़न तोलने वाली मशीन है। याहू ने अल्पकालीन लोकप्रियता प्रतियोगिता जीती, लेकिन अंत में यह कमाई की बात है और याहू मुश्किल में था। एक बार फिर बाज़ार ने वोट देना बंद कर दिया और वज़न करना शुरू कर दिया। तराजू यम की ओर झुक गया। 2002 के दौरान इसका स्टॉक साल 2000 से 25.4 प्रतिशत बढ़ा, जबकि याहू ने बानवे प्रतिशत संचयी रूप से खो दिया। पेयर तीन, Commerce One and Capital One. मई 2000 में कॉमर्स वन इंक पिछले जुलाई से केवल सार्वजनिक रूप से कारोबार किया गया था। अपनी पहली वार्षिक रिपोर्ट में कंपनी ने केवल तीन मिलियन डॉलर की संपत्ति दिखाई और कुल राजस्व में केवल 34 मिलियन डॉलर पर तिरसठ मिलियन डॉलर का शुद्ध घाटा दर्ज किया। इस माइनस क्यूल कंपनी का स्टॉक अपने आईपीओ के बाद से लगभग 900 प्रतिशत बढ़ गया था, जिसका कुल बाज़ार पूंजीकरण 15 बिलियन डॉलर था। क्या यह ज़्यादा था? हाँ, हमारे पास एक बड़ी मार्केट कैप है।
कॉमर्स वन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी मार्क हाफमैन ने एक साक्षात्कार में कहा, लेकिन हमारे पास खेलने के लिए एक बड़ा बाज़ार है। हम अविश्वसनीय मांग को देख रहे हैं। विश्लेषकों को उम्मीद है कि इस साल हमें 104 मिलियन डॉलर का राजस्व प्राप्त होगा, क्योंकि अतीत में हम ऐसी अपेक्षाओं को पार कर चुके हैं। हाफमैन के जवाब से दो बातें निकलती है। पहली, चूँकि कॉमर्स वन पहले ही बिक्री में प्रत्येक डॉलर पर दो डॉलर खो रहा था, जैसा कि विश्लेषकों की उम्मीद है, अगर यह अपने राजस्व को बढ़ा देता है तो क्या यह और भी बड़े पैमाने पर पैसे नहीं खोएगा? दूसरा, कॉमर्स वन अतीत में उम्मीदों से ज़्यादा कैसे प्रदान कर सकता था और कौन सा अतीत? यह पूछे जाने पर कि क्या उनकी कंपनी कभी लाभ कमाएगी, हाफमैन के पास जवाब तैयार था। कोई सवाल नहीं है कि हम इसे एक लाभदायक व्यवसाय में बदल सकते हैं। हम 2001 की चौथी तिमाही में लाभदायक बनने की योजना बना रहे हैं। एक साल के विश्लेषकों ने हमें राजस्व में 250 मिलियन डॉलर से अधिक बनाते हुए देखा है। फिर से उन विश्लेषकों पर आते हैं। मुझे इन स्तरों पर कॉमर्स वन पसंद है क्योंकि यह एक करीबी प्रतियोगिता की तुलना में तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसका स्टॉक भी लगभग 400 गुना राजस्व पर कारोबार कर रहा था। जिनसेट सिंह, वासेरस्टीन पेरलो निवेश बैंक के एक विश्लेषक ने कहा, अगर ये वृद्धि दर जारी रहती है तो कॉमर्स वन 2001 में 60 से 70 गुना ज़्यादा बिक्री पर होगा। दूसरी ओर, Capital One Financial Corporation Master card और वीज़ा क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला था। जुलाई 1999 से मई 2000 तक इसके शेयर में 21.5 प्रतिशत की गिरावट आई। फिर भी कैपिटल वन में कुल संपत्ति 12 मिलियन डॉलर थी और 1999 में तीन मिलियन डॉलर की कमाई की। लगभग 7.3 बिलियन डॉलर के बाज़ार मूल्य के साथ शेयर 20 गुना कैपिटल वन की शुद्ध कमाई पर बेचा गया। कैपिटल वन में सब कुछ ठीक नहीं था। कंपनी ने ऋण से अपने भंडार को मुश्किल में बढ़ाया था। भले ही यह खराब हो, भले ही डिफॉल्टर दरें मंदी में उठ रही हो, लेकिन इसके शेयर की कीमत कम से कम संभावित परेशानी के कुछ जोखिम को दर्शाती है। आगे क्या हुआ? 2001 में कॉमर्स वन ने राजस्व में 409 मिलियन डॉलर उत्पन्न किए। दुर्भाग्य से इसके राजस्व पर हर शेयर पर लाल रंग का 2.6 बिलियन डॉलर या 10.30 बिलियन डॉलर का शुद्ध नुकसान हुआ। दूसरी ओर कैपिटल वन ने 2000 से 2002 की तुलना में शुद्ध आय में लगभग 2 बिलियन डॉलर कमाए। इसका स्टॉक उन तीन वर्षों में 38 प्रतिशत नीचे चला गया। पूरे शेयर बाज़ार की तुलना में कोई दूसरा इतना बदतर नहीं था। हालाँकि कॉमर्स वन ने अपने मूल्य में निन्यानवे पॉइंट सात प्रतिशत खो दिया।
हाफमैन और उनके लैपडॉग विश्लेषकों को सुनने के बजाय व्यापारियों को कॉमर्स वन की वार्षिक रिपोर्ट में 1999 के लिए ईमानदार चेतावनी दी जानी चाहिए। हम कभी लाभदायक नहीं रहे। हम भविष्य के लाभ के लिए शुद्ध नुकसान उठाना चाहते हैं और हम कभी भी लाभदायक नहीं हो सकते हैं। पेयर चार, पाम और थ्री कॉम दो मार्च 2000 को data network company three com corporation ने अपने पाम इंक का पाँच प्रतिशत हिस्सा जनता को बेच दिया। पाम के पास शेष बचे पिचानवे प्रतिशत शेयर अगले कुछ महीनों में थ्री कॉम के शेयर धारकों को मिल जाएँगे। थ्री कॉम के प्रत्येक शेयर के लिए निवेशकों को पाम के 1.525 शेयर प्राप्त होंगे। तो ऐसे दो तरीके थे जिनसे आप पाम के 100 शेयर प्राप्त कर सकते थे। आईपीओ में अपने तरीके से कोहनी लगाने की कोशिश करके या थ्रीकॉम के छियासठ शेयर खरीदकर और तब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि मूल कंपनी बाकी पाम स्टॉक वितरित नहीं कर देती है। प्रत्येक थ्रीकॉम शेयर के लिए पाम के डेढ़ शेयर प्राप्त करने के लिए आपके पास नई कंपनी के अगर सौ शेयर हैं तो आपके पास अभी थ्रीकॉम के छियासठ शेयर होंगे। लेकिन कुछ महीनों का इंतज़ार कौन करना चाहता था, जबकि थ्रीकॉम सिस्को जैसे विशाल प्रतिद्वंदियों के खिलाफ संघर्ष कर रहा था। पाम हाथ में डिजिटल आयोजकों के स्पेस में अग्रणी था तो पाम का स्टॉक 38 डॉलर के अपने प्रस्ताव मूल्य से पिचानवे पॉइंट ज़ीरो छः डॉलर पर बंद हुआ, जो 150 प्रतिशत प्रथम दिन का रिटर्न था। इसे पिछले 12 महीनों में पाम ने अपनी आमदनी के 1350 गुना से अधिक का मान रखा था। उसी दिन थ्रीकॉम का शेयर मूल्य 104.13 डॉलर से गिरकर इक्यासी पॉइंट इक्यासी डॉलर हो गया। पाम की कीमत को देखते हुए उस दिन त्रिकोम को कहाँ बंद करना चाहिए था? अंकगणित आसान है। पहला, प्रत्येक थ्रीकॉम शेयर पाम के 1.525 शेयर प्राप्त करने का हकदार था। दूसरा, पाम का प्रत्येक शेयर पिचानवे पॉइंट छह डॉलर पर बंद हुआ। तीसरा, 1.525 गुना 9.06 डॉलर बराबर एक सौ चौवालीस पॉइंट नौ सात डॉलर। पाम में इसकी हिस्सेदारी के आधार पर इसका प्रत्येक थ्रीकॉम का हिस्सा इसके लायक था। इस प्रकार इक्यासी पॉइंट इक्यासी डॉलर पर व्यापारी कह रहे थे कि सभी थ्रीकॉम के अन्य व्यवसाय संयुक्त तिरसठ पॉइंट सोलह डॉलर प्रति शेयर या कुल शून्य से 22 बिलियन डॉलर मूल्य के थे। इतिहास में शायद ही कभी किसी शेयर की कीमत इससे ज़्यादा बेवकूफ़ी से भरी गई थी। जैसा कि थ्रीकॉम वास्तव में शून्य से 22 बिलियन डॉलर के बराबर नहीं था, पाम वास्तव में 1350 गुना आय के लायक भी नहीं था। 2002 के अंत तक दोनों स्टॉक हाईटेक मंदी में करा रहे थे, लेकिन यह पाम के शेयर धारक थे जो वास्तव में स्मैकडाउन हो गए थे, क्योंकि उन्होंने पहली बार में खरीदने पर सभी सामान्य ज्ञान को छोड़ दिया था। पेयर पाँच C M G I and C G I.
साल 2000 की शुरुआत सीएमजीआई इंक धमाके के साथ हुई थी, क्योंकि 3 जनवरी को स्टॉक ने एक डॉलर कमाए थे। एक कंपनी इंटरनेट इनक्यूबेटर ने ऑनलाइन कारोबार की एक किस्म में स्टार्टअप फर्मों को वित्तपोषित और अधिग्रहित किया था। उसमें ऐसे शुरुआती सितारे जैसे कि द ग्लोब डॉट कॉम और लाइकोस आदि थे। वित्त वर्ष उन्नीस सौ अठानवे में जैसा कि इसका स्टॉक अठानवे सेंट से बढ़कर आठ पॉइंट बावन डॉलर हो गया। सीएमजीआई ने तिरपन पॉइंट आठ मिलियन डॉलर खर्च करके इंटरनेट कंपनियों में पूरे या आंशिक दाव लगाए। वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में इसके स्टॉक के रूप में आठ पॉइंट बावन डॉलर से छियालीस पॉइंट ज़ीरो नौ डॉलर तक सूट हुआ। सीएमजीआई ने एक सौ चार पॉइंट सात मिलियन डॉलर का लक्ष्य हासिल किया और उन्नीस सौ निन्यानवे के आखिरी पाँच महीनों में, क्योंकि इसके शेयर एक सौ अठतीस पॉइंट चौवालीस डॉलर तक जूम किए गए, सीएमजीआई ने अधिग्रहण पर 4.1 बिलियन डॉलर खर्च किए। वस्तुतः सभी पैसे सीएमजीआई के निजी तौर पर खनन मुद्रा, जिसकी कीमत अब कुल 40 बिलियन डॉलर से अधिक है। यह एक तरह का जादुई पैसा था जो सीएमजीआई का अपना उच्च स्टॉक चला गया। जितना अधिक सीएमजीआई खरीदने का जोखिम उठा सकता है, उतना ही अधिक इसका स्टॉक हाई चला गया। पहला स्टॉक इस अफवाह पर जाएगा कि सीएमजीआई उन्हें खरीद सकता है। फिर एक बार सीएमजीआई ने उन्हें अधिग्रहित कर लिया, क्योंकि इसका स्वामित्व उनके खुद के स्टॉक में चला जाएगा। किसी को भी परवाह नहीं थी कि सीएमजीआई ने नवीनतम में इसके संचालन पर 127 मिलियन डॉलर का नुकसान किया है। वेबस्टर मैसाचुसेट में डाउनटाउन सीएमजीआई के मुख्यालय से 70 मील दक्षिण पश्चिम में एंडोवर में स्थित है, जो कॉमर्स इंक का मुख्य कार्यालय है। 1999 में इसके शेयरों में 23 प्रतिशत की कमी आई। हालाँकि इसकी शुद्ध आय नवासी मिलियन डॉलर थी, जो उन्नीस सौ अठानवे के स्तर से केवल सात प्रतिशत नीचे गिर गई। सीजीआई ने चार प्रतिशत से अधिक के लाभांश का भुगतान किया। 870 मिलियन डॉलर के कुल बाज़ार मूल्य के साथ सीजीआई स्टॉक 10 गुना से कम पर कारोबार कर रहा था और फिर अचानक सब कुछ उलट हो गया। सीएमजीआई का जादुई पैसा मीरा गो राउंड रुका हुआ है। इसके डॉट कॉम शेयरों की कीमत में वृद्धि बंद हो गई, फिर सीधे नीचे चली गई। अब वो उन्हें लाभ के लिए बेचने में सक्षम नहीं। सीएमजीआई को अपनी कीमत के लिए हिट के रूप में अपना नुकसान उठाना पड़ा। कंपनी ने 2000 में 1.4 बिलियन डॉलर और 2001 में 5.5 बिलियन डॉलर और 2002 में लगभग 500 मिलियन डॉलर से अधिक खो दिया। इसका स्टॉक 2000 की शुरुआत में एक डॉलर से बढ़कर वर्ष 2002 के अंत तक अठानवे सेंट तक निन्यानवे पॉइंट चार प्रतिशत का नुकसान हुआ।
हालाँकि पुरानी सीजीआई बोरिंग ने स्थित आय को कम करके रखा और इसका स्टॉक 2000 में 8.5 प्रतिशत, दो में 43.6 प्रतिशत और 2002 में 2.7 प्रतिशत पर बढ़ा हुआ, जिससे 60 प्रतिशत संचयी लाभ हुआ। पेयर छः, बॉल एंड स्ट्राइकर। 9 जुलाई से 23 जुलाई 2002 के बीच बाल कॉर्प का स्टॉक तैंतालीस डॉलर से गिरकर 33.48 डॉलर पर आ गया। 24 प्रतिशत के नुकसान के साथ कंपनी 1.9 बिलियन डॉलर के स्टॉक मार्केट मूल्य पर आ गई थी। उन्हीं दो हफ्तों में स्ट्राइकर कॉरपोरेशन के शेयर उनचास पॉइंट पचपन डॉलर से गिरकर पैंतालीस पॉइंट सात डॉलर पर आ गए। इसी के साथ आठ प्रतिशत की गिरावट के साथ स्ट्राइकर की कुल कीमत 9 बिलियन डॉलर हो गई। इन दोनों कंपनियों ने इतने कम समय में इतना मूल्य क्या वास्तव में कमाया? आर्थोपेडिक प्रत्यारोपण और सर्जिकल उपकरण बनाने वाले स्ट्राइकर ने उन दो हफ्तों के दौरान एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की। 16 जुलाई को स्ट्राइकर ने घोषणा की कि दूसरी तिमाही में इसकी बिक्री 15 प्रतिशत बढ़कर सात सौ चौंतीस मिलियन डॉलर हो गई, जबकि कमाई इकतीस प्रतिशत बढ़कर छियासी मिलियन डॉलर हो गई थी। अगले साल स्टॉक सात प्रतिशत तक बढ़ा, फिर राइट डाउन डाउन हिल लुढ़क गया। फलों और सब्जियों के डिब्बाबंदी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले प्रसिद्ध बाल जार के मूल निर्माता बॉल अब औद्योगिक ग्राहकों के लिए धातु और प्लास्टिक की पैकेजिंग करते हैं। उन दो हफ्तों के दौरान बॉल ने कोई प्रेस विज्ञप्ति जारी नहीं की थी। 25 जुलाई को हालाँकि बाल ने बताया कि इसने दूसरी तिमाही में एक मिलियन डॉलर की बिक्री पर 50 मिलियन डॉलर कमाए थे, जिससे एक साल पहले इसी अवधि में शुद्ध आय में इकसठ प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। यह अपनी कमाई को चार तिमाहियों में एक सौ बावन मिलियन डॉलर तक ले गया। इसलिए यह स्टॉक बॉल कमाई से सिर्फ़ 12.5 गुना कारोबार कर रहा था और 1.1 बिलियन डॉलर के बुक मूल्य के साथ आप 17 गुना स्टॉक खरीद सकते हैं, जो कंपनी की मूर्त संपत्ति के लायक था। स्ट्राइकर एक अलग लीग में थे। पिछली चार तिमाहियों में कंपनी ने शुद्ध आय में 301 मिलियन डॉलर उत्पन्न किए थे। स्ट्राइकर का बुक मूल्य 570 मिलियन डॉलर था। इसलिए कंपनी पिछले 12 महीनों में अपनी कमाई के 30 गुना से कई गुना मोटी कमाई पर कारोबार कर रही थी और इसकी बुक वैल्यू लगभग 16 गुना ज़्यादा थी। दूसरी ओर उन्नीस सौ बानवे से 2001 के अंत तक स्ट्राइकर की कीमत 18.6 प्रतिशत सालाना बढ़ी थी, जिससे इसका लाभांश प्रति वर्ष लगभग 21 प्रतिशत बढ़ गया था और 2001 में स्ट्राइकर ने भविष्य के विकास के लिए आधार बनाने के लिए अनुसंधान और विकास पर 142 मिलियन डॉलर खर्च किए थे। तब क्या इन दोनों शेयरों में गिरावट आई थी?
9 जुलाई और 23 जुलाई 2002 के बीच, जैसा कि वर्ल्डकॉम ने दिवालियेपन में उलटफेर किया, डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज नौ हज़ार छियानवे पॉइंट ज़ीरो नौ से गिरकर सात हज़ार सात सौ दो पॉइंट तीन चार, जो कि पंद्रह पॉइंट तीन प्रतिशत पर नीचे आ गया था। बॉल और स्ट्राइकर की अच्छी खबरें बुरी सुर्खियों और गिरते बाज़ार में खो गई, जिसने इन दोनों शेयरों को अपने साथ ले लिया। हालाँकि बॉल स्ट्राइकर की तुलना में कहीं अधिक सस्ते में समाप्त हो गए। यहाँ सबक यह नहीं है कि बॉल एक चोरी थी और स्ट्राइकर एक जंगली पिच थी। इसके बजाय बुद्धिमान निवेशक को यह पहचानना चाहिए कि बाज़ार की पैनिक अच्छी कंपनियों जैसे बॉल और महान कंपनियों जैसे स्ट्राइकर के लिए अच्छे दामों के लिए बड़ी कीमतें बना सकते हैं। बॉल 2002 में इक्यावन पॉइंट उन्नीस डॉलर प्रति शेयर पर समाप्त हुए, जो जुलाई के निचले हिस्से से तिरपन प्रतिशत ऊपर थी। स्ट्राइकर ने सैंतालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ सतासठ पॉइंट बारह डॉलर पर साल समाप्त किया। हर बार एक समय में मूल्य और विकास स्टॉक समान रूप से बिक्री पर जाते हैं। आप किस विकल्प को पसंद करते हैं, यह काफ़ी हद तक आपके स्वयं के व्यक्तित्व पर निर्भर करता है, लेकिन प्लेट के दोनों ओर मोल भाव किया जा सकता है। पेयर सात, Nortel and Nortek. Fibre optical उपकरण बनाने वाली कंपनी नॉर्टेल नेटवर्क्स के लिए 1999 की वार्षिक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि यह आर्थिक रूप से एक स्वर्णिम वर्ष था। फरवरी 2000 तक 150 बिलियन डॉलर से अधिक के बाज़ार मूल्य पर नॉर्टेल के स्टॉक ने कमाई के सतासी गुना पर कारोबार किया। वॉल स्ट्रीट के विश्लेषकों का अनुमान है कि कंपनी साल 2000 में उत्पादन करेगी। वह अनुमान कितना विश्वसनीय था। नॉर्टेल ने बकाया खातों में जिन ग्राहकों को बिक्री की थी, जिन्होंने अभी तक बिल का भुगतान नहीं किया था, उन्होंने एक वर्ष में एक बिलियन डॉलर का भुगतान किया था। कंपनी ने कहा कि वृद्धि 1999 की चौथी तिमाही में बढ़ी हुई बिक्री से प्रेरित थी। हालाँकि इन्वेंट्रीज भी 1.2 बिलियन डॉलर से गुब्बारा हो गई थी, जिसका मतलब है कि नॉर्टेल उन उपकरणों की तुलना में तेज़ी से उत्पादन कर रहे थे जो बढ़ी हुई बिक्री को अनलोड कर सकते थे। इस बीच नॉर्टेल के लॉन्ग टर्म रिसीवेबल बिलों ने अभी तक बहुवर्षीय अनुबंधों के लिए भुगतान नहीं किया था। 519 मिलियन डॉलर से 1.4 मिलियन 1.4 मिलियन डॉलर पर उछाल गया और नॉर्टेल के लिए लागतों को नियंत्रित करने में मुश्किल समय आ रहा था, जिसकी बिक्री सामान्य और प्रशासनिक व्यय या ओवरहेड खर्च उन्नीस सौ सतानवे में राजस्व का 17.6 प्रतिशत से बढ़कर 1999 में 18.7 प्रतिशत हो गया था।
यह नार्टेक इंक ही था जो ग्लैमर स्पेक्ट्रम के मंद छोर पर सामान का उत्पादन करता है। Vinyl siding, door chimes, exhaust fan, range hoods, trash compactor आदि। 1999 में नार्टेक ने शुद्ध बिक्री में दो बिलियन डॉलर्स में उनचास मिलियन डॉलर कमाए। उन्नीस सौ सतानवे में बिक्री की 1.1 बिलियन डॉलर की शुद्ध आय में 21 मिलियन डॉलर से ज़्यादा लाभ कमाया, जो नार्टेक के लाभ मार्जिन का 1.9 के साथ लगभग एक तिहाई बढ़ गई थी, जिससे नार्टेक ने राजस्व के 19.3 प्रतिशत से 18.1 प्रतिशत तक ओवरहेड खत्म कर दिया था। निष्पक्षता से कहा जाए तो नार्टेक का अधिकांश विस्तार अन्य कंपनियों को खरीदने से आया था, बल्कि आंतरिक विकास से नहीं। नार्टेक के पास एक मिलियन डॉलर का ऋण था, जो एक छोटी सी फर्म के लिए एक बड़ा भार था। लेकिन फरवरी 2000 में नार्टेक के शेयर की कीमत 1999 में अपनी कमाई से पाँच गुना थी, जो निराशावाद में एक स्वस्थ खुराक जैसी थी। दूसरी ओर, नार्टेल की कीमत आने वाले साल में सतासी गुना हो सकती है। यह आशावाद का एक बड़ा ओवरडोज था। जब सभी ने ऐसा कहा और किया गया था, तब उन्होंने कहा 1.30 डॉलर की कमाई के बजाय नारेल ने साल 2000 में प्रति शेयर 1.17 डॉलर खो दिया। अंत में 2002 में नास्टेल ने लाल निशान में 36 बिलियन डॉलर से अधिक का खून बहाया था। दूसरी ओर, नार्टेक ने 2000 में 41.6 मिलियन डॉलर 2001 में 8 मिलियन डॉलर और 2002 के पहले नौ महीनों में 55 मिलियन डॉलर कमाए। इसका स्टॉक वर्ष 2002 के अंत तक 28 डॉलर के शेयर से बढ़कर 45.75 डॉलर हो गया। जनवरी 2003 में नार्टेक के प्रबंधकों ने कंपनी को निजी कर लिया। सार्वजनिक निवेशकों से सभी शेयर 46 डॉलर प्रति शेयर पर खरीदे। इस बीच नार्टेल का स्टॉक फरवरी 2000 में 1.61 डॉलर से बढ़कर वर्ष 2002 के अंत तक छप्पन डॉलर पर बंद हुआ। पेयर आठ, रेड हैट और ब्राउन शूज़। 11 अगस्त 1999 को Red Hat Inc Linux software के एक डेवलपर ने पहली बार जनता को स्टॉक बेचा। रेड हैट रेड हॉट थे। शुरुआत में 60 डॉलर की पेशकश की गई। शेयर 23 डॉलर पर कारोबार के लिए खुले और 26.031 डॉलर पर बंद हुआ। एक ही दिन में दो सौ बहत्तर प्रतिशत का लाभ। रेड हाट का स्टॉक पिछले 18 वर्षों में ब्राउन सूद से अधिक हो गया था। 9 दिसंबर तक रेड हाट के शेयर चार महीनों में एक डॉलर पर 1944 प्रतिशत तक हिट हुए। ब्राउन शू इस बीच, जिसकी दोनों लेस एक साथ बंधी हुई थी 1878 में स्थापित कंपनी बस्टर ब्राउन के जूते बनाती है और संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में लगभग 1300 फुटवेयर स्टोर चलाती है। 11 अगस्त को ब्राउन शूज़ का स्टॉक 17.50 डॉलर प्रति शेयर था, जो 9 दिसंबर तक घटकर 14.31 डॉलर हो गया। 1999 में ब्राउन शू के शेयर 17.6 प्रतिशत अंक तक गिर गए। यहाँ एक कूल नाम और गर्म स्टॉक के अलावा रेड हार्ट के निवेशकों को क्या मिला? 30 नवंबर को समाप्त होने वाले नौ महीनों में कंपनी ने राजस्व में 13 मिलियन डॉलर का उत्पादन किया, जिस पर उसे 9 मिलियन डॉलर का शुद्ध घाटा हुआ। रेड हार्ट का व्यवसाय सड़क के किनारे वाले डेलिकेटसेन की तुलना में मुश्किल से ही उससे बड़ा था और बहुत कम आकर्षक था, लेकिन व्यापारियों, जिन्हें सॉफ्टवेयर और इंटरनेट जैसे शब्दों ने प्रेरित किया था, ने 9 दिसंबर तक रेड हेड के शेयर का कुल मूल्य 21.3 बिलियन डॉलर तक पहुँचा दिया। पिछली तीन तिमाहियों में कंपनी के शुद्ध बिक्री में 1.2 बिलियन डॉलर और कमाई में 32 मिलियन डॉलर का उत्पादन किया था। ब्राउन शू के पास लगभग डॉलर नकद और अचल संपत्तियों के हिस्से थे। बच्चे अभी भी बस्टर ब्राउन जूते खरीद रहे थे, फिर भी 9 दिसंबर को ब्राउन शू के स्टॉक का कुल मूल्य दो सौ इकसठ मिलियन डॉलर था। बमुश्किल रेड हार्ट का आकार भले ही ब्राउन शू के पास रेड हार्ट के राजस्व का सौ गुना था, उस कीमत पर ब्राउन शू की वार्षिक आय का 7.6 गुना और इसकी वार्षिक आय का एक चौथाई से भी कम मूल्य था। दूसरी ओर रेड हार्ट का कोई लाभ नहीं था, जबकि इसका स्टॉक इसकी वार्षिक बिक्री से एक हज़ार गुना से अधिक पर बिक रहा था। रेड आर्ट कंपनी ने लाल निशान को दबाए रखा और इसे जल्द ही शेयर भी किया। हालाँकि ब्राउन शू ने अधिक मुनाफा कमाया और इस तरह इसके शेयरधारकों ने भी। इन सभी से हमने क्या सीखा? बाज़ार ने अल्पावधि में ग्राहम के सिद्धांतों की खिल्ली उड़ाई थी, लेकिन उन्हें हमेशा अंत में मान लेते हैं। यदि आप किसी शेयर को शुद्ध रूप से खरीदते हैं, क्योंकि इसकी कीमत बढ़ती जा रही है तो यह पूछने के बजाय कि अंतर्निहित कंपनी का मूल्य बढ़ रहा है या नहीं, इसके तुरंत बाद बाद में आपको बेहद खेद होगा। यह एक संभावना नहीं है, यह एक निश्चिंतता है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय 19 शेयरधारक और प्रबंधन की लाभांश नीति। Hindi audio book dot com.
सबसे खतरनाक असत्य यह है कि सत्य थोड़े विकृत होते हैं। जी सी लिंचेबर्ग। intelligent investor का कोई भी अन्य हिस्सा ग्राहम द्वारा इससे अधिक तेज़ी से नहीं बदला गया था। पहले संस्करण में यह अध्याय एक में से एक था, जिसमें लगभग चौंतीस पृष्ठ थे। अपने अंतिम संशोधित संस्करण के द्वारा मूल खंड शेयरधारकों के अधिकार, कारपोरेट प्रबंधन की गुणवत्ता को पहचानने के तरीके और अंदरूनी सूत्रों और बाहरी निवेशकों के बीच हितों के टकराव का पता लगाने वाली तकनीकों के बारे में बताता है। हालाँकि ग्राहम ने पूरी चर्चा को लाभांश के बारे में आठ से कम प्रश्नों पर वापस पूरा कर दिया। ग्राहम ने अपने मूल तर्क की तीन चौथाई से अधिक कटौती क्यों की? दशकों के प्रबोधनों के बाद उन्होंने स्पष्ट रूप से उम्मीद छोड़ दी थी कि निवेशक कभी भी कॉरपोरेट प्रबंधकों के व्यवहार की निगरानी में कोई दिलचस्पी नहीं लेंगे। लेकिन घोटाले की नवीनतम महामारी, जिसमें AOL, Enron, Global Crossing, Sprint, Tyco और वर्ल्डकॉम जैसी प्रमुख फर्मों पर प्रबंधकीय दुर्व्यवहार, शेडी अकाउंटिंग या टैक्स मैन्यूवेयर के आरोपों में एक स्पष्ट चेतावनी है कि ग्राहम के पहले शाश्वत सतर्कता की आवश्यकता के बारे में चेतावनी पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। आइए वापस देखते हैं और आज की घटनाओं के प्रकाश में उनकी चर्चा करते हैं। थ्योरी बनाम प्रैक्टिकल। ग्राहम ने अपनी मूल पुस्तक की शुरुआत the Wasted Age business owner की चर्चा करते हुए सिद्धांत स्टॉक होल्डर एक वर्ग के रूप में राजा है। में बहुमत के रूप में कार्य करते हुए वे हायर एंड फायर प्रबंधन को अपनी इच्छा से पूरी तरह से झुका सकते हैं। लेकिन प्रैक्टिकल में ग्राहम कहते हैं शेयर धारक एक पूर्ण वॉश आउट है। एक वर्ग के रूप में वे न तो बुद्धिमान दिखते हैं और न ही सतर्क। वे प्रबंधन जो भी सिफारिश करता है, चाहे उस प्रबंधन का रिकॉर्ड कितना ही भी खराब क्यों न हो, उनके लिए वे शेपलीक फ़ैशन में वोट करते हैं। औसत अमेरिकी शेयर धारक को किसी भी स्वतंत्र रूप से बुद्धिमान कार्रवाई के लिए प्रेरित करने का एकमात्र तरीका उसके तहत एक पटाखा विस्फोट करके होगा। हम विरोधाभासी तथ्य को इंगित करने का विरोध नहीं कर सकते हैं, जो लगता है कि भगवान ही अमेरिकी शेयर धारकों की तुलना में अधिक व्यवहारिक व्यवसायी है। ग्राहम चाहते हैं कि आपको कुछ बुनियादी लेकिन अविश्वसनीय रूप से गहरा एहसास हो। जब आप कोई स्टॉक खरीदते हैं तो आप कंपनी के मालिक बन जाते हैं। इसके प्रबंधक सीईओ तक सभी आपके लिए काम करते हैं। इसके निदेशक मंडल को आपको जवाब देना चाहिए। इसका कैश आपके पास है। इसके व्यवसाय आपकी संपत्ति है। यदि आपको यह पसंद नहीं है कि आपकी कंपनी का प्रबंधन कैसे किया जा रहा है तो आप यह मांग करने का अधिकार रखते हैं कि प्रबंधकों को निकाल दिया जाए, निदेशकों को बदल दिया जाए या संपत्ति बेच दी जाए। ग्राहम की घोषणा के अनुसार स्टॉक होल्डर्स को जागते रहना चाहिए।
इंटेलिजेंट मालिक। आज के निवेशक ग्राहम के संदेश को भूल गए हैं। उन्होंने अपना अधिकांश प्रयास स्टॉक खरीदने में व बहुत थोड़ा बेचने में लगाया है। निश्चित रूप से ग्राहम हमें याद दिलाते हैं कि स्टॉक होल्डर बनने के उतने ही कारण हैं जितने के देखभाल और निर्णय लेने के लिए चाहिए होते हैं। तो आपको एक बुद्धिमान निवेशक से एक बुद्धिमान मालिक बनने के लिए क्या करना चाहिए? यह बताने से शुरू करते हैं कि इसके लिए केवल दो बुनियादी प्रश्न है। पहला, क्या प्रबंधन यथोचित कुशल है? दूसरा, क्या औसत शेयरधारक के हितों को उचित मान्यता मिल रही है? आपको अपने उद्योग में समान कंपनियों से प्रत्येक कंपनी की लाभप्रदता, आकार और प्रतिस्पर्धा की तुलना करके प्रबंधन की दक्षता को नापना चाहिए। क्या होगा यदि आप निष्कर्ष निकालते हैं कि प्रबंधक अच्छे नहीं हैं? तब ग्राहम आपको क्या बताते हैं कि अब क्या करना चाहिए? पहला, अधिक पर्याप्त स्टॉक होल्डरों में से कुछ को आश्वस्त होना चाहिए कि एक बदलाव की आवश्यकता है और उस बिंदु की ओर काम करने के लिए तैयार होना चाहिए। दूसरा, स्टॉक होल्डर्स की रैंक और फ़ाइल को प्रॉक्सी सामग्री को पढ़ने और दोनों पक्षों के तर्कों को तोलने के लिए पर्याप्त खुला होना चाहिए। उन्हें कम से कम यह जानने में सक्षम होना चाहिए कि उनकी कंपनी कब तक असफल रही है, जो इनकम्बेंट मैनेजमेंट के प्रति समर्पण के रूप में कृत्रिम अपराधों से अधिक की मांग करने के लिए तैयार हैं। तीसरा, यह सबसे सहायक होगा कि जब आंकड़े स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि परिणाम औसत से नीचे हैं, और अगर यह बाहर के व्यवसाय इंजीनियरों को नीतियों और प्रबंधन की क्षमता पर पारित करने के लिए कॉल करने का रिवाज बन गया, तब भी। प्रॉक्सी सामग्री क्या है और ग्राहम यह क्यों ज़ोर देते हैं कि आप इसे पढ़ें? एक प्रॉक्सी विवरण में एक कंपनी अपनी वार्षिक बैठक के लिए एजेंडे की घोषणा करती है और प्रबंधकों और निदेशकों के मुआवजे और स्टॉक स्वामित्व के बारे में विवरणों का खुलासा करती है। साथ ही अंदरूनी सूत्रों और कंपनी के बीच लेन देन भी करती है। तब कंपनी यह प्रॉक्सी प्रत्येक शेयर धारक को भेजती है, जिसके माध्यम से शेयर धारकों को वोट करने के लिए कहा जाता है कि किस लेखा फर्म को पुस्तकों का लेखा परीक्षण करना चाहिए और निदेशक मंडल में किसे सेवा प्रदान करनी चाहिए। यदि आप प्रॉक्सी पढ़ते समय अपने सामान्य ज्ञान का उपयोग करते हैं तो यह दस्तावेज़ कोयले की खान में एक कैनरी की तरह होता है। यह एक प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली है जो यह संकेत देती है कि कुछ गलत तो नहीं हो रहा है। फिर भी औसतन सभी व्यक्तिगत निवेशकों के लिए एक तिहाई और आधे के बीच अपने प्रॉक्सी को वोट करने के लिए परेशान नहीं किया जा सकता है, लेकिन क्या वे उन्हें पढ़ते हैं?
अपने प्रोक्सी को समझना और वोट करना हर एक बिट के रूप में एक बुद्धिमान निवेशक बनने के लिए एक मौलिक आवश्यकता है, क्योंकि समाचार का पालन करना और अपने विवेक को वोट देना एक अच्छा नागरिक होना है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किसी कंपनी के 10 प्रतिशत के मालिक हैं या केवल एक प्रतिशत के मालिक हैं। यदि आप कभी भी खुद के शेयर के प्रोक्सी को नहीं पढ़ते हैं और कंपनी बस्ट हो जाती है तो आपको जिस व्यक्ति को दोषी ठहराना चाहिए, वह आप खुद ही हैं। यदि आप प्रोक्सी पढ़ते हैं और उन चीज़ों को देखते हैं जो आपको परेशान करती है तो प्रत्येक निर्देशक के खिलाफ वोट दें ताकि आप उन्हें अस्वीकार कर सकें और वार्षिक बैठक में भाग लें और अपने अधिकारों के लिए बोलें। और स्टॉक को समर्पित एक ऑनलाइन संदेश बोर्ड खोजें, जैसे कि finance dot Yahoo dot com पर, और अन्य निवेशकों को उनके कारण में शामिल होने के लिए मीटिंग या रैली का आयोजन करें। ग्राहम का एक और विचार भी था, जो आज के निवेशकों को लाभ दे सकता है। एक या अधिक पेशेवर और स्वतंत्र निदेशकों के चयन के माध्यम से प्राप्त होने वाले फ़ायदे ये हैं कि आपको या किसी को व्यापक व्यावसायिक अनुभव होने चाहिए, जो उद्यम की आवश्यकताओं पर एक ताज़ा और विशेषज्ञ नज़र डाल सकें। उन्हें एक अलग वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करनी चाहिए, जो सीधे स्टॉक होल्डर को संबोधित की जाए और प्रमुख प्रश्न पर उनके विचार रखें, जो उद्यम के मालिकों को चिंतित करता है। क्या व्यवसाय बाहरी स्टॉक होल्डर के लिए परिणाम दिखा रहा है, जो उचित प्रबंधन के तहत इसकी उम्मीद की जा सकती है? यदि नहीं तो क्यों और इसके बारे में क्या किया जाना चाहिए? कोई केवल उस अड़चन की कल्पना कर सकता है, जो कि ग्राहम का प्रस्ताव कारपोरेट कार्नियों और गोल्फिंग दोस्तों के बीच होगा, जो आज के स्वतंत्र निदेशकों में से कई का गठन करते हैं। वैसे यह किसका पैसा है? अब ग्राहम की दूसरी कसौटी पर नज़र डालते हैं। चाहे प्रबंधन बाहरी निवेशकों के सर्वोत्तम हित में काम करता हो, तब भी प्रबंधकों ने हमेशा शेयर धारकों को बताया है कि उन्हें कंपनी की नकदी के साथ क्या करना है, वे अच्छी तरह से जानते हैं। ग्राहम ने इस प्रबंध की दुर्भावना के माध्यम से यह देखा, एक कंपनी का प्रबंधन व्यवसाय को अच्छी तरह से चला सकता है और फिर भी बाहर के स्टॉक होल्डर्स को उनके लिए सही परिणाम नहीं दे सकता है, क्योंकि उसकी दक्षता संचालन तक ही सीमित है और यह पूंजी के सर्वोत्तम उपयोग तक सीमित नहीं है। कुशल संचालन का उद्देश्य कम लागत पर उत्पादन करना और बेचने के लिए सबसे अधिक लाभदायक रास्ता ढूंढना है। कुशल वित्त के लिए आवश्यक है कि स्टॉक होल्डर्स का पैसा उनके हित के लिए सबसे उपयुक्त रूपों में काम करे। यह एक ऐसा सवाल है जिसमें प्रबंधन की बहुत कम रुचि होती है। वास्तव में यह लगभग हमेशा मालिकों से उतनी ही पूंजी चाहता है जितना कि वह अपनी वित्तीय समस्याओं को कम करने के लिए संभवतः प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार विशिष्ट प्रबंधन आवश्यकता से अधिक पूंजी के साथ काम करेगा। अगर स्टॉक धारक इसे अनुमति देते हैं तो वे अक्सर ऐसा करेंगे।
1990 के दशक के अंत और 2000 के दशक की शुरुआत में अग्रणी टेक्नोलॉजी कंपनियों के प्रबंधन ने इस डैडी नोज़ बेस्ट रवैये को एक नए टॉप पर ले गए। यह तर्क इस तरह से चला, आपको लाभांश की मांग क्यों करनी चाहिए जब हम उस नकदी को आपके लिए निवेश कर सकते हैं और इसे बढ़ते शेयर मूल्य में बदल सकते हैं, जिस तरह से हमारे स्टॉक में बढ़ोतरी हो रही है, उस पर गौर करें। इससे यह साबित होता है कि हम आपके पैनी को डॉलर में बदल सकते हैं। अविश्वसनीय रूप से निवेशक इसके लिए हुक, लाइन और सिंकर हो गए। डैडी नोज़ बेस्ट इस तरह का सुसमाचार बन गया, जो 1999 तक केवल 3.7 प्रतिशत कंपनियों ने पहली बार जनता को अपना स्टॉक बेचा, जिन्होंने लाभांश का भुगतान किया। 1960 के दशक में सभी आईपीओ औसतन बहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत से नीचे थे। बस देखें कि लाभांश का भुगतान करने वाली कंपनियों का प्रतिशत दूर हो गया। लेकिन डैडी नोज़ बेस्ट चारपाई के अलावा कुछ भी नहीं था, जबकि कुछ कंपनियों ने अपने नकदी को अच्छे उपयोग के लिए रखा, कई और दो अन्य श्रेणियों में चले गए, जो पहली थी कि वे बस इसे बर्बाद कर रहे थे और दूसरी थी जो इसके तेज़ी से ढेर लगा रहे थे, लेकिन वे संभवतः इसे खर्च कर सकते थे। पहले समूह में, उदाहरण के लिए, किराने का सामान और गैसोलीन में नासमझ उद्यम शुरू करने के बाद साल 2000 में सतासठ मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ, जबकि अमेजन डॉट कॉम ने वेबवैन जैसे डॉट बमों में अपने निवेशकों के धन का कम से कम 233 मिलियन डॉलर निवेश करके नष्ट कर दिया। एशफोर्ड डॉट कॉम ने रिकॉर्ड अब तक के दो सबसे बड़े नुकसान 2001 में जेडीएस यूनिसेफ के छप्पन बिलियन डॉलर और एओएल टाइम वार्नर के निन्यानवे बिलियन डॉलर खत्म कर दिए। 2002 के बाद कंपनियों ने लाभांश का भुगतान नहीं करने का फैसला किया। जब अन्य कंपनियों के साथ विलय करने के लिए ऐसे समय में जब उनके शेयरों का अत्यधिक प्रचलन हुआ। दूसरे समूह में विचार करें कि 2001 के अंत तक ओरेकल कॉरपोरेशन ने 5 बिलियन डॉलर नकद जमा किया था। सिस्को सिस्टम ने कम से कम 7.5 बिलियन डॉलर जमा किया था। माइक्रोसॉफ्ट ने 38.2 बिलियन डॉलर की नकदी का पहाड़ बना दिया था, जो औसतन 2 मिलियन डॉलर प्रति घंटे से अधिक बढ़ रहा था। वैसे भी बिल गेट्स एक दिन में कितनी बारिश की उम्मीद कर रहे थे। इसलिए वास्तविक सबूत स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि कई कंपनियाँ यह नहीं जानती है कि अतिरिक्त रिटर्न में अतिरिक्त नकदी को कैसे बदला जाए। सांख्यिकीय साक्ष्य हमें बताता है कि मनी मैनेजर रॉबर्ट आर्नोट और क्लिफोर्ड एसेंस द्वारा किए गए शोध में पाया गया कि जब मौजूदा लाभांश कम होते हैं तो भविष्य की कारपोरेट आय भी कम हो जाती है और जब मौजूदा लाभांश अधिक होते हैं तो भविष्य की कमाई भी होती है। दस वर्ष की अवधि में आय वृद्धि की औसत दर 3.9 अंक अधिक थी, जब लाभांश कम होने पर भी लाभांश अधिक थे।
कोलंबिया के लेखा प्राध्यापक डोरोन निसिम और अमीर जीव ने पाया कि जो कंपनियाँ अपने लाभांश को बढ़ाती है, उनमें न केवल बेहतर स्टॉक रिटर्न होते हैं, बल्कि लाभांश वृद्धि कम से कम चार साल के लिए लाभांश परिवर्तन के बाद भविष्य के मुनाफे से जुड़ी होती है। संक्षेप में, अधिकांश प्रबंधक तब गलत होते हैं जब वे कहते हैं कि वे आपकी नकदी को आपके उपयोग की तुलना में बेहतर उपयोग पर लगा सकते हैं। लाभांश का भुगतान करना महान परिणामों की गारंटी नहीं देता है, लेकिन इससे पहले कि वे इसे या तो दूर कर सकते हैं या प्रबंधकों के हाथों से कम से कम कुछ नगद निकालकर विशिष्ट स्टॉक की वापसी में सुधार करते हैं। कम पर बेचना, अधिक पर खरीदना। इस तर्क के बारे में कि कंपनियाँ अपने शेयरों को वापस खरीदकर बेहतर उपयोग के लिए अतिरिक्त नकदी कैसे डाल सकती है। जब कोई कंपनी अपने स्टॉक में से कुछ का पुनर्खरीद करती है तो इससे उसके बकाया शेयरों की संख्या कम हो जाती है। यहाँ तक कि अगर इसकी शुद्ध आय फ्लैट रहती है तो कंपनी की प्रति शेयर आय बढ़ेगी, क्योंकि इसकी कुल कमाई कम शेयरों में फैलेगी। बदले में यह स्टॉक मूल्य को भी ऊपर उठाती है। लाभांश के विपरीत अभी तक बेहतर यह है कि एक बाईबैक उन निवेशकों के लिए करमुक्त है जो अपने शेयरों को नहीं बेचते हैं। इस प्रकार यह उनके कर बिल को बढ़ाए बिना उनके स्टॉक के मूल्य को बढ़ाता है और अगर शेयर सस्ते हैं तो उन्हें पुनर्खरीद करने के लिए अतिरिक्त नगद खर्च करना कंपनी की पूंजी का एक उत्कृष्ट उपयोग होता है। यह सब सिद्धांत में सच है। दुर्भाग्य से वास्तविक दुनिया में शेयर बायबैक एक ऐसे उद्देश्य की सेवा के लिए आए हैं, जिसे केवल पापी के रूप में वर्णित किया जा सकता है। अब जब स्टॉक ऑप्शन की ग्रांट एग्जीक्यूटिव मुआवजे का एक बड़ा हिस्सा बन गई है तो कई कंपनियाँ, विशेष रूप से हाईटेक उद्योगों में, उन स्टॉक ऑप्शंस का उपयोग करने वाले प्रबंधकों को देने के लिए सैकड़ों लाखों शेयर जारी करने चाहिए। लेकिन इससे शेयरों की संख्या बकाया हो जाएगी और प्रति शेयर कमाई कम हो जाएगी। इसका कमज़ोर पड़ने का प्रतिकार करने के लिए कंपनियों को वापस मुड़ना चाहिए और खुले बाज़ार में लाखों शेयरों की पुनर्खरीद करनी चाहिए। साल 2000 तक कंपनियाँ 1980 में 4.8 प्रतिशत तक अपने स्वयं के शेयरों को पुनर्खरीद करने के लिए अपनी कुल शुद्ध आय का 41.8 प्रतिशत खर्च कर रही थी। एक नज़र सॉफ्टवेयर दिग्गज ओरेकल कॉरपोरेशन पर डालते हैं। एक जून 1999 और 31 मई 2000 के बीच ओरेकल ने अपने वरिष्ठ अधिकारियों को 101 मिलियन शेयर जारी किए और चार सौ चौरासी मिलियन डॉलर की लागत से कर्मचारियों को 26 मिलियन और अन्य को अन्य 26 मिलियन डॉलर दिए। इस बीच प्रति शेयर आय के विकल्प को प्रति शेयर अपनी आय को कम करने से रोकने के लिए ओरेकल ने 5.3 बिलियन डॉलर, यानी उस वर्ष के कुल राजस्व का बावन प्रतिशत खर्च किया। स्टॉक के 290.7 मिलियन शेयरों को वापस खरीदने के लिए ओरेकल ने तीन पॉइंट तिरपन प्रतिशत प्रति शेयर की औसत कीमत पर अंदरूनी सूत्रों को स्टॉक जारी किया और इसे 18.26 डॉलर की औसत कीमत पर दोबारा खरीद लिया।
कम पर बेचें, उच्च पर खरीदें। क्या यह शेयर धारक के मूल्य को बढ़ाने का कोई तरीका है? 2002 तक ओरेकल का स्टॉक साल 2000 के अपने मूल्य के आधे से भी कम हो गया था। अब जब इसके शेयर सस्ते थे तो ओरेकल ने और स्टॉक खरीदने की जल्दबाजी की। 1 जून 2001 और 31 मई 2002 के बीच ओरेकल ने अपने पुनर्खरीद को 2.8 बिलियन पर काट दिया। ज़ाहिर तौर पर, क्योंकि इससे अधिकारियों और कर्मचारियों ने उस उस वर्ष कम विकल्पों का उपयोग किया था, दर्जनों अन्य प्रौद्योगिकी कंपनियों के समान कम पर बेचना उच्च पर खरीद पैटर्न स्पष्ट था। यहाँ क्या चल रहा है? यहाँ पर दो आश्चर्यजनक कारक काम कर रहे हैं, जिनमें पहला है, कंपनियों को तब कर में छूट मिलती है जब अधिकारी और कर्मचारी स्टॉक विकल्पों का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए, साल 2000 के बाद से 2002 के वित्तीय वर्ष में ओरेकल ने कर लाभ में 1.69 बिलियन डॉलर का भुगतान किया, क्योंकि अंदरूनी सूत्रों ने ऑप्शंस पर कैश किया था। स्प्रिंग कॉर्प्स ने 1999 और 2000 में ऑप्शन मुनाफे में 1.9 बिलियन डॉलर में बंद अपने अधिकारियों और कर्मचारियों के रूप में कर लाभ में 678 मिलियन डॉलर का निवेश किया। दूसरा, स्टॉक ऑप्शन के साथ भारी मुआवजा देने वाले एक वरिष्ठ कार्यकारी के पास लाभांश पर स्टॉक बाईबैक के पक्ष में एक निहित स्वार्थ होता है, जो इस तरह है कि तकनीकी कारणों से मूल्य में ऑप्शंस बढ़ते हैं। जब किसी शेयर की कीमत में उतार चढ़ाव अधिक चरम पर होता है, जो एक शेयर की कीमत की अस्थिरता को घटाता है। इसलिए यदि प्रबंधक लाभांश में वृद्धि करते हैं तो वे अपने स्वयं के स्टॉक विकल्पों के मूल्य को कम कर देते हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि सीईओ वेतन लाभांश की तुलना में बहुत अधिक स्टॉक खरीदेंगे। चाहे इस बात की परवाह किए बिना कि शेयर कितने ओवरलेव्ड हो सकते हैं या बाहर के शेयर धारकों के संसाधनों को कैसे बर्बाद कर सकते हैं। उनके पसंद के ओपन ऑप्शंस रखें। अंत में डूबे हुए निवेशकों ने अपनी कंपनियों को ओवरपे अधिकारियों को उन तरीकों से मुक्त करने के लिए स्वतंत्र रूप से दिया है, जो बस अचेतन थे। साल उन्नीस सौ सतानवे में एप्पल के को फाउंडर स्टीव जॉब्स कंपनी के अंतरिम मुख्य कार्यकारी के रूप में कंपनी में वापस आए। पहले से ही एक धनी व्यक्ति जॉब्स ने प्रतिवर्ष एक डॉलर का नगद वेतन लेने पर ज़ोर दिया। 1999 के अंत में किसी भी मुआवजे के बिना पिछले ढाई सालों के लिए सीईओ के रूप में कार्य करने के लिए जॉब्स को बोर्ड ने उन्हें धन्यवाद के साथ गल्फ स्ट्रीम जेट देने का फैसला किया, जो 90 मिलियन डॉलर की कंपनी की लागत पर प्रस्तुत किया गया था। अगले महीने जॉब्स अपने नौकरी के शीर्ष से अंतरिम छोड़ने के लिए सहमत हुए और बोर्ड ने उन्हें 20 मिलियन शेयरों पर ऑप्शंस के साथ पुरस्कृत किया।
इस तरह के ऑप्शंस अनुदान के पीछे सिद्धांत बाहरी निवेशकों के साथ प्रबंधकों के हितों को संरक्षित करना है। यदि आप एक बाहरी एप्पल शेयरधारक हैं तो आप चाहते हैं कि इसके प्रबंधकों को केवल तभी पुरस्कृत किया जाए जब एप्पल का स्टॉक बेहतर प्रतिफल अर्जित करे। संभवतः आपके और कंपनी के अन्य मालिकों के लिए कुछ और उचित नहीं हो सकता है। लेकिन वानगार्ड फंड के पूर्व अध्यक्ष जॉन बोगल बताते हैं, लगभग सभी प्रबंधक अपने विकल्पों का उपयोग करने के तुरंत बाद प्राप्त स्टॉक को बेचते हैं। तत्काल लाभ के लिए लाखों शेयरों को डंप करना संभवतः कंपनी के वफादार दीर्घकालीन शेयर धारकों के साथ उनके हितों की रक्षा कैसे कर सकता है? जॉब्स के मामले में, यदि एप्पल स्टॉक 2010 की शुरुआत में सालाना पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ता है तो वह 548.3 मिलियन डॉलर में अपने ऑप्शंस को भुना सकेंगे। दूसरे शब्दों में, भले ही एप्पल का शेयर कुल शेयर बाज़ार के आधे से अधिक दीर्घकालीन औसत प्रतिफल से बेहतर कमाई करता हो, जॉब्स एक आधे बिलियन डॉलर के विंडफॉल को उतारेंगे। क्या यह एप्पल के शेयर धारकों के साथ अपने हितों को रक्षित करता है या उस भरोसे को खराब करता है जो एप्पल के शेयर धारकों ने निदेशक मंडल पर रखा है? प्रॉक्सी स्टेटमेंट को सतर्कता से पढ़ते हुए बुद्धिमान मालिक किसी भी कार्यकारी मुआवजे की योजना के खिलाफ मतदान करेगा, जो कंपनी के तीन प्रतिशत से अधिक शेयर को प्रबंधकों को बकाया में बदलने के लिए विकल्प अनुदान का उपयोग करता है। इसके लिए आपको किसी भी योजना को वीटो करना चाहिए, जो बेहतर परिणामों के उचित और स्थायी उपाय पर विकल्प अनुदान नहीं बनाता है। कम से कम पाँच साल की अवधि के लिए एक ही उद्योग में औसत स्टॉक को बेहतर बनाने के लिए कोई भी सीईओ कभी खुद को अमीर नहीं बना सकता है, यदि उसने आपके लिए खराब परिणाम उत्पन्न किए हैं। अंतिम विचार। ग्राम के इस सुझाव को फिर से देखें कि प्रत्येक कंपनी के स्वतंत्र बोर्ड के सदस्यों को शेयरधारकों को लिखित रूप से इस बात की सूचना देनी चाहिए कि क्या उसके सही मालिकों की ओर से व्यवसाय का प्रबंधन ठीक से किया है, तब क्या होगा यदि स्वतंत्र निदेशक भी लाभांश और शेयर पुनर्खरीद पर कंपनी की नीतियों को सही ठहराने लगे। क्या होगा अगर उन्हें यह वर्णन करना होगा कि उन्होंने कैसे निर्धारित किया है कि कंपनी के वरिष्ठ प्रबंधक ओवरपेड नहीं थे? और तब क्या होगा अगर हर निवेशक एक बुद्धिमान मालिक बने और वास्तव में उस रिपोर्ट को पढ़ें? धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। The intelligent investor, अध्याय 20 सुरक्षा का मार्जिन के रूप में निवेश की केंद्रीय अवधारणा। यदि हम अनपेक्षित संभावनाओं के ब्रह्मांड में अप्रत्याशित का अनुमान लगाने या अप्रत्याशित की उम्मीद करने में विफल रहते हैं तो हम खुद को किसी की दया या ऐसी किसी चीज़ की दया पर निर्भर मान सकते हैं, जिसे क्रमबद्ध, श्रेणीबद्ध या आसानी से देखा नहीं जा सकता। एजेंट फॉक्स मोल्डर, सबसे पहले खोना नहीं है।
जोखिम क्या है? आपको इस बात का उत्तर उस आधार पर मिलेगा कि आपने इस प्रश्न को कब और कहाँ पूछा है। जैसे 1999 में जोखिम का मतलब पैसा खोना नहीं था, इसका मतलब किसी और से कम पैसा कमाना था। कई लोगों को डर था कि एक दिन उनसे बारबेक्यू टकराएगा और तब वे दिन ब दिन ट्रेडिंग करेंगे और डॉट कॉम के शेयरों से भी ज़्यादा अमीर हो जाएँगे। फिर 2003 के जोखिम से काफ़ी हद तक यह मतलब निकल गया कि शेयर बाज़ार में तेज़ी आ सकती है। तब तक कितने भी नीचे गिरते रहो, जब तक कि जो कुछ तुम्हारे पास बचा था वह भी चला जाए और आपको पता भी न चले। हालाँकि इसका अर्थ लगभग चंचल और उतार चढ़ाव वाला हो सकता है, क्योंकि वित्तीय बाज़ार खुद को जोखिम में डालते हैं। जोखिम में कुछ गहरा और स्थायी गुण होता है। जो लोग सबसे बड़ा रिस्क लेते हैं और वे बुल बाज़ार में सबसे बड़ा लाभ कमाते हैं, वे लगभग हमेशा बेयर बाज़ार में सबसे खराब रूप से चोटिल होते हैं। और एक बार जब आप बहुत ज़्यादा पैसे खो देते हैं तो आपको एक कठिन दौड़ या कैसिनो जुआरी की तरह उसे वापस पाने के लिए और भी सख्त हो जाना चाहिए। आपको तब तक लगे रहना चाहिए जब तक आप अभूतपूर्व रूप से कामयाब नहीं होते। तब तक इसके लिए एक नुस्खा है। जब वार्टहाइम एंड कंपनी के प्रसिद्ध फाइनेंसर जेके क्लिंगेस्टेन के लंबे करियर में सब कुछ जानने के लिए पूछा गया कि अमीर कैसे बने तो क्लिंगेस्टीन ने जवाब दिया, हार मत मानो। मतलब कल्पना कीजिए कि आप एक ऐसा स्टॉक खरीदते हैं जो आपको लगता है कि एक वर्ष में दस प्रतिशत बढ़ सकता है। भले ही बाज़ार केवल पाँच प्रतिशत सालाना बढ़ता हो। दुर्भाग्य से आप इतने उत्साही हैं कि आप बहुत अधिक कीमत चुकाते हैं और स्टॉक पहले साल में ही मूल्य का पचास प्रतिशत खो देता है। यहाँ तक कि अगर स्टॉक तब भी बाज़ार की वापसी को दुगना कर देता है तो बाज़ार से आगे निकलने में आपको 16 से अधिक साल लगेंगे, क्योंकि आपने बहुत अधिक भुगतान किया है और शुरुआत में बहुत अधिक खो दिया है। कुछ पैसे खोना निवेश का एक अनिवार्य हिस्सा है और इसे रोकने के लिए आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन एक बुद्धिमान निवेशक होने के लिए आपको यह सुनिश्चित करने की ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए कि आप कभी भी अपने पैसों का नुकसान न करें। हिंदू धर्म में धन की देवी लक्ष्मी को अक्सर फाइबर स्ट्रिप्स पर खड़े होकर चित्रित किया जाता है, जो पलक झपकते ही दूर हो जाती है। उसे प्रतीकात्मक रूप से रखने के लिए लक्ष्मी के कुछ भक्त उनकी प्रतिमा को कपड़े की पट्टियों से ढक देंगे या फर्श पैर पर रख देंगे। बुद्धिमान निवेशक के लिए ग्राहम की सुरक्षा का मार्जिन एक ही कार्य करता है, जिससे किसी निवेश के लिए बहुत अधिक भुगतान करने से इनकार करके आप उन अवसरों को कम कर देते हैं, जिनसे आपका धन कभी भी नष्ट हो जाएगा या अचानक नष्ट हो जाएगा।
इस पर विचार करें। दिसंबर 1999 में समाप्त होने वाली चार तिमाहियों में fibre optics company JDS Uniphase Corp ने शुद्ध बिक्री में छह मिलियन डॉलर कमाए, जिस पर इसे 313 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। इसकी कुल मूर्त संपत्ति 1.5 बिलियन डॉलर थी। फिर भी 7 मार्च 2000 को जेडीएस यूनिफेज के शेयर में एक सौ तिरपन डॉलर का हिस्सा था, जिससे कंपनी को कुल 143 बिलियन डॉलर का कुल बाज़ार मूल्य मिला और फिर न्यू एरा के शेयरों की तरह यह दुर्घटनाग्रस्त हो गया। जो कोई भी उस दिन इसे खरीदता था और 2002 के अंत तक उससे जुड़ा रहता, उसने इन संभावनाओं का सामना किया। यदि आपने 7 मार्च 2000 को जेडीएस यूनिफेज को एक डॉलर के अपने चरम मूल्य पर खरीदा था और फिर भी इसे साल 2002 के अंत तक रखा तो वापसी की विभिन्न वार्षिक औसत दरों पर आपको अपनी खरीद मूल्य पर वापस आने में कितना समय लगेगा? यहाँ तक कि 10 प्रतिशत वार्षिक रिटर्न की मज़बूत दर पर इस अति खरीद पर भी 43 साल से अधिक समय लगेगा। जोखिम हमारे स्टॉक में नहीं, बल्कि अपने खुद में है। जोखिम दूसरे आयाम में मौजूद है, यानी आपके अंदर। यदि आप यह समझते हैं कि आप वास्तव में किसी निवेश को कितना बेहतर समझते हैं, या कीमतों में एक अस्थायी गिरावट को संभालने की आपकी क्षमता में नहीं है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं या बाज़ार कैसा है। अंततः वित्तीय जोखिम यह तय करता है कि आपके पास किस प्रकार के निवेश हैं और आप किस तरह के निवेशक हैं। यदि आप जानना चाहते हैं कि वास्तव में जोखिम क्या है तो अपने नज़दीकी बाथरूम में जाएँ और दर्पण को देखें। कांच से जो आपको देख रहा है, वही जोखिम है। जैसा कि आप खुद को आईने में देखते हैं, वैसे आपको क्या देखना चाहिए? नोबेल पुरस्कार विजेता मनोवैज्ञानिक डेनियल काहनमैन उन दो कारकों की व्याख्या करते हैं जो अच्छे निर्णय लेते हैं। पहला, सही तरह से कैलिब्रेटेड आत्मविश्वास। क्या मुझे यह निवेश समझ में आता है और मुझे लगता है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ? दूसरा, सही प्रत्याशित पछतावा। अगर मेरा विश्लेषण गलत निकला तो मैं कैसे प्रतिक्रिया करूँगा? क्या पता लगाने के लिए कि क्या आपका आत्मविश्वास अच्छी तरह से कैलिब्रेट किया गया है? दर्पण में देखें और खुद से पूछें, क्या संभावना है कि आपका विश्लेषण सही है? पहला, मेरे पास कितना अनुभव है? अतीत में इसी तरह के फैसलों के साथ मेरा ट्रैक रिकॉर्ड क्या है? दूसरा, अन्य लोगों का विशिष्ट ट्रैक रिकॉर्ड क्या है जिन्होंने अतीत में यह कोशिश की है? तीसरा, अगर मैं खरीद रहा हूँ तो कोई और बेच रहा है। यह कैसे संभव है कि मैं कुछ ऐसा जानता हूँ जो इस दूसरे व्यक्ति या कंपनी को नहीं पता है? चौथा, अगर मैं बेच रहा हूँ तो कोई और खरीद रहा है। यह कैसे संभव है कि मैं कुछ ऐसा जानता हूँ जो इस दूसरे व्यक्ति या कंपनी को नहीं पता है? पांचवा, क्या मैंने गणना की है कि मेरे करों और व्यापार की लागतों के बाद भी इस निवेश को खरीदने के लिए मुझे कितना निवेश करने की आवश्यकता है?
अब आईने में देखें कि क्या आप उस तरह के व्यक्ति हैं जो अपने पछतावे का सही अनुमान लगाता है। अपने आप से पूछने से शुरुआत करें, क्या मैं पूरी तरह से परिणामों को समझ सकता हूँ? यदि मेरा विश्लेषण गलत हो गया है तो। नंबर एक, अगर मैं सही हूँ तो मैं बहुत पैसा कमा सकता हूँ, लेकिन क्या होगा अगर मैं गलत हूँ? समान निवेशों के ऐतिहासिक प्रदर्शन के आधार पर मैं कितना खो सकता हूँ? दूसरा, क्या मेरे पास अन्य निवेश हैं जो मुझे इस बात से रूबरू कराएँगे कि क्या यह निर्णय गलत निकला? क्या मैं पहले से ही स्टॉक, बॉन्ड या फंड को अपने पास सिद्ध रिकॉर्ड के साथ रखता हूँ? जब मैं जिस तरह के निवेश पर विचार कर रहा हूँ जो नीचे जाता है, क्या मैं इस नए निवेश के साथ अपनी बहुत अधिक पूंजी जोखिम में डाल रहा हूँ? तीसरा, जब मैं खुद से कहता हूँ, आपको जोखिम के लिए एक उच्च सहिष्णु होना चाहिए, मुझे कैसे पता चलेगा? क्या मैंने कभी किसी निवेश पर बहुत पैसा खो दिया है? इसे कैसे महसूस किया? क्या मैंने अधिक खरीदा या क्या मैंने जमानत दी? चौथा, क्या मैं अपनी इच्छा शक्ति पर भरोसा कर रहा हूँ कि मुझे गलत समय पर असहज होने से रोके, या क्या मैंने निवेश अनुबंध पर हस्ताक्षर करके और डॉलर के ज़रिए अपने स्वयं के औसत लागत व्यवहार को अग्रिम रूप से नियंत्रित किया है? मनोवैज्ञानिक पॉल स्लोविक के शब्दों में आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि जोखिम दो अवयवों की समान खुराक से पीसा जाता है, संभाव्यता और परिणाम। निवेश करने से पहले आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आपने वास्तविक रूप से सही होने की अपनी संभावना का आंकलन किया है और आप गलत होने के परिणामों पर कैसे प्रतिक्रिया देंगे। बर्नस्टीन का निष्कर्ष यह है कि अनिश्चितता की स्थिति में निर्णय लेने में परिणामों को संभावनाओं पर हावी होना चाहिए। हम भविष्य को कभी भी नहीं जान पाते हैं। इसी प्रकार ग्राहम ने आपको यह हर बात में याद दिलाया है कि बुद्धिमान निवेशक को केवल विश्लेषण प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित नहीं करना चाहिए। यदि आपका विश्लेषण गलत हो जाता है तो आपको नुकसान के खिलाफ भी सुनिश्चित होना चाहिए। आपके निवेश के जीवन काल में कुछ बिंदु पर कम से कम एक गलती करने की संभावना लगभग 100 प्रतिशत है और उन बाधाओं को पार करना पूरी तरह से आपके नियंत्रण से बाहर है। हालाँकि आपके पास गलत होने के परिणामों पर नियंत्रण है। कई निवेशकों ने 1999 में अपने सभी पैसे को डॉट कॉम स्टॉक में डाल दिया। 1999 में मनी मैगजीन द्वारा तेरह अमेरिकियों के एक ऑनलाइन सर्वेक्षण में पाया गया कि उनमें से लगभग दसवें हिस्से में इंटरनेट शेयरों में कम से कम पिचासी प्रतिशत पैसा लगाया था। उन्होंने सुरक्षा के एक मार्जिन के लिए ग्राहम की कॉल को अनदेखा किया कि वे सही होने की संभावनाओं को जानते थे। उन्होंने गलत होने के परिणामों से खुद को बचाने के लिए कुछ नहीं किया।
बस अपनी होल्डिंग्स को स्थायी रूप से विविधतापूर्ण रखते हुए आप मिस्टर मार्केट के नवीनतम, सबसे लोकप्रिय फ़ैशन पर पैसे लगाने से इनकार करते हुए आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपकी गलतियों के परिणाम कभी भी भयावह नहीं होंगे। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मिस्टर मार्केट आपको क्या परिणाम देता है। बस आप हमेशा एक शांत आत्मविश्वास के साथ कह पाएँगे कि यह समय भी निकल जाएगा। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।